नमस्कात साथियो मैं हूँ अनुरामिस्टा आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक आप पर सुतागत करता हूँ साथियो हम लोग जो आज एक नए टॉपिक के साथ एक नई सुरुबात करने जा रहे हैं जो की है Indian Economy का और ये Indian Economy का एक अपने आप में बहुत बड़ा और बहुत डरारना सब्जेक्ट हो जाता है तो मैं इस तरह से पढ़ाऊंगा कि एक भारती होने के नाते आप इसको आसानी से समझ सकें और मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ कि आज के बाद आपको किसी बुक क किसी कोचिंग सेंटर या पिर किसी दुकान पर जाने की आज शकता नहीं पड़ेगी इस वीडियो को देख लेंगे यदितो इस वीडियो की अगर बात करूं तो आपका आप किसी भी exam की तयारी कर रहे हैं जिसमें आपका क्या आने वाला है economy जो है आने वाला है चाहे पिर आईएस हो PCS हो किसी भी चाहे बिहार PCS हो चाहे MP PCS हो च्याह महाराश PCS हो चाहए पिर हर्याना का हो चो पन्जागव और किसी भी digits का PCS हो आप उसकी तैयारी कर रहे हैं या फिर मांलीजी आप SI की तैयारी कर रहे है या फिर UPSI की मांलीजीए बेहर SI की हर्याना या फिर मध्य पर्देश तो इसे में अगर आपका Kabinac इसे जुड़े वे पिरस्म आते हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ कि आज के बाद आपका एक भी पिरस्न जो है वो छूटेगा नहीं क्योंकि आपको देखने का तरीका और इसको समझा में दूँगा ही मैं आपको बता दूँ कि आप इस वीडियो को देख लेना देखने के ब में जाते हैं तो उसका ना के बराबर आप तेहां से लिया जाएगा या फिर आप किसी बुक को जाके खरीते तो भी आपको उससे काफी कम कीमत में यहां पर देखने को मिल जाईी तो चलिए फिर बिना देरी करे हम लोग यहां पर आके बढ़ते हैं और सुरुबात करता कि इन वीडियो से आपको आनंद प्राप्त होगा साथ ही साथ मैं इस बात का यकीन दिलाता हूं कि आपने आज तक इस तरह के वीडियो नहीं देखे होंगे पूरे यूटूब पर या पिर मैं कहीं कीवी गारेंटी ले सकता हूं कि मैं अपने आप में ही एक बिचित प्रा प्राब करेंगे जा तो मैं आपके पर आपको देख रहे हैं यह पसीना पसीना हो रहा है को एन अप पर आप तक पहुझ नहीं पाई तो इस काड़ में क्या है, कूलर या पंखे जो है बंद करते हैं, और काद हमारी अभी AC वाली है ने, क्योंकि हम परिवार से अलग रहते हैं, घर में होते तो हम एक बार सोच भी रहते हैं, कि AC वाले भाहिया मैंने की कुशित कर सकते हैं, तो ये इंडियन एकॉनमी यानि की भारती अर्थ व्यवस्ता का पार्ट वन है, और आपको सुरू करने से पहले बता दूँ वीडियो अगर आपको ये पसंद आता है, तो लाइक, सेयर, कमेंट और सब्सक्राइब, करना ना खूलना हो, साथी साथ वेल आइकन का वटन चरूर दबा देना, अगर वीडियो प सप्रूट करते हैं, यदि आप लोग ये कहते हैं कि वीडियो अच्छा है, कमेंट करके बताते हैं, तो आगे भी सर जो है, हमें बोलते रहेंगे, तो यसी तरह से हमारी सेवा लेंगे, वो हमारी लेंगे तो इस तरह से हमारा प्रेम बढ़ता रहेगा, और हम इसी चैनल प इकोनमी जो है मैं 60 गंटे में complete कराने वाला हूँ और guarantee लेता हूँ कि आपने कहीं पर भी इस तरह का वीडियो इस तरह का material नहीं देखा होगा अब ये खामी खामे में छोड़ नहीं रहा हूँ ये पसीना जो निकल रहा है ये इसी का ही एक जो है उधार है मैं बेवकूफ नह कि इतनी भरी गर्मी में आप लोगों के सामने आपस्टित हुआ हूँ मैं भी आनंद ले सकता हूँ कूलर चला के वीडियो बना सकता हूँ कहांगा बहार में जाए जन्ता अपना का मनता गर्मी लगती है हमको तो हम cooler चलाएंगे नहीं मैं चाहता हूँ आपको एक ऐसा material मि क्या पढ़ने वाले हैं फिर हम भारती बासा में देखेंगे इस वीडियो में क्या करेंगे तो आईए नेजर डाल लेते हैं हलका सा introduction growth, development and happiness के बारे में हम यहां पर पढ़ने वाले हैं evolution of Indian economy भारती बासा में बता हूँ आप यह अलका सा एक अनुरिशों की बासा में एक base ब banking in India, Indian financial market, insurance in India, security market in India, external sector in India, international economics organization and Indian, India tax sector in India, sustainability and climate change in India and the world public finance in India, human development in India, warning, socio-economic issue, economic concept and terminology. तो एक और चीज़ मैं बता दूँ, इस वीडियो के बाद में आपको लगवक 2000 person और 500 उसमें क्या होंगे, selected MCQ होंगे, ताकि जो है आपका वीडियो देखने के बाद आप question भी solve करें, ताकि जो है आपकी economy जो है perfect हो जाए, और मैं guarantee रेता हूँ कि आज के बाद कभी भी आप आपका कोई person नहीं छोटेगा, तो एक नजर मैं आपको डाल कर दे देता हूँ, अब भारती वासा मैं पूरा syllabus बता दे रहा हूँ, कि किसी भी exam की अगर बात करूँ, तो यहाँ पर मैं आपको क्या पढ़ाने वारा हूँ, अगर आपने ये वीडियो देख लिया, तो आप आपका पूरा पूरा syllabus जो है, कबर हो जाएगा, आप किसी भी book को पढ़ते हैं, आपका बेड़ा पार हो जाता है, आपको तुरंत जो है, समझ में आएगी, बस सब रखना पड़ेगा, आपको मुझ पर पूसा रखना पड़ेगा, मैं guarantee लेता हूँ कि आप तक में अपनी वो सारी बात हैं, आत्मा तक में पहुंचा सकनगा, आपके DNA तक में पहुंचा दोगा, ताकि आप मैसूस कर पाएं हर एक सब्द को, तो आइए नजर डालते हैं, हम यहाँ पर सबसे पहले क्या देखेंगे, अर्थ विवस्ता के बारे में, अर्थ सास्त्र क्या होता है, सा मंत अब धाड़ाएं देखेंगे, हालित करांती देखेंगे, आर्थिक संब्रदी विकास के बारे में चर्चा करेंगे, अर्थिक नियोजन के बारे में बात करेंगे, भारती बैंकिंग विवस्ता के बारे में बात करेंगे, भारती रेजर बैंक के बारे में बात करेंगे साक नियंतर भारत में वाड़िजिक बैंकों का विएकिगड सहकारी बैंक, बित्य समाविशन, राश्टी आवास बैंक, मुद्रा वाजार वंपूजी बाजार, भारती बित्य विवस्ता, स्टॉक मार्केट, भारती पिरतिवूती वंबिनमे बोर्ड, वाइदा वाजार, व के बारे में हम बात यहां पर करना है पाले हैं नेक्ट हम इसी में हम बात करेंगे यानि कि पूरे साथ घंटे का मैं सिलेबस पता रहा हूं भारती किरसी के बारे में उसमें हम देखेंगे भारती अर्थिवरस्ता में किरसी बारती अर्थिवरस्ता में किरसी का महत्व किरसी स सार्जिनिक बित्रट परणाली, मेगा फूरपार्ट, संपदा योजना, विस्तु ब्यापार, संग्ठन एवं किरसी, ब्यापार समझोता, उद्योग एवं और द्योग की नीती, भारती अर्थिवरस्ता में उद्योग, और द्योग की नीती और अधिनियम, महारतन, नवरतन मिनीजतन योजना ओद्योगी की रोकड़ता ओद्योगी की स्रम जंसंख्या गरीवी यह बेरोजगारी के भी बारे में बात करेंगे इसमें हम आते हैं जनांकी की भारत में जनगरना निर्धनता निर्धनता महापने की निपद्धिती रोजगारे में बेरोजगारी सामाजी कारिकरम योजना है, सामाजिक कारिकरम, ग्रामीड विकास योजना है, ग्रामीड रोजगार योजना है, सहरी विकास कारिकरम, मैला सरसक्तिकर कारिकरम, सिच्छा संबंधी कारिकरम और स्वास्ती योजनाओं के बारे में हम लोग यहाँ पर बात करने बाले हैं, तो यह इतियास देखेंगे, बित्तिय घाटे देखेंगे, सार जुनिक आईके इस्तिति देखेंगे, भारत में कर्परस्ताब देखेंगे, बस तु यह मैं सेबा कर जिसको हम अंग्रेजों की भाता में GST यानि की बढ़ाया जा सकता है, बिदेशी निवेश के बारे में बात करेंगे, इसके बाद आगे हम इसी में बढ़ जाएंगे तो देखेंगे अंतर राश्टी संग्ठन के बारे में, जिसमें हम देखेंगे अंतर राश्टी संग्ठन का मतलब क्या होता है, बिस बैंक, अंतर राश् वन यानिकी ये पार्ट वन हैं जिसमें हम क्या-क्या पढ़ने बाले हैं तो आई ए फिर नज़र डाल देते हैं कि इस बाले वीडियो में ने बताया था वीडियो में तीन बनाओंगा बारे बारे गंटे के और आपको नोर्स पीडिया जाएंगे नीचे जाके खरीद लेना म मुझे उम्मीद है कि आपको ऐसा material इस तरह का material किसी कुदुकान या coaching center पर भी नहीं मिलने बाला है तो चलिए फिर देखते हैं आगे बढ़ते हैं और इसी में समझते हैं कि हम क्या-क्या इसमें पढ़ने बाले हैं तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे अर्थ सास्त्र के बारे में अर्थ सास्त्र यानि कि economics क्या होता है next इसी में हम बात करेंगे बैस्टी अर्षास यानि कि जो अर्षास होता है उसके दो भाग होते हैं यानि कि दो भागों में बांटा जा सकता है अर्थविवस्टा थे या माइक्रोएकॉणिमिक्स दूसरा जो होता है समिष्ठी अर्षद स्यानिकी मैक्रोएकॉники दीसते जो आई जाता है इसी में हम बात करेंगे अर्थविवस्टा के बारे में इसके बाद हम बात करेंगे अर्थविवस्टा के प्रकारें asking types of economy के बारे में next हम इसी में बात करेंगे सामेबादी अर्थिविस्ता के बारे में समाजबादी अर्थिविस्ता क्या होती है मिस्रित अर्थिविस्ता यानि कि मिक्ष्ट एकॉनमी क्या होती है उसके बाद हम इसी में बात करेंगे खुली अर्थिविस्ता यानि कि open economy क्या होती ह बंद अर्ष वच्वाटा यानोि के बारे में बात करेंगे आरथी 21 सिरी आधार पर श्रीपार बात करेंगे नए आदियु कड़ देशक बारे में इसके बात बात करेंगे इसके बाद वाynnद Daar aja Jar waking the system को जालने से पहले हम एक नजट डालेंगे बेटिस काली अर्थ वस्ता के बारे में चर्चा करेंगे कि देखेंगे कि हम 12.1 22 में जो चल रहे हैं भारत देश की जो इस्तिति है क्या बास्तम है इस तरह की इस्तिति थी, यानि कि हम लोग थोड़ी से विक्षित नहीं हो मतल में तो हम घृँपर सोमर्ण गरीन कब्रेंग vereंगे कि सच में हम पैसे वाले थे कि नंगा नायगा क्या लिच्वुड़ेगा वादी कहानी थे कि हमारे पास कुछ नहीं था हम घॉड backyard में लिद भेज़ करेंगे उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे मौरेतर काल के बारे में फिर हम बात करेंगे गुपतकाल के बारे में उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे सल्तनत कार के बारे में देखेंगे कि सच में हम पैसे बाले थे कि नहीं और पिनिविसिक आर्थिक नीशियों के बारे में बात कर हैं वो आपकी Indian economy की जो सुरुवाद करते हैं वो कहते हैं कि दादा भाई नौरु जी ने यह काम किया था इंडियन economy उसके बाद economy तो खत्म ही कर देते हैं वो यानि कि शुरुवाद धन की निकासी तो छोटा पूलते ह aten won t Sutra Gotti की नहीं है तो इस दनकी निकासी के बारे में भीहा पर अार्थ करने पाले हैं इसके मां आगे हुए से की आर्स बातंुँपर नीतीओं का भारती अर्थिवस्ता पर फिरवार तो इस तरह से लिखांए अंग्रेश होते से 200 साल तक सोस्र करते हैं तो उसके बाद भारती अर्तिवर्था का जो इस्थिती क्या हो जाती यानिकि जो तो इसके बाद हो आ जाएंगे 2021 की अर्द्वार्त्मान की अर्त्वर्स्ता के पास इसके बाद आगे हम देखंगे भारती अर्थेवस्ता एक अल्प विक्सित तता विकासील अर्थेवस्ता है अल्प विक्सित याने कि क्यों कहा जाता है इसको भारती अर्थेवस्ता को विकासील अर्थेवस्ता क्यों कहा जाता है इसके बारे में जाने किर्सी आधारित अर्थेवस्ता क्यों कहा जाता है भारती अ तिसरा हो जाता है तिर्टियक छेतरक इसके बाद बस्तु छेतरक तता गैर बस्तु छेतरक नेक्ट हम इसी में बात करेंगे संग्टे तता असंग्टे छेतरक ठीक है राष्टियाए ने ने शनल इंकम के बारे में बात करेंगे इसी में आगे हम बात करेंगे भारत में राष को बचत विधिया पे वियुटी जिसको हम कन्यम्शन मेथड़ बी कहते हैं राश्ठियाइक को दर्साने वाली वीदियों के बारें में बात करेंगे सकल घरेल उतPATA थैनी घ Bay Bay के बारें में बात करेंगे सुद्ध घरेल उतPATA शुपाद थैनी उत्पाद क्या होता है GMP क्या होता बार्यार कीमतों पाद सकल गरेलू उत्पाद साधन लागता सकल गरेलू उत्पाद के बारे में हाँ पर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं ठीक है इसके बाद हम इसी में बात करेंगे इस तरह मूल ले यानि के कॉंस्टेंट प्र क्या होता है इसके बाद हम आके बढ़ेंगे साधन लागतार राष्टी आए बाजार मुली पर राष्टी आए इस्तिर मुली पर राष्टी आए ठीक है इसके बाद हम इसी में हम बात करेंगे आए के पेटा रहे हैं टैप्स ओफ इंकम के बारे में इसके बाद हम आके आ जा प्रत्व्यक्तियाई पर-Capita income के बारे में भी हम यहां पर चर्चा करना है बालें बात दियाए रियाल पर-Capita income याशियाई क्या होती है Subsidies and National Income ठीक है? तो Subsidies and National Income में छूट और राश्ट क्यों चूड़ा जाता है? इसके बार हम बात करेंगे राश्टी आए से संबंदित संग्ठन देखेंगे जैसे CSO केंदरी सांखे की संग्ठन हो गया Central Statistical Organization हो गया इसके बाद हम बात करेंगे राश्टी आए के लिए आधार बर्स के बारे में राश्टी आए में छेत्रवार योगदान देखेंगे जैसे की छेत्रवार योगदान की प्रक्रसी का कितना है? सेवा छेत्रवा कितना है? ठीक है? इसके बाद हम बात करेंगे किरेश सक्ती तुलिता पर हरित राष्टिया यानि की GNI Green National Income क्या है, हरित अर्थ वस्ता यानि Green Economy क्या है, हरित लेखांकन यानि Green Accounting क्या है, हरित सकल राष्टिय उत्पाद यानि Green GNP, GNGNP क्या है, इसके बाद आर्थिक प्रगति यानि की Economic Progress क्या होती है, आर्थिक संब्रति यानि की Economic Growth क्या होता है, आर्थिक विकास को कैसे मापा जाता इसके बारे में भी हम यहां पर चर्चा करने पाले हैं आर्थिक विकास को प्रवावित करने बारे कारक यहां पर देखने पाले हैं आर्थिक घटक हम देखेंगे कौन-कौन से घटक हैं जो आर्थिक विकास को प्रवायत करते हैं जिसमें आर्थिक घटक की बात की जाएं तो पूजी का निर्माड, पूजी उत्पाधनपाथ, सिरम सक्ति तता जनसंक्या, तक्निकी प्रगति, आधार को संदा चलाएं, संग अधन, बित्य इस्थेता और आपकी प्राक्रतिक संसातनी, यह आपके आर्थिक घटक होगा है जो की आर्थिक विकास को प्रवायत करते हैं, गैर आर्थिक घटक जो की आर्थिक विकास को प्रवायत करते हैं, तो देखते हैं सामाजिक घटक, राजिनेतिक घटक, अंतरर राश्टी गटक और धार्मी गटक को इसमें हा जाते हैं। हिंदू ब्रद्धी दर के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। नेक्स्ट इसमें हम बात करेंगे भारत में आर्थिक सुधा रहने की अर्थिक सुधारों की पीड़िया इनिकी जनरेशन ओफ एकोन्मिक रिफॉर्मिंस के बारे में आप बात करने हैं। इसके बाद हम इसी में हम बात करेंगे आर्थिक नियोजन या इकॉनमिक प्लैनिंग के बारे में बात करेंगे आर्थिक नियोजन या इकॉनमिक प्लैनिंग क्या है आर्थिक नियोजन की शुरुबात कहां से हुज मानी जाते है नियोजन के पिरकार देखेंगे हैं टाइप 244 का राश्ची नियोजन समिती हो जाती है भारत के लिए जित अर्थ योजना के बारे में बात करेंगे जन योजना के बारे में बात करेंगे जन योजना के बारे में बात करेंगे योजना आयोक के बारे में बात करेंगे योजना आयोक के बारे में बात करेंगे योजना आय योजना में निवेज प्रद्दी काहाँ भाग ग्या भे भीनपंच है हत्य है यार काम चल रहा है भाग रहा है वे भार LIVE ऑध्न पंचवर्सी लोजना में निवेज प्रद्दीारों प्रात्मिक ताके छेटर वे गए अन्वरतов योजना यही रोल्लिंग प्लेन क्या था IJ extremski इसन इसने इसन के इसंस्टिटूसवर्ज seasoned इंडिया इनिकी नीट-डायोग की भारे में बात करेंगे। यूजनायोग की जगे नीट-डायोग इस्थाहपना करने का कार्ड क्या थहा। नीत आयोग की सिस्ता के बारे में बात करेंगे नीत आयोग के उद्धिस देखेंगे नीत आयोग के कार्द देखेंगे उसके बाद नीत आयोग की संड़तना के बारे में बात करेंगे नीत आयोग तता यूजना आयोग में अंतर देखेंगे इसके बाद आगे बढ़ जाएं यानिकी inputs of green revolution के बारे में बात करेंगे, उननत के समिके बीज, यानि high yielding varieties of seed H by Vs के बारे में बात करेंगे, रसाइने खाद यानिकी chemical fertilizers के बारे में बात करेंगे, रसाइने की इतना सको खर परतवार ना सक, chemical pesticides and herbicides के बारे में बात करेंगे, इसके बारे में इसी में बात करें साख, भंडारड, विपढ़न, बित्रड, यानि कि credit, storage, marketing and distribution, इसके बाद इसी में हम बात करेंगे हरित करांती का दुस्परभाब, हल्प करांती, important इसके बाद इसका दुस्परभाब, यानि कि हमने माल तो खुब खा दे और उसके बाद पेट ख़रा हुआ, उसके बारे में करेंगे, सामाधिक आर्थिक प्रभाब, हैन की socio-economic impact, impact, पारिशितिकी प्रभाब, ecological impact, इसके बाद जिती हरित करांती हैंनी second green revolution के बारे में बात इहां पर करने पादे हैं, इसके बाद किरसी संब्दित अन करांतियों के बारे में बात करेंगे, जिसमें आपका सुनहरी कर करांती आ जाता है, भूरी करांती आ जाता है, आपका silver या rigid fiber करांती आ जाता है, gold या sword fiber करांती आ जाता है, gray करांती आ जाता है, पिली करांती आ जाता है, तरंगी करांती आ जाता है, स्वेद करांती आ जाता है, इंद जरनुस्री करांती आ जाता है, नीली करांती, गुला हम FCI के बारे में बात करेंगे, बारती खाद निगम के प्रमकार देखेंगे, FCI की पुर्ण संबचना के बारे में बात करेंगे, FDS, FDS यानि जन वित्रड प्रणाली के बारे में बात करेंगे, इस प्रणाली को दो बात संसोधित किया गया था, इसके बारे में बात करेंगे मेगा फूर पार के उजणाय के उद्यशि देखे हुआ कि है या दाबडा बंदार प्रद्यति क्या होती है? सी एफ, नेस्वनल कमीशन के बार रहे हुआ nowadays research E governance योजना राजटी इनी जी एफ ए agriculture agriculture mission mode project under any GP प्रधान मंत्री किरसी सचाई होना PMKS बाई के बारे में बात करेंगे किरसी चेतर में नई तक्नीक के बारे में बात करेंगे एक्री पोर्टर सहे भारता गारंटी प्रणाली पार्टी सिपेटरी गारंटी सिस्टम P.G.S के बारे में बात करेंगे जैविक किरसी मुबाईल एब के बारे में बात करेंगे क्रॉप इंस्यौरेंस के बारे में बात करेंगे अंतराष्टी किरसी विकास कोज International Fund for Agriculture Department I.F.A.D. के बारे में इहां पर बात करने पा ले हैं ठीक है इसके बाद हम आगए इसी बढ़ जाएंगे किरसी मूल दिनीती एगरी कल्चरल प्राइस के बारे में किरसी लागतर में कीमित आयो कमीशन फॉर दे एगरी कल्चरल कॉस्ट एंड फ्राइज के बारे में बात करेंगे इसके बाद दिन्तम समर्थन मूल यानि मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमस्ट के बार पड़ मूले यारे की उपलब्दी मूले याका याकायप प्रभाभी मूले के बारे में बात करेंगे इसके बारे में बात करेंगे हो हरित पेटी या ग्रीन बॉक्स, गैर किरसी वस्तुनों की बाजार तक पहुंच के बारे में चर्चा करेंगे, किरसी साखे नहीं, एगरी कल्चरल क्रेडिट क्रेडिट क्या होता है, संस्तागत इसके तहतर सरकार, वाड़ेचे, बेंदता सरकारी बैंक आ जाते हैं, ने जो पहले हैं, गैर संसागत, इस दो जो है, ग्रामीर, साखोकार, महाजन, किसान रिड़ के बारे में बात करेंगे, एगरी कल्चरल लोन के बारे में, अलपावधी रिड़, मद्यावधी रिड़ और दीर्ग कालीं रिड़, क्रेडिट कार्ड योजना, के सीसी, बाई के बार करेंगे वो हो जाता है. इसमें हम बात करेंगे क्रसी बिपड़न भisure अनुकि एग्री कल्टिरल मार्केटिंग के बारे हम या पर बात करेंगे. ट्राई फेड क्या है? नेफेड क्या है? नेटनल एग्री बाद करेंगे करामीड शियो भात करेंगे तो अब हम लोग आजाटे है अपनी इस टॉपिक पर Indian economy के ठीक है तो आपने Indian economy की कहीं पर भी कैसे भी पढ़ा हो और आपको लगता है कि समझ में नहीं आ पाया है और आपको याद नहीं रह पाता है तो मुझे उमीद है कि आज जितनी भी आपको डर था जितनी भी तरह की आपकी सिकायट थी वो मैं आपकी सारी जो है यहां से मैं आज से दूर कर दूँगा ठीक है तो इसकी सुरूबात जो है मैं अपने तरीके से करूँगा आपने कहां से किदर से पढ़ा है एकॉनमी हमें नहीं पता आप किस तरह से समझते आए किस तरह से पढ़ते आए हमें नहीं पता बस मैं अपने तरीके से करूँगा और मन जो है सांत करके यहाँ पर बैठ जाना मुझे उम्मीद है कि आज के बाद आपको किसी भुक को किसी कोचिंग सेंटर यानि की दुकान में जाने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी ठीक है तो आईए हम लोग यहाँ पर बात करते हैं अपने मैं बताया है कि यहाँ पर मैं अपने तरीके से बात करने बाला हूँ तो आप लोगों ने कहां पर कैसे पढ़ा है उसको थोड़ा सा किनारे कर देना आपको अगर डर लगता है आपने और economy में एक वर चीज में बता हूँ economy में यदि आप zero है तो मैं guarantee लेता हूँ कि यहाँ इस video को देखने को बाद आप hero बन जाएंगे यहाँ आपने कभी भी एक गोली चलाने में आपको डर लगता है मैं कहता हूँ कि आप इस video को देख लेना नीचे एक notes का लिंक मिल जाएगा उसको खरीद लेना है डाउनलोड कर लेना तो demo वाला भी file आपको मिल जाएगा और मैं guarantee लेता हूँ कि तड़ा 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 इ अपने जीवनकाल में कई तरह की करियाएं करता है और इन करियाओं को हम क्या करते हैं दो भागों में बाटते हैं मैंने क्या बताया हम लोग मैंने कि मैं मनुस्य हूँ जानवरों के बारे में हम बात कर नहीं हम कर रहे हैं इंसानों की बारे में तो फिर से बता दूँ कि हम हम कौन हम मनुष्य हम क्या बोलते हैं मानव या कह सकते हैं हम इंसान अपने जीवन काल में दो तरह की किरियाएं करते हैं उन किरियाओं को क्या करते हैं दो भागों में बांट देते हैं भाईया दो भागों में बांट देते हैं भाईया दो भाग कौन से हो जाते हैं तो दो वो किरिया होती है एक भाग वो किरिया करते हैं जिसमें हमें पाइसे की प्राप्ती होती है दूसरी बे किरिया होती है जिसमें हमें धन की प्राप्ती नहीं होती है तो आई एक वार फिर से बता दू मैंने के बता है आप लोगों को ये बत पता होगी कि कोई भी इंसान मनुस के तहट वे किरियाएं आती हैं जिन में जिन से किसी को भी धनकी प्राप्ती होती है जैसे सिच्छक हो जाता है डक्टर हो जाता है मजदूर हो जाता है मान लीजे कोई यूटूबर हो जाता है कोई सिंगर हो जाता है या फिर कोई व्यापार ही हो जाता है सीधे से सब्दमें हो गया जितनी भी तरह की क्रियाए मनुस्त करता है आप दिमाग लगाईए सोच ये क्रियाए मतलब जितने भी तरह के काम करते हैं उन्हें दो वागों में बांटा जा सकता है एक वो काम होता है जिससे हमें पैसे की प्राप्ती होती है और दूसरा वो काम होता है जिससे हमें पैसे की प्राप्ती नहीं होती है तो पहली क्रियाएं मैंने किस वाग किस क्या नाम दे दिया आर्थिक क्रियाएं और दूसरी क्रियाएं जिससे हमें पैसे याका धन की प्राप्ती नहीं होती है उनको हम क्या कहते हैं अनार्थिक क्रियाएं तो आईए फिल देख लेते हैं तो अनार्थिक करियाएं, इनिर से धन प्राप्त नहीं होता है, जैसे की धार्मिक करियाएं, सामाजिक करियाएं, और राजनेतिक करियाएं, अब आईए समझते हैं, राजनेतिक करियाएं, धार्मिक करियाएं, मान लिए आप सुबह उठे, सुबह उठते हैं, सुबह उठन वहम हम चाहते हैं लेकिन इस्तर के सामने प्रासना करने का ये तरीका नहींदा उनसे बहबाल सब जानते हैं उनके सामने हाफ जोड़ी होगा है वह आपको कुछ नहीं मांगने angel की नमाज पढ़ता ही पढ़ता है तो क्या करता है अब क्या करता है अपनी क्रिया ओगए इस में उसको कोई पैसा नहीं मिलता है माल लेजिए किस्टिन जो होते हैं वो सुबह उटे हैं अपने सारे तरह के कार करते हैं और वो क्या करते हैं चर्च में जाते हैं तो जायतर जो हैं जो किस्टिन होते हैं वो चर्च में जाते ही जाते हैं हर संडे को तो इस तरह की जो चीज़े हो गई आपको क्या समझ में आप आ रहा है कि ये क्रियाएं क्या हो गई? गैर अनार्थिक क्रियाएं हो गई? यह आने की दो सब्दों में फिर से पता दू के हम अनुस निससे हम जो भी लोग है इंसान हैं वो अपने जीवन में डो जितनी भी तर सामाजी क्रिया का मान लीजिये बगल में अंकल की साधी है अंकल तो नहीं अंकल तो साले साधी सुझाई होते हैं मान लीजिये अंकल की बिटिया की साधी है अंकल जो है तो अधर से गरीब है हम उनके घर पहुंचे थोड़ोशी है हमने उनके क्या है बिटिया की साधी में हा यह एक अनार्थिक क्रिया हो गई, मानली जीए, कंदा देने के बाद, हम उन पर जो है, मतलब उनको संसान घर तक पहुंचाए, या पिर मानली जीए, कल गलती से कोई रास्ते में जा रहा था और उसका एक्सिडेंट होगी, एक्सिडेंट होने के बाद हमने क्या क्या उसको पहुंचाने का, नहीं न, ये सामा जी करिया हो गई, अमाली जी राजनेतिक करिया हो गई, कि आप नेता जी सुबह सुबह उठे, आपने मुपूत हो या एकदम तेल फिल लगा के, एकदम पर्फिम बगेरा डाल दूल की, और आप पहुंचे के नेता जी के दरबार में और पूर से प्रडाम किया नेता जी, प्रडाम, बात को समझीए, नेता जी प्रडाम, सुबह साम प्रडाम, देन भर प्रडाम, बात को समझीए, राजने तिक करिया है, नेता जी के दिन भर क्या कर रहे हैं, हम तेल लगा रहे हैं, तेल मतलब सर में चंपी कर रहे हैं, तो इस राजनेतिक किरिया, मान ली जिये कोई rally हो रही है, ऐसे मिलते हैं मरें उनको दारु मिलती है और भी काफी चीज़ह मिलती है वह चीजर नहीं कर रहा हूं ले eyn'to बोटिंग हो रही है तो बोटड test ने जाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है अप राजनेतीक रिया हो गभी वहाँ पर पहुंचे फिर से आपको बता देता हूँ कि अपने जीवन काल में दो तरह की करिया होती हैं जिसको हम क्या करते हैं दो भागों में बांटे देते हैं समझ रहा है ना आर्थिक करिया है और अनार्थिक करिया है तो इन आर्थिक और अनार्थिक करियां के आधार पर ही इस सब्जेक्ट क मैं शुरूबात करूँगा आप सोच रहे होगे ये खामी खाम में का है पकाए जा रहा है अगर मैं आपने ये चीज़ समझ ली तो आपका आदा जो है ये पूरा एकॉनमी का टॉपिक है किलियर हो जाएगा तो हमें यहाँ पर किस तरह की क्रियाओं के बारे में चर्चा करन हैं और आर्थिक क्रियाओं के आदार पर हम इस एकॉनमी यानि की इस सब्जेक्ट की हम लोग क्या करेंगे शुरूबात करेंगे तो सबसे पहले किसी भी सब्जेक्ट के लिए क्या होना चाहिए एक हलका सा बेस बनाना चाहिए यानि की हलका सा यानि की प्यारा सा साधार स होता है इसके बाद हम फरक पेंचाने के किस वारे में अर्थ-सास्त्र और अर्थ-विवस्त्र के वारे में फिर से बता दूं यहाँ पर एक छूटा सा इंटूडक्शन देने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि हम यहां पर पढ़ने क्या वाले एकोनिमिक्स पढ़ने पढ़ने वाले हैं या पिर economy पढ़ने वाले हैं तो पहले तो हम यहां पर दोनों को अंतर हम clear करेंगे कि भाया economy और economics क्या होती है यानि कि अर्थ सास्र और अर्थ ववस्ता में क्या अंतर होता है अगर अर्थ सास्र और अर्थ ववस्ता में आपने अंतर समझ लिया तो आपन हैं तो जो है चलाना शुरू कर दिया निकि आप कार्थूस बंदुग पर डालना शुरू कर चुके हैं फाइरिंग भी आपको करवाना में शुरू कर दूँगा तो चलिए फिर अर्थ सास्तर के बारे में हम बात करेंगे लेकिन हम पढ़ क्या रहा है इंडियन एकॉनिमी के करेंगे जो कि कोई भी नहीं गिरा पाएगा तो आईए समझते हैं आपका अर्थ सास्त के बारे में तो सबसे पहले अर्थ सास्त की एक सादर सी परिवासा समझते हैं मैंने आपको सुरू में क्या बताया था मैंने सुरू में बताया था कि मनुसे अपने जीवन काल में जि तो आईए सबसे पहले अर्थ सास्त्र की एक साधारती परिवासा समझ लेते हैं यह आने की अर्थ सास्त्र क्या होता है इसको इंपोई यह टॉपिक जो है इंपोटन्ट है अर्थ सास्त्र क्या होता है आँखें बंद करके एक दम महसूस करना इस तो टॉपिक को तब आप फील कर पाएंगे भरोसा करना कि मैं जो देखे जाओंगा वो हर जगे आपका काम भरोसा बनाए रखेंगे तो मैं कसम खाता हूं कि आपका एक भी पॉइंट जो है बाहर नहीं जाएगा दिमाग से हर एक कील की तरह ठोकता जाओगा दिमाग में हर एक चीज़ जो है आपकी किलियर हो जाएगे ठीक है तो सबसे पहले क्या है अर्थ सास्त्र की तो अर्थ स कौन सी होती है तो यहां पर सीधा सा सब्द है अर्थ सास्त्र में मनुस्य की या मानव की या हम इंसानों की आर्थिक गतिविदियों का या एक्टिविटीज का अध्यन करना होता है तो आपकी परिवासा के लिए हो गई पीछे मेंने बेस बनाया तो आप समझ गए कि अर् आर्थिक गत्विदियां क्या होती है तो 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 किसी भी मनिस्त द्वारा की जाने वाली ऐसी सारी किरियां या ऐसी सारी गत्विदियां जिन में आर्थिक लाव और हानी जैसे तत्व मौझूद हो दों उनको आर्थिक गत्विदियां कहते हैं भाईया एक बाग बताना फिर से तुमाग में चीजों को समझना मैंने यहां पर बताया हानी और लाव और हानी जैसे तत्व मौझूद होते हैं इस तरह की गत्विदियों को आर्थिक ग पमाने के लिए अलग-अलग कार्यों में लगे रहते हैं, जैसे की मजदूरी करना रोजगार पर राप्त करने के डॉक्टर है, आपका सिचक है, ब्यापारी है और बहुत सारी जोहें ऐसी जॉब्स हैं या फिर बहुत सारी ऐसी कार्य हैं जिससे हमें पैसा मिलता है, यानि जिसमें लाव और हानी के तत्व होते है, अब ये आर्थिक का मतलब क्या होता, उसको समझने के लिए हल्का सा बता दूँ कि मैंने आपको बताया कि मनुस्रु द्वारा की जाने वाली ये सारी कृिया हैं जिसमें आर्थिक लाव और हानी जैसे तत्व मौझूद हूं उनको क्या कहते हैं आर्थिक गत्विदियां कहते हैं तो भाईया ये लाव और हानी जैसे तत्व कैसे होगी क्या हमने कोई कामी किया क्या हमें ऐसा पैसा ही मिलेगा क्या भाईया कभी कभी हानी भी तो हो सकती है मान लीजिए आप किसान है और आर्थि-कतविदी कर रहे हैं आर्थि-कतविदी का मतलब हम किरसी कर रहे हैं तो भाईया किरसी के लिए मान लीजिए आपको क्या चाहिए खेत में पानी लगेगा जिसमें क्या कहते हैं उसको परेविट करना कहते हैं पहले पानी लगाया खेत तो निए हमने चलता हुत किया हुआ एक लॉट को पानी दिया शि संबि Jagant केसाब सब्सक्राइब करना जो है मुलायम हुई हमने उसमें हल चलवाया सबसे पहले समझ ये बात को पानी दिया हमने खेट को मुलायम किया उसके बाद मुलायम होने का पानी यानी सूख गया उसके बाद हमने उसमें हल चलवाया हल चलवाने के बाद क्या किया हमने उसमें बीज जो है उसमें डाले बी तो थेल स्ट लिखे हैंकिती देख मिलिद्ध कबहते हों इसमें क्या करेंगे दवाईयां डालेंगे बात को समझेए दवाईयां डालेंगे अब एक चीज द्यांड देना दवाईयां डाली हमने और ना पद खरपतवार ना सक खता हो गया और हमने बच्चे जो हैं कूव एकदम बड़े-बड़े हो गए एकदम बड़े-बड़े हो गए चीजों को समझते रहना फसल बड़ी होने वाली थी दीमे-दीमे फल आ गया फल आने के बाद मान लीजिए उसमें काटने का समय आया काटने का समय आया तो इस समय जो है मान ल बात को कुछ में लेबर रखी ताकि क्या उसकी जल्दी हो जाएगी। अब कटाई करवाई हमने। बात कुछ में बात को क्या अब एक चीज ज्यान देना। और हमको लाव हो गया अब यहीं चीज़ क्या करतेते हैं फ्रसा उल्टा करतेते हैं खाद डाला, बीज डाला, खर्पतबा डाला पानी लगाया, तेल लगाया सारी चीज़ लगाने के बाद हुआ है जब कटाई का टाइम आया तो बहुत तेज आधी और बरसात आगई आधी और बरसात आई हमारी फसल जो थी एक्तम तित्र बित्र हो गई हमारा जो है नुकसान हो गया हमारा नुकसान हो गया यानि कि हमको हानी हो गई पिछवी बार क्या होगा, हमको लाव हुआ इस वार जो है हानी हो गई सीधे सब्दों में तो आर्थिक क्रिया तो करना है उसमें कैसा तत्व मौझूद होता है लाब और हानी वाले तत्व मौझूद होते हैं तो इस तरह की क्रिया जो है आर्थिक क्रिया क्यालाती है मान देजे हम मजदूरी करते हैं पैसे मिले, हम अपने घर जाते हैं रोज, एक दिन क्या हुआ, आज हमें पैसे मिले, हमने राक में लगा ली, मतलब हमने पहुआ जो है ले लिया, पहुआ हमने ले लिया, हमारा एक तरह से उसमें हानी हो गई, लेकिन हमने वो अपनी सौक पूरे कर लिया, सुबह क्या पहु अब क्या हुआ साम को जब पैसे गड़ा रही आया अनकी बिटी आपे पैसे देने आई अब बिटी आ को मार दिया आँथ को इसमार हो घोसे में आगा ढ़े, लपड़, ढ़े, लपड़ अब समझ यह बात को पैसे तो उसको मिले नहीं Какा हुआ उसके हाथ पर में चूट लगी, अब वो पेचार हो तो पैसे मिले नहीं, उसके साथी दून उपर से उसके पट्टी रुन दपाई, तो यह क्या हो गई, यहां नहीं हो गई, यहां नहीं हो गई, या फिर मान लिजिए कोई डॉक्टर है, कोरोना का टाइम आपको पता था, क जबर जयस्ती की, ऑक्सीजन के 50,000 रुपे, इसके 60,000 रुपे, मरीज मर गया, उसकी गारेंटी कोई नहीं, पील की कमाया, मान लिजिए, कभी-कभी क्या होता है, एक हमारे जो डॉक्टर साथ थे गई, उन्होंने क्या किया, कि बैट खाली नहीं हो रहे थे, तो ऑक्सीज 40,000 रुपे में बैट झूए, घम दे दिया, अब बात को समझना, उन्होंने फाइदा तो ले लिया, इधर क्या होगा उन्हों पे मुकदमा लिख आँई, उनका तुर्ण त उख्वर हिल्ड़ होता है, ठीक है, या फ़र हम ऐसे कह सकते हैं, अलग-अलग ब्यक्ति जो हो क्या कहला था आर्थिक क्रिया कहलाती है अब यह आर्थिक का मतलब बहुर समझे लेते हैं थोड़ा था आर्थिक का मतलब क्या होता है ठीक है आर्थिक का मतलब क्या होता है तो अर्थ मतलब होता है हिंदी में अर्थ का मतलब होता है अर्थ मतलब होता है पैसा और जब मैं हि पिलस एक, धर्म पिलस एक, यानि कि धार्मिक, समझी बात को, धर्म पिलस एक, धार्मिक, ठीक है, यहाँ पर क्या बना, धर्म से संबंदित, राज पिलस नेतिक, राज नेति, राज नेति, पिलस एक हो जाएगा न, तो राज नेतिक, समझ रहा न, तो राज नेति से अब माल लीजिए अर्थ पिलस एक अर्थ से संबन्दित यानि कि आर्थिक अर्थ से संबन्दित तो अर्थिक का मतलब हुआ पैसे संबन्दित तो मैंने क्या बताया अर्थ का मतलब होता है धन या पैसा या रुपया जो भी आपको अच्छा लगी आप लिख सकते हैं तो इ इस तरह से किसी भी मनुस्य की सभी आर्थिक गत्विदियों का अर्थ सास्त्र में अध्यन किया जाता है। मनुस्य की प्रसासनिक गत्विदियों का अध्यन किया जाता है। मैं आगया होगा। अर्थ सास्त्र का मतलब मनुस्य की आर्थिक गत्विदियों का दिन अर्थ सास्त्र में किया जाता है। आर्थिक गत्विदियां मैं आपको बता चुका हूं। ऐसी बे गत्विदियां जिसमें लाब और हानी का तत्व हो या फिर ऐसी गत्विदियां जिससे हमें पैसे की प्राप्ती हो उसको क्या कहते हैं। उसको हम आर्थिक गत्विदियां कहते हैं। चलिए। यहां पर बात आती है एड़म इसमित अंकल जो है यहां पर तारिकरें को मिल जाएं। अर्थ सास्त्र के जनक यानि की पापा या फादर ओफ एकोनिमिक्स किसे माना जाता है। आपके एड़म समित अंकल को माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसी में। चलिए शाथ यो अर्थ सास्त्र की दो प्रणाय हैं उनके बार में दो तीटी के बात कर दिते हैं। जो अर्षास्त मेंने आपको बता दे, अर्षास्त की परिवासा में आपको बता दी है, आर्थिक गत्वेदिया क्या होती है, इसके बारे में मैंने बता दिया है, अब उन थोड़ा देखते हैं, अर्षास्त की दो प्रिवक साखे हैं, उनको देखते हैं, सबते पहले जो है अफ सर्वा आपका ब्यश्टी अर्षास्र मायक्रोक्वसiba X time अगर ब्यश्टी की अगर बात की जा तो ब्यश्टी में क्या है तो इसमें किसी एक छोटे इस्तर का अर्थे विवस्ता का आध्यन करते हैं जैसरे की कोई बिसेस्क्राक की बस्थ हो गई कोई उत्य गें कोई एक उद्ध्यव हो गया आपर किल त्यूमार्भ विस्यस दूकान। बीवस्था के बारें बात करें कहरें वह कितना लोग क्तने लोग काम करते हैं कि असका इन-पुट है और कि विस्यस बस्तूप ने पर पूरीय देश में बहुत सारी बस्तोय मनती है यह पूरे से बहुत cytoda मनती है लेकिन किसीॐस बस्तो की बात करते हैं या फिर बहुत पूरे भारत देश देश में या माल जी उततरब देश यह पिर boss kisahime की सारे उद्योग लगे हैं लेकिन हम वहाँ पर बात करने हैं किसी बिजेस उद्योग के बारे में हैं एक उद्योग में कितने लोग काम कर रहे हैं ठीक है कितना वो माल बनाता है और कितना वो बेचता है उसको कितना फाइदा हो जाता है अब वहाँ पर किसी देश में बहुत स इसमें क्या है इसमें बड़े इस्तर का अर्थ विवस्ता और इसकी समझ्यां संभावनाओं का अध्यन करते हैं दो सब्दों में समझ लें यहां पर मैं अभी बैश्टी में क्या बता है मैंने कि छोटे इस्तर पर अर्थ विवस्ता का अध्यन करते हैं समझ्टी में क्या करत भारत देश में जितने भी उद्योग हैं उसकी बारे में चर्चा करेंगे बारत देश में जितने लोग रहते हैं उन्हें सभी की आई देगेंगे तो पिरती व्यक्ति आई के बारे में बात करेंगे यहां पर पूरे भारत में कितने उद्योग लगे हुए हैं वो कितना कमात अठेने हैं। इसा की जैसे िसल्व कि और इतनी अध्राइभन कना इतन कर के सुवीया तो dye को γिए से वाelAllते होandan जाल वह च्रालते हैं। बजट के बारे में बात करेंगे, कुल रोजगार के बारे में बात करेंगे, कुल राष्टी आयक के बारे में बात करेंगे, या फिर इसमें उत्पादन को रखा जाता है, तो एक और फिर से बता दू, अर्थ सांस्तु की दो प्रवक साखा हैं, जिसमें सबसे पहला जो है, पत्त की बियक्ति के रोजित के बारे में गत्ति करें पर किसी बियक्ति की भाए के बारे में बात करेंगे यहां पर किसी एक ब्यक्ति के रोजगार के बारें में बुस्टे होता है जैसे कि इंडिवीजिवल यानि कि ब्यक्तिकात हो जाता है हाउसोल यानि कि किसी पिसे इस घर का हो जाता है या फिर प्रोडॉक्शन फर्म यानि कि एक कोई छोटा सा उद्योग हो जाता है उसका वहीं इसमें क्या होता है पूरे देश के बारे में बात करते हैं या फिर बहुत बड़े इस्तर के बारे में बात करते हैं ठीक है यानि क मैکरो में किया होता है? मैकरो में बड़े इस्तर का और माइकरो में जो है छोटे इस्तर का. ठीक है? उम्मीद है किलियर हुआ होगा, तो एक बार फिर से मैं रिविजन करा दूँ. आर्टे कत्विदी है, क्या होती है? मैंने आपको बता दिया. अर्षास की दो साखाएं हैं, उसके बार में मैंने आपको details में बता दिया मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ चुक耗ा होगा कि समिष्ठी क्या होती है और BassT क्या होती है Microt क्या होती है और Macro क्या होता है समिष्ठी बहुत बड़े इस्तर्गी च्छूटे इस तग्य हुआ अब हम आ जाते हैं अर्थ विवस्ता के ऊपर यानि की एकनोमी के ऊपर जब एकनोमी के ऊपर आते हैं तो इसको हम थुदा सब सही से समझ लेते हैं और मैं आपको बता दूँ कि जब आप economy की मेहां पर बात कर रहा हूं अर्थ सास्तु को जब clear से समझ लिया है अब economy को समझते हैं मुझे उम्मीद है कर इन दोनों में अंतर समझ लिया तो आप समझ पाएंगे कि हमारे जो syllabus में हैं तो economy के बारे में जादा पूछा जाता है भ लादा नहीं आ सकता जो मैंने आपको दिया है चलिए देखते हैं अर्थ विवस्ता कर अंतर के हैं अर्ध सास्ति मैंने आपको बता दिया कि आर्थिक प्रिक बेसे है जबकि अर्थ ववस्था, इस बेसे का किसी विशेश शेत्र में सक्रिय स्वरूप है। फिर से बता दो, आर्फसास क्या है, आर्फसास जो होता है, वो क्या है, एक लिखा हुआ मालने जिए subject है, वह आर्फ बवस्ता क्या है, जो आर्फसास का practical रूप है, अब कैसे practical, मालने जिए, अड़मेस्ट नमें इतना एक बुख लिख दी, wealth of nation, उसमें पता दिया कि बाजा तो वो कहलाएगा अर्थि व्यवस्ता, तो अर्थ सास्तर का सक्री रूप किसी विशय शेत्र पर, क्या कहलाता है, अर्थि व्यवस्ता कहलाता है, टेडिम में समझाते हैं, आए समझाते हैं तो मैंने क्या बताया मैंने क्या बताया अर्थ billion Is tau कि इस बिसे का किसी इसेश शेत्र पर शेत्र में शक्रीय सुरूप होता है तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि इक विवस्ता क्या है इत्त विवस्ता अर्थ अर्थ 10 के सिध्ञानटों का विवहार लूप है यानिकि और्भ वेल्थ आपनेशन की जो पुस्तक थी अर्ष सास्ते संबन्दे थी यहनि एकॉनमिक से संबन्दे थी जो कि आपके एडम इसमें अंकल ने लिखी थी तो उसमें जो सिधान्त लिखे गई थे क्योंकि भाईया कही उन्होंने यह तो है नहीं कि पहले उन्होंने प्रैक्टिकल या उसके पास सिधान्त लिखे उसका ट्रैक्टिकल रूप होता है ठीक है व्यवारिक रूप होता है तो अगर बिलको साधार सब्दों में समझें तो अर्थ विवस्ता किसी विशेष छेत्र का फिर से विजा दूँ अर्थ विवस्ता किसी विशेष छेत्र का क्या होता है अर्थ सास्त्र होता है ठीक है अर्थ सास्त्र अब अर्थ आर्थिक का मतलब क्या था मैंने अर्थ से संबन देते हैं आर्थिक गत्विदियों का हम अध्यन करते हैं अर्थ विवस्ता का मतलब अर्थ का विवस्ता यानि की विवस्ता का मतलब कार परणा ली जो पैसा होता है उसको क्या करते हैं हम उसकी विवस्ता कह सकते हैं या फिर हम उसका क्या करते हैं एक क्या करते हैं उसका क्या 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 देते हैं हां अर्थ विवस्ता का मतलब कार प्रणा ली तो पैसे को कैसे कमाया जाएगा कैसे खर्च किया जाएगा कैसे कहां पर लगाया जाता है इस तर ग्रूप है इसको हम बिल्कुल सीधे सब्दों में कह सकते हैं अर्थ बवस्ता अर्थ सास्त के सिध्धानतों का बेभारिक रूप है अगर बिल्कुल साधर बासा में समझे तो अर्थ बवस्ता किसी पिसे शेत्र का अर्थ सास्त होता है और बिल्कुल सरल सब्दों में कहें तो अर्थ-सास्त्र सिधान्त हैं और अर्थ-ववस्ता प्रैक्टिकल है यानि कि अंकल की बुक जो है बैल्थ-अपनेशन में दिया गया है कि अद्रस आप क्या होते हैं बाजार की सक्तियां क्या होती हैं अब बाजार की सक्तियां होती कैसे हैं क्या होती है वो तो बाजार क सक्तियां जब प्रैक्टिकल करेंगे तब ही तो पता चलेगा तो जो लिख दिया है सिदान के सरकार ये करेगी वो करेगी तो जो प्रैक्टिकल होता है जो विवहार की रूप होता है उसको हम क्या कह देते हैं अर्थ विवस्ता कह देते हैं जैसे की भारत की अर्थ विवस्त पाकिस्तान की अर्थववस्ता, रूस की अर्थववस्ता, बिहार की अर्थववस्ता, मद्वर्देश की अर्थववस्ता, दिल्ली की अर्थववस्ता, किसी गाउं की अर्थववस्ता, बिकसित देसों की अर्थववस्ता, गरीब देसों की अर्थववस्ता, बेकारी देस जिसमें आपका पाकिस्तान आ जाता है उसकी अर्थ बवस्ता बेकासिल देशों की अर्थ बवस्ता कुछ भी लगा सकते हैं लेकिन एक बात यहां पर ध्यान देंगे कि मैंने कहा बिहार की अर्थ बवस्ता राजिस्थान की अर्थ बवस्ता तो एक चीज क्या समझ में आ रह अर्थ सास्त्र एक पिसे है जबकि अर्थ विवस्ता एक प्रेक्टिकल है अब भाई अब प्रेक्टिकल कहां करेंगे मान लीजिए हमने सिधान्त पढ़ लिए अर्थ सास्त के तो प्रेक्टिकल कहां करेंगे मान लीजिए उत्तर प्रदेश पे करेंगे तो हम कहेंगे उत्त पर देश की अर्थ ववस्ता तो दो सब्दों में समझें कि बिना अर्थ ववस्ता का अकेले कोई तुक ही नहीं बनता मैंने कहा अर्थ ववस्ता अर्थ ववस्ता तुरंत निकल कर आएगा भाई या किस की अर्थ ववस्ता किस जगे की बात करो मैं कहा रहा हूं कि अर्थ यदि किसी विशे sz चेतर का नाम जोडा जाए, इसका मतलब क्या समझ में आया कि भाया हमने किसी विशे स चेतर पर चाहें, पिर भारत की भारत के खेतर हो, या फिर पाकिस्तान की बात करें, या रूस की बिहार की उत्तर प्रतेस्मति प्रते अर्थ ववस्ता एक practical है, clear हुआ, अर्थ ववस्ता क्या है, अर्थ ववस्ता किसी बिजेश छेत्र की अर्थ सास्त्र होती है, फिर से बता दूं, दो सब्दों की परिभासा पूछी जाए, कि अर्थ सास्त्र क्या होता है भाईया, अर्थ सास्त्र मैं ने बताया, अर्थ सास् में अर्थ सास्त्र सिध्धान थें तो अर्थ वबस्ता प्रेक्टिकल है मुझे उम्मीद है कि अब जीवन में आप कभी भी नहीं बोलेंगे कि अर्थ वबस्ता क्या होता है और अर्थ सास्त्र क्या होता है ठीक है अर्थ का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ अर्थ का है धन, पैसा, रुपया, जेवर, पूजी, जो भी बोल सकें, जो भी आपको यह लगता है क्योंकि लोगों की आत्मा जो है धीवारों पर विजो दीवारी यह चार धीवारी मनी होई है, खाली जगह है जिसको plot कहते हैं, पूजी हो जाती है पैसा हो उसको कहते है गाड़ी है बंगला है ये सब क्या है ये अर्थ ही है धन ही है ये पैसे से आया है तो अर्थ का मतलब होता है धन पैसा रुपया और विवस्ता का मतलब होता है कार पेडाली तो अर्थ विवस्ता का मतलब हुआ धन की कार पेडाली य समझ में आ गए समझटी और वियस्टी चले अब हम बात करते हैं अर्थ विवस्ता के पिरकार अर्थ विवस्ता के पिरकारों को देख लेते हैं कि अर्थ विवस्ता कितने पिरकार की होती है अब मैंने आपको बताया था कि अर्थ सास्त जो होता है क्या होता है अर्थ सास्त अलग अलग जगे प्रेक्टिकल किया गया, तो उससे अलग अलग प्रिकार निकल कराते हैं, जैसे कि अंग्रेज जो थे, अंग्रेज मतलब अमेरिकन्स जो थे, वो पुझी बादी का उन्होंने प्रेक्टिकल किया, तो उनमें वहां सफल हुआ, भारत देश ने चारों से सी जैसे भारत ने देखा कि आपका समाज बादी अर्थ विवस्ता थी जो कि रूस ने अपनाई थी तो जो कि फेल हो गई थी किनी कारणों से इधर जो अमेरिका की विवस्ता थी वो किनी कारणों से फेल हो गई थी पूजी बादी अर्थ विवस्ता तो भारत ने सबक लिया कि भाईया ना तेरा ना मेरा अपना स्वयम का बनाएंगे कैसे उधर से चुराया उधर से चुराया और अपना नाम लिखवाया कि क्या लिख दिया भाईया हम पूजी बादी नहीं अपनाएंगे और समाज बादी नहीं अपनाएंगे तो कौन सी अपनाएंगे भाईया दोनों के पिरगार टाइप ओफ एकोनोमी चलिए देखते हैं किलियर करते हैं पूझी बादी अर्थववस्ता सबसे पहले बात करते हैं जितना एक्जाम में आएगा उतना ही हमें पढ़ना है हमें पी एटिटी नहीं करनी है और आपको बता दूँ यह दिया आप नेट वियर्प की तैयरी कर रही हैं यानि कि आपका पेपर सेकेंड है तो ये भी उसमें काम आपका आज आएगा चलिए पूझी बादी अर्थववस्ता या खहें उदार वार्थववस्ता या खहें capitalist economy आए समझते हैं तो इस अर्थववस्ता में मैंने प्रिकार बता रहा हूं तो इस अर् होता है और उसमें निजी छेत्र का ही उसमें चावी होता है तो इसमें निजी छेत्र की भूमिका बहुत अधिक होती है कि इसमें पूझी बादी अर्थ ववस्ता में या उसको लटा कर दें तो इसमें कहेंगे कि पूझी बादी अर्थ ववस्ता में सरकार का नियंदर ना के बरावर होता है इसके ताहित निजी छित्र बहुत मजबूत होता है इस यह विवस्ता एडम स्मित की किताब दा वेल्ट ओफ नेशन से ले गई है ठीक है इस विवस्ता इस विवस्ता के बारे में यानि कि पूजी बादी अर्थ विवस्ता के बारे में लिखा गया है एड या कहें ज्यादा पिछवाडे में उंगली करती है तो अर्थ ववस्ता का बिकास उस स्पीड से नहीं हो पाएगा जिस स्पीड से बिकास किया जा सकता है माहलीजी आप कुछ काम कर रहे हैं और पीछे से कोई बार-बार उंगली करें तो आप मारा ध्यान बार-बार पीछे बार-बार पीछे में पिछे नहीं पड़ा पाएंगे वहीं पर क्या है हमारे अंकल एडम savaans कैयते है के अगर सरकार ज्यादा उंगली य हम ज्यादा हस्ती चेप करती है तो अर्थ ववस्ता काई पीकास उसके हो speed से नहीं हो पाएगा जिसी speed से हो सकता था उन्होंने ये भी कहा कि बाजार की सक्तियों के अध्रस्यात होती है जो की अर्थ ववस्ता को अपने आप ही ठीक कर लेते हैं बाजार की सक्तिया क्या होती है demand and supply यानि कि मांग और आपूर्ती मांग यह दी होगी मांग यह दी होगी तो मांग यह दी है तो हम आपूर्ती भी करेंगे यानि कि सीधा सा मतलब है मांग है मांदीजी फोन जो हैं बहुत सारे मांग हो रही है कि चाइना वाला फोन किन कारणा से कि भाया वो भारती फोनों की मुकाबले जो हैं सस्ते भी पड़ते हैं और थोड़ से अच्छे भी पड़ते हैं तो भाया यह मांग बहुत जादा इसलिए वो क्या करते हैं इस पूरा करते हैं और क्या करते हैं सप्लाई यानि कि आपूर्ती करते हैं यहां पर क्या कहलाया यहां पर मांग और आपूर्ती के सिध्धान्त काम करता हैं जिसको क्या कहते हैं बाजार की सक्तियां कहते हैं या कह सकते हैं क्या कहते हैं इसको इसको कहते हैं पूंजी बादी अ प्रतिस पर्दा होना बहुत जरूरी है, इससे अर्थ वहुसता का पिकास होता है, हमारे एडम है इसमें तंकल क्या कहते हैं, कि बाजार में प्रतिस पर्दा का होना बहुत जरूरी है, प्रतिस पर्दा मतलब कॉंपेटीशन का होना बहुत जरूरी है, आम माल लिजिए सरका की सब्सक्राइबوب भाम चार्ति कंपीनित और धिए नहीं होंगे क्या? क्यां क्या क्योंकि competition है यह नहीं, सचरे हमरा नहीं लोगे, तो किसका लोगे? हमरा ही तो लोगे, जब भी जरूत पड़े, हमारे, किसके पास आगे? पापा, पापा, हमको चाहिए, तो हमको तुरंथ मिलेगा, तो हम क्या करेंगे? हम जो है धिमाग खराब हो ज यह नियुक्त करते थे, 100 gram सुबह सुमा देते थे, 100 gram साम को यहने की ऐसे data on किया और एकदम बंद कर दिया, यह कहां नहीं होता है, यहनी की 1GB को पूरे एक महीने तक चलाना पड़ता था, तो यहां पर क्या था, यहां पर क्या था, पर तो इस परदा फिर बाद में आती है, इसी क्या होता है बढ़िया बढ़िया चीजें होती है अर्थ बवस्ता का फिकास होता है एकदम फिर कूद आई मार्केट में कौन आई वो आई कौन एक मिनट देख लेते हैं जितने भी थी जैसी टाटा डोकोमो आपका बी आई जो हो बरबाद होकर जो बी आई हो गई यान इस तरह की कंपनी जो हुआ करती थी यह क्या करती थी मन माना कर रही थी यानि कि पागल की तरह लूट मचा रखी थी यानि कि यह जो अनलिम्टेड अनलिम्टेड हुआ करता था इसका मतलब भी नहीं जानते थे हमने कभी उमीद ही नहीं की फिर क्या हुआ हुआ हमारा जो फिरी सेवाएं थी अपनी फिरी सेवाएं थी जितनी भी बड़े बड़े धुरंदर थे कंपनियां सी सब खो टोरा लेके हाथ में ऐसे आ गए भाया यह का कर रहा हो ऐसे तो हम बरबाद हो जाएंगे खतम हो जाएंगे हमरा जो है नामो निसान मिठी जाएगा तो इस तरह से क्या है कंपनिशन यानि की प्रतिस परदा का भाव आया जब इन्होंने फिरी देना शुरू कर दिया फिर आया तीन सो निन्यानियों में चार्जी भी परड़े वाला इस तरह से अन्नी कंपनियां भी क्या करना शुरू कर दिया हलका हलका करना शुरू कर दिया आज इस्तिती है कि हार एक कंपनी की प्लैन है से हम देख लो जियो अभी मैं आपको तीन-चार दिन पहले की घटना बताऊं मुझे लगा कि जियो जो है थोड़ा सा महगा नहीं इस फिर में भी नहीं थोड़ी सी कुछ ऐसे चीजें थी मुझे लगा जियो जो है लक्रे जादा कर रहा है तो अन्न को भी मौका देना शाहिए अब हमने मौका दे दिया बोड़ा फोन आइडिया का मौका दे दिया यह इस्तिती है कि हम से तो रहे कॉल भी नहीं कर सकते पूरे दिन हमें फिर से दूसरी सिम लेने पड़ी जीओ की इस्तिती इतनी बुरी है बात को समझ रहे हैं इस्तिती इतनी बुरी है क्यों कॉम्पेटीशन का बाब था एक जमाना था एक टल आइडिया यह वोड़ा फोन पता ने कौन को इस फोन थे इनकी दिमाग खराब थे तो यह बात सही कहते हैं एडम इस फोन लिया था लावा का 12,580 रुपे का लावा 502 जैने 504 मोडल था वन जीवी रेम थी फाइने का फिक्सर कैमरा था ऐसी करके लगवा 16 या 32 में इंटर्नल मेमोरी थी आप अंदा लगा यह वार हजार रुपे का फोन कब लिया है हमने सुर्प 2,123 के बीच की बात है अब इस्तिती आप लगा सकते हैं अभी भी 12,000 के फोन में क्या आ जाता है कि कम से कम 6GB रेम 64GB इंटर्नल मेमोरी कम से कम 500 मेगा पिक्सल का कैमरा मतलब 48, 48, 48 करके ऐसे करके तमाम कैमरे बात को समझ रहे हैं क्यों यह पिरतिस परदा हुई मेरा का जमाना आया हुआ कैसे कि मार्क इस्तित में जब 2,000 बारे का समय था तो क्या था उस 2,000 बारे से पहले कि सैमसंग, सौनी इनका बोल वाला था बीच में कूदा लावा, माइक्रोमेक्स, एन इंटेक्स इन लोगों ने प्रतिस परदा का माहौल बनाया यहां पर क्या हुआ यह अब अंदाज रगा ही है ला मान लीजिए 3-4,000-4,000 रुपए तक का 3 जी भी रह मिल जागी मैं आपको यकीन दिलाता हूं सन दोहजार ग्यारे बारे के बारे 13 की बात बता रहा हूं, नोट 5, नोट 3 आया था सेमसंग का, उसकी कीमत जो थी 72,000 रुपए थी, लांच भुआ था साए 13 ने या 12 ने का, कितने हजार रुपए थी उसकी कीमत, 72,000 रुपए अंदा लगा सकते हैं, नोट 3 आज वो कचरे के भाव में हैं, यानि कि परती इस परदा का भाव आया, एकदम सेमसंग कूदी, माइक्रो मैक्स कूदा, ये इंटेक्स कूदे, इनके बीच में एक दन कूद पड़ा साउमी बाला, साउमी, जिसको हम MI के नाम से भी जानते हैं, रेडमी के नाम से भी जानते बहुत पड़ा, आज इस्तिती ऐसी है, कि ऐसा कोई नहीं होगा, जो MI का फोन न जानता हो, या फिर न चलाता हो, हम भी MI का गलती से खरीद लाइते, एक दिन हम ली जो है, देश वक सब्ला 38,000 वाला भी नहीं कर पा रहा है, बात को समझ पा रहा है, 38,000 रुपे वाला फोन जो है, 12,000 रुपे वाला जो है, उसको टकर मार रहा है, तो कभी कभी क्या परसी इस परदा का भाव जो होता है, हमें माल जो है, बहुत अच्छा दे रहता है, क्यों, क्योंकि हमें इस से अर्थ ववस्ता का पिकास होता है, क्या भायाज माइवालों ने भारत देश में क्या फाइदा नहीं होता है, समझ पारा नहीं चीज़ों को, तो क्या होना, प्रतिस परदा का होना बहुत ज़रुमी था, आप जो है 72,000 रुपे का फोन मात्र 3 जीवी रेम उसमें आया क पर जगे थे समझ पारा हैं नो 12,000 रुपे में तो जैनक क्या-क्या मिल जाता है समझ पाया कि जो क्या होता है प्रतियस प्रत्रा का होना बहुत जरूरी है यानि competition का होना बहुत जरूरी है ठीक है? यह competition का बहाब जो होता है यहां पर पर मैंने इसकी result देजैया आप इसको देख सकते हैं कि competition keep price low यानि कि तू करेगा 20 का तो हम करेंगे 19 का तू करेगा 19 का तो हम करेंगे ठारे का तू करेंगे 17 का तो हम करेंगे 15 का और समझ यह चीजों को तू 15 में जितनी quality दे रहा हैं 14 रुपे में उससे अच्छी quality देने की कोशिस करेंगे चीजों को समझी, competition keep quality high बात को समझी, needs of society automatically meets ठीक है, government does not get involved ठीक है, profit seeking producers will make more competition, self-interest act in visual hand, the regulators of free market साथ है कि बाजार को खुला छोड़ दीजिये कुत्ते की तरह है, बढ़िया बढ़िया जगे जो है मुमारेगा लेकिन कुत्ता जो है मुमारता है गंदी जगे हमें हैं बाजार को खुला छोड़ देंगे तो उसका पिकास automatic होगा कुछ कमिया है, उसके बारे में हमें बात यहां पर नहीं कर रही है तो किलियर हुआ कि पूझी बादी अर्थिववस्ता का पूझा जाए तो क्या कहा जाएगा कि पूझी बादी अर्थिववस्ता में निजी छेत्र का बोल वाला होता है सरकार का नियंतर जो होता है कम होता है हमारे एडम इसमित अंकल क्या कहते है पूझी बादी अर्थिवस्ता यह ली कहां से गई Adam Smith की किताब जो है The Wealth of Nation से ली गई है इस पुझिवादी अर्थववस्ता के बारे में दिया है हमारे Adam Smith अंकल ने कहा क्या का था कि सरकार जादा हस्टे प्यानी की उंगली जादा करती है तो हम सरकार का नाम उंगली बाज रख देंगे उंगली बाज यह दी जादा करेंगे तो अर्थववस्ता का पिकास नहीं हो पाएगा क्योंकि जिस स्पीड से होना है उस स्पीड से नहीं हो पाएगा इन्होंने हमारे एड़मिस्में तरकेल नहीं यह भी कहा कि बाजार की सक्तियों के अद्रस हाथ होते हैं जो हमें देखते नहीं हैं लेकिन वो काम पूरा करते हैं और पूरा आनंदी भी देते हैं और अपने आप अपने आप ही क्या कर लेते हैं ठीक कर लेते हैं इन्होंने ये भी कहा के बाजार में प्रतिस परदा यहीं कॉंपटीशन का होना बहुत ही जरूरी है इससे क्या होता है अर्थ विवस्ता का बिखास होता है वो भी गजब ही स्टाइल में होता है जिससे क्या होती है आम जंता जो होती है लाव में आती है क्योंकि भहिया कंप पूदा, जीओ वाले जीओ वाले ओर आपस में बोडा कॉन वाले व आईडिया वाली ओ एटल वाले जब लड़ रहे थे तो आन्द कौन ले रहा था तालिया कौन बजा रहा था भैया हाम जन आंज हम जैसे इते गरीब लोग तालिमा बजा रहते, क्या धे वहाओ भाई फिरी में दो, जियो वालों ने फिरी में क्यों दिया ताकि इमकी तुकान बंद हो जाये, तो मजा किसे ने लिया, जियो वालो ने थोड़ी ना लिया, हम लोगो ने लिया, आँ ये वात है, क्या है, कॉंप्टी यह जो है क्या नाम इसका जी हो यह भी ऐसे ही आपसे से में ऐसे हाट डाल डाल के सारा पैसा चीन लेगी इसलिए बैलंस बना रहे प्रतिस पर्दा का दौर बना रहे इसलिए हम बोडा फॉन की जगए आपका बोसरी आईडिया की जगए बोडा फॉन ले आए यहाने कि एक बार में दूसरी चला रहे हैं वोडा फॉन और आईडिया की एक साथ चला रहे हैं ठीक है बस थोड़ी से कमिया है हम उसमें जी लेंगे लेकिन हावी नहीं होने देंगे ध्यान रखिए वैलेंस और पावर जो है बनी रहने चाहिए नहीं तो हावी हो जाएगा एक जमाना जब चार जी भी देता था यही जी ओ 399 में आज 399 में और 99 दिया करता था आज 56 दिन भी नहीं देता है 399 में इसलिए इनके भी दिमाग खराब होने लगे लेकिन कोई चरूर आएगा और इनकी लेगा क्या किराकों की जो भी सेवाएं हैं वो तो चलिए फिर आगे बढ़ नीजी छेत्र का क्या था बोल वाला था वहीं समाजवादी अर्थिवामस्ता में क्या है समाजवादी अर्थिवास्ता या इसको क्याते हैं राजी अर्थिवास्ता या सोचलिस्ट एकॉनोमी या स्टेट एकॉनोमी इसमें क्या होता है सरकार या कहें राजी की महत्पुर भूंका होती है इसके ते सरकार ही किसी भी राष्ट की सभी आर्थिक गत्विदियों को नियंतरित तथा निर्देशित करती हैं इसमें उत्पादन के साधनों पर सरवादिक स्वामित होता है साथ ही इसमें बाजारी सक्तियों पर सरकार का पूरी तरह से नियंतर होता है इस विवस्ता का सिधान्त जर्मनी की अंकल थे जिनका लाया था कार्ल कार्ल मार्क्स कार्ल मार्स्ट नहीं ये दिया था ये विवस्ता पूर के पूर के सोवियत संग में देखी गई थी सोवियत संग क्या था बरतमान का जो रूस हैं रूस और लगवग तेरे देश और हुआ करते थे जो मिलकर क्या बनाया करते थे सूवियत संग के नाम से जाने जाते थे जिसमें आपका रूस आ जाता सबसे बड़ा ये अस्तोंिया, लाथविया, लिथानिया, वेलारूस, यूकरैन, मौलदोवा, जोर्जिया, अर्मेनिया, जर्बाइजान, कजाकिस्तान, उजविकिस्तान, तरकमिनिस्तान, करि principio तजिकिस्तान कबिरिस्तान तो इस तरह से कर लगवग लगवग यहां पर 14 देश मिलकर क्या बनाया करते थे यू एस एस आर बनाया करते थे यानि की पूर के सोबियत संग के नाम से जाना चालता था ठीक है जिसमें क्या थी आपकी समाजबादी अर्थपवस्ता देखने को म पूर्जीवादी अर्थपवस्ता किसका है सिधान तो हमारे एड़म इस भी तकल का पूर के सोबियत संग में देखी गई थी ठीक है के लिए रहां तो यहां पर क्या होता है जो समाजबादी अर्थपवस्ता होता है इसमें सरकार की जो भूमिका होती है बहुत अधिक होत या कहां इसमें नीजी छेत्र की रोम का जिवती है वो सून्न होती है ऐसे जहां पर यह समाजवादिया के वर्स्ता लागव होती है बहां पर आप अपना स्वेम का बिजनेस या सीधो सब्सक्राइब है नीजी छेत्र का कुछ भी नहीं होता है आप अगर गारी चला रहा है या फिर आपका बिजनेस है गाड़ी बनाने का, मालेजी आपका ओड़ी कमपनी है, या फिर मालेजी कोई आपका मॉबाइल का ही कमपनी है, जो भी पैसा होगा वो सारा सरकार का होगा यानि कि इसमें निजी चेत्र का कौंसेप्ट बेलोकुल होता ही नहीं है वहाँ पर क्या था? वहाँ पर पूरी तरह से निजी चेत्र भी होता है पूजी बाती पर तो आई एक वार समझा जेता हूँ समाजबादी अर्थिववस्ता या फिर सोस्टिलिस्ट एकॉनमी या इस्टेट एकॉनमी इसमें सरकार या फिर राजी की महत्पूर्ण का होती है इसके तरह सरकार ही किसी भी राष्ट की सभी आर्थिक गत्विद्यों के नियंतर निर्देशित करती है इसमें उत्पादन के साधनों पास साजू इस त्वाय में तोता है इनकी पूरी तरह से सरकार का ही कंट्रोल होता है अगर पचास गाड़ियां बनाती है महिंद्रा तो पूरी तरह से नियंतर किसका होगा सरकार का होगा यानि कि जो कुछ भी बना वो सरकार का हुआ चाहें कुछ भी टूटा बठा वो सरकार को आगवा यहाँ पर चाहें आप काम करो चाहें ना करो आपको सेल्डी वगएरा मिलती रहेगी यहाँ पर क्या होता है एक तरह समानता का भाफ देख सकते हैं क्लियर होगा ना साथ ही यहाँ पर बजार सकती हैं बिल्कुल ही क्या होती हैं नहीं होती हैं और उन पर भी क्या होता है सरकार का पूरी तरह से नियंतर होता है चलिए देखते हैं आगे समाजबादी और सामेबादी में तबड़ सानतर देख लेने को सामेबादी यह कम्यूनिज्म कहते हैं क्योंकि समाजबादी अर्फिय वरस्ता में उत्पादन के सभी साधनों पर सरकार का नियंतर था जबकि सामेबादी में सामेबादी अर्फिय वरस्ता में सभी संपत्यों पर सरकार का नियंतर था यहाणिंगी संपत्यां जो भी होंगी उससंपत्यां सर्कार का नियोतर होगा यह आपका उत्पादन पर नहीं समाजबादी किता बहिता जो भी संपत्यां और जो कुछ भी उत्पाधन हो गाना सामाजवाद में वह सब सरकार का होगा जो माष़ कर रहे हैं यह उसको मानश बाद कर रहे हैं एक 2 रुपया 4 रुपय 10 वो जो है उनको salary आ जाएगी तो जैसे गाड़ी आया करती थी काम के लिए मालीचिये आज सुबह 10 मजे काम करने जाना है तो गाड़ी आगी लोगों को ले रहा है तो लोग क्या को होते है चार पाएगे नीचे गोसी जाएगे बैड़ की नीचे गोसी जाएगे तो इस तरह स है सोचिलिज्म में क्या होता है इस तरह से वर्कार्ड की भाव ठीक है कि तरह बाग गया वे सोचिलिज्म ठीक है यहां पर नोवर्कक सरीश्टा नोवर्क बस लोग जा रहे हैं उत्पादन करो दो रुरुःका या पांच रुपेका मिलना वहीया हुतना इजैं तो यहां समाप्त हो जाती है इस काड़े जो इस्तिती होती है यू ऐसे सार की बहुत ज्यादा खराब हो जाती है एक समय के बाद कितनी जानकार काफ है नेक्ट आगे बढ़ते हैं इसी में साममेबाद बर्सिस समाजबाद थोड़ा सा देख लेते हैं जादर डीप में नहीं जाएंग अराजक्ता बाद यानि कि अराजक्ता प्लस सामयबाद दोनों सामिल हैं सामयबाद ही विचारदार के अंसार एक राज या राष्ट दो भागों में बटा होता है सोसित होता है और दूसरा सोसक होता है यानि कि एक खुन चूचता है और दूसरा चुसबाता है एक लेता है तो दूसरा देता है, तो एक जो लेने वाला है, वो क्या हो गया, जो लेने वाला है, वो कौन हो गया, सोसित हो गया, जो देने वाला है, जो देने वाला है, वो क्या हो जाएगा, सोसित हो जाएगा, ठीक है, किसकी विचारदारा है, सामिबादी विचारदारा के अंकाल, तो वड़े वड़े पैसे वाले हैं, उनको यह क्या कहते हैं, वो यह कहते हैं, सोसक होते हैं, क्योंकि इनके पास संसाधनों का आदिपत्त होता है, सारे सिम्ताधन के इनके इनके कंट्रोल में होते हैं, बाकी की जो लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, इनकी कंपनियों में, फ्री जॉप्य लएय्य करते हैं, आईडेया淫 या पर क्या हुज्ञता है सुसक और सोसक उसक यानि की खूं चूसने वाला और सोसित जिसका क делать जाता हैं तो इसमें भाग पट जाते हैं कि विचारत आ रहा है, सामभादी विचारत आधा ठीक है लेकिन कहते हैं कि भईया ये सोशक और सोशित खतम कब हो गए तो भईया ये केंसे खतम करते हैं तो आईज़े देखे हैं अब इन दोनों वर्वों के भी जिए संगर समाज में ही सभी समस्यां की जड़ हैं और यह स्थिती आखिरकार एक सामाजी करांती के माध्यम से ही हल हो जाएगी करांती मजदूर बर्ग को सक्ता में डाल देगी और बदले में उत्पाधन के साथ उनों के सामाजी स्वामित इस्थापित करेगी समाजबादी की अब धाड़ा पूजी बाद के ठीक विपरीत है क्योंकि समाजबाद के इसा धन संपत्ती का किसी के पास निजी स्वामित तो न होकर धन्व संपत्ती का बितर समाज की हातों में होना चाहिए तो सब्दों में बता दूँ कि पूजी बात ये कहती है कि उसमें निजी जितना कमाऊगे उतना पाऊगे यहां पर क्या कहती है समाज बात यह कहती है नहीं सरकार क्या कह रही है तुम कमाऊ तुम मेहनत करो दस रुपे की तुम बराबर मिलेगा टेंस नालो सब को समान बराबर इस्सा मिलेगा तो क्या है कोई 5 रुपे का कर रहा है, कोई 10 रुपे का कर रहा है, कोई 100 रुपे का कर रहा है, कोई 5,000 का कर रहा है, कोई 10 लाग का कर रहा है, अब सब लोगोंने मिला मिलूप के कितना कमाया, एक करोर कमाया, अब सब में किसी ने 5 रुपे कमाया, किसी ने 10,000, किसी ने 1 ला कोई गरीव है तो बात अलग है मसलब उतनी अब जिसको जरूरत ही नहीं थी जिसने कभी कामें नहीं किया उनको दे रहा है दोलाक रुपया अब भाईया जिसने मेहनत की पचास लाकी उसको भी दोला की आया तो क्लियर हुआ न तो फिर से बता दू समाजबाद की अवगत्र राष्टवार के बीच की विचारदा रहा है जहां एक राजी की प्रमोगून का है जो समाज में ब्याप्त अंसमान का अंतकर तथा सबको साधनों का उत्पादन पर समान अधिकार देता है लेकिन हमेशा जब कभी जादा अच्छी चीज़ होती है तो उसमें कुछ कमिया निकल कर या कर उबर कर सामने हती है जिनको दूर करना बहुत ही जरूरी होता है यादि दूर नहीं किया जाता है उनका मियों को तो इस्तिती ऐसी आजाती है कि एक नएक दिन वो चीज़ें जो है टूट कर विखर जाती है जैसे कि आपका यू ऐसा सब जो था इस्तिती ऐस लुच की उलाद है। इंसान बनेगा तो वही तो भारत जब आजा दुआ तो वो कहता है न तो हम पूजीबाद की तरफ जाएंगे ना ही हम समाजबाद की तरफ जाएंगे तो भहिया पिर जाओगे कहां तो भहिया ऐसे एक तरफ क्या कर दिया उन्होंने टांग पूजीबाद की तरफ रग दिया एक तरव रख दिया है समाजबाद की तरफ अब बीच में खाली जगे जो बची तो वो बन गए क्या आपकी मिस्रित आर्थिववस्ता समझ पार ना एक ये टांग क्या है कौन सी पूझी बादी और एक टांग है जो है आपकी समाजबादी वाली तो बीच में जो एरिया बन वो क्या बना वो बनता है आपका मिस्रित आर्थिववस्ता जिसको हम आगे समझेंगे तो यसी कुछ कम्यों के काड़ चलिए नेक दिखते हैं तो पूझी बाद का समाजबाद एक दूसरे की हमेशा से क्या करते आए हमेशा आग उचना करते आए हैं क्योंकि समाजबादी पूझी बादी अर्थिवस्ता को क्या कहता है सोसर की अर्थिववस्ता कहता है जिसमें आम लोगों का बाजार की सक्तियों दोरा खून चूसा जाता है वहीं पूझी बादी ये कहते हैं कि समाजबादी अर्थिववस्ता में सरकार ही लोगों की क्या करती है सोसर करती है ज इसमें पूजीबादी कहता है, पूजीबादी अर्थविस्ता क्या कहता है, पूजीबादी अर्थविस्ता ये कहता है, कि समाजबादी जो अर्थविस्ता होता है, उसमें सरकार ही क्या करती है, लोगों का सोसर करती है, क्यों करती है, लोगों का खून चूछती है, क्यों, क प्रतिस परदा का फील होता है तो खतम हो जाता है और हम अपना विकास यानि की अपना करने में क्या हो जाते हैं अच्छा हो जाते हैं लोग स्थेथी बस से बत्तर हो जाती है कि आप अंदा लगाई है ना कि जब आपको कम मेनद करके ही पूरा पचास जार का मेल रहा है तो भाई आप कहे कम करना जाएंगे टांग उपर करके आरा हमसे हावा लेंगे केसी में किरियर हुआ न इसलिए वही समाजवादी क्या कहती है पूजीवादी अर्थवस्ता के लिए वो कहती है समाजवादी पूजीवादी अर्थवस्ता को सूर्षड की अर्थवस्ता कहती है जिसमें ये कहता है कि आम लोगों का आम लोगों का ये गरीब लोगों का बाजार की सत्तियों तारा खून चूस पचास जार आतमी कर रहा है मान लीजिए मजदूरी कर रहा है बात को समझे आठ गंटे-9 गंटे मजदूरी की उसको रुपए मेले शाड़े तिन सो उसते ऊपर आ जाइए मान लीजिए कोई और दूसरे विभाग में है सरकारी करणम चाली रेगी है वो केवला इसी कलम कलम beim कलम कलम लिख रहा है केवल व्हूं अजित् Assembly करता है उसके एक त्याय भी नहीं कर िर खो घ्रदना उ Repeat जए लोगों के इसे काटते हैं केवल पकाते हैं उनको कितना मिल रहा है लेकि फिर भी यहां पर क्या हुआ यहां आम लोगों का क्या हुआ एक तरह से कहती है प्राइवेट यहां कहें यहां पर क्या है निची जो बाइदार की सकती है लोगों का खूमी चूलती है कौन कहता है आपकी समाजवादी विसके काफी हर्त तक सही है लेकिन इसलिए ही भा मुझी बादी अर्थ ववस्ता के बारे में समझ में आ गया होगा चलिए आगे बढ़ते हैं मिस्रित हम अपने भारत की तरफ आते हैं मिस्रित यानि की mixed economy हुआ क्या हमारे एडम इसमित अंकल कहते थे कि बाजार की सक्टियों को खुला छोड़ देताना चाहिए जिस तरह हम अपना कुट्ता खुला छोड़ते हैं जहां पर जाए टोलेट करें जिसको भी काटे काटने दे और मस्ती जो है हमारी इतनी सस्ती रही है कि हमारा आनंद पूरा नहों पाए तो इन्होंने कहा कि खुला छोड़ देना चाहिए और बाजार में खुले अध्रस हाथ होते हैं कि इनका यह कहना कि कुट्दा को खुला छोड़ देंगे तो जो अध्रस हाथ हैं वह हमेरे कुट्alten को पकड़े रही एक दिन क्या हुआ जो अध्रस हाथ हैं जो अर्थ वस्ता को अपने connect दिया बात को समझे हमारे एडम इसमित रंकल कहते थे के हुआ क्या एडम इसमित इसकी कार्ड अमेर का था पश्चिमी यूरोपी देसों में बेरोजिगारी मांग और आपूर्ती में कमी और बड़े-बड़े कार खानों में क्या था ताला पड़ गया और इस मंदी से निकलने का कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा था इस कार्ड कई लोगों ने कहा कि भाया इडम शमित जो है इसका जो खुले हाथ मतलब जो अद्रस याद थे जो कहां गए भाया यह तो पहले से ही अब को दिखना ही रहे अब तो बिलूकुल भी दिखना बंदों का पहले में कभी करी मैसूत होता था कि हमको कोई छूके गया छूके गया रहे हैं लेकिन हमको मैसूत देशों में इतनी भेंकर महामंदी आती है, इतनी भेंकर आती है कि बताएं क्या, इस कार्ड क्या होता है, बहुत बड़े स्तर पर बेरूदिकारी आ जाती है इस कार्ड जो था लोगों का भरोसा आर्थिक महामंदी, लोगों का भरोसा पूझी बाती अर्थ ववस्ता से उठ जाता है और लोगों ने क्या किया आलूचना करना शुरू कर दिया कहा कि अद्रस हाग जो थे संतुलन पैदा कर देते हैं आलूचना शुरू कर दिया कि कहा कि इस कर क्या था लोगों ने आलूचना करना शुरू कर दिया और लोगों ने पूंचना श होता है लेकिन वो जाता कोई जादा फिरो तो डर लगता है कहीं वो तो नहीं है तो यहां पर क्या था कि जो अद्रस हात थे वो कहां गए भाई या तो लोगोंने आलोचना करना शुरू कर दिया कहा कि अगर यह अद्रस हात संतुलन पैदा कर भी लेते हैं तो लोगों का गल में आर्थिक महामन्दी आई तो जो गरीब थे दबे पिचड़े थे जिनको काम चाहिए था तो बैलेंस कैसे बिनाए जाए या तो जो गरीब हैं दबे पिचड़े लोग हैं जो काम मांग रहे हैं उनको काम दिया जाए तो भहिया काम तो है नहीं पैसा है नहीं तो कैसे दि कर दी ताह कि अद्रस हाथ जो होते हैं सुन्तलन पेदा कर भी देते हैं तो लोगों का गला गोट कर हो सकता है इसलिए हमारे एक नए अंकल डौड कर आते हैं वीड में और एकदम गेट खटकर आते हैं कहते हैं हमरी बास सुनिये भाईया कौन आप भाईया उन्होंने का हम के आपको कही दिख जाएगा कहीं की दिख जाएगा तो एक दम अंकल आते हैं और अपना सुजाब देते हैं कि हमरी भी सुनिये बटकी एपकर भाईयाend tap बॐली यह सर जी उन्होंने कहा कि अर्थ वववस्ता में कि किसने कि कीजा Über Issकार में सरकार का द Eddy का होना बहुत ही अधारवादी दोनों पिरकार की विश्यस्ताओं को सामिल किया गया जिसको मिस्रित अर्थववस्ता कहा गया पिर से बता दूं समाजवादी और अधारवादी दोनों की विश्यस्ताओं को रखा गया जिसमें क्या था मिस्रित अर्थववस्ता कहा गया तो इस अर्थववस तो फिर से बता दू की इंस अंकल ने कहा कि अर्थवर्था में अर्थवर्था काकर विकास करना है बास्ते वरूप से जो जिसमें किसी भी तरह के कोई कमी नहीं है तो उसमें समाज बाती की अच्छी बाते लेलो और पूजी बाती की अच्छी बाते लेलो और दोनों की अच जीवादी काल-मास के तौरा आपका चामाजवादी एंठ ट्वॉट। और अउंकल कींस के तौरा आपका मिस्रित अर्चोरसता, तो इत तौर स्वरसता में सरकार की साइग में जित फ होती है और नीजी छेतर का साइग में सरकार होती है, भारत वे देश में जो है मिश्रित अर्थिवसाई ने की mixed economy है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो है private और public sector को दोनों को मिला कर मिश्रित अर्थिवसाई ने mixed economy वनाई जाती है यहाँ पर capitalization में दिप जाएगा और socialism में आपको देख जाएगा महन करे का खाएगा जाएगा और यहाँ पर यहाँ की चोड़ी हो जाएगी क्या यह चल तो मीध है तीने clear हो गए हुगी समाजवादी पूजीवादी और मिस्रित चल ने देखते हैं खुली खुली अर्थिवस्ता देखते हैं चारदा बड़ा नहीं हलका देखते हैं इसको खुली अर्थिव होनग शिंगाबर 20hertz में निजी छेतर का क्या होता है वूलबाला अतिक होता है व्यसकत करते हैं orpos to the और बविक हैं इस तरह की अर्थिवस्ता में बड़ा बड़ा च्छी सुविधाय में ने एसे इनके बार में आगे डिटेल में मैं को defense ork spaceships का द दूँना ठीक है नेक्स देखते हैं बंद अर्थ होस्ता जिसको हम klosed economy के नाम से भी जाते हैं तो बे अर्थ होस्ता जो बाहरी अर्थ होस्ता की सबी गत्व धिएं निलबटे सन्नाता यानीकी जीरओ होती हैं यहां निजी खेतकी भूम का जो है बिल्कुल ना के बराबर होती है फिर से बता दू जो open economy है जो खुली अर्थिवस्ताा होती है उसमें क्यतना गैयाद करो क्यशना खुला नहीं था उना कोई ब casino कमपेनी जादा आ सकती थी कुछ गिनी चुनी चीज़ों को रखता था समझ पार यहां निजी छेतिरी भूल का भी जो थी ना के बराबर हुआ करती थी जैसे कि लाइसेंस राज हुआ करता है भारत में तो इसका रख क्या था यहां पर आया रात निजार ना के बराबर था तो 1915 पहले भारत थी एक बं बंद अर्थ व्यवस्ता है चले चले समझते हैं आर्थि विकास के आधार पर देशों का परगी कर देख लेते हैं आर्थि विकास यानि कि ऐसे देश जिनका पिकास कम हुआ है या जादा हुआ उसके आधार पर देशों का परगी कर आये समझते हैं ठोड़ा सा में रहने वाले या कहें सोरी अमेरिका में रहने वाले बैक्ति की आई से एक चौत्याई से कम हैं उनको अल्फ बिकसित अर्थ जोसता है लीश्ट डबलब्ड एकॉनमी कहते हैं लेकिन जब सभी तराश्ट ने क्या किया जब अपनी रिपोर्ट पेस कीती है रिपोर्ट का प रही है इनका बिकास बहुत तेरी से हो रहा है और यह बिकास की रहपा दोड रहे हैं मैं पिर से बता दूँ अल्फ विकसित देश को देश हैं जो जिनका प्रत्य बैक्ति आया अमेरिका की तोला में एक चौत्याई से भी कम हैं मान लीजिए अमेरिका का बैक्ति जो है लेकिन भारत में भारत में किसी भी देश में 40 का एक चौथिया एक अर्टों तो दस रुपे होए तो ऐसे देश जिनकी पर-capita income क्या है 40 रुपाई जो दस रुपाई से भी कम हैं ऐसे देशों को अल्प विक्सित क्या कहा जाता है अल्प विक्सित अर्थ विवस्ता है या ल यहां पर इनको क्या कह दिया था अल्प बिकसित देश का है आईए तो इसी के आदार पर आने की बिकसित देश के बारे में बात करते हैं यहां पर सबसे पहले बात करते हैं बिकसित देश के बारे में तो बिकसित देश कौन से होते हैं तो बे देश जहां पर बड़े इस तर पर ओध्धों की करड़ हो चुका है और इसके अलावा इन देशों की अर्थ वरस्ता में तिर्तियक छे तरक का योगदान सबसे जादा है और ऐसे देशों को ही बिखसे देश कहते हैं इन देशों की राष्टी आए प्रत्व्यक्ती आए और जीवन इस तर बहुत उंचा होता है अब मान लिजिए ये क्या होता है भैया तो मान लिजिए आप की तरफ चले जाते हैं या फिर आप बिर्टेंड की तरफ चले जाई है या फिर आप कैनेडा की तरफ चले जाई तो यहां पर आप अगर देखेंगे तो यहां पर क्या है और दोगी कर्ड जितना होना था उतना हो चुका है अब यहां पर क्या है और दोगी कर्ड हो चुक कोई छोटी मूभी बताते हैं जैसी अवतार थी तो टू बिलियन डॉलर है यानि की सो एक अरब रुपए एक अरब अगर को गुणा कर दे एक अरब में अगर हम गुणा कर देते हैं तो टू बिलियन यानि की दो अरब दो अरब हम गुणा कर देते हैं मानले जी यह सतर रु सब्सक्राइब को यानि कि टू बिलियन डॉलर उसने टू विलियन डॉलर कमाएं तो आप अंदाल लगा सकते हैं टू विलियन का कब होगा दो हजार का और बर्तमान में 2021 चल रही है तो कितना अंतर हो गया या बीच साल का ब्यार निकाल लेगे तो यह तो हो गया कम सक्वाइं डॉलर यह की चीज समझ रहे हैं पर क्या सेवा चेतर रख आप अंदाल लगा लिजिए अमेरिका का सेवा में बेचता है चिप मानली जी हम वहां से कुछ सेवा में जैसे आप वहां से ग्यान ले रहे हैं या फिर बैग्यानिक खोज मानली जीए या फिर मानली जीए जैसे कोई बढ़िया मूवी है तो इस तरगी चीज है जो सेवा में आती है यानि कि इसमें कुछ बेचते रही है जैसे मैं आपको पढ़ा हूँ तो यह सेवा है इसमें कुछ बेच नहीं रहे हैं बस क्या दे हो जाता है तो ऐसे देशों को हम क्या कहते हैं विक्सित देश कहते हैं और विक्सित देशों की प्रतिव्यक्ति आये राष्टि आये और जीमन इस तर बहुत उंचा हो चुका होता है नेक्स देखते हैं विकासिल देश की अगर बात करें तो विस बैंक के अंसार विकासिल द प्राप्ति नहीं हुई है, ऐसे दिस्थों को पेकासिल कहते हैं, यानि यहां पर देखेंगे कि today's policy सरकार बहुत अच्छी से काम कर रहा है, मुक्त ब्यापार अच्छे अच्छे से काम कर रहा है, अर्थ विवस्ता जो है बहुत अच्छी हो चुकी है, और दोगी कर्ड का सीमाती वो पूरी हो गई है, मानवा अधिकारों की प्राप्ती हो चुकी है, यानि की जो अधिकार होते हैं, अब यहाँ पर क्या है, आप अंदाल लगा सकते हैं, कि इनका विकास, इनके मानवा अदिकार कहां गए, कहां गए इनके अदिकार, इनने क्या अच्छा खाना नहीं चाहिए, क्या इनने अच्छा घर नहीं चाहिए, क्या इनने अच्छे इनके बच्चे पढ़ नहीं सकते, क्या अच्छी निचिकिस तक बतलब एच्छी डोक्टर दिये जा सकते हैं तो यह चीजें आफ समझ सकते हैं ना कि यहां पर जो भारत है या फिर मान लीजी ब्राजील है या फिर मान लीजी थाइलेंड है या फिर मान लीजी दचड़ अफरीका है तो यह विकास की तरफ दोड रहे हैं इनमें मान लीजी अभी हमें गरीब दवे प यानि कि विकास सील से विक्सित हैं लेकिन यह अभी विक्सित देशों के बरग में नहीं आएं जैसे कि आपका मेक्सिको, वराजील, साथ अफरीका, तुर्की, इंडिया, चाइना, मलेशिया, थाइलेंड यानि कि यह वो देश हैं जो विकास सील से थोड़ा सा ऊपर बढ़ और विखसी देशों को थोड़ा सानीचे हैं दो सब्सक्राइब मैं आपको बताऊं कि यह बे देश हैं जिनों मैं औधोगी कड़ जो है बहुत तेजी से हो रहा है यानि कि दो फोत def concept हम लोग के सीमा में अजाएंगगी से अभी जो है हम उद्ध्यों कम लगा रहे हैं और बच्चे जादा पैदा कर रहे हैं इसका भी कॉंसेप्ट होता है उसको हम आगे जानेंगे तो हमारा जो है विकसे देश बने नवने लेकि सबसे अधिक जन्संक्या वाला देश जरूर आने वाले समय में बने जाएंगे च अख्यार आने पतिविस्ता की तरफ और लेकर चलूंगा सल्तनक्तिय नत्या की तरफ बहया यह इस्टम वाला टॉपिक कहां से बीच में घोसरा हैं मैं आपको यह समझाने की कोईशित करूंगा कि हम लोग यहैं कहते हैं कि हम लोग यह कहते हैं कि अंग्रेजियों ने हमें लूटा, पीटा, हमरा सारा सोना ले गए, तो हम एक बात दियां पर कंफर्म करेंगे, कि सच में अंग्रेज जब आए थे, उससे पहले कि इस्तिती बहुत अच्छी थी, क्या, यानि कि हम बहुत अच्छा खाते पीते थे, क्या, क्या हमारे पास सच में पैसे थे, क्या हम खा 500 पीच्छे चले जाएंगे, 500 तो हम भारती अर्थ्योभस्ता बहुत्मान की अर्थ्योभस्ता के बारे में चर्शा करेंगे कि भारत में सच में भारत को सोने की चिडिया कहा जाता था कि सच में भारत के बाद पैसा था समझ पारा ने मैंने क्या बताया भारती अर्थिवस्ता की बर्तवान इस्टिवी को जानने से पहले भारत की बेटे स्कालिन अर्थिवस्ता के बारे में चर्चा करेंगे क्योंकि अंग्रेजों ने इस सोने की चिडिया को इतनी बुरी तरह से लूता को सोटा कि एक समरद्ध खुसाल गरीव और अल्प विक्सित देश बन कर रहे गया और एक सबसे जरूरी बात यह आती है कि अंग्रेजों की हम अर्थिवस्ता यह बिटेज कालिन अर्थिवस्ता की बीचर्चा करने से पहले यह अंग्रेज आये नहीं तो उससे पहले की चर्चा हम इसलिए करेंगे क्या सच में हमारे पास पैसे थे जो लूटने आये थे कि हमेहाभी ओर कविता सुनाई है ंवेहाभी ओर लूट सकता की सच में हम उन्हें पर लगतने तो आए समझते हैं वो कौन कौन से क अटते तीक है चलिए देखते हैं कि हम जो है खुसाल समरद से ए recipe खरीव औरफिल बिक्षित बन जाती है तो आई ये देखते है तो एक घबल चाहिए मुर्रिकाल की आर्थिक विवस्था को एंग एंगर थोड़ा सा समझेंगे तो मुर्रिकाल के समय के बारे में अगर बातकरें तो हमारे एक उतियासकार हुए है जो मेगस्तिनी जिस इंडिया इंडिका नामक जो है पुस्तिका लिखी थी या पुस्तक लिखी थी इंडिका नामक तो ये कहते हैं क्या मैंने पताया मौरिकाल की बारे में थोड़ी सी जानकारी लें आर्थिक विवस्ता के बारे में तो मौरिकाल के समय के बारे में अगर बात की जाए तो मेगस उतकातने तता बुन्ने का उद्ध्योग जो था बहुत बड़े इस तर पे होता था या बहुत बड़े इस तर पे कार होता था इस समय जहाज रानी कहें जहाज रानी यानि कि सिर्फ हम इसको कह सकते हैं जहाज की बात कर सकते हैं जहाज रानी उद्ध्योग चमडा उद्ध् प्रिमो कुरूप से क्या थे काम कर रहे थे किस समय की बात हो रही है मौरे काल के समय की बात कर रहा हूँ ठीक है इस समय सोने तता चांदी के सिक्के चला कर थे तो आप अंदा लगा सकते हैं अगर हम लोग जो है मौरे काल के समय कितने पैसे थे हमारे पात नेट्स देखते है दूसरा दिखते हैं मौरे उत्तर काल के बारे में कि हम मौरे उत्तर काल की बात अगर करें तो यहां पर क्या था पेरी पिलस यो है पेरी पिलस के अंसार मौरे उत्तर काल में भी हम भारत जो थे हम भारती जो थे संग्रत थे खुसालते और अच्छा खाता पीते थे यहां तक की आर्थिक द्रश्टी से मौरेत और काल को प्राचीन भारत का स्वड योग भी कहा जाता है प्लिनी जो एक इत्यास कारें बो लिखते हैं उन्हों ने का कि भारत में पीतल का उत्पादन ही नहीं होता था वो पीतल को पीतल की जगे किसका इस्तमाल कर रहे थे सोने का इस्तमाल कर रहे थे पलिनी ने ये भी कहा कि भारत को ब्रतनों की एकमात्र जननी कहा जाता है यानि कि सोना, चांदी, हीरे, जवारत, मोती, इन सब की क्या माना जननी यानि की माता यानि की मम्मी यानि की मदर माना किस ने आपकी पिलिन ने अपनी पुस्तक में लिखा इस समय कि समय यानि की मौरित्तर काल में भारत में लोहा, सोना, चांदी, हीरे, मसाले का अच्छा खासा उत्पादन किया जाता था साथ ही इनको अन्य देशों में क्या किया जाता था निरयात यानि कि भार के देशों में भेजा जाता था और आप अंदाल लगा सकते हैं कि ऐसी इस्टिटी जब किसी देश के लिए होती है कि भार अपना माल जो है बाहर बेजा जाए और і countly be filect के हमारा जो है हमारा जो है देश जो है सम्रद और क्यर jag अच्छी हमारा सीजा सिधामतीकर करता है कि हमारे पास अत्रिक्त हमें है तब ही तोहम बहुत बेज पार है जब हम बहुत दूआय तो दें यह दूर से प्रडाम तो करेंगे निकि भाई आप मोज़पने हमको माल दिया यह सवर करिया बहुत बड़े आद्मी बं जा ऐसा oqu Hence हमने हमको माल दिया हँनों पीछा दिया अब पईया उस समय पैसा क्या था करशी तो चला नहीं करती थी कि पंच टौलर रे ये रखम लें जाओ, मिला क्या करता था, मिला ये करता था, कि हमें क्या मिलता था, सोना, चांदी, जवारा, हीरे, मोती, इसके बदले में हम क्या करते थे, ब्यापार करते थे, यानि कि भार के देशों में भेजा करते थे, ठीक है, जैसे कि मसाले हो गए, अब मसाले काई से पथर तो देंगे ने जिससे मान लिए यह अरब बाला चेतर है, आपका रूस बाला चेतर है, आपका एथेंस बाला यानि कीृस बाला चेतर है, तो इस समें मेंने क्या बता है भारत में लोहा, सौना, चांदी, हीरे और मसाले का अच्छा खासा उत्पादन किया जाता था, सा ठीक है रोम के लोग मसालों को आयात करते थे और इसके बतले में भारत के लोगों को क्या मिलती थी सुने की मुद्राय मिला करती थी यानि कि हम लोगों ने अगर हम देखे हैं पस्चिमी देशों की अगर बात कर रहा है जिसे रूम हैं वहां के लोगों से सिर्फ मसाले यानि कि सिर्फ लकडी होती है किस तरह माले जी काली मेंचे तो एक तरह लकडी तो है यानि कि पेड़ पत्तियां है उसको फूल है उसकी हमने रख लिया अब मालेजिए लकड़ी तो है मसाले क्या है तेज पता है दालची में तो लकड़ी तो है लकड़ी के बदले में हम क्या ले रहे हैं लकड़ी के बदले में सोना ले रहे हैं लकड़ी के बदले में लड़कियां ले रहे हैं बात को समझिए मतलब उस समय क्या ता सूने की मुद्राइं मिलती थी, हमारे जो गुलाम ले लिया करते थे, गोड़े ले लिया करते थे, और बेहन के लिए अबुसरण बगरा ले लिया करते थे, तो दो सब्दम मताई है, मैंने क्या बताया, इसी काल में का मुरित्तर काल में, भारत का अच्छा खासा पार हुआ करता था और रोम की लोग मसालों को आयात करते थे और इसके बदले में भारत की लोगों को मुत्राय मिलती थी रोम बासियों को काली मिर्च बहुत जादा ही पसंद थी यानि कि रोम की जो लोग थे जिनको यवन कहा जाता है तो रोम की लोगों काली मिर्च बहुत पसंद दुगा करती थी इस कारण इस काली मिर्च को क्या कहा जाता है काली मिर्च को यवन प्रिय भी कहा जाता है क्या कहा जाता है यवन प्रिय नहीं क्या यवन प्रिय क्यों क्यों कि रोम की बासी यहां पर इसको बहुत पसंद करती थी आप अंदा लगा था कि काली मिर्च पासट थी इस काल में हमारे पास इतना सोना हो गया था कि कुसाड़ों ने भी सबसे सुद्ध सोने , सिक्खे भी चलवाई था आपको पता होगा कि कुसार जोते सबसे सुद्ध सोने के सिक्खे चलवाने बाले तो यहां पर को बता दूँग मन्दार लगा सकते हैं कि ये जो यवन हमान लीजी इसमा करते हैं क्या थे में कुछ नहीं थे ये जो मास को जहा कह सकते हैं जो मतलब मुर्गा है और उसका स्वाथ बढ़ाने के लिए और काफी समय तक उसको साफ रखने के लिए रही यानि की सुध मतलब अच्छा बना रहा है इसके लिए उसका मसालों का ऐस्तमाल का से दे मतलब सीधा मतलब यह कि आप जानते हैं बिरयानी का काम की नहीं वो एक चाबलों के अलावा कुछ भी नहीं लगेगा पंदा लगा सकते हैं कि बिर्यानी में के दी मसाले नहीं पड़े तो किस काम की वो तो घर में जो है अप्पा घाते अप्पा या पिर केचिडी उस जैसी लगेगी समझ पा रहा ना चलिए तो क्या समझ में मोरे काल में भी हम मजे में थे और मोर्योकतर काल में भी हम जो है डपला वजाते थे पेल के चलिए आगे समझते हैं नेक्स इसी महीं बढ़ते हैं गुप्तकाल की तरफ बढ़ते हैं तो गुप्तकाल की अगर बात की जाए तो गुप्तकाल में इस समय काल में में रोमनों स से अच्छा कास हमारा ब्यापार हुआ करता था इस काल के लोगों ने अधिक सोने की ठिक्चे चलवाई थे यहां का सबसे प्रमुक जो उद्योग था बस्तर उद्योग था तो किलियर हो कि गुप्त काल्मी में हम मजे कर रहे थे यानिक एक्दम धपला बजाय रहे थे नेक् देशों में भेजे जाते थे और आयात की बात करें तो हम लोग क्या करते थे दूसरे देशों तो गोड़े गुलाम मेवा और फलों का भी आयात करते थे तो इस तरह से यह बास सावित हो जाती है कि भारत की अगर आरतिक सितिकी अगर बात की जाए तो हम जो थे किसी से कम नहीं थे चाहें फिर वो अंग्रेज हो सीधी ही बात दिये हैं चाहें पूर की बात कर लो चाहें पश्चिम की बात कर लो चाहें उत्तर की बात कर लो चाहें दच्छिड की बात कर लो सीधे से सद्दों में हैं कि चाहें उत्तर दच्छिड पूर पश्चिड हम सभी के क्या संक अच्छ थे यानि कि अंग्रेज की जैसा खाते पिते थे उससे कही ज़ादा अच्छा हम खाते पितेदे थे हम भारत के ग्लीर हुआ है मोर्यततर्काग ले ले लिए चाहे मोर्यकार की लाच सद्रकाग की बार कर ले हम किसी के सामने हाथ नहीं यह फैलाते किस tour समझाया ना तो जब अंग्रेज आए तो तो क्या था था आ पास अच्छा खासा पैसा है यानि कि अंग्रेज जो है हमारी धन समपता यानि कि हमारे मनी राम को देखकर ही ऐसे जीब लप-लपाते हुए ही हाँपर आए थे तो चली आए पढ़ते हैं इसी में ही नेट्स देख गुप्तकार की बात कीजिए, भार्त जो था एकदम सम्रद देश था, खुसाल देश था और अच्छा खासा हम खाते पीते थे हैं, कुल मिलाके एकदम बल्ले बल्ले थी हमारी, तो आखिर ऐसी कौन सी विपता या फिर आपदा या फिर ऐसी कौन सी घटना घट जाती हैं, ज नाम हैं, अंग्रेज, यानि की बिटिस ही हमारा इस दुर्दसा का, इस सारी परेसियानियों का कारड़ था, ठीक है, तो भारत को गरीब, बदहाल करने वाले अंग्रेज, तता उनकी आर्थिक परसासनिक नीतियां थी, जिन मैंसे सिर्फ आर्थिक नीतियों के वह यहां प भीज़ जागी, आप हिस्ट्री का बहुत अच्छी से जो भाहाँ पर अध्यन कर सकते हैं, मैंने लगवा, 120-30-30 गंटी का जो है पूआ पनाया है, बहाँ पर आप जाकर पढ़ सकते हैं, और आप अनंद आनंद ले सकते हैं ठीक है के लिए रुबाना तो आईए हैं पर आप निवेसिक आर्थिक नीतियों के बारे में हम केबल बात करते हैं अंग्रेजों की तो आप लोगों को मैंने बताया था बिस्तार से बढ़ा चुका हूं कि अंग्रेज जब भारत में ब्यापार करने आते ह हैं और ब्यापार करने के बाद वह इस तरह से माल लीजिए ब्यापार करने आया थे तो इस तरह से छोटी सी थैली लेकर आया थे उसमें क्या था इस तरह से चोटी स्थैली लेकर आया थे इस तरह से वह बाजार चाया करते थे हैं भार्क में आकर है जैसे चूडिया है बि अगर हम समझाएं तो अंग्रेज यो थे यहां पर ब्यापार करने आए थे और वो ब्यापार के बाद भारत की विस्तिती देखते हैं कले देखते हैं फूट देखते हैं उसमें भारत में फूट डालते हैं और राज करते हैं तो भारत देश में यह ब्यापार करने यानि कि में नौकरों की तरह आते हैं और यह मालिक बन बैटते हैं जिसके बारे में मैंने डिटेयल से आपको किसमे पढ़ा दिया है हिस्ट्री में यानि की इत्यात में मैं डिटेल से पढ़ा चुका हूं दो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं तो यहाँ पर हम बात करेंगे किस तरह से आप निवीसिक आर्थिक नेतियां जिसमें हमारा देश जो था एक खुसाल अच्छा देश था जिसको क्या किया था लूट खसूट करके एक क् करसे कि भूमी का मतलब खेत ही होता है पुरानी जमानी की बात कर रहर हैं इससमें प्लौटिंग लोटिह कोई चक्कर निबला तो भू मतलब खेत और ओ खेत पर जो काम करता है वो होता है किसान, इसलिए भू राजिस स्कुछ जो है important हो जाता है क्योंकि हमेंशा जो है किसा में भी चले जाइए क्योंकि हमारा देश अगर खुसाल था और पैसे वाला था उसका काड़ धी किरस ही था तो इसलिए हम बात करने वाले हैं भूराजस विवस्ता के बारे में चलिए समझते हैं भूरा जाई सविवस्ता को तो अंग्रे जब भारत में नहीं आयते तो भारत में किसान का जीवन जो था कुशाल था क्योंकि उनको फशालолотा था और उनुन में से एक इस्टा जो सरकार को दे दे लेते था एक इस्टा फिक्स मदा हुआ था और उसके बाद जो खेती करता था और राजा को क्या करता था एक हिस्सा अपनी जो पही उसमें पैदावा किया राजा को एक हिस्सा निकालकर राजा को दे दिया राजा को बाकाइदा सम्मान के दाथ राजा ने लिए कि प्रभु आप ही अनेता था है प्रडाम किया और बाकाइदा उतना ले लिए लेने के बाद बाद बाकी जो बची गया उससे अपने बीबी बच्चों का पेट भर दिया बढ़िया बढ़िया चीज़ें खाई भी जो भी कर सकते थे अपना ले रहे थे कोई डिक्त नहीं थी अंग्रेजों के आने से पहले की बात कर रहा हूं है ठीक है कोई बात नहीं अगर मान लीजिए कि अंग्रेजों के आने से पहले की अगर इस्तिती ये थी कि मान लीजिए अकाल पड़ गया, कोई बात नहीं, कोई लगान नहीं देगा, अगर हो सके, तो क्या करेगी, जो राजा है, जो सुल्तान है, जो बास्सा है, या फिर जो भी समराट है, या फिर जो भी सासक है, मदद कर सकेगा, उनसे लगान बगेरा भी नहीं लेते थे, अच्छे और लो तो इस तरह की इसस्टिटी सीजहा को मतलब है हम माली जी अभी जो हैं मैंपने परिवार से एक तरफ से अलग रहते हैं दुनिया की नच्रों में मान सकते हैं, अब सीज़े से सब्दों में कहें हम काते, पीते, कमाते, दमाते हैं किसी काड़ से हमारे उपर कोई विपत्ती आया फिर आपदा आ जाती है तो हम परिवार की तरफ दाखते हैं और परिवार से कहते हैं पापा जी हमको कितना रुपया चाहिए यह पिर दस जार बीस जार पेटात जार एक लाज तो जो कुछ भी चाहिए चाहिए तो आपने को किसी काड़ से पापा जी से जाएंगे कि हमको इतना चाहिए तो यहां सीधे सब्सक्राइब क्या है कि एक तरह से राजा हो गए हम जो है काम कर रहा है अपनी जब भी हम कुछ कावाते दमाते हैं तो अपनी तरफ से सुच्छा से अपने माता पिता को भी कुछ न कुछ कर उतना की आप हमारे रिए तो हम उसके बदले में उनको इस तरह से प्यार्यां करते हुए सम्मन के साथ जो भी कर сделать क 충 Deutsch और 沒有 किसी काड़ से हमारे प्रिपत्तियापत्तियागी है तो हम क्या करते है उनकी तरफ बहु контрव करेया ते तो इस तरफ से हमारा किसानand फेदे असां ज करता बनती है जीएं तो जीएं कैसे समझ रहा ना ये कविता उसी समय की है जीएं तो जीएं कैसे बेन बाप के बात को समझ रहा ना कि जब अंग्रेज आते हैं तो वहां पर करता दरता अंग्रेज ही बन जाते हैं तो जो हमारे बास्तिविक सा सकते हैं वो कुछ नहीं रह प था law राजर्त में किसान बातिक नहीं होती थे नहीं किसान का जीवन जो खुसालता कोई उसकी फसल वगानी होती थी और उसमें एक स्था सरकार को देने के बाद बाकी का पेचा मल अपने एपास रख लेते हैं जीवन के पूरानंद लेते थे जितना की बोले इसकते थे लेकिन होता क्या है आपको पता कि किस तरह थे अंग्रेज जो हते हैं अंग्रेज अपने सोले सो की बात थी हैं सोले सो की बात थी काहँ पर बेटेन की बेटेन में एक कंपीनी का खटना हुता है कंपीनी से कुछ लोग क्या करते हैं बारत देश में आते हैं बैपार करने के लिए बैपार करने के बाद बारत देश की इस्तिति देखते हैं इस्तिति देखते हैं वहा तो इसको पैसा गया इसका गया तो इसी का क्या करते हैं तो पांग्राते हैं रडाते हैं लडाते लडाते हैं but क्या करते हैं दी में दी में दी में पलासी का यूद दोता है नकली यूद दोता है जिसमें क्या होता है वो एक बड़ी जीत के साथ ही अपने आपको क्या बनाने लगे थे एक बड़ी सक्ति वारतियस में वो बनाने लगे थे लेकिने किस्तिती ऐसे ही आती है कि सन अठार गा क्या होता है, बहुत सारे बहुत सारे कれた इंचार सक्ति होती हैं जिनमें आपका सहालम दित्ति होता है, आपका मीर काधिम होता है, अवत का नवाब होता है, इनकीじゃ हैं में अग्रेज privileges죠 के बाद अंग्रे जो होते है भारत में बहुत बड़ी सक्ती के रूप में उबर कर सामने आते हूं और इसी युद्ध के बाद हर भारतिये के हाथ पर और पिछवाड़े पर और माते पर क्या लिग दिया था कि हम गुलाम है यानि कि मेरा बाप या का है मैं गुलाम हूँ और सक्तर से चोंसट में पास्त्विक गुलामी शुरू हो जाती है और आपका वह सूसड का दोर शुरू होता है जो कि 1947 में जाकर ही खतम होता है तो चलिए नेक्स देखते हैं इसी में ही किर आपका यолот महा यानिया रहिकी हो जाब का एानिया anten dahaी महाता है जास्त मोलामी खाना तोरामी कि 170 खान दोरामी को तो क्धों तोरामी कि खायो होग तो जब भारत में बकसर का युदू होता है इस तर चौशन्सट तर में युद्ध होने के बाद जब सब लोग हार जाते हैं हारने के बाद क्या हुदा है 1775 में इलावद की संदिव हूदी हैं जिसके तरण अंग्रेजी कम्पनि को बंगाल यहां पर आपको मिल जाग से बंगाल बेहार यह मिल जागा और यह अधिकार मिल जाता है कर बसूलने का अधिकार है निकि अंग्रेजों को क्या मिलता है कर बसूलने का अधिकार मिलता है और यानि कि अंग्रेजों को कर बसूलने के जब अधिकार मिल जाता तो जितना भी पैसा था और भाहिया कर लेते किस्ते थे कहीं कर का मतलब यह पैसे तो किसी को देने नहीं हो पर अधाव्ड करते थे बोलो उसके क्या करते भूँ अपने जीवन के आनगे लेकिन यहां पर क्या होता है अंग्रीज जो हेक्षा अधास्ता बनने लगे थे सब से पहले क्षा अधास के बने बंगार बिहार और विसा के यहां का क्या मिला उन्हें दीबान का दिखाज मिल यानि कर्वसूल लेंगा अब आपके खेत में वो चाहे ना हो वो कर देंगे पैसा लेंगे अनाज लेंगे समझ गए ना चलिए तो मैंने क्या बताया आपको ये बात ये पता होगी कि भारत में क्रसी की क्रसी ही क्या थी आम दिनी का पिर मुक्सादन था तो अंग्रेजियों को अंग्रेजियों के किसाने किसानों से कर्वसूलना होता था कर्वसूलना होता तो इस तरह से अंग्रेजियों भारत के किसानों का सबसे पहले खून चूसना सुरू किया तो अंग्रेजियों किसानों से ही सबसे अधिक राजस्त बसूल करने के लिए कई सारी भू राजस विवस्ताएं लागू की थी कि मैंने आपको बताया था सबसे पहले कर्वसुल दीवाली का अधिकार मेला बंगर ब्यार उडिसा का उडिसा में किस तरह से नौकर बन के थे वो पाद में मालिक बनना शुरू हो जाते हैं तो इतना सियत्र जो है कभजा कई ही चुके थे तो इ यह अपनान देख चले गए जिससे थे किसान जो था मरता क्या न करता वारी कहानी में था बहुत बुरी इस्तिती थी बता भी नहीं सकते इतना बुरा हाल था बस ऐसे माली जी के कोई फी सब्द जो है उस्द इस में एक्सप्लेंड कर सकता क्यों कि कि हम नहीं करते में मूर्ध करते लिए और पर्में कांटा चुट्ज चो था हम बंसम ये दुनिया म में इस सची बात नहीं हो सकती मेरे पर में कांटा चुकिया है पहुत तीर दर्द हो रहा है मैं महसूस कर पा हुँ आप कर ला कोई बात न भाइ कोई बात है में समझ सकता हूँ का या दर्द कैसा होता है समझ सकते हो दर्द जो हो रहा है मेरे मोस Regis को क्या आप लिने कैसे समρ EXCELLINE कर सकते हैं क्या किसी को कोडे पढ़ रहे हैं तो हमें पीट में दर्द महसुद होगा नहीं ना क्या अंचांटा मारा है हम उतनी तेज भी नहीं मार सकते ना इस तरह से समझता है चले समझते हैं आगे तो सबसे पहले भूर आज इस विवस्ता में सबसे पहला देखते हैं इस्थाई बंदोवस्त ठीक है यह बंदोवस्त 22 मई 1793 में कार्णिवालिस ने बंगाल ब्यार औरीसा में लागू किया था इस बंगाल ब्यार औरीसा में ने बता दिया थी यह वाला चे उसको बसूली करनी होती तो उसको सरकार को देना होता था इसके तहित यानि कि इस्थाई बंदवस्त के तहित करका एक वटे दस वाग कंपनी को देना होता था इसी के तहित यानि कि इस्थाई बंदवस्त के तहित सूर्यास का कानू भी लागू किया गया था जिसके तहित अ जागीरदारी ब्यवस्ता, इस्तमरारी ब्यवस्ता, मालगुजारी ब्यवस्ता या फिर वीसवेदारी ब्यवस्ता भी कहा जाता है। सूर्यास का कानून क्या था मैंने क्या बताया था कि यदी आज तक 27 तारिक को आपको क्या देना था राजस को देना था लेकि 27 तारिक तक अगर साम डलने से पहले साम डलने मतलब सूर्य जो है छुपने से पहले तक अगर आपने क्या नहीं कर पाया राजस तो नहीं पहुंचाया तो जो आप जिस जमीन के आप मालक हैं जिससे आप कर बसूल रहे हैं वो क्या कर दिया जागा नीलाम कर दिया जागा और किसी और को दे दी जागी जिसके बा वहाग तहीं ना होता था और यह जो भाग था यह ना के बराबर था किस के लिए अंग्रेजों के लिए जो सब कुछ था जमीदान के लिए पच्छाथ कुछ भी नहीं होती थी ओपड़ा टमाम टेंचनल अड़ो गजा थी खमाट ना सहीं यह बिवस्ता कौंती बिवस्ता इस था है बंदो बस बंगाल यहाँ पर आपको दिख जाएगा बिहार उडिशा यह अबद वाला जिसको उत्तर प्रिदिस के नाम से भी जाना जाता परतमान में अबद का बनारस डिवीजन उत्तरी करनाटक यहाँ पर यह उत्तरी करनाटक में लागू किया था जो बिटिस भारत का कुल कितना था 19 परसेंट पहाँ था के लिए रुआ ठीका फिर से मैं रिव्याजन करना दूँ आपका इस्था बंदोस चाब 22 में बंगाल बेहर औरिससा में लागू किया गए था इस व्यस्ता के नहीं लए कि देहना नहीं यहाँ ग teraz कितने जमीदार जोप पैसा देना है और किसी काड से वो पैसा देने की इस्तिती नहीं बन पाती है तो जमीदारों की जमीन जो थी नहीं राम करती जाएगे और किसी और को देती जाएगे समझ रहा है ना तो इसी जमीदारों पर भी काफी दवाब बना रहा था इसी किताइच मेंने क्या रताया था सूर्यास का कानू लागू किया गया था इस विवस्ता में क्या था इस विवस्ता में इस विवस्ता में सरी इस विवस्ता को 1792 में 12 महल में कैप्टन रीड रीड के दोरा लागू किया गया था यह करनाटक मदरास और बंबई के अनेक चेत्रों में लागू था करनाटक वह यह कहा है करनाटक वाला चेत्र हो गया यह पर ये है मदरास वाला चेत्र, ये है, wanna इस दो अएally किसान को जमीन का मालिक करणी जाती दी इसमें लगान जो था 33 परसंट तक लिया जाता था तो ब में चक्रहता है अन को लिए चाहर था यह in जाखिर दारी पर यह था कतने वागों पर 20 पर पर गंग पर है को लिए वह उता आरा कि भारत तो यह पूरा था आ अन्दा लगाई, ये मैं ये यहां पर आपको दिखा दे रहा हूँ, भारत तो ये पूरा था, लेकिन सब पर अंग्रेजु का कब्जा नहीं था, बात को समझे एक चीज़ को, भारत देज तो ये पूरा था तो जितना वाइट कलर का दिखा दू, ये ये जितना भी वाइट तो सब पर नहीं था समझ पार ना तो मैंने क्या बताया बेटिस जितना भी यह हलका डार्क डार्क है उसमें जो अंग्रेजों का तो इसका कितने परसंट की बात कर रहा हूं कोई रहा हूं नो किस थे किसानों को मान लिया लिया घा करें जागीरदारी विविवस्ता है प्सको माना गया था इस था जमीदारों का मालिक मान लिया गया था, जमीदारों को मालिक मान लिया था, इसमें किसको बाना गया है, किसानों को मालिक मान लिया गया है, रायत का मतलब ही किसान होता है, ठीक है, रायत का मतलब ही किसान होता है, इसमें भी किसानों की पिचानों की जमीन जो है निला मी कर द तो इसको पूरे महाल को मालिक माल लिया जाता था इसके तहित किसी गाउं की मुखिया या फिर पिर मुख को मालिक माल लिया जाता था यह मुखिया या फिर पूरे महाल को मालिक माल लिया जाता था इसके तहित किसी गाउं की मुखिया या फिर पूरे महाल को मालिक माल लिया याकाम पूरे गाओं के लोगों से राजस वसूल करता था और उसको कमपनी को देता था दो सब्समें समझाए माली जो कोई चीरतर है वो एक महाल है उसमें क्या है किसी ना तो जमीदार को मालिक माने ना किसां को वहाँ पर सबको बलाया और देखा कि मुखिया कौ ना वहाँ में मुखिया को प्लाया मुखिया को बलाया। правильно मुखिया से छाटी है गाव बाए, कितनी चाटी, कोई बात नहीं, चलती है इसकी बहुत अच्छी बात流 yağार ऐसा मतना इसा करना मुखिया को बना चाहते ना करना है the मुखिया को मुखिया को ठाती है लोग ऑन कि मांननते हैं लोग उन्हें तो महां पर क्या किया मुख्या से क्याइद इसा है 50 लोगorgैस टेक्स या कर हरे लगान या कह मान गुजारी आजाएगए सबसे लेना है ठीक है ले लूँगा कोई कर नहीं अगर नहीं दोगे जीप से अब क्या करेंगे, मतलब उनको 27-29 पैसा देना है जितना ही भी लोग है तुम देदो, तुम देदो, ऐसे करके ओहले के महला है जिटनी राकम है तो वो आ जाके अंग्रेजों को देनी होती थी clear हुआ इसमें 30 से लेकर 45 परसेंट तक हो सकता था next देखते हैं क्रसी का बारिजी गड़ मैं यह क्या बता रहा हूँ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि भारत देश किस तरह से खुसाल था तो भारत को स्रडे अंतर के तहट किस तरह से सोसड किया सोसड करने के बाद किस तरह से सारा का सारा यह जो कर बगएरा लेते थे भारत देश में दो नहीं न लगाते जैसे मान लीजी सरकार जो है भारत सरकार जो है टेक्स लेती है तो tax लेती है तो माल लीजी ए अमीरों से लेकर गरीबों में मानते थी है मतलब tax लेती है तो आस्पटाल बनवा देगी, railway station बनवा देगी, बढ़िया बढ़िया जो है काम की चीज़े बनवा देगी तो इस तिक क्या होता है हम गरीब लोगों का फाइदा मिलता है ना तो ये लोग क्या करते थी ये जितना वे टेक्स बगएरा जो पैसा बगएरा लिया ना इन्होंने क्या किया इगनब बत्ती बनाई और एक डाम जेम में रखी जेम में रखने को बात तुरंत घर पे गए घर पे जाके बकसे में करणा मैं दिन बढूर मैंद करूं इंभ दिन बढूर मैंनत करों और सेलरी मिले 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 सेलरी जाके किसी और को दे तों ये पुरा घर जो है इन्हें air थैश्री अरा पाइंगे अरेभा बानसे जिंदा रह पाएंगे अजितीया कु bakery मिल गया मने काम की चीजिए मालीजी कोई चीज ले ली जो अपनी है, शरीर पेह ब्रकाश परेवार को यह दिया। तो यहां चीजे को हो रहा है, पैसा को जमा कर दिया तो यहां चीजों को सम्झेे भिकास हो रहा है कि नए तो ऐसे ही, या अंग्रे क्या करते से, जाना भी लेठी सारा गलोट संद करके, वजी अपने अममां कोू पांचा ते इसमें भादलीजी पानिक बोतल है यह पानिक बोतल है इसमें सारा संसादन ए हुँ है अब यह खाली घिलाज के लावा क्या रह जाएगा? QVC तो शुच के लिए वीकास लीए दीजिये थख़ देने हा भीकास को घ्याओद है सी फूसाल थे एक जमाना ऐसा था कि मस्ति गरते हैं मस्ति यसी तो सब खताब हो गई थी जीवन से अब जैसे अब तो मेडीकल पर दवा मिल जाती है जिसे मस्ति खतम हो जाए जिंदगी से तो वह बाली मस्ति नहीं बतार हो मतलब खेल-कूद वो आप मस्ती मास समझी हैं समझ ना उसके लिए तो ची आप देख रहा है किस तरह का जीवन था आप अंदर लगा सकते हैं कल पना भी नहीं कर सकते हैं कि कैसे जी मतलब यह बिना खायद यह चल रहे हैं खतम हो जाते हैं बस ऐसे चलें किरश का बाडल यह करते है क्या इसका इससे निकलता है निसकर्स देखते हैं शुरू में अंग्रेज मैंने बताया था शुरू में अंग्रेज भारत से जो भी ब्यापार्ट करते थे उसके लिए अपनी मम्मी यानि की क्या करते थे बिटेन की महरानी से क्या करते थे पैसे मंग भाते थे यानि कि इंग्रेंड से बुलीयन का आयात करते थे तो मम्मी से जाधा दिन तक पैसा नमगाणाा पड़े इसके लिए अंग्रेंज श्रक्राइस को सिर्ड़ा किया इसके उसके क captivity बनाते थे उसके में अपना अममा बनाते लिया और ये पैसा दाय है इससे क्या किया भारत से कुछ खरीदा और भारत देश में बीचा जो भी शुरूब की बात करते हैं आमदनी हुई और वो अपनी अम्मा को भीजवा दे थे अब ऐसा लगता था क्यार अपनी अम्मा से ने पैसा नमगाना पड़े इसके लिए कुछ ऐसा किया जाए करते हैं एक कविटा कही जाते हैं हमने मित्र कहा करते थे कि कुछ ऐसा काम कर जाओ काड्रदान कि हर गली कूचिसे अवाज आये अबजान अबजान और अबजान यानि कि सीधा से मतलब था हर किसी का क्या कर रहे थे सोस्रड कर रहे थे तो वो हर कोई चिला रहा था उसका काड के पर एक ही था वह अब्बा जिसको हम बॉस माने हुए थे तो मैंने क्या बता है शुरू में बहरा स्क्राइब में जब अंग्रिय आई तो व्यापार करने के एसके लिए किया निए अपनी बेटन की महरानी से पैसे मगवाते थे यानि कि इंग्लेंट जोने क्या करवाया तो खाद्यान Tech ऐखार के लगानको चुका सब्सक्णक तो इसके लिए ंग्रिय आग्स तो चुर्सी का बाड़ा क्रवाया वह भी यूजनावाद तारीक से ब अच्छा खासा पैसा आएगा और उससे क्रिशी को और किसान को लाब मिलेगा लेकिन ऐसा हुआ नि क्योंकि इसका लाब किसानों को तो नहीं मिल पाया लेकिन इसका पूरा लाब जो है अंग्रेज़ों हो उठाएगा जैसे कि चाए कपास या अफिमुत सब बतां हुआ क्या कि अंग्रेज ने क्या किया क्वादियां थे स्वा किया करना शुरू कि क्या भोलते हैं कौसी जो नगदी फसलें जिससे पैसा अच्छा खासा है क्योंकि किसान τियुर्ण क्युंपर णग्रेज ते दिन पर दिन कर्ज की दर बढ़ाते जा रहे ते इससे कहता किसान किसान के यह किरसी का बाराड़ी करवाया योजना बद्ध तरीकी से बो भी अपने लिए लोगों के चाके समझाया तुम अफीम हो गाओ चाय गाओ बिजिसों में बिकेगा यह है बू है तुम आसानी से कर भी दे सकोगे पैसा भी बचा सकोगे मस्ती से यह करना वो करना अब एक किसानों को कम हुई जितना वो लगान देना चाहे तो उतना भी नहीं हुआ अब हमने सारी फसल यह अंग्रेज लेगा है अब हमारे बच्चे क्या खाएंगे तो अब एक बात बताना अकाल पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा तो इन्होंने क्या किया जितना भी जो कुछ आत चीजे होने सारा निरयात करते थे बिर्स-विदेसों में भार् consistent जो कि नहीं के बराबर पैसा मिलता था अब किसी साल मांसी सेफसल शुचा मितना थाना वरो वह तो थाई वह तो कहा पर चाहा रहा है घ्लती से मानलीजीये चाय दिन पर पिए-ग और चाय काय विस पीजादी है दूद में डाल लेजा तो दूद होगा नहीं। मानलीजी हम क्या करेगा? खाएगा चाय अ क्कळते हम्तार, अकुश की का भी वाहती है वो तो सब का सब अंग्रेज लूट ले गए समझ पारा ना तो किरसी का बाड़ी करन गलत बात नहीं है हम तो नगदी फसल होगाएंगे इससे ज्यादा पैसा आएगा लेकिन इसका लाब अंग्रेजों नहीं लिया किसानों को नहीं मिल पाया चलिए तो किरसी का बाड़ी कर खाराद खानों के लिए कच्छे माँल का अच्छा साधन भी मिल जाता है भारत लेकिन भारत की अगर बात की जा तो भारत की अर्तिवरस्ता विस्थ विस्त कफ़ां से जुड़ जाती इस ताल फसल कम्म हुई किसानों को किवर लगान ही देपाया अब हमें कपास होगा नी तो भाय बीज भी तो महगा आएगा अनाज है तो सस्ता पड़ेगा बीज भी तो महगा आएगा मानी जी हम कहां से लेंगे तो हमने करजा लिया, अब पहले के मुकाबले करजा क्या लिया, जादा लिया बात को समझेगे जादे लिया, इससे भी बिचारे किसांग जो जे करज के जाने पस्ते गए, बड़े बड़े इकार आते हैं, लौकमरी की इसी तरही पहता आ जाती है, ठीक है, भारत के लोग औ को नि करने लगवाई नियुकी केती के लिए नहीं देखते हैं ऊद्योग तत्ह वयापारिक प्विकास अगर बात की जाए तो और भारत में ख़वी ब्याले से मौजूद था जो भी ऊद्योग मौजू था उसको भी समाप्त करने के aoi सारे हटगंते अपनाते हैं जैसे कि इंग्लेंड में एक कानून बनाया कि कोई भी इंग्लेंड बासी एशिया का बना हुआ सूती वस्त्र या फिर रेसी वस्त्र नहीं पहनेगा अब एक चीज समझना कि अंग्रे जोन भारत में कोई का खाने तो लगा है नहीं लेकिन उसका बिकास भी नहीं होने थी आप बेचेंगे कहां बेचेंगे तो वहाँ पर जा जाके विटें में या फिर बीद्यिसों में भारत में तो गरीब भी बहुत जैदा होई थी तो ऐसे से कानून बनाए कि जो भारत का बिलकूल कुछ हो इने सके कि भारत का यहां साप पनोंने का कानू ना दिया का कोई भी सूती कपड़ा या रेसम का कपड़ा नहीं पेने का अब भाईया कहां बेचीगा जाके तो इस तरह के कानू बढ़ना था जो भी द्यक्ते उसको भी बरबाद करने में हराम पोर और कमीने लगे रहे थे चली रेलवे का विकास देख लेते हैं रेल लोगों फुरत्ति बर का लाव नहीं हुआ था यह बात की बात है कि उसे रटवा बहुत लाव द्यक्ते आगे इसके समय में हुआ था तो दो सब्सक्राइब में समझाता हूं कि रेलवे का विकास तो किया था लेकिन अंग्रियों ने अपने लिए करवाया था यूरोपीय कि लिए इन्होंने अपना रेल्यों का विकास किया था कि जल्दी से माल रखो और सीधे बंदरगाव में रखके सीधा इंग्लेंड में जहां भरके पहुंचा दो समझ पा रहा ना तो इसका कोई भी उद्देश नहीं था भारतियों को लाव पहुंचा ना और इसके लिए इन्होंने भारत देश के अंदर की बीतरी वागते हैं वो कच्छे माल को पहुंचाती थे और भी बहुत सारे इनके अलाव थे जैसे कि इससे एक यूरोप ये भी फायदा हुआ कहीं कोई दंगा हो रहा है या फिर कहीं मालीजी कहीं विद्र हुआ तो इसमें क्या था रेल इन्होंने जो है बैंकिंग प्रणारी का विकास किया तो हुआ क्या हां बागराएगे हुआ क्या कि सत्रे सतर से लेके असी के समय में भारत में यूरोपी दौरा प्यापार का विकास करने के उदुछ से ब्रेटन के जो बड़े-बड़े पैसे वाली लोग थे उन्होंने लोग विकास किया है इसा कि चलते हुए पहली पैंक जो थी बैंक ओफ इंडिया वनी बैंक अफ इंडिया वनी इसी किरम में कई सारी बैंकों का विकास वह जैती खिए बैंक और बांबे, बैंक और मद्रास, बैंक और बंगाल, इलहवाद बैंक, इंपीरियल बैंक और इंडिया जैसी बैंकों का निमाड़ वा कि यह सब्दों में हुआ कि यूरोपी जो थे 7070 के सी के दर्शक में ऐसा करने लगी जब उनौनने देखा कि 1764 में जो है बक्सर का युद्वा उसमें जो देखा कि कपजा हो चुका था आपका बंगाल बहर और इसा वाल चेतर में तो वहां कि जो अंग्रेंज जैय तो लोग बंक की को सबाते हैं टार सारी बैंक के कमाई करने लेगे तो बैंक यह प्यूंत को प्यपार होने के साथ ही क्या था जो अंग्रेज तीप उपनी ममी से यानि एनकी महाराणी का पैसा सबसे जएदा कहा क्या हुआ था सब से ज्यादा कहां प्यवत लगा हुआ था उसके looked आटिविव श्रकारी खर्च में उसके बाद बागवानी किरसी में, जैसे चाय हो गया, जूट हो गया, कॉपी हो गया, इसके बाद जहाज रानी उद्ध्योग में इनका पैसा लगा था, अगर अंग्रेजों की बात करें, बिटेस पूजी भारत में कितनी आई, मौटामोटी देखी जाए, तो लगवाग लगवा, एक पचास मिलियन पॉण्ड इस्टरनेल भारत में पूजी आई थी, जिसमें थे 75 जो थे मिलियन पॉण्ड इस्टरनेल जो आपके रेलवे में लग गए थे, 25 जो थे सरकारी कर्जी में के लिए हो गए तो 20 मिलियन बागवानी के लिए लग गए थे, तो यह खलगा सा था कि पेटे-स पूजी जो है, कितनी यहांपर आई? चली, नेक देखते हैं इसी में ही, धनकी निकासी का मतलब क्या था, कि जो अंग्रेजियों के अंग्रेज जब थे, यहाँ पर अपना बयापार जमा लेते हैं, उसके बाद जो हैंnamर अंग्रेज क्या सुन करते हैं, भारत को तो नोचना या पिर चूसना शुरू कर देते हैं तो उसी से ही जुड़ा हुआ आपका है धन की निकासी तो धन की निकासी का मतलब क्या था तो इसका सीधा ता मतलब था किसका धन की निकासी का तो इसका सीधा ता मतलब आप यह समझ सकते हैं कि खून का चूस लिया जाना है अपर देशवार न तो मुझे मेरा फ़र्ज बनता है कि यूट्व पे बोलटी कैसे बड़ा 디자 कि कि पैसे मैं अकेला करका लोगों को रख लो, तो फोरा था है, कुछ भी कर दाइपिंग आड़ कर वा लो, याँ पिर इसकी कौा उक्वालिटी को नहीं बढ़ाए जासकता है, समझ पहा रहा हो जैसे जैसे कि अच्छा जो सेट अप ले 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 तो यह सारी चीजिशे बढ़े हूँ तो आपर क्या हो बिकास को ऐसे क्या था कि अंग्रेज है भारत में ब्यापार तो कर रहे थे व्यापार करने के बाद भारत से ही कमारे देले के जो पैसा था तो यहां पर नहीं लग रहा था भारत के लोगों से कमाते तो कमाने के बाद भारत में नहीं लगा कर क्या करते थे वो अपने बेटेन में भेज दिया करते थे ठीक है चली तो मैंने क्या बता इसको ऐसे भी कह सकते हैं हम महीने अपना पिछवाड़ा गेस कर काम करें उसमें से जो भी पैसा या पर सेल्डी मिले बहें जब हम घर की तरफ निकलें तो बहें क्या हो घर तक ना पहुंचपाई और रास्ते में ही कहीं गिरी जाए ही है सीधा था मतलब है हम अपना फूरे महीने मेहनत कर네요ur हो मानिगें की चुठी शियूब काते हैं अब कुछ कभी कम ला पसन खालिया कभी हमने सिगरेट पी लिया कभी बूर गया तो अपने बॉस को खुष करने के लिए उनको जो है लॉलिपॉप दिला लिया अब बात को समझे ना 5,000 रुपया में सेल लिप लेकर जेम में लेकर रखने के वाद घर की तब बड़े तो रास्ते तो आपको पता होना चाहिए कि जब अंग्रेज भारत में ब्यापार करने आये तो प्लासी की युद्टि के लगवग प्लासी की युद्टि के पचास साल पहले तक यह बात की जाए अंग्रेजों ने दो करोड़ पॉंड का सोना सिर्फ इसली अपने घर से मुआ था ताकि भारत में रहकर ब्यापार कर सकते हैं बात को समझ रहे हैं अगर भारत में बिदेशी को या रहा है अगर बिदेशी पूजी आते हैं जैसे हम लोग कहते हैं कि हमारा जो है पहले क्या अगरे वगर वाद के लिसाई रहे हैं आएत्हं कं आते हैं लियादए कहता है विदेशों में ज्यादा भीज़्भ कर्या है जब ज्यादा माल बेज़ते ए तो उस्ते कहारे हैं बिदेशी पूजी आया करते थी अलयुआ करेदिए या फिर्वान लिजे घड़े हैं और गोड़े आपका गुलाम मेवे ठीक है और अभी उस समय घोड़े बगएर आते थे अभी कौन आते थे बहन के मतलब गुंड़े आने लगे थे गुंड़े का मतलब जितना पैसा आया था पचास साल में ये लोग कितना मंगाली दो लाक दो करोड दो करोड पॉंड का क्या मंगालिया तो सिर्फ सोना चांदी ही मंगाली तो अंदा लगा सकते हैं कि आने वाले समय में अगर दिये 200 साल और हमें लूटने की बजा कर ये इमांदारी से करते हैं तो भारत के बिक्सित देश बनता बलकि इन लोगोंने क्या किया कि कि उद्ध के 50 साल पहरे तक की बात में ने क्या बताई यह नोंना क्या किया इतना कर लिया उसके आगे की बात करें अगर उन्नीस सो अठार सत्रे सो चोंसट के बाद कि अगर बात करें तो इन्होंने तो क्या किया था यहीं से ही लड़ते थे थोड़ा सा जैसे माले इसको से लड़ा दिया ऐसे दो राजा थे इन दूसरे को लड़ा दिया जो जीता उसके पैसे ले पैसे को क्या किया वारत से समान ले लिया सामन लेने के बाद । जो यहces drive दिया हम्ने यहीं से लुटा यहीं के लूटे हुए माल से उनसे माल खरीदा और यहीं बेज़े जो फाइदा मिला वहां पहुंचिया तो आप अंदा लगा सकते हैं कैसा हुआ तो यह सीधी चीज़े दें मैंने क्या पताया कि पचास दो करोड़ पॉइंट का सोना चांदी सिर्प इसलिए अपने घर से म किया था ऐसी इस्तिति हैं अगर इस्तितियों को आप जानना चाहते तो इस्त्री में जाके आप देख लेना इन्होंने किस तरह से भारत को रूटा और खसोटा था ठीक है तो धनकी निकासी के बारे में सबसे पहले हमारे जो थे दादा भाई नौरूजी ने जानकारी दी थी दादाभाई नौरूजी ने दो मई 1867 को इंग्लेंड डेब टू इंडिया नामक पत्तर में लिखा था इसके बाद एक बेक्ति और आते हैं रवेश्चंद दत्त और बिलियम डिगवी ने इनके विचारों का यानि दादाभाई नौरूजी की विचारों का समर्थन कि दादाभाई नौरूजी ने सबसे पहले प्रतिव्यक्ति आए के बारे में गड़ना की थी इन्होंने अठारे सो अठारे सरसथ में भारत की प्रतिव्यक्ति आए को कितना आंका था बीस रुपए आंका था कि अա करें आप दे की निकाष्यक्षा है कि जो बस्तिविक जैसे मानी निविख अगर यहां पर वे हम यहां याँ से जो लाप हो लिखे तो उस पयाए जाए जाए तभी तो हम बेह्स युट करेंगे अब जींगे हैं जी योवाले सारह जैसे आप सैंट कितना भी पैसा रहे दें डेटा खर्षी करना का वो सार्ह क्या करते हैं लोगों में बांटे मतलब लोगों का मतलब पाकिस्तान में देते हैं या फिर अफ्गानिस्तान ने चुछ्छ हो आई थे जिसके एकार बंगाल की लगवग एक तेहाई संतन क्या ही समापत हो गई थी इसके बाद भी कंपनी को कोई फर्क नहीं पड़ा था ठीक है मैं बताता जा रहा हूं कि किस तरह से हम तो खुसाल थे और इससी थी आ गई कि हमें जो है यहां पर आप देख सकते हैं क्या आई स्थिति हो गई थी एक चुटा सा यह नजारा है इससे बहुत बुरी हलते थी यह देख रहा है आप इनका पेट देख रहा हो इनकी चौड़ी देख रहा हूं कितनी हो रही है समझ रहा ना और यहां देखिए निक तमासा के अलाबा कुछ भी नहीं है इनके लिए यह महारानी देख रहें सकल इनकी और यह हम भारती देख लीजिए समझ रहा है ना यह यह सिति थी आप अंदार लगाने के बाद सूचने की बाद भी मैसूस भी नहीं कर सकते कि क्या समय रहा होगा क्या बीती होगी हम लोगों के उपर लेकिन हम तो अलगी प्रजासी को कोई करने चले तो अपनिवेसिक आर्थी की नीतियों का भारती अर्थ वस्ता पर प्रफ़ाग क्या पड़ा मैंने बता थिया कि किस तरह से भारतीयों के लिए इन्होंने अलग लग नीतिया बनाई बूरा जस्तियों की कुछ विवस्ताएं थी जैसे हरयत वारी महाल वारी और जागीरदारी या फिर कहें इस्ताई वंद्वस्त जैसे कुछ वंद्वस्त बनाएं इसकी बाद मैंने आपको बताया था किस तरह से ये बैंके का इन्होंने विकास किया किलियर हुआ तो बिटेस की 66 कारी नीतियों ने भारत की अर्थ विवस्ता को बहुत दैनी इस्तिमी में पहुचा दिया था भारती अर्थ ब्यापार पर कंपनी का एकादिकार हो गया था कंपनी ने भारत के संसादनों का मन मरजी दोहन करना सुरू कर दिया था जबकि जबकि भारती ब्यापारियों के बात की जाए तो इनकी इस्तिती बहुत ही खराब हो गई थी क्योंकि उ बारती मजदूर किसान और बियापारी की इस्तिती बहुत कराभू हुए मैं आप यह थोड़ी देर पहले पताया था किस तरह से भारत का जो कच्छा माल था माल लीजिए भारत से भारत में कपास पैदा की बारत में कपास पैदा की और इसको क्या किया अंग्रेजों ने वहां पर बेज़ दिया और वहीं से बनकर हमारे माल का ही पका हुआ पिर हमें बेचा जा रहा है बात को समझें तो क्यों ने कपास हमने पैदा की और हम हुए उसका पास किया थे अपने कालखाने गरी काहराम पूर यहीं लगवा थे तो हमारे भी कास होता हमें रोजगार करना भी चाहा रहा था है कि हमारे इतना पैसा ले ज protegड़े के हमारी हमारा मैली जी पैन हritisता था कि यह अपने आपने यह तो यह यह थे रूब लग लखे लगे दो रुपे उलज यह दम हो जाएगा अब एक बात बात रहा दो दो रुपे बाला पैन जो है दस रुपे का हो जाएगा और अंग्रेजों का तो बिना टैक्स का चलता है मतलब ना के बराबर टैक्स लग रहा है तो वो जो है हमारा पैन जो है दस रुपे का पढ़ा क्यों कि अंग्रेजों ने तरह टैक्स ही लगा दिया और हमारा और अंग नौ का बेच नहीं सकते हैं अब हम चाहेंगे कि इसे पंदरे का बेचा जाए अब उनका है पांच रुपे का हमारा पंदर रुपे का पेंट तो कौन लेगा तो इस तरह से क्या था कि हम लोग तो जो भारती लोग थे भारती बैपारी जो थे इस्तिति उनकी बहुत खराब कच्चा माल भारतियों से ही खरीते थे उनका विसुद दूरूप से बहां से तयार माल करकर फिर से भारत में बेच देते थे और फिर क्या करते थे जो भी कमाई होती थी फिर से क्या करते थे अंग्रेज अपनी अन्मा के पास यानि कि महरानी के पास बेज देते थे घर पर बेज दिया कि इससे भारती किसानों की मजदूरों की बहुत खराब हो गई तो इस तरह से आपके अंग्रेज जो थे इस तरह से अंग्रेज जो ना क्या किया था लगबग मोटा मोटी देखा जा तो दूसो बरसों तक क्या किया सोसड़ किया है कह सकते हैं सासन किया तो अब इस दूसो बरस के सोसड़ का निसकर्स क्या निकलता है भारतियों की इस्तिती कैसी होगी मैंने आपको शुरू में बताया कि हम भारती जो लोग थे छाहें मुगलकार की बात ले लो चाहें फिर और मोरेयक्तर काल ले लीज़ी अ कि वृत्र काल ले लीज़ी चाहें पिर संतलन काल दिशता था वो अपने परिवार को पालने में लगा दिता था लेकिन 200 बरसों तक अंग्रेजों ने क्या किया किया कि हमारा जो खून था खून चूसने के बाद हमारी हड्डियों के अंदर उन्होंने जो है मतलब हड्डी तक को चवा के छोड़ दिया तो आएए देखते हैं इससे बेटेज नीतियों का और्थ यस्ता के हर चेतर पर क्या फेल था जहर फेल था मेरे की बताएं जब तक वह अंग्रेजों की अपना जहर फेला दिया था अब चाहें वो आधारिस संदचना हो यानि कि इंफ्रेस्ट्रेक्ट्टर हो कि उसमें आपका रूड आ जाते हैं सताल आ जाते हैं या फिर मानली जीए विध्याले आ जाते हैं तो इस तरह की चीजें जो थी कुछ भी नहीं था बिरसाइक संदचना की तो बात ही छोड़ दी चाहें पिर वेडियर ब्यापार की बात हो चाहें वाप्दयों की छेत्रक हो चाहें फिर वो किरसी छेत्रक हो तो जैसे कि अंग्रियों कभी भी राष्टि आय्ता प्रेस्वेक्त्य आयका कभी भी आ realidad नहीं किया इससे क्या THE solutions की खुल सकती दि जैसे कि माल भीजिये अऑप या कहें समाप्ती कर दिया था इन्होंने किरसी की तरह उद्योग को भी समाप्त कर दिया जैसे यहां पर आदरियों को द्योग हां बिकास होने ही नहीं दिया गया इससे अंग्रेजों को तो लाब मिला ही साथ ही पहले ये भारत को केवल कच्छे कच्छे माल के रूप में बि चली जाओ य tidas घ्र रिगउर यह वह ट हैं मत्म जक्ण है हैं यि नी कि ल्लाज अब मैं मौले में हैं आपका चम घम हैं आपका रस मलाई हैं आपका मान लीजी हलवा है बढ़िया बढ़िया तो ये कच्छा माल तो अपने घर लेगा बढ़िया बढ़िया माल लेगा यानि कि मान लीजी चीनी जो है मान लीजी 3800 रुपे किलो है खोया मान लीजी 300-400 रुपे किलो है या फिर मान लीजी लौकी जो है आपका 10 रुपे किलो है तो आवह इन्हों ने क्या कर दि holy लोकियों 20 रुपे किलो लोकियो और 30 रुपे कलो अभए अंदर के से एकदम लोकि को एकदम छीला चाली करने के बाद कि का हलव बनाएं आने के बाद भार जब लेके आए तो कितने रुपे किलो चारसो पांस रुपे किलो बेच रहे हैं तो मतलब यहां से कच्छा माल खरी रहे हैं बिसुद रूप से पका हुआ माल हमें फिर से हमें ही वापस बेज रहे हैं तो इससे क्या था कि भारत देश को केवल कच्छे माल के भारत जिसको कच्छे माल के रूप में इनका विक्सित करना था और साथ ही कच्छे माल से बने हुए माल को ये भारत में मार्केट के रूप में विक्सित करना चाते थे इसके अलावा इन्हों ने भारत देश को कुछ भी नहीं किया इन्हें कि सिर्फ अंग्रेजों को यहा च्राइकरड़ से क्या था भारत की जो जन्ता थी जो 85 and डाव में निवास करती तनद्धरियों का बिकास तो नहीं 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 दिया जिस तरह का बिटेन में क्या था अध्योग करड़ हुआ था उसी तरह से भारत देश में भी यह दिए ओध्योग करड़ हुआ था तो भारत देश की जो एक तस्वीर ही अलग निकल कर सामने आती लेकिन मरता क्या न करता वाली कहानी भारत जो ता केबल अपनी बस जिंदा रहा मरा नहीं बस वो चलिए इसके इसके बाद भी अगर कोई आदनों को द्योगों की स्थापना होने भी लगी थी तो उनकी बिकास की रफ्तार बहुत ही धीमी थी जैसे कि उन्नी सो साथ में टिसकों की स्थापना हुई दूसरे बिस्विद्द के बाद चीनी सीमेड तकागज के उद्योग थे इसके इनका सकल गरेलू उत्पाद में योगदान भी जो थी बहुत ही कम था मैंने किया रताया कि अगर भारत पर कोई आदनों को द्योग पनपा भी तो उसकी बिकास की दर रफ्तार जो थी बहुत दीमी थी क्यों कि इन्हें उल्टे सीदे कर इन पे लगाय जाते थे इन्हें जो थे वो सिवाएं नहीं मिल पा रही थी जो अंग्रेजों को मिल पा रही थी और इनके लिए इनका माल इतना महगा रहा करता था कि ने दिक्कत हुआ करती थी उसके बाद दूसरे विद्धिस के समय कैसा चीनी का सीमेंट था कागज के उद्ध्योग भी काफी फले बूले लेकि यूरोप हो गया अमेरिका हो गया चीन हो गया यानि कि ये चीन है आपका मैं जूम करके दिखा देता हूँ ये आपका यूरोप बाला चेतर है ये अमेरिका बाला चेतर है इस तरफ अगर चाहेंगे तो अमेरिका बाला चेतर है तो मैंने क्या बताया यूरोप हो गया अमे प्रेजियों की नीतियों ने याक है औपनिविसिक सरकार दोरा है बनाएं गई नीतियां जैसे मनमर जी का आयात नियात पा सिलक लगाना जिस से क्या था भारत केवल चीनी कपास और नील का केवल नियातक नियातक का मतलब ये भार बेजने की इस्तिति में ही रहा फिर थे बत भारत का आजे से अधिक ब्यापार केवल इंग्रेंट तक ही रह गया था इसके आलावा हलका फुलका ब्यापार जो था कभी-कभी चीन से हो जाया करता था और कभी-कभी जो है लंका से हो जाया करता था तो मैंने क्या बताया मैंने क्या बताया मैंने आपको बताया था कि भा आना ज्यादा हो और जाना कम हो सीधा सा मतलब इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि आप क्या करते हैं माले जी भारत जिससे क्या है अमेरिका जो है निर्यात करवारा कोई जी भारत जिससे अपने जिसमें मंगा रहा है तो जैसे की बहुत ज्यादा गया बहुत ज्यादा मतलब दो क गुरून अक्सी लाक रुपे में हम क्या रहे हम संतुलन मिला यानि कि ब्यापार संतुलन क्या सा रहा हमारे पक्ष में रहा यानि कि हम जो थे हमने मगाया कम क्योंकि हमें जरूरत ही नहीं थे हम सारी चीज़ें यहां बना रहे हैं मगाएंगे तो जब ही जब हमारा हमें जर पर 15 उर्पय बनका तयार होती है और इस पर 30 उर्पय टैक्स लगा दिया और अंग्रेज्यों की 5 उर्पय की बनके तयार हो रही उसक्ते हो दहुर्य होने, सब आटे तक भी पेझते हैं, अग्रोस हर्य निश crystal तक निच lead मैं इस पर 15 उर्पय की तक बैर ने आत। बीस की या 15-67-18 सो कम की तो बेची नी सकते हैं तो इससे क्या था हमारा माल जो था महगा होने लगा तो भाईया किस की तरफ जाएगा सस्ता वाला सस्ता का मतलब वह भी कहां से बना किया है हमने कहां बहुत दूर से बन जाए यह कहेंगे बिदेश से बनके आया भाया सीधा ता मतलब है कि भारत देश की कपास थी हम लोग कपास का पादन कर रहे तो कपास ले गए और पहुंचा का दी इंग्लेंड में अब कपास से बने हुए कपड़े भारत में आये और इस चीज समझना क्या बोला जाएगा भाया अंग्रेजों के यहां से कपड़े बनके आ रहे हैं वहां से बनके आ रहे हैं अरे भाया कपड़े ही तो हैं सूती रेश्मी कपड़े का यह हलकी फुलकी चीजें थी इनको तो हम भारत में स्वेम बना सकते थे भाया अमेरिका से और पाकिस्तान से और यह ब्रह्मान के जो कि अंग्रेजी नों क्या कर दिया था अपने दिमाग लगा के लगा लगा के और आज भी भारत देश पर अंग्रेज जो है आराम को दिमाग लगाते रहते हैं उनकी जो नाजाय जॉलाग थी वो आज भी जो है भारत में रहे गई। आज कल देखते हैं कि अंग्रे जी का बोल वाला जो है वो उनी की देने वहीई, अंग्रे जी का कोई तुक ही नहीं बनता था, समझ पा रहा ना, किलियर हुआ ना, तो क्या था भारत देश का पूरा जो ब्यापार संतुलन्द था या कहें जो एक संतुलन्द क्या बोलिए मैं कहूं एक जो धांचा चाथ हो जो बास्तिविक धांचा था उसको तोड़ कर इन्होंने क्या कर दिया था तोड़ मरोड़ कर बिल्कुल तहस नहस कर दिया था चलिए नेक्ट इसके बाद क्या हुआ 1876 में स्वेज नहर ने भी काम करना शुरू कर दिया था इससे क्या था इससे भारत के ब्यापार इसके क्या था भारत के ब्यापार पर अंग्रेजों का नियंतर और सक्त हो जाता जो अंग्रेज जो धन कमाते थे उसको सामराज विस्तार करने में प्रि थे ये फेरें से इस तरह से आय करते थे ये अफरीका होते हुए, कोने कोने इस तरह से हो, K-POP होते हो, मिडा कासे कर वह और ये भारत में यहां यहां पर यहां आजाया कारते थे लेकिन इधर क्या हुआ, स्वेज जनेर करने में लगाते हैं तो यह भारती लोगों को भी अपनी सेना में भर्ती कर रखा था इसके बाद मैंने क्या बता है परता मोध दितीय विस्वीट का खरचा भी हम भारतीयों से ही लिया इससे आप अंदाजी लगा सकते हैं भारत बैसी भी खता हो रहा था और उसका और जन संक्या जनगड़ना के बारे में बात की जाए तो इन्होंने कभी भी जनगड़ना करने की नहीं सूची फिर भी हिम्मत करकर आके अठारे सो क्यासमी एक बार दलती से जनगड़ना करवा भी थी इसके इस से क्या था कुछ च्छटपूत तथ जो थे सामने आते हैं जैसे क कि साठचरता तर कितने थी पंद्रें परसेंट से भी कम थी वहीं महलाओं के बारे में आगर बातकी जाए तो उनकी साठचरता तर सााथ परसेंट से भीकूती रोगों से बचने का कोई साधन नही था सखल मिरत्यूतर že से बता दूं क्यों कोई अस्पताल थे नहीं किुए की सारी सवाय थी अंग्रे योगी महाइ जो थी प्रोग्रम होता था उससे क्या था मात्र यां कहये हैं उससे क्या कि बच्चे जो हैं पैदा हुए एक है माल लिए और उसमें से 208 खतम हो गए तो आप अंदा लगा सकते हैं उस समय की क्या इस्तिती रहती होगी कि अंदाजा का मतलब यह हैं कि 20% यानि कि 21.8% कि क्या थी मिरत्युदर थी सीधे से मतलब यह था कि अगर आपके 10 बच्चे हैं तो उसमें से एक का मरना तैही हुआ करता था इस तरह की घटना थी हो सकता है दो खतम हो जाएं यह कहानी थी इसलिए उसमें जो थे बच्चे बहुत ज़्यादा पैता होते थे यह ऐसे काड़ थे क्योंकि बहुत तेसी थी बस से बत्तर थी ठीक है मैंने क्या बता है वहीं जिए या फिर किसी भी तरह का रेल ले ले लिए या या ताज की ववस्ता ले दीए उसके बारे में पूछे ही मज सीधी सी बात थी उस समय यानि के अंग्रेजों के 200 समय काल की अगर बात करें तो इसी दासा इमट रही है था कि यदि आप अंग्रेज नहीं है या फिर कारति अर्थिवस्ता अंग्रेजों से सोंट के बात कैसी थी इंक्समझ पा रहा है ना वहीं आगे अगर बात करें तो वेवस्ताय हो गया फिर वेवस्ताय क्या थी क्योंकि यहाँ पर जितने भी कारसी जन्संग ती उसमें से 70 से लेके 75 परसेंट तक जन्संग गया जो थी केवल किर्सी में ही लगे हुए थे जबकि बिन्मार की बात की जाए तो केवल 10 परसेंट लोग ही रोज़िगार में लगे हुए थे अधारी सब्सक्णा किया अगर बारे मात की जाए तो ऑपनिविसिक काल में आपका रेल हो गया पतल हो गया जल्परवेन हो गया तार लेकिन इसका भी उद्स केبل उद्स भारती जनता को लाख पहुचाना नहीं था वलकि खेख हो इसके लिए और नियों को लागू करने में आसानी हो इसके लिए किया गया था स्धिकर मतलब है कि मैंने वताया T 2 के रेल का रेल वे का विकास किसलिए किा गया था ता कि कज ஈ हैं अंदर जो ऑपकी बंजर करने तो इसविए लिए इस्तिमाल करते थे ओर किस दल्गारोगि या तो बहा पर सेना या की बताया था मैंने बताया वहीं जल प्रहफन की बात मैं बताया ही था कि किस तरह से ही अपने लोगों को कच्य माल को ंग्लेंड तक पहुँ चाती है वहीं पर बताया था डाक और तार का किसलिए था कहीं फ्सक्राइब कहीं बिद्रो के वहीं पर भी रेल की पटरी विच्वा रहे थे तो वो सिर्फ इसलिए ताकि इससे माल को पत्तं तक आसानी से ले जाया जा सके अब पूछेंगे कि भारतियों को 200 बर्स के कारकाल में अंगिलेजियों को क्या ला मिला तो आपको आज भी उनकी नाजाज औरादें जो हैं आ थोड़े वो बहुत जरूरी चीजें थी जो बढ़ गई थी जिसके बारे में आपर बात नहीं करने हूं चले मुझे उम्मीद है आपका जो है टॉपिक जो किलियर हो गया होगा क्या लिए चली सात्यों आगे आते हैं इसी मही बर्तमान जो भारत की अर्थिविस्ता है उसके ऊपर आते हैं और मैंने आपको डिटेल से पता दिया कि किस तरह से अंग्रेजियों लिटा और उससे पहले कि किस तरह से इस्टी थी थी हम लोग अच्छे से खाती पीती थे हैं तो आई ही थोड़ा से क क्यलियर करते हैं बर्तमान की यहाने कि जो 21-21 चल रहा है इसकी अर्थियोस्ता के बारेस काथ तो भारत्यस हुस्ता कि लच्छर देखते हैं सबसे पहले में अं अंप लिए इसलिए के मार्क पर चल रही मैंने आपको बताया था किस तरह इस जो था विक्सित देशों का वरगी कर किया गया तो मैंने आपको बताया था भी देश जो अभी तरह तरह से अच्छी जीवन प्रिटियासा या फिर प्रिटिवेक्ति आये जो है अमेरिका की देश जो पच्छमी देश है उसकी तुलना में उनकी तुलना में थोड़ा कम है तो उनको विक्सित देश नहीं कहा जाता है अल्फिक्सित कहा जाता है ठीक है तो यहां पर मैंने कहा रहता है अब समझते हैं विक्सित क्यों का जाता है इसको यह भी थोड़ा झरेते हैं आप लोगों को पता है क्योंकि अमेरीका मन ऐसाया पश्मी देशों की तो oynारा में यहां कि जनसंगया ब्रत地 시간이 हैं बहुत अधिक है, यहां पर आप अंदर लगा सकते हैं, छेतपल बहुत कम हैं, और जो लोग अपना production जादा कर रहे हैं, यहां पर बेरोजिगार ही अधिक है, क्योंकि इसल्फिक कटा जाता है, क्योंकि यहां पर गरीब है, अधिक है, क्योंकि जन संक्या की ब्रदी दर अधिक हैं क्योंकि बेरोजगारी अधिक हैं क्योंकि गरीवी अधिक हैं इन कार्ड क्या का जाता है अल्पिक्सित कहा जाता है नेक देखते हैं हिसी में इसलिए इसको क्या कहते हैं विकासील अर्थी बिवस्ता कहते हैं अब देखते हैं कि भारती अर्थी बिवस्ता को क्रसी आधारित अर्थी बिवस्ता भईया क्यों कहा जाता है वो भी तरवर समझते हैं तो क्योंकि भारत में कुल रोजगार का लगवग 55% के शेत्र से गाउं में ओद्देवों को कच्छे माल के लिए लिए किरसी चेतर पर रहना पड़ता है क्योंकि किरसी चेतर के काड बहुत सारी बिदेसी मुत्रा पी इस काा जाता है बारती अर्थ होस्ता को किरसी आधारित अर्थ होस्ता कहा जाता है फिर से बता दू क्यों कि भारत में कुल रोजगार का लगलो five percent परसेंट See आता है क्योंकि देश की कुल जिस्ते के अगलोört sixon zodा सर्ध डह बारत परसेंट गाउं में नवास करता है य्युक्रश गाओं में लेता है तो बुघाएगा इसी बात है फ़ोस्ता WHO कि क्योंकि उध्योगों को कच्छे माल के लिए किरसी पर निर्वार रहना पड़ता है क्योंकि किरसी छेत्र के कारड वह सारी बेड़ेसी मुत्र आती है इस कारड भारत को किरसी आधारत अर्थिववस्ता भी कहा जाता है अब बात आती है भारती अर्थिववस्ता को एक मिस्रित अर्थिववस्ता क्यों कहा जाता है तो उसको भी सरी है तो भारती अर्थिववस्ता में निजी तथा सार्जने क्या आग है राज तथा बाजार सक्तियों का समान रूप से क्या है जब मैंने बताया, कि पूंजी बाधी अत वो होती है, जिसमें बाजारी की सक्तियां या कले निजी छेतर का बोलबाला होता है, वहीं पर मैंने आपको समाजबादी अर्थ विवस्ता है, तो समाजबादी अर्थ तो भारत देश जो था जो बड़े बड़े लोग थे जैसे के पंटी जवाल लाल नहरू थे आपके जो है भारत देश जो है आजात होने के बाद जो बड़े लोग थे जिनके हाथों में पूरी बात दोर गई थी उन लोगों ने क्या किया उन लोगों ने बैटकर सलामसवरा किया और सोच समझेने के बाद एक बास में सोची कि यार ऐसी अर्थिविस्ता होनी चाहिए याकर ऐसी क्योंकि उन्हों ने क्या था जो पुरानी कमिया थी याके जो गलतिया थी उनके काड़ जैसे कि अमेरिका में उन्नीस तो उन्तिस में जो है महामंदी आई आपका यू एससर जो था उसकी वी स्थिति जो थी बस से बत्तर हो गई थी या फिर मालिजे पूजी व्यार्दिय कि उसको क्या बोलते हैं समाजवादी लाएं अगर पूजी वादी लाते हैं तो हम अमेरिका के सब्सक्राइब हो जाते हैं तो इस तरह से क्या था काफी सोच की बिचारने के बाद लगा कि मैंने क्या बताया कि हुआ कैसा भारत देश जो था आजा जो जाता है उसके बाद जो गड़मान लोग थे उन्होंने एक ऐसी विवस्ता बनाने की सोची जिसमें कोजी कमी ना हो तो सब लोग घटे होते हैं क्योंकि हुआ क्या था मैंने बताया था 1929 में जब आर्थिक महामंदी आये तो इन लोगों ने देखा कि पूजी बादी अर्थिवस्ता में जो अ जो पूजी बादी अर्थिवस्ता थी उसकी स्थिती बहुत भुरी हो जाती है लगती वहीं दूसरे उर 1991 से उदारी करड़ के बाद निजी छेत्र की जो भूमिका है बढ़ गई है और बरतमान में अगर बात की जाए 2021 की तो पूरी दुनिया में ऐसी कोई अर्थिवस्ता नहीं है जो मिस्र तक अर्थिवस्ता नहीं हो हाँ ये बात अलग है कि कुछ अर् ऑर्थिवस्ता नहीं है जो क्या हो पूरी तरह से या तो पूंतिवाडी हो समाज बादियों तो कैसी है मिस्र से उस्सा है पूरी दुनिया में डिक है clear हो चलिए नक्त लेए भारती अर्थिवस्ता एक अगर प्रित्स्तान की बात तो हुआ इसे शकल गरेल उत पाद के इसाफ़ से अमेरीका दुनिया मों सब्से नमबर बन पर आता है यानिकि प्रina प्रैमिस्तान पर आता है और क्रैसक्तीतूलिता के आदर पर hiç है नबर बन पर आता है। इसके अलावा प्राइज पावर प्राइज वाटर हाउस कूपर्स पी डबलू सी ने अपनी रुपोर्ट में का था गर विकास की दर इसी तरह से बढ़ती रहे तो बिनिवेज दर के आधार पर दोजार पचास तक जो दोजार पचास तक विस्ट की दूसरी सबसे बड़ी अ बारती अर्थवस्ता के चेतरक देख लेते हैं इए तो आईए प्रात्मिक चेतर कौन सा कहलाता है बहुत इंपोर्टन है कन्फूज करने वाला भी लगता है कभी कि विसके जड़े से जड़े हैं प्रकृति से जड़े हुई हैं अब हम इसको थोड़ा सब निर्मार हम कार खाने में नहीं कर सकते इससे इससे जुड़ी हुई क्रियाएं जो हैं वो क्या होती हैं आपके करसी हो गया, खनन हो गया, दूद हो गया, सबजी हो गया, लकड़ी हो गया अब आपको दो सब्दों में समझाता हूँ मैंने बताया बे सारे कार वे सारी चीजें जिसको क्या किया जाता हूँ प्रकृति से जुड़ी हुई हो उसको हम प्रात्मे छेतर में जोड़ देते हैं जैसे कि मैंने बताया दूसरे सब्दों में इसको समझ सकते हैं कि इसके तह बेच हित्रा आते हैं जो सीधे पिरकर्टी से जुड़े होते हैं अब दो सब्दों में फिर इसको समझाते हैं अब दो सब जोड़ जोड़ के हम इसको बढ़ा करते हैं आई ये थ्वड़ा सा बढ़ा करते हैं रहोंने इसको मान लीजी ये पानी है पानी है, बताइए इसको कहीं से बनाया जा सकता है, अब आप कहोगे कि फल से बनाया, भाईया फल में पहली पानी था, नहीं बना पानी, फैक्टरी में नहीं बना पानी, साफ कर सकते हैं, उठाएंगे कहीं नहीं से पानी, ये प्रात्मिक छेतर नहीं हुआ, प्रात्मिक छ बबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबबब खेतर में नहीं आएगा, अब माली जी पनीर है, क्या पनीर को फेक्टरी में बनाया जा सकता है, क्या माली जी मचली पादन है, क्या मचली को फेक्टरी में बनाया जा सकता है, क्या फेक्टरी में मचली को बनाया जा सकता है, माली जी ये गिलास है, ये फेक्टरी है, ऐसी इस जाए जिसमें मचली बन जाए मतलब इसमें कुछ लोग कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा प्राथ में छेटरी ही तो है माली जी आप दूद है क्या फेक्ट्री मेना सकते हैं या फिर नकली दूद बनता है तो नकली दूद तो बोलेंगे बास्ट्री तो नहीं है इसके लिए प कल पला सकते हैं लेकिन बास्ट्री जो कोईला होता है क्यों कि कोईला की प्रिग्रिया कैसे होती है मैंने बताया था कि मान लिए बहुत सारा मलवा माल वगयरा जो होता है लाखों सादों तक दव जाता है उसके बाद कोईला की इस्तिती में आता है ऐसे सबजी जो है क्या म और दलमे में मैंने पता है ऐसी जिनकानमार्स है कार खाने में कितना में कर सकते हूँ इस है sail है मछिषेद अधा मतलब है वो पानी से पगते मास्धyin होते हैं तो जल से पखक़ते हैं जल कहां पर होता है के घर में 儿े भर लेते ही कितना भरेंगे there पानी इन नंबर दो देखते हैं दितियक ष्चेत्रक इंप्रोटंट है आप उड़ा ही तो ड़烦 पूंधर पर्रीक्रतिक्र साथ या चीति है रहता है यानि की प्रात्म क्रोट्टर में आता है 2019 Russian दितियक्षेत्रक, दितियक्षेत्रक important है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे, इसमें अर्थिविवस्ता की बिनिर्मित बस्तूओं का निर्मार होता है, और ये होगी किताबी परवादा, फिर से बता दू, दितियक्षेत्रक में क्या मैंने बता है, अर्थिविवस्ता क अर्थ विस्ता कि बिनिर्मित बस्तुओं का निर्मार होता है तो यह मैंने किताब भी बता दी अब भाईया बिनिर्मित बस्तुओं कैसी होती है बिनिर्मित यानि कि निर्मित है जो पहले से ही उसको दुबारा से निर्मित कर रहे हैं अब कैसे निर्मित कर रहे हैं हमने कहा तो माने जे दूद हैं, दूद को फैक्टरी में ले गए, सबसे पहले हमने उसकी क्या निकाल ली, जो घी होता है, मलाई होता है, क्रीम होती है, उसको निकाल लिया, अब दूद का खोया कर दिया, खोया करने के बाद हमने उसको कार खाने मिले गए, कार खाने मिले गए, हमने दूसका क्या बना लिया बर्थी बना लिए रसगुले बना लिए एक छुटा सा हो गया अब मान लीजिए ग्यहूं क्रसी छेत्र का है प्रात्मिक छेत्र से पराप्त हुआ अनाज प्रात्मिक छेत्र का होता है अनाज लाए अनाज को क्या किया हमने बात को समझे ना कि कैसे बे निर्मित हो रहा हैं, निर्मित होगा अनाज बना कर कंगी तयार होगा। अनाज क सीधा, खेतों च不會 दो हुआ हैं निर्मित हुआ किissions हम आई पिरांस होजτο है हम एक जा दो है, वर नाज की दो होगा। दो ही antes in Remobil होजें भलिए इंक consumption in AMaráक, Demet आटा बनवाने के बाद उसने मेंदा बनवाई, मेंदा बनवाने के बाद उसकी ब्रेड बनवाई, ब्रेड बनवाने के बाद ये बन कहा रही है कार खाने में, ब्रेड बनवाने के बाद क्या किया, बात को समझे, क्या ब्रेड को कार खाने में नहीं बनाए जा सकता, कौन न निरमित करके यानि कि दोबारा से क्या निर्मित हुआ? ब्रेड, पाउ, केलियर हुआ? विस्किट में भी गेम पड़ता है और निकी आटा बगेर होता है? केलियर हुआ न तो आईए समझाते हैं. तो मैंने क्या बताया? अर्थिविश्ता की बिनिर्मित बस्तुंगों का इस बनाया आटा से रोटी बना सकते हैं लौ ऐसक से लौ इसपात बना सकते हैं भाईया लौ जो ऐसक होता है आइरन ओर जो होता है बास्तिं के वो होता है प्रकरती से निकाला हुआ कहां से प्रकरती से निकालते हैं जब वो खुदाई करते हैं तो आइरन ओर निकलता है यह लौ आयस्क निकलता है उसको फेक्ट्रियों में ले जाते हैं फेक्ट्रियों में ले जा लो जाए को हम उसमें कुछ अटरम जटरा मिला मिलो के हम उसको क्या बनाते हैं इस्टील बनाते हैं लह इस्पात बनाते हैं इसके बरतन होते हैं यह इस्टील का है लह इस्पात का है ना कि कि ये लोभेयग आटा से रोटी और गयंहू से आटा गया घर में चकिया से पीचा एक तरए से कार खाना वा चैनल हुआ लगू उद्द्योग बेंगे या Aqui क्या लगानापड़ा हमें मतलब हमें क्या करना पड़ा समझे बात को हम उसको कार खानों लगा रहे है प्रने पिस्ता था या फिर खाने DR घ usar तो यह बे निर्मत हो रहा है पहले क्या था निवास्त में क्या है ग्यां में ग्यां उसे मक्का मक्का से क्या बनाया लोग पॉपकॉर्ण बना लेते हैं ठीक है इस तरह की चीज़ें चलिए समझते हैं जो दितियक छेत्रक है इसको या कि सेकंडरी सेक्टर है इसको दो भागों में बार सकते हैं ये तो होता है निर्माड और दूसरा होता है बेनिर्माड अब भई अब निर्माड क्या होता है तो इसमें निर्माड में बात करते हैं इसमें इस्थाई पर संपत्य है या कि पर्म इस थाई हुआ, इंट कहां से आई, मिटी से, मिटी क्या है, प्रकृति के द्वारा दिया गया माल है, इंट ले ली हमने, बालू कहां से आई, प्रकृति से आती है, कहां से आती है प्रकृति से, भाहिया, चंबल अंबल के किनारे जो होती है, वो बालू निकल के आती है, तो यह हुआ निर्माड इसमें क्या बना पर्मानेट असेट क्या बना इस्थाई पर संपत्ति क्या होटल को यह मकान को कहीं ले जा सकते हो नहीं न चलिए तो यह क्या बना किसमें आया सेकंडरी में अब दूसरा देखते हैं बनिर्माड ठीक है इसके तरफ किसी बस्तू का उत्पादन किया जाता है जैसे बस्तू क्या हो गई यह कपड़ा हो गया जूता हो गया डवल रोटी हो गई बहिया कपड़ा कहां से आया अब बहिया कपड़ा कैसे आया तो क्रसी में उत्पादन होता है कि इसका कपास का कपा मान लीजिए जूता जूता समझे पर करती से क्या निकल के आया मान ली लगाने वगल के आया इसको भूमने बना वहा रहीं टबल नोट抲ोट में मतलब जून रही है आपका इम्हों को पर आपने इसUh की की के वा פष़थ वान लाकिन अनकी है है इसलिए उसको उद्योग छेत्रक भी कहते हैं किलियर हुआ फिर से बता दूं तीतियक छेत्रक या सेकंडरी सेक्टर में को हम दो भागों में बांट सकते हैं जिसमें आता है निर्मान में परमाने संपत्ति का निमान होता है जैसे कि मकान होता है और बिनिर्मान में क्या हो और बहुत बड़ी तो तो जिसे आप रेड़ चीप हो जाता है या फर आपका बुड़ेंड हो जाता हfeito है या बुड़ेंड सरी या फिर मान दीची ए नाइकी हो जाते हैं यह बड़े-बड़ कारखानेंudris भेल इन्ड़ेंग, तो को टिर्ष की देखते हैं सिक्षा इसको कोई बस्तु का निर्माद नहीं वो होता बलकि इसके तहरत अपनी कार को सलता से सेवा दी जाती है इसके कार इसको सेवा बर्ग भी कहते हैं फिर से बता दू तिर्टियक छेत्र क्या कहा है इसको क्या कहा जाता है इसको सर्विस भी कहा जाता है इसको कहते हैं स तो इसमें क्या आता है सेव आएं वहिया कैसे सेव आएं मान लीजिए मैंने बताया आपका प्रात्मिक छेत्रक है क्या ग्यहूं वाला थ्रसर माल लिजिए पहले गयूं आपने हाथ वगारा सी काट लिया केती बगअरा कर ली आपने निकाला प्रण्वर्स कहा निकाला एक है अप मार्केट आयम अrendी अरव कि आपने फोन किया वात जिसना क्रेंै है कि वात कि ठीक है कि वाइस सी वात है कि हमको जाना है ध्यान से सम्झेना सारी चीजी यह के लिए कर दूंगा फॉन किया वैसे से हमको जाना है मंडी तक क्या चाहिए कि भाई या थोड़ा सा आपका जो ट्रक वगरा चोटा आती वगरा तो उसमें रख के गेम वगरा आम पहुंचाने ठीक है आजाम का उन्नोंने अपना सेवा छेट रख में सबसे पहले क्या इसनाल कर लिया है यह आता यात वो आया ज्जा एबर ड्राइवर क्या आगया सिवा गाड़ी चला हना तो वो भी सेवा कर रहा है ठीक है समझ रहा ना बात को तो ड्राइवर पहुंचा ले asking के खाना के लाए दारा हो टेल स्थिक चलो एडाववे पे खाते हैं पैसे दिए अरे देखा है अमने पास पैसे तो है नहीं कोई बात नहीं यार ऐसा करो सामने एटीयम दिख रहा हैं बैंकिंग सेवा हो गई ठीक है एटीयम पर पहुंचे हमने वहां से 500 उर्पे निका दे हुआ अदमी आया उसने सामने जो है गाड़ी मार दी गाड़ी में मार दी यार उधर क्या हुआ कि जो एक्सिडेंट हो गया उसका गारी का गयों तमाम चीज़े नीचे गर गई अब बो नसे में था अब क्या हुआ श्यूट लग गई लड़का जो एक घैल है ड्रावर मर चुका है ड्रावर को पकड़के ले गए उसको कोशिस किया रहे बहुआ जो मर गया लड़के का इलाज होस्पीटल की सेवा है हेल्थ केर हो गया कोई बात नी सेवा में आ गया पहुंचा बहूं था ड दूसरी तरफ कौन था यह चलो पकड़ के लिए चलो इसे ग्रपतार करो पॉलिस यह एक तरह सेवा हो गई पर समझे बाद को इसको हम ले गए अब वो कहा रहा हम तो निर्दोस से हमने कुछ भी ने किया तो कोट का चरी का मामला आए तो लॉबी हो गया इसमें भी क्या है हम सब्सक्राइब रहे हैं तो यह संचार फोन लगाया कि ऐसी है डौक तो आप जल्दी से आ जा हो पैसे ऐसे तो नहीं है तो इसमें क्या था प्रात्मिक तथा दितिया चेतरप का क्या किया जाता है सायोग किया जाता है तो इसमें सारे के सही होगा कि इसको नॉर्मल भी देख सकते हैं जैसे माणि लिए हमने गयों बेचना जाना था तो हमने गाड़ी ली और सीधे मंडी में पहुचा आयो गयों बेच दिया प्रात्मिक छेत्रक का मदद हो गया अद मान लीजिए हमें क्या करना है कोई बिल्ड पुलिस कर्मी हो गए, संगीतकार हो गए, बैग ग्यानिक हो गए, और पुस्तकाले हो गए, अब आईए मैं इसके आपको किलियर कराता हूँ, पुलिस कर्मी हो, हम यहाँ पर खड़े हुए हैं, बात को सुम्हें न, बदमासों से, चोरों से, डक्यवातों से कौन रच्छा कर रहा है, सारी चीज़े कौन कर रहा है, हम स्रक्षित हैं, तो पुलिस कर रही है, सारी देखरे एक बगएरा, मुवी देख रहा हूँ है, आप किसी की, वो बना के चले गए, बिल्लाएं, यहाँ आप बना के चले गए, कौन? कोई गानक आया है तेरा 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 गुरूर ठीक गानक आया बहुत समय पहले गा के छोड़ दिया ताब भी हम तेरा गुरूर सुनते हैं क्लियर हुआ ना लेखक माल लीजिए एक पुस्तक लिखी हराम खूर पती लिखके छोड़ दी लेखक है अनुराग मिस्रा कबके अब अनुराग मिस्रा मर चुके हो उसके बाद ही बुक जो हमारी चल रही है पड़ी जा रही है सेवा दे रहे हैं लेकिन कैसी दे रहा इंडारेक्ट दे रहे हैं अब भाईया यह थुड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हो तो माली यह डॉक्टर है बात को सुने ना गलती से चूट लग गई पैर ममारे कील पड़ियो थी गुश गई थी डॉक्ट के पास कहुंच है डॉक्टर साब देखना तो यह कील गुश गई है कहां गुशी है पिछवाड़े में गुश गई है ठीक है डॉक्टर साब ने तुरण टच किया हमको तक का मतलब समझीए अगर अगर फिर्ट्य चूरूप से दे रहे हैं ना टच किया देखें कांग उसी है देखें तो एकदम कील निकाल दी अरे यह तो लोगे कील ऐसा करो एक टिटनिस का इंजेक्सन लगाओ उन्हाने एक तम इंजेक्शन बदा ऐसे करके नहीं हो एसे करके एक तम ऐसे करके अगर यहां लगा दिया यह सेवा दी उन्होंने कैसी थी डारेक्ट दी समझिए तो यह तो हो गया थर्ड में अगर प्रिट्य चुरूप से देते हैं साक्षा प्रिकट हो के जिसे मान लिए आप यूटूब पर पढ़ रहा हैं बात को समय ना लाइक क्लास नहीं है मैंने अगर इन डारेक्ट है तो मैंने रिकॉर्ड कर दिया वीडियो आप हमेशा उसको डाउनलोड कर लिए और देखते रहे हैं थर्ड में आ जाएगा वह चतुर्तक में आ जाएगा अमान लिए लाइप पढ़ा रहा हूं तो यह आपका यतनी दिर आप देख पा रहे हैं मैं जेखो देखके सामने सासभडा प्रकट हूँ एक तरह से ठीक है तो वह क्या होगा तिंट्यक में आ जाएगा या फिर मैं कही लए रहा हूं ओनलाइन तो वह भी आपका तिर्थियक में आ जाएगा ठीक है अब अगर इंडारेक्ट है तो मैंने रिकॉर्ड कर दिया आपको देती या कोई पुस्तक लिखती तो हो गया इंडारेक्ट हो रहा है ठीक है इसको हमें ऐसे भी करे सकते हैं इसमें बहुत दिग गतिविजियां को सामिल किया जाता है बैग्यानिक होते हैं अब माली जिये बैग्यानिक जैसे की माली जिये टीका खो जाता कोरोना वैक्सीन माली जिये तो हम तो काम नहीं कर रहा है जो हमारे लिए तयार हुई ना इन डारेक्टिव कोई बैग्यानिक बना के चला गया तीन-चार टीम बना के चलेगी और हम प्रात्मी को देतियक छेत्रक को इसमें सामिल किया जाता है एक साथ अगर दौनों को मिलाकर क्या कहते हैं बस्तु छेत्रक कहते हैं क्योंकि इसमें बहुत एक वस्तु का निर्माण होता है ठीक है जैसे कि प्रात्मी छेत्रक मिले लिजिए तो अनाज हो रहा है या फिर खनन का है लोक का है यह हम इसको टेच कर सकते मेंसुष कर सकते तो इह हो गया बस्तु छेत्र तो सेवा हो जाएगी एक तरसे मन लिजिए किसी ने आपको आपने किसी को परहिसान किया परहिसान करने कवाद उस नगैख कस के घुंसा तिया आपको एक आपके पीट में लगा अब थोड़ी कई दर दन्म होगा फिर आप किसे कहेंगे इसने मेरे घुंसा मार दिया रहा है भूंसा का है default, भूंसा दया और अब हम उसको कुछ दे रहें वा था खाने पीनेगा उसमें सेवा नहीं, क्या हूँ हूँ अब बस्तु एक गैरनी जरभुड चैटर्ग गोरुड़ोरी सदॡ०्द सब्टक्रेशन संगठेट तथा असंगठेच छेत्रक देखते हैं संगठेट तथा असंगठेच छेत्रक इसके दिट क्या होता है € और्गनाइस्टेक्टर की अगर बात कीजाएं तो संग्टेक्टर बे उद्गम या कहें, धंदा या कहें, काम या पेसा, इनके छेटर में आते हैं, जहां पर रोजगार की अवधी नियमत होती है, यह सरकार दोरा पंजी किरत होते हैं, और इने सरकार के नियम और काइदे प किसी अधिकार, साफ सफाई, साफ पानी, सुरक्षित परयावड इसके अलावा जब यह सेना निवरत होते हैं तो इसमें इनको पैंस दनी विलती है तो ज्याज़ा तर इसमें सेवा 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 जो आ जाते हैं जैसी मैंने बताया कारखाना आते हैं मैंने बताया सेवानोदा प्रश्टि रहती है ना उसके बाद भी आपको पेतन मिलता है ना ठीक है सेवा नुदान सेवा के साथ कुछ न कुछ आपको एक्टरा मिलता है चिकिस्चि की अधिकार मालेजिए आप बीमार हो जाते हैं कोई एक्स याई पर इसानी हो जाती है तो आपको भुद्धीती है कंपणी साफ साफ पानी मालेजिए आप कहीं काम कर रहे हैं तो आप ये बढ़िया पेजल की विवस्ता होगी एक्टम या तो हो लगा होगा या पर बढ़िया कंपणी वाला एकदम आपके लिए बिस लड़ी का पानी आपको मिलेगा स्रक्षित बात आप जो कायम कर रहे हैं तो बढ़िया एकदम ट्वागेरा मिली होगी बड़ी अपंगा चल रहा होगा साफ सफाई एकदम टना टन होगी सब्सक्राइब इसके अलाबर जब इस सीना विट पर तोते हैं तो इन्हें पहंचन भी मिलते हैं यह तो होगा किसमें संग्ठित में ठीक है इसके ताज बेचेतर इसके संग्ठित चेतर हो बेउध्यम या उध्यम या फिर वो उंकार खाने या फिर वो उध्योग आते हैं जहां पर रोजगार की अवदी नियमे थो ठीक है सरकार द्वारा पंजी के रहत हो और यह सरकार की नियम और काज़़ों पर चलना होता है अब आजाते हैं दूसरा असंग्ठित चेतर इसके ताए कोन आते है यह संग्ठित का सीधा उल्टा होता है सीधा उल्टा मतलब मतलब विल्कुल उल्टा होता है विल्कुल उल्टा मतलब भया क्या होता है रेडी लगाने वाला मजदूरी करने वाला कोई दुकानदार ठीक है कोई रिक्से वाला ठीक है दो सब्दों में समझते हैं मैंने कि इसंबते है वहां सेवानुदान मिलता है सब एतन चुटी मिलती है बढ़िया बात वरड होता है बढ़िया पानी मिलता है एक गंसरक्षी बात वरड होता है क्या इसमें होता ह DAY महालीजिय मैं ठेला लगाता हूं ऐसे अम रूजो विष्टे अपना चाना था, बहुत दे सस्रीव टॉइलेट आई हमको, किदर मूटे जाके, यह समझ यह बात को काम कर रहे हैं, किदर मूटे जाके, कोई सुविदा ही नहीं, हमने एक जगे बढ़िया सी देखके, और वहाँ पे मूतना सुरू कर दिया, इसे करके, और जैसे हमने मूतना सुरू किया, वहाँ देखा, तीवार पर लिखा, गदे के पूत, और यहां मत्मूत, कोई बात नहीं, बहुत गंगोर जो है, समस्या हो गई, दम की सीरी सीरी सब्दों में, कोई बात नहीं, हमने कर तो लिए हिम्मत करके, लेकिन यह क्या हुआ हुआ, सरकारी निल लगा हुआ था, बात को समझे, सरकारी निल लगा हुआ था, चालों, पानी भरा हुआ था, उसके नानी गंदा, बस हमने इसमें शुरू किया, पानी पीना, काफी देर हमने चलाया, ऐसी करके, चला तो पूर दाग लगा दी, अब इदम चला के छोड़ा करें, तब एक जा रहे बाजता पानी ठोड़ा चला देना, तो पीना है, यह असंगटित की बात बता रहा हुआ, कोई बात नि, बला हट, चीत तन्जा क्या है, एनट्विटी पे जा रहे हैं, तेरे चक्कर में, पानी की चक्कर में, कोई बात नि, एक बला आदमी हमरे जैसा, हम बहुत दूर और घर पे जाने के लिए अगर वापस ले जाएं तो दबल मेहनत पढ़ जाएगी और निकल लेके भी चांस है क्योंकि थेला ताकत से खीचना पड़ता है यह असंगटित की बात करना हूं कोई सुसुर्दा नहीं देखा हलका सा एक जगह थी अब बूतल की विवस्ता करनी पड़ेगी यार कहीं नहीं तो एक से बूतल तो नहीं मिली भैसा एक थैली मिल जाएगे आये काई के लिए थैली चाहिए पांच रुपे लगेंगे आरे यार को पानी चाहिए कोई बात नह पांच रुपे तो मैं रएकए खेमें था को पांच रुपे ठैली मत दो पांच पानी के पाउस जे दो क्या करेगए पीएगा कि नाइन नहीं दोएंगे तीक कोई या थी उड़े ब्रेसर पर से ईसे नामी किनारे बैठ थे थे सब्रका आजouse में आसे सब्संदानाही नही क्या कर रहा है यह सब तुम्हें समीज नहीं है उपर से जो है उसने पानी फैंक दिया अब जो था वो बापस चली गई प्रेशर जैस्टे से आया तो यह किसका बात कर रहा हूं असंगड़ी चेतर गई किसी भी तरह की कोई सुक्षवधा नहीं अब माली जी यही सुवधा जो है मैलाओं के लिए भाईया मैला है टॉइलिट कहां करने जाए मतलब मैं दूरी बगरा कर रही है समझना अब पिचारी कहां है टॉइलिट करने जाएं नहीं न तो यह सारी चीज़ें तो इस तरह की क्या है कि किसी भी तरह का कोई ऐसा और्चन नहीं हो पाता है जिससे क्या हो कि सरकार कुछ ऐसी चीज़ें कर पाए जिससे सरकार को कुछ लाब मिले या फिर कुछ ऐसा माल मिले जिससे इनको फाइदा मिले किलियर हुआ न तो समझ रहा है रिक्से वालों की विचारों कहां सोसी एसन होती है जहां उन्हें विचारों का कांद करने के साथ ही कहीं पर बताएं कोई अच्छा पानी मिलता है बताइए कोई ऐसी सुवधाय मिलती है मजदूरी जो है मान लीजे भी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है सारी दुनिया में जो है रोजगारी एक तरह से सारी 300-500 पांट रुपर एनी 300 मान की था लिए गरीब आदविक को पूरे दिन मजदूरी घर सारी 300 मिलता है और चौराय पर चाड़ा होता है लेवर के लिए और वो काम करता है पहुंचा माना की लेवर के सारी 300 मिलता है क्योंगा क्यों सब्सक्राइब कोई बात नहीं जा पाएंगे तब तो दूसरा भॉला है भैया हम जा रहे तो यह सीधे सब्दों में यहां किसी भी तरह का कोई ऐसी चीज या सुविधाय नहीं मिलती है जो संग्ड छेत्र में मिलती है तो किलियर हुआ ना तो आए समझते हैं इसको मैंने क्या बताया संग्ड छेत्र के बिलकुल उल्टा होता है या नहीं ठीक उल्टा होता है इसके कआता है चोटी-चोटी-चोटी बिकरी हें होती हैं जो कि सरकारी नियंत्रके क्या होती हैं बहुती हैं इस शेत्र में नियम होते हैं लेकिन प्रстиघ। सब एतन चुटी टो बाली बाद छोड़ दीगे नियूंतन मजदूरी अधिनियम जो है काम तो करता है लेकिन यह पाल नहीं करते अब भाईया साढ़े तीन सो चल रहा है खुला रेक्ट बोल रहा है ट्रेंटर रॉपए भाईया अब वो बोले कि भाईया यह साढ़े तीन सो सरकार ने नियम बना दिया तो क्याते सरकार का जो है नियम है न बत्ती बनाओ और अपनी कान में डाल लो बात को समझे बत्ती बनाओ और अपने कान में डाल लो हमको कानू न सिखाना मारेंगे ब्याल तो कान जो है तुमारी गुमी गुमी गुमेगी तो समझे वो यह नही का प्राद्धान नहीं होता है यहाँ पर जितना काम उतना दाम बाली कहां नहीं होता है यहाँ एक दिन कर दिया तो एक दिन का को भी इतन मेरे का सीधी जिवाती इनका रोजगार नहीं तो सुरक्षित होता है आज काम कर रहे हैं बात को समझे हैं हमने माली जे रेडी वाला ह तो सीधी जवाती इनका रोज़गार सुरक्ष reb नहीं हैं, सरकार लोगडाउन लगाड दिया है, पैसे इसे हैं कि दूकान नहीं पाएंगे, तो बोला है टो अरे कैसी वाते हैं करो पैसें देना पड़ горा oh you go by, फैसे की साथ निकालते हैं निकालते हैं tad Chief Racers सर्जी है मर जाएंगे यह है वो है तो यहाँ पर इनका रोज़गार भी स्ट्रक्षिर ही होता है अम्माली यह चार लोग थे चार में से दो हटाई दिये तो इसा है काम कम हैं लोकडाउन की बज़र से मार्केट जो है ठंडा पड़ा हुआ है तो दो लोगों को में निकाल द यहां पर कुछ लोगों क्या दे दी जाती है चुटी दी जाती है इसके दर किसी छूटे कारखाना में काम करनेऒले सड़कों पर ठेला लगाने वाले मरमत करने वाले आधे आते हैं नीक करिसी से लोग जो है रूजगार करते हैं تو यह करते आदे ह। च्छेत रख मुझे उम्मीद है कि इतनी जानकारी आपके लिए काफी है नेक्ट बात करते हैं चलिए साथे अब सुरू करते हैं आप राष्टिया के बारे में नेशनल इंकम के बारे में इंपोर्टेंट है थोड़ा सा और थोड़ा सा उल्जाने वाला टॉपिक ही है आप लोगों ने अक्सर पढ़ा होगा भुक्स में या फिर लोगों ने पढ़ा है भी होगा आपको तो किस तरह पढ़ा है उसको थोड़ा सा थोड़ा सा किनारे करते ना मैं उम्मीद है आपको को इस तरह से देने वाला हूं कि आपको कोई भी special term जो है आप करने या शिक्ता नहीं पड़ेगी और आप जो है एक भारती के नाते एक देशी भासा में को clear हो जाएगा आपको आप जिस तरह से पढ़ना चाहते हैं किताब में तो बहुत टाफ लेंग्वेज दी होती है तो आइए निकले निकले इनकले में तो राष्टी हैं किया होती है नेसलिक क्या होती है ल्कों सठीक सब्दों में आपको समझा दूँगा और आपको सीवन बर याद रहेगा आए वेज़ ini बिशता में कि कैते हैं यह बहुत अलजा ने वाला मैंना बता दिया मैं बताता कि किसी भी देश की अर्थ्यवस्ता में एक निश्यत समय में उत्पादित अंतिम बस्तूं और सेवाओं के मूली को हम क्या कहते हैं राश्टिया कहते हैं फिर से बता दू उत्पादित या कहा है उत्पादित उपवोकता बस्तू कह सकते हैं उपवोकता बस्तू का मतलब होत कि यह पैन है कि समझ यह बात को यह पैन है अब इसको इस तरह से अभी भी इसको पैन बोला जाएगा लेकिन यह उपभोग के लिए जरूर मतलब यह तयार नहीं है यानि कि इसका इस्तमाल नहीं कि आ तो अविफ्भोग मतलब इस्तमाल करना यह उपयो करना उपभोग ता वस तुन ही कहिंए यह फाइनल गुर्स नहीं यह अभी इसमें कुछ कमी है कि अरे फिर लगा दी मैं इसमें अब उपर का धकन नहीं नहीं ही कि अधा के लिए करिए यह डखकन यहाँ पर गली पहेंकते हैं मालीजी दुकान पर जब हम बेचने आएंगे तो क्या बिना डखकन के आप खरीदेंगे यानि कि सö फीर फाइनल गर्स नहीं बोला जया गया यान कि अंत्यम बस तो इसको नहीं बुलिये क्यों कि आप इसे खरीद नहीं सकते ना अब इसको बोल सपनेगे MI screen अब इसको बोल सकते हैं या अभर के लिए तयार अखरीदेंगे लेकर आप खरीदेंगे कैसे भाई या बिना डख्तां की ने तो नहीं खरीदें भाई इसका डखकन गाए इस तरह दे पाएंगे या फिर आप इसको रही समझते हैं माल की इस तरह से समझे जैसे की यह एक बंदूक है इसमें कार्टूस पढ़ते हैं इसके अंदर आपने देखवागा अक्सर जो एक स्ट्रिंग लगी होती है अगर आपकी वह इस्ट्रिंग भी नहीं हो तो यह क्या होगी यह वोक के लाइक नहीं हो यह कुछ नो कुछ कमी होगी यानि कि फैक्ट्री में बन किँवी देश की अर्थवफसτα में एक निश्चिस समय कत्या लिए जाता है यानि कि एक अप्रेल से लेकर या 31 मार्श तक का समय लिया जाता है तो यहां पर मैं क्या बता रहा हूँ कि किसी भी देश की अर्थ वगस्ता हमें एक निश्य समय में अंतिम बत्वों और सेवाओं के मुद्रिक मूली को हम क्या कहते है उस मूली को हम राष्टियाए कहते है अब भाया कैसे मानले जिए किसी भी देश में क्या किया है के बहुत सारी चीजयां क्या है उतपदन किया है ये आपका बंदू ये कंगा ये सैनिटाइजर ये पैन ये मानले commission कशन तरह यह भारत देश में क्या है लाखों करोड़ों इसका उतपादफे नहीं है इसको रंख कर रहा है राष्ट्टिया इसके इन सब के मुल्य क्या निकाल लिया हं इन सभी क्या कर लिया हमने इसके मुद्रिक मूली को ले लिया है कि KITrado ​​ पूरह सालमें कितिने का लुए हैं 10 लाक करोड का akkor तो हमने क्या मान लिया इसको राष्ट किया है ब्रवाल का खेज सेवा में माझना दी काडege ऐक सेवा में आ जाता है या फिर तो होस्पीटर अहीं घुए तर्岬 आपने कोई होटेल तयर कर लिया, होटेल में बहुत सारे लोगाई लगवग एक साल में कितना उसने कमाया, सेवाई देकर लगवग लगवग 20 लाग परोड, सारे पूरे देश के होटेल हैं, वो सब को जोड दिया, तो यहाँ पर क्या समय में आ रहा है, कि किसी भी देश की हमें एक निश्य समय में उत्पादित अंतिम बस्तूनों तता सेवाओं के मुल्य को हम क्या कहते हैं, सेवाओं के मौत्रिक मुल्य को हम राश्क्रे माल लेते हैं, निकि पूरे एक साल में भारत देश ने कितने कैंची का उत्पादन किया है, तो उसको क्या कराएंगे, कैं यहां ही ऐसी केंची मान ली जिए गिलास मान लीजिए चमच मान लीजिए बहुत सारी बस्तू मान नाएस है जैसे कि जासी पूरे सबने पूरे जो भारत है एक साल में जितना भी सेवाओं और जो भी भसथुमें जितना भी उपादन हुआ है उनके मुद्रिक मुल्य ने एक कंगें नहीं जूड़ेंगे के के इसे भारत देस में तो मैंने क्या बताया जब राश्ट्टरा को माते हैं चीन में भारत देस का निवाच्टी हूँ भारत देश में रहते हैं मैं कमार अन्य कहां से गया हूँ विदेश में गया हूँ सेल्डी कितनी मुझी मिली मुझी 10 लाक रुपे मन्तली मैंने क्या किया उस में से लगवाद 9 लाक रुपे जो है मैंने बारुएंगर मैं बेज़ दिया एक लाख रुपे मैंने अपने इस्तमाल की लिए रहाइया फे पूरी यह हम पे बेज दिया कि क्तना भॉआ क cracking में नौ लाक रुपए तो वो किसके दोरा किया क्या मेरे दोरा मैं कौन हूँ भारत का निवासी का मतलब क्या वहता मिल गियत हो गए क्या यहाँ पर इसको इंसानों को गुल जाता है मानव संसाधन मानव संसाधन का मतलब है कि मानव जो होते हैं संसाधनों के रूप में तो मानव भारत देस के निवासी हैं, भारत देस में निवासी हैं, उनके सारे परिवार यहारे रहते हैं, तो क्या कर रहा है, ब्राजी में कोई काम कर रहा है, तो 40 लाग रुपे आगया, तो बिदेशों से प्राप्त जो आये होती है वो क्या की जाती है यहाँ पर जोड़ी जाती है राश्टिया में अगर दूसरे सब्दों में समय है तो राश्टिया किसी भी अर्थ ववस्ता में बस्तू और सेबा के प्रवा की माप होती है यानि की यानि की राश्टिया एक प्रवा है कोई संग्र है या कहें इस्टॉक नहीं होता है अब भया यही का बत्वा लगा यह तो कुछ समझ में आया चली समझाते हैं मैंने बता है किसी भी देश में किसी भी देश में में भारत देश की बात करते हैं भारत देश की अर्थ वबस्ता में एक निश्चिस समय की बात हो रही है तब की बात हो रही है मान लेकर 31 मार्च यानि कि पुराना लोट के मान लेकर 2022 का एक अपरेल से से लेके 2023 का 31 मार्श burned हम्हान देते हैं दो यह momd mercy मान लिया एक साल जो गया तो हम ने क्या क्या उत्पादम करने के लिए हमने रास्ट हिआ जोडने के लिए हमने कषनी क्या किया का क्यों किशे स्चीय से द्खांबा से यह मान देगkeys आपका यह इतनी साइची नहीं है यह हैलमेट हो गया हमारा यहां पर रखिया मैंने बताया था कि मैं इतनी है यह मानलीजे दवाईयां हो गई यह मानलीजे दवाईयां मैंने उत्पाधन किया है यह मानलीजे वीटा डिन है एक दवाईय में ही आती है जो बहुलने के बार गले में दर दो जाता है तो गारगल के लिए इस्तमाल हो गया हमारा सुंदर वाला यह मानलीजे रूम स्प्रे हो गया हमारा यहां पर उत्पाध जरो कि अब एक चीज मैंने क्या बताया कि मैंने बताया कि अगर दूसरे सब्दों में सब्जें तो राष्ट्याय किती भी अर्थ होसा है बसनों तो सेवा की पिरभा की माप होती है यानि कि राष्ट्याय एक पिरभा होता है और कोई संग्र है यानि कि श्टॉक नहीं होता म दुकान दीजिए टोक भी है 31 अप्रेल वो 1 अप्रेल से लेकर 31 मार्च तक का हम क्या कर रहे हैं राष्टिया निकालना चाहरे हैं तो राष्टिया निकालने के लिए क्या मतलब यह दवाई बनाई है समझना बात को दवाई बनाई है इसमें 140 हैं हमारे पर बनी है दवाई ब किसी ने खरी दी और वो ले गए अपने घर पे इसका इस्तिमाल कर लिए बात को समझना 140 रुपर अभी जुड़ गए यह यहां पर रख दिया मान लीजे नीविया वाली क्रेम सी बनके तयार हुई और आपका जो है अब इस चीज बताना मैंने कहा कि इसका मौत्रिक मूली निकला आया एक साल में उत्पाद्यत यह अपरेल में हुई है लेकिन हम जोड़ते हैं पूरी एक साल का एक अपरेल से रेका 31 मार्स तक का तो एक गौर से देखना यह पूरा उत्पादन हुआ प्रभा कैसे चलता है य इसका मैं इस्तमाल कर रहा हूं यह खतम हो गई फैक दिया लेकिन हमने क्या कर दिया प्रभा था हमने इसका मौत्रिक मूली जोड़िया यह इसका उत्पादन जो है अपरेल में हुआ और अपरेल में होने के बाद अब यह बिके चाहें 2021 में 22 में 23 में 24 में पच्चिन लेकि यह सारा जो माल था यह क्या है यह कोई इस्टॉक नहीं है हमने उत्पादन हुआ उसका मौत्रिक मूली जोड़िया नहीं यह प्रभाह है एक अपरेल को कुछ बन गया तो तो मैंने क्या बताया कि अगर दूसरे सब्दों में समझें राष्टियाय किसी भी अर्थिरुस्ताम बस्मों तसा सेवा की प्रवा की माप है यानि कि राष्टियाय एक प्रवा है कोई प्रवा है कोई स्टोक या संग्रह नहीं है हाँ एक बात और है अंतिम बस्मों का मूली इसलिए लेते हैं ताकि किसी के मूली की गड़ना दो बार न हो जाए भारत में राष्टियाय की गड़ना केंदरी सांखी की संगठन द्वारा किया जाता है यानि कि CSO द्वारा किया जाता है अब एक बात और मैं आपको बता दू मैंने बताया कि मैंने यह अंतिम बस्त हुए है इस तरह से यह मैंने मास्क लगा जिए भाई यह मास्क क्यों लगा पाया हमें क्योंकि यह उपवोग की बस्त हुए है आतको समय ना उपवोग की बस्त हुए है यह अंतिम बस्त हुए इसको हम इस्तमाल कर पा रहे हैं अब अंतिम बस्तु का इसलिए रेते हैं कि हम जब बनाते हैं अंतिम बस्तु का मुली जोड़ते हैं कि पैन तयार हो रहा है पैन की रिफिल अगर मान है तो लेने जाते हैं तो तीन से चार रुपे की पैन की रिफिल आती है पैन की रिफिल तयार हो गई तीन रुपे हमने पैन की कि चैनल के पैणकि रिःफील की बात कर रहा हूं मैं मतलब जब खताम होने ज़्य साल के समय होने पहले पैल की रिफिल मन पाई तो हमने उसका मौत्रीक मूल जोड़ दिया कि मैं आगे का जो है डुक्कन यह बनके तयार हुआ यह वाला हुस्सा इस तरह से इस तरह से, इतना वाला इससा जो है, दो रुपय का तयार हुआ, हम क्या कर रहे हैं? इसको हमने जोडा दो रुपय जब तयार हुआ, तो दो रुपय जोडा, एक वार हमने जोड लिया, differentiate को तिंग तयार हुआ है, तो हम तो दो वार यह कितना लगा? चार में दो एक वार जोड़ा फिर आप यह पैन साइथ टीन पहुए हुए अब यह रुपे का रखनी है जब यह बनकर तयार हुआ तो चैसा रुपे का पूरा पैन कि बात को संगे न आप मैं क्या कहना चाहरा हूं कि पूरा साथ उरुपे का एम तहयर हो गया हुए att flag कर ताम पर इसकी कीमत लगाई दो रुप्ड़े इसकं कि इसका पूरा कीमत लगाया थो रुपए है ने पांच रुपए इसके दैट पूरा 7 रुपय उख़ड़े है, इसके अंदर भरा हुआ है यह पूरी कार्टेटकी si si खाली-गाली बनी, 50 रपे की साइड का ढकन 90 की कितने का बन गया टॉटल यह बन गया 70 रुपय का पर्फुम भरी नहीं गई है तो इसका उत्पादन हुआ 20 रुपए इसके लगा लिए इसका हुआ 50 रुपए इसका मतलब ये डखकन अलग बना ये सीसी अलग बन लिए 50 और ये इसकी गड़नावी अब एक साथ दौनों का 70 रुपए लगा अब एक बार 20 रुपए यहां जो 50 रुपए की बोतल ता यार होी दोनों एक साथ बोतल रखकना है जो 70 रुपए और जब इसमेश प्रफिम बढ़ी आ जो चारस रुपए कीमत होी 20 रुपए, 50 रुपए, 70 रुपए 20 कि टुन्हों मेहान, फिर 177 मैं, इतना कितना हो गया, 140 iar 40isan रॉपै कि दिलिए 430 रॉपै कि 540 रॉपै, लिकेगा कितना offer, इसे डबार दो और घरनना हो रही है, इससे पशण हो गया, बस्फट फेल जाती है, इसलिए क्या करते हैं, अन्तिम्भस्तु का यां कहें, शिवा 무대 ह कि लेते हैं किलियर हुआ ना तो राष्टिया का मतलब समझे कि किसी भी अर्देश की अर्थिवस्ता हमें एक निश्ची समय में बुझे एक साव कमान लिया जाता है एक अप्रेसर के गत्यसमार जितनी वी अन्तिम बस्तु को सेवा हैं उनके मुल्य को जोड़ लेते हैं और क्या कहते हैं राष्टी आई कहते हैं और राष्टी आई मैंने बताया था बिदिश्चों से प्राफ्ट आई भी जोड़ी जाती है और अंतिम बस्तु को इसलिए लेते हैं ताकि यह किसी भी बस्तु का मुल्य का दोबार गढ़ना ना हो जाए क्लियर हुआ ना चलिए ने इसमें जो पत्र लिखा था इन्होंने इसमें प्रत्र व्यक्ति आया जो थी बीस रुपे बताई थी इसके बाए जब भारत आजात हो गया था तब प्रतारं लोविस की अधित्ता में उन्नीस तो नमीचास में राष्ट्री आई समित बनाते हैं और इसकी सिर्पारित बार करते हैं तो भारत में सबसे पहले राष्ट्री आयक की गढ़ना किसके दारा की गई थी दादा भाई नौरोजी के दारा इन्होंने एक पत्र लिखा था जिसके नाम रखा था अन्विटेस रूल इन इडिया अनि कि अन्विटेस क्यों कहा क्योंकि इनका यह मानना था जो सब्दों में अगर पता है यानि कि यह पढ़के आए थे कहां से इंग्लेंड से तो महां पर जाब इन्होंने इंग्लेंड में पढ़ें गए थे तो महां पर देखा है इंग्लेंड में तो लोग अच्छे हैं यानि कि जो इंग्लेंड में जो अंग्रेज है यानि कि वहां की पंडिति जी वाले जो है, आपने आपको तोफ समझने वाली Jyewoh feeling आती है So, हमने क्या कर लिया मुद्शी का एप मद्रा सेवन, मास का सेवन नहीं करते हैं और भी वह सारी चीज़ें नहीं जाती है, तो एक दिन हमने क्या क्या क्लिया मद्रा का सेवन करते हैं इसका मतलब करें आप जो है पंडित नहीं है आनी कि दित हुए है अपे ब्राइब नुट कर कर रहे हैं आप अफ्सेश्छ नान कर रहे हैं समझ रहे बात को कुछ भी खांग खांग में आके जा रहे है यार यह नहीं जानते हैं यही है कि वहां कि अम मलाई जाटाते थे आज़िए उनदे के जीए आनदे के सादन थैं समस्सका है और अजब पैसे हो जाते तो विढ़ आप बंदे कुछ लोह बात ओर अदी हैं ओर बयोग पो और उसको घर बी चोड़ आओ तो वही काहानी थी यानि कि इनोंने अनिवीटिस कह ती अब देख आ गे अन बैटिस कह थी मैं रे चनाब अब रहने देजिए गाली निकल लगई जई तो दिकत रहए भार लोस स्मझभारा न क्यों कहा है इनोंने इनका एक कहना था कि जो बेटिस के लोग थे वो अच्छे होते हимों भारत में बीटिस नहीं है वो अनॉब Colij और बात करते हैं राष्ट्याए की गणना कर्चत main क्या क्या साथानिय वरतनी चाहिए राष्ट क्या कि दो दो बार या तिन तिन वार गड़ना हो जाए उसकी मूझ लेगे राष्ट्या की गड़ना जो होती है साधन लागत पर करने चाहिए ना कि बाजा रूम लेगे अब भया यह कौन सी बात होगी साधन लागत पर ही क्यों करना है अब मान लीजिए कि किसी भी चीज़ को ब बात को समझे ना इस पूरी बैंट को बनने में जितना भी लेदर लगा वह माली यह 20 या 30 रूपे का है 20 या 30 रूपे का थो की बात कर रहा हूं कर राएं इसको इदर ले रख देंगे यह इसमें जितना भी लोहा लगा हुआ है लोहा लगा यह तो इस्की यह त्यार हूआ है मार्केट में बेचने अगर जाएं तो मार्केट में इसकी कीमत यो लगाई जाएगी वो लगाई जाएगी तो मौलभाव कैसा वह हो सकता बात को समझे ना यानि की आप एसे अंदा लगा सकती हैं कि फर्फ्यून से ही ले ले लिजिया महां ळीजी दवा है इसमे कोई अदो हूँ डवा है महां लिजी की है यह लीजिया यह मां लीजिए आपका माली जेखता हूँ कोछ निकल खूँ तो यह की एमार्पी है दो सो पचास रुपए है एक तरे से साधन की बात करें तो मुस्किछ से 10 या पंदरे रुपे की लागत आई हो गी दस या पंदरे रुपे की लागत आई इसकी MRP जो है 250 रुपई है क्योंकि मार्केट में सेम चीज़ है यानि कि हम मल्टी विटा में नहीं का रहे हैं तो मल्टी विटा में एक तरस से रिवाइटल मान सकते हैं 300-300 रुपे का मान लिजिए 30 के अप्सूल आते हैं इसमें कितने हैं 500 रुपे में 50 रुपे दसी के अप्सूल है अब मान लिजिए कोई और ले लिजिए जो मल्टी विटा में देता हूँ तो वह 100-100 रुपे में 10 आ जाएंगे तो ऐसे तो अलग-अलग ब्रांट्स के नाम से जैसे कुछ महगे बड़े-बड़े ब्रांड्स हैं वही चीट जो है 200 रुपे से 500 रुपे 800 रुपे दस जार रुपे तक कभी हो सकता मल्टी विटा में तो यहां पर मैं बात कर रहा हूँ साधन लागत पर ही राश्ट्याय को लेना चाहिए ना की बाजार मुली पर क्यों बाजार मुले तो कुछ भी हो सकता है अब यह दो चीजें देखिए माल लिजे इस पर्फ्यूम की कीमत है 60 ml जो है सेम दोनों पर्फ्यूम सेम है 60 ml यह है और यह जो है आपका 100 ml है 100 ml है 100 और 60 ml का अंतर देखते हैं यह आपका 60 यह यह इसकी कीमत जो है वह है आपका 200 तो यह सेम बिरांड हैं अब अगर हम साधन लागत की बात करना तो इसमें 50-60 रुपया कीमत आई होगी बन्ने बन्ने में इनके लिजे इसकी कीमत जो आई होगी वह मुस्किल से 50-60 रुपय आई होगी टोटल बन्ने बन्ने की बात करना हूँ आप समत पाना है बन्ने बन् है, helmet में जो है थ्वड़ा सा ये प्लास्टिक लगा हुआ है, अंदर जो है थ्वड़ा सा फ़र्म बगा हुआ है, थ्वड़ा सा कपड़ा लगा हुआ है, ये थ्वड़ा सा ये लगा हुआ है, तो इसकी जो टोटल बनने के कीमत लगी है, जो गच्छा माल जो इसमें लगके है और टोटल जो बन बनाकर जो है कालिगर बगर लगई हो के बीच में यह हैलमिट बन के त्यार हो गया है अब इसकी इज़र बाजार कीमत देखें तो यह जो हैलमिट है वो विकने वाला है कम से कम 1500-2000 के बीच में बात को समझा न तो यहाँ पर बात में एका रताई साधन ल को सामें नहीं करना चाहिए इसके अलावा पुरानी बस्तूओं की खरीद याकाइं बिक्री को इसमें नहीं जोड़ा जाना चाहिए क्योंकि इसका उत्पादन किसी विशेस वर्स में हुआ था और दूसरे वर्स में हुई थी और वहाँ पर इसका मूली जो है जोड लिया ग और के मिले hardest कम नहीं फालत हैं जोड़ी जोड़ लिया था इसका फीर में 400 रुपई अम वर्णी जी जो है है ऐलमेट जो है 2020 में Seday 2022 यो है बिक्समें 202 इसको किसी नो खरीद लिया अब एक साल हम तो हमने औलक्स पर डाल दिया कि अगर हमारा को हैलमेट रेना चाहता है तो जो है आपको हैलमट जो है दे दिया जाएगा पांसो छे सॉरुपे का तो हमने क्या किया इसको है बेचने करा इसकी कीमती राज्टियाएं पर से जोड़ ली तो भाईया यह तो गढ़ न होगी ना बस्तों है उनकी खरीद विक्री को इस तो में नहीं जोड़ा जाएगा कि लिए लुगा न किसको पुरानी खरीद वरस्तों को इसमें नहीं जोड़ा जाएगा अब माली यह यहां पर माली जिए 2022 से फोन का जो है निर्माड हुआ आप एमजॉन पर सेल आई और सेल आने के बाद यह जो फोन है दो जार मतलब 20-25 जाका जितना है क्या भी था यह बेग गया अब हमने एक साल चलाने के बाद इसको हमने वोलेक्ष पे डाल दिया कि हम जो है फोन है दो साल एक साल चलाओ है कोई एक लेने का इच्छुक है तो सकता है अब हमने क्या किया इसको जो थे 2023 में मिचा तो 2022 में भी का और एक साल चलाने कि वह बेचते हैं तो अगर 12 से बेचते हैं तो जाईगी एक तो 2022 में बबारा से बेचता हूँ साधी में 2022 बाज़ार में पर फबीस धीमत की थी स साधी के बीच में Mississippi बावाए cotton तो शेरवानी है हमने साधी में पहन हीं साधी के लावा कहां पहने हैं कि हम अपनी सेरवानी बेचनाँ छाहते हैं एक बार पहनं के लेहा हमने उपर थे लेटाए कि कि इता है कि थोड़े से चमक दमक । खुल तोड़ा सबको स्पूर। मढ़गो, से अलए दुछा मज़ चांज करते ने खिंद हो। मेटरियल और अलगा था। उस राई तो फोड़ी को मिलम चांज श्याए और सकूर रणा टोटन लगा था। चाहिए सेनान ब्रत यानि यो पैंसन वगेरा में दी जाती है उसको सामिल नहीं करना चाहिए राश्ट्याई की गढ़ना जो है साधन लागत पर करने चाहिए ना की बाजार मूल पर ठीक है उसके बाद अंतिम बतुन और सिवाओं के मूल को ही जूड़ना चाहिए अगर ऐस की जा सकती है प्रोडक्शन मेथड़ इंकम मेथड़ और कंजंशन मेथड़ टिक इसमें अगर देखने तो राश्ट्याई की गढ़ना की भी दिया तो इसके तर तीन वीदियों का प्रियों किया जाता है जो कि साइमन कुछ नेट्स अंकल ने प्रतिपादन किये थे फिसे आई इस देखते हैं सबसे पहला जो है नियम जिसको कहते हैं प्रोडक्शन मेथड या कहते हैं उत्पाद गढ़ना भी ठीक है तो इसके तर एक वर्स में एक वर्स में देश वर में अंतिम बस्तू ता सिवाओं के सुद्ध मूल को निकाला जाता है इसके बाद इन सभी को एक अप्रेल से लेकर 31 मार्स सक्का हो सकता है जैसे मानने जाद 2222 चल रही है तो 2022 का 2022 का एक अप्रेल से लेकर 2-3 31 मार्स तक का समय जोड़ा जाएगा तो हम एक अगर 2230 चरेगा 24 तो अब इस पच्छिस चाहिए लेगा 26 सता इसे लेगा क्योंकि एगर 22 थेस है तो एक अपरेल से लेकर एक अपरेल 2022 से लेकर 31 मार्थ 2023 सका एक वर्स माला जाएगा तो मैंने क्या बता है इसके ताद एक वर्स में देश वर में अंतिम बस्तुम ताथ सेवाओं के सुध्य मू मैं है यह दवा वीटाविण यह नीविया का करीम ऐसे लाखों क्रोड़ा यह उरिये क्या है अ यहाप करूण्स मोलेगि यह सारे चीज़े इस क्या है लाखों करोड़ों का हुआ अब इसको क्या कर लिया में एक है इतना सारा एक 140 दो कि सब्सक्राइब करें जोड़ने के बाद जो कुछ भी निकलेगा तो एक साल में जितना भी उत्पाद है उसके मुहत्रिक मूली को हम क्या कहते हैं GDP कहते हैं यानि सब्सक्राइब करोड रुपे का जो भी है टोटल प्रोडक्शन वहा तो उसको क्या कहेंगे हम GDP कहेंगे नेक्स देखते हैं दूसरी विदी कौन सी है इंकम मेथड क्या होती है भाईया आए गरना भी दी इंकम मेथड कि अगर बात के इसके तहित अलगलग छेत्रों में काम करने वाले सभी व्यक्तियों तो था ब्यवसायक उपक्रमों की सुद्ध आय को जोड़ा जाता है भाईया यह का होता है मान लीजिए अलगलग अलग इस人si establishinging के तना है इसया सत्तर हजार अरव रुपई है इस तरह से अलग लग बेक्टियों के अलाग अला उपक्रमों के माली जी है इंदोस्तान पेट्रोलियम का इतना है इंदोस्तान लीवर का इतना है हमदर्द का इतना है सिपला का इतना तो सब को क्या कर लिए हमने आय को जोड़ लिया सबकी आय को जोड़ा है ठीक है चितना भी जो भी उनका उपक या कहें कंजम्शन मेथड या कहें इसको expenditure मेथड भी कह सकें इसके तहत कुल राष्ट्य आए या तो उपवोग पर खर्च की जाती है या फिर उसे बचत पर खर्च कर दी जाती है इसका मतलब यह हुआ कि राष्ट्य आए बराबर कुल उपभोग पिलस कुल बचत बात को समझे अब एक चीज़ बताता हूं ये हम है ये हमारी आय है बात को समयना बात को समयना इसमें आय आ गई आय में ये हमने बचत निकाल दी ये बात को समयना नहीं बचत थोड़ी जादे निकाल दी ये इतना खर्च निकाल दिया और य यह हमने इतना बचत कर लिए आये तो उतनी ही रही कि 30,000 मिल रहे हैं मन्तिली मुझे मान लीजिए तो आप हमी कहें कि नहीं बचत वाल यह लगे इसका मतलब है आये किसकी आधार पर निकाला कंजम्शन में थाड़ या फर एक्सेंट डिचल में थाड़ यानि कि उप्रोग बचत भी थी अब एक चीज समझना हमने 30,000 रुपे कमाई बात को दिमाग पर समझना साइट टच हो जाए तो किलियर हो जाएगा 30,000 रुपे कमाई को रखती है मैंने यह तर यह रखी कमाई हमारी लोग अपनी कमाई दाई है इसको यह हमारी बचत बचत का मतलब हुआ एक खर्च बचत का मतलब बचत है इसको खर्च मांगी है कैसे घर्च मतलब बचत मतलब 4000 रुपए हमने बचाय है इत्तर से खर्च हों गए इनको हम चू नहीं सकते बचत का मतलब यही तो हगा मममी से मांगता ऴॉपयह घ्र मननी से माँखत घर खर्चहत है कि donation उन्हें महान लिया कि कि खर्च हो गए है कि यह है आपका खर्च बाला जीस से हम पूरा क्या करेंगे हमारा उपहुग पर खर्च कि को पो का मतलब हमने रासन पानी लेदी है दो-तीनिया रुपेगा यह हमने यहां पर रखती है यह हमारी हो गई इंकम हो गई तो यह क्या क्या लाई कुल उपभोग और कुल बचत मिलाकर क्या पनी तीसी जार रुपए तो राज्ट याए कंजम्शन मेंथड या फिर पर राष्ट याए बराबर कुल उपभोग कुल उपभोग मतलब दस जार रुपए और कुल बचत कितनी हो गई बीस जार रुपए मिलाकर क्या बनगी आपकी राष्ट याए बनगी किलियर हुआ ना यानि कि अपने आप में जो बचत भी होती वह इस तरह से खर्च ही माना चार खतर है चारज कि करते हैं यह तो हम उसमें से खर्च करते रुपर यसा सोचेंगे किया यह मान लेगा जंवा खर्च हो और क्योंकि रग दी है आखमने हमने सोचा इसine हम अपना खर्च चलाएंगे बाकी की बचे हमने बचत पर रख दिये वो भी खर्च मांगे तो राश्ट्य आये किसके आधार पर उप्वोग बचत विधी तो इसमें क्या होता है राश्ट्य आये बरावर कुल उप्वोग बरावर कुल बचत इतना जानकारी काफी है तो तीनों गड़ना वि को खर्च होते है कि या चर। वरि किसमें के अप्वोग बात कर लिए ने तो मुझे लगता है कि आप लोगों को बहुत अच्छे समझना चाहिए बिल्कुत सरा सब्दों में आपको किले करा दूना मुझे उम्मीद है कि आपको किसी बुक में इस तरह का नहीं दिया होगा आई इस समस्थे थोड़ा सा सबसे पहले हम पर बात करते हैं सकल घरेलू उ सीमा के अंतरगत एक बरस में उत्पादन की गई सभी अंतिम बस्तूं और सिवाओं के मूले की योग को हम क्या कह देते हैं जीडीप कहते हैं इसके तरह किसी भी देश की पूझी से बिदेशों में किया गया उत्पादन को भी जोड़ा जाता है यानि कि भारत में किया गय तता बिदेशों से किया गया उत्पादन का योग क्या कहलाता है जीडीप कहलाता है इसमें देश के अंदर बिदेशियों द्वारा किया जाने वाला उत्पादन भी जोड़ा जाता है एक बरस को ही इस एक बरस को क्या कहते है बित बरस कहा जाता है भारत में यह बित बरस से लिया जाता है तो आई थोड़ा सब्सक्राइब में देश की घरेलू सीमा के अंदर यह हमारा भारत देश अर इसकी जो है यह मान लिए इस तरह से घरेलू सीमा है पूरा जिसमें बहुत सारे लोग रहते हैं और इस तरह अब बात को समझेना हैं इसमें जितने भी लोग हैं जितने भी इसमें उध्यम लगे हो две इंडेस्ट्री वगीर हों χ våra जितनी भी लगी है वो इसके अंदर क्या कर रहे हैं सभी लोग मिलके का कर रहे हैं अदARS जैसे मैं यह परल्ल उप तरे हो और सब ऐनको तो जोड़ेंगे सास्त में यह हैु पाक स्तार का मंदह याया कैसे बहुत सारी लोग यहांपर भारत बेस में उत्पाद में अब यह बहुत बहुत सारी यहांपर वालिश कर रहे हैं नुद्धतों तो यहरा जा में वान देशंहें यह है आपकर मैंने बताया का इनगा च्रला लें इसारा च्रला ओर पर उसे करेगे ने तो क्हुट नाघर अंग पर अश्मान में करेगी तो भारत डे STEPdenTh AC तो भारत देश में रहेगी, भारत देश में रहने के बाद मान लिजिए infrastructure बनाएगी, जैसे कि आपका कोई building बनाएगी, वहाँ पर जो इसकी branch होगी, branch होने के बाद वो अपना ATM भी बनाएगी, तो आप ATM में बनाने के लिए क्या करेगी, भाई हवा में तो बनाएगी नी, ज द्वारा किया गया भी क्या हो कहलाता है, आपका इसमें जोड़ा जाता है, तो क्या समझ में आया, कि किसी भी देश की, तो भारत देश की गरेलुक सीमा के अंतरगत, एक बरस में उत्पादन की गई, सभी अंतिम बसों सिवाओं के मुल्य को हम क्या कह देते हैं, GDP कह देते हैं, इसके देश बिदेशों से, क्योंकि भारत के लोग हैं, अगर मान लिए यह भारत का है, पूरा में नवादता है, अब यह मान लिए भारत का निवासी है, यह जाकर आमीर्का में काम करता है, यह मान लिए भारत का निवासी है, यह रूस में काम करता है, तो इसके सूत्र अगर देखा जाए वैसे कोई सूत्र कर्टक नहीं मनता है तो GDP या सकल घरेल उत्पाद जो होता है उप्वोग पिलस सकल निवेश पिलस सरकारी घर्च और निरयात मायनस आया तो यहां से तो यह एक खिचड़ी पक गई तो हमें इस खिचड़ी की आशिक्ता भी रही की है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा राश्ठ या एक और दरसाने वाड़ी हैं कि अगर बात की जाए तो सकल घरel उत्पाद होता है सकल युत्पाद होता है और सुद्र राश्च युत्वाश जिसमें हमने सकल घ्रेल उत्पाद के बारे में duż अब एभरे में जा के द्वारा किया गया उतपादन को भी GDP में भी जोड़ दिया जाएगा ठीक है किलियर हुआ ना इससे जड़ों कुछ पर मोग बिंदू देख लेते हैं किसी भी देश में GDP में होने वाला बारसिक परवर्थन को ही ब्रद्धी दर्या ग्रोथ रेट कहते हैं कि आप लोग के आगे क्लियर कराएं तो मैंने क्या बता है किसी भी देश में GDP में होने वाला बारसिक परवर्थन को ही ब्रद्धी दर्व या ग्रोथ दर्व कहा जाता है यह किसी भी अर्थविस्ता की आंतरिक सक्ति को दर्साता है यह अर्थविस्ता की उत्पादकता की मात्रा को बता जाता है इसका प्रियोग तुलनातों के अर्थिक अध्यन के लिए किया रहता है आई अब इस साज चीजों को एक वार में समझाता हूं मैंने बताया जीडीपी में होने वाला प्रतिसत परवर्तन को ही ब्रद्धी दर्या ग्रोथ रेट कहते हैं अब ये क्या भसड है तो हमने कमाई किया है जो भी उत्पादन किया है अगली साल जो है उसमें फाइल सिक्सपर्सेंट है शेसेंब personnes अंवली पर्सेंट है एट परसेंट की हम ग्रोथ देखेंगे अब ग्रोथ का मतलब क्या है सीदा सा मतलब यह बhara रात देश में अभी इस साल के जो कमाई है यान यानि कि growth हो clear हुआ तो अगली साल जब आएगी यानि कि हम क्या करेंगे पिछली साल की तुल्णा में यानि कि इस साल हमने 5 रुपया कमाया है तो अगली साल की तुल्णा में हम कितना कमाएंगे अगर हमने 6 रुपया कमाया तो हमने ये दर्स आया कि कितना परसेंट का ब्रद पालमान मिया इस साल हमने कितना कमाई की है 10,000 क्रोड की कमाई की है ठीक है बात को सकते हैं 10,000 क्रोड की कमाई की है अब हम 22 तेश में अगर चले जाएं तो हमारा हमने गुडावाग लगाया हमने अनुमाल लगाया कि अगली साल जो हम growth rate जो है हम लगबग लगबग 20% तक की देख सकते हैं तो 10,000 करोड अगर इस साल कमाया है तो अगली साल देखा कि 11,000 करोड कमाया तो हमने जो अनमा लगाया था कि 12,000 करोड का ब्रद्धी होगा मैंने 12,000 करोड की जो है हमारी अर्थिवस्ता बन जाएगी GDP जो है 12,000 करोड की हो जाएगी लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि केवल 11,000 करोड हुए तो यहाँ पर यह देखा कि पिछली साल की तुल नाम है 10,000 करोड है तो अगली साल कितना हो गया 11,000 करोड तो दस का अगर हम परसेंटे निकाले हैं एक में तो निकलेगा कितना दस परसेंट हमने देखा कि हमारी जो ग्रोथ रेट हुई कितनी हुई दस परसेंट हुई सीधा का मतलब है कि हमारी यह दस उंगलिया है दस उंगलिया है तो दस का मतलब है कि एक का मतलब कितना है यह दस है तो एक परसेंट में दस परसेंट में कितना होगा एक बीस परसेंट में दो तीस परसेंट में तीन चार परसेंट में चार चार परसेंट में चार चार परसेंट में चार पांच तो ऐसे करके अगर एक एक क अगर पर इसरो होघ कि लिए अगर वाला बाती दर्दी तो क्या बोला जाएगा, इनका 10% का डुवथ हुआ. केलियर होगा न, कि 10.000 कुरोड ए साल है. हम ने देखा कि 10.000 कुरोड की., हमारे क्या होई डीडीप यह कि हमारे सकल गड़ों ले उत्पाद हुआ अब अगली सा जो है बाइस्टेश की अगर बात करना तो बाइस्टेश में जो हुआ 11,000 कोड़ हुआ तो हम 2020-21 की निकालेंगे तो उसकी तुल्ला में हम देखेंगे तो यहां पर मैंने क्या बताया कि है किसी भी अर्थ विश्टा की आंतरिक सक्थी को बताता है अब मालेगे कि अमेरीका है अमेरिका बहुत खिंगाने तो डॉलर की आउकात है तभी तो हम एक डॉलर को खरीदने के लिए 70 रुपए देते हैं इसका मतलब भया उस पर वरोसा हमारा जाद है यानि कि डॉलर जो है अच्छी चीज़ है हार को डॉलर को लेना चाहता है जब उसकी माल लेजिए भई च्छी यह को हिसे बोट दे रहा कि हमको भी चाहिए हमGoание मेश कार स्थी यह इन्टरेंडिमेंट में भी तो भी आप अगर देखांगे तो अंग्रेजी पिक्चरों को हिंदी में डव करके देखने का बहुत इस new देते हैं समझ पारहा है ना बहीया चचा जान बोलना चाहिए अनको क्या बोला जाता है भाईया जी बात को समझ पारहा है तो वो क्या है कि पुराना हो गया है लेकिन उनके अंदर quality कुछ निहीं इखाम-इखाम का नाम धाम है वहां के लोग क्या करते हैं quality देते हैं चीजों को समझते हैं यहां पे क्या है कि हग देते हैं केवल बस उसके बाद हग दिया उसको देखने जाओ यह पर देखते हैं यह अर्थ व्रस्ता की उत्पादक्ता की मात्तरा को बताता है ना की गुडवत्ता को अगर शकल घरल उत्पाद बहुत अदिक हैं इसका मतलब यह थी कि भई यह क्वाल्टी भी अच्छी होगी अम माली जी हमने लड़का वहार बेड़ा कमाने के लिए वो जो है महिने पर उत्पादन पहुत जादा उत्पादन करने लगा है लटका मजा आगे आने की बहुत कांग कर रहा है करोड रुपया कमा रहा है कोई बात नहीं कि उसकी गुडवत्ता भी अच्छा हो पता चले एक दिन यार उसको पुलिस उठा ले गई अब पता चला कि क्या कर रहा है कि कुछ नहीं यार चूरी चपाड़ी करता था तक पचा मानली जी भारत देश ने किसी जो है मानली जी कोई उध्यम है मिल्लाब उध्योग है बहुत ज्यादा उत्पादन कर दिया लाखों कर दिया क्वाल्टी दे किया तो यह क्या बताता है उत्पादकता को बता है निकि क्या बताता है मात्रा को बता रहा है कि क्वाल्टी को नही इसका प्रियोग किसका GDP का या कि सकल गरेल उत्पाद का प्रियोग हमेसा क्या किया जाता है तो लनात्रों अर्थ होस्ता में आर्थिक अद्धिन के लिए किया जाता है अब माली जी यह कैसे किया जाता है कि हम जब भी कहते हैं कि GDP जो है हमारा जादे हो गया तो भाया कम या जादेगी वाद है कि इस साल growth rate हमारा क्या राएगा या इस साल तो हमें इस साल मान रहा है कि minus 6% जाएगा 6% का मतलब है कि पिछली साल जो है 6% मान जाएगा हमने उम्मीद लगा थी कि 10% की बिरत दियोगी लेकिन हमने देखा कि पिछली साल जो है 10,000 करोड का हमने उत्पाद कर पाया तो यह क्या रहा यह growth से रहत हुए क्या में चलेगी माइनस में चलेगी तो clear हुआ अब हमने एक चीज़ा देखना हमने किसमे किया तुलनात्म गर्दिन किया या पिछली साल की तुलना में या फिर आने वाले साल जो होगा कितना हम growth करेंगे या फिर अमेरिका की तुलना में मारी GDP कितनी है या फिर चीन की जो है ब्रदिदर बार्द की तुलना में कितनी है फिर पूरी दुनिया में जो है ब्रद विकासदर कितना रहेगा इस तरह की चीज़े तो इसका किसमें प्रियों किया जाता है तुलनात्म अर्थ वसास्तर में इसका आर्थिक अ बंद आते हैं हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया है सकल्गारेलू उत्पात इन्हें क्या होता है सकल्राश्ट्री उत्पात क्या होता है स्वारेलू पर्द तोकिसी भी देश की घरेलू सीमा के अंदर एक वर्स में उत्पादे सब बस्तों सिवाओं के मौतरिक मूली को सकल घरेलू उत्पाद के जाए गटा दिया जाए तो वो क्या निकलाता सुद्ध घरेलू उत्पाद पराप हो जाता है अगर बात की जाए सुद्ध घरेलू उत्पाद की सुद्ध घरेलू उत्पाद के एंडीपी की तो क्या हो जाएगा सकल घरेलू उत्पाद माइनस मू लेटाए अब भाया यह क्या होता है तो मैंने आपको बताया था कि भारत की घरेलू सीमा के अंदर एक साल में किया गया कितना उत्पादन होता है उसको क्या कहते हैं हम GDP कहते हैं अब भाईया एक ची वता ना मैं हूँ मैं एक बाई के लेकर चाता हूँ सुवए से सामतर क्काम करता हूँ मालीजिए मैं मंतली जो कमाता हूँ वो महिने का बात कर रहा हूँ, साल का महिने का इनका दा हूँ, उसमें साल का महिने या फिर मानली जी है कि हमें जो है दस जार रुपे महिने मिलता है, ठीक है, दस जार रुपे महिना यह निकि हम उत्पादन जो करते हैं, दस जार रुपे का करते हैं, पूरा साल का जो हम करते हैं, कितना एक लाग रुपे का, यह हमारा क्या है, मानली जी जी डीपी है पूरा पूरा GDP है अब हमें NDP कैसे निकालना है सुद्ध घरे लूद पार कैसे निकालना है हम घर से निकले बाइक इस्टाट की सुबह निकले डूटी पे और सामको घर आ गए ठीक है रास्ते में बाइक जो है हमारी पंक्चर हो गई दूसरे दिन पंक्चर के रुपए लगे साथ है सत्तर महिने में एक बार सर्विस करवानी पड़ी बाइक की पांसे चैसर रुपए लगे सेलरी से ही तो गया गाड़ी का टूट फूट हो रहा है कोई बात नहीं हम ही तो कमाते हैं गाड़ी पे बैठके सेलरी हमें लगा मोटा-मोटी बचत वचत आगे तो तो यह 5,000 रुपए जो हमारे गये क्या चला गया क्या हो गया मूल हुरास कैसे हो गया मालेजे कभी हमने सर्विस करा लिक कभी हमने कुछ खा पी लिया एक दिन क्या हुआ हम चलते जा रहे थे कि हमें आके ढेंगू हो गया, ढेंगव हुआ, ढेंगव नहीं महतने खंू हिमें बखा उखार आ गया तो हमारे 2000 रुपए जो में चला गया यहांनि कि हमारा डेंटिंग, पैंटिंग में है, मतलब सर्वे सर्वेस में चला गया है पैसा, तो कितना चला गया है पांच आता, सुद्ध घरेल उत्पात क्या निकला, बू निकला 45,000 रुपे, अब मालीज चली कोई बात हमें, हमें एक छोटी सी फैक्टरी है, मेरी नहीं किसी और किया मैं काम करने जाता हूँ, बहुत हमारे मंतली करोडोग खीशते हैं, मसीन इंसी नहीं बड़ी बड़ी लगई हुई है, मसीन पर हम काम करते हैं, मसीन इतिनी बड़ी बड़ी का, 20-30-30-0 रुपे की मसीन में जो है मालीज ये कोई, मालीज ये मतलब लोहा बग पालाना जो है उनका देखा जाए तो 12-13 करोड रुपया उनका साल का आ जाता है Texas काटपीट के उनका नतरव 10 करोड रुपया बचे जाता है आज इस महीने की बात है जून-जून की बात काम चलना था है हम पहुंचे सुभई от पहले क अपने काम में लगए और कपड़ा की चपाई चलते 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 क्या Gong १ार नॉर्मल काम करके घर लटें जाक सेली मिली श includes शेली में कावा लेग्या कौशनी करते थामे कपड़ा जूनते जा रेते हैं कोई बात ने जैसे मसीन कपड़ा कीचा नोज में ननी रस निकलना शूरू हो गया रस निकलना शुरू हुआ तो हम खतम हो इसकी महीं हमारा जो हूं मतलब वह कीमा बनीग हम हम मर एक तरह से न्हों मतलु जाओ एक्दम करते ताम काम करते टाइंपे घटना होती रहती है कोई बात नहीं मसीन जो थी करें 30 लाग रुपे की मसीनी मसीन थी जो उता था उनका अंद्ए के घरवाले आगए एकदम चक्का जाम कर दिया औरे हमारा लड़का घतम हो गया अब भाईया लड़का तो मतलब बन गया था चूरन चारन तो वच्चे कैसे पलेंगे, हमारे बेहन किसाधी कैसे होगी, तो ऐसे करके जो बहुत साइ में कमपनी के, उन्हों का ठीक है हम अमलाग के अनलाग के घरबालों को बीसलाग रुपया देगे, अब ये कहां से दिया, उन्होंने कहीं बहुंल नोट तो लूटाएंगे नि, जो उ है लोगोंने मना कर दीया भया उस पर नहीं काम करें को मनुस वली मांगते है अब लेक्ति है कोई बात नहीं अब सबस्रीच जहान जो है वाली 20 वेची अङहीं सात लाग रुपे का उपम है और नप्सान हो गया तो बीस और 45 रुपे का सीदा सीदा नुकसान हो गया है नई मसीन भी लेकर आए वह 35 लाग की बड़ी तो 20 और 35 और 35 कितना हो गया 70 लाग रुपे का यह नुकसान हो गया तो यह तरह से मूल रहास है अब माली यह मसीने चलती है उसकी सर्वे सर्वेस करनी पड़ती है कोई बोल्ट खराब हो गया कहीं कोई चीछ बाएथ को गया मतलब रहासी चले गई तो इस तारह से यह जो मूह रास होता है तो हम जितने ही कमाई करते हैं उसमें से क्या होता है गिसावट को गहाठा दे हैं medically कमपनी का जो मारिक था इसका जितना भी पूरी साल में जो भी कमाया माली दस कोड़ रोड़ पया इसने कमाया टैक्स देने के बाद जो भी पच्छा उसमें से क्या था मुझ लराज जैसे कि कोई धटना घट गई यह कमपनी एंपनी के देख रहे एक और भी सारी थीजह तो इस तरह से वो जब घटा देते हैं तो NDP निकलाता है नेक देखते हैं सकल राष्टी उत्पाद तो भाईया GNP क्या होता है तो किसी भी देश के राष्टी का मतलब राष्टी से संबंदित होगा राष्टी से मतलब विदेशी क्या है अगर भारत देश में काम कर रहे तो राष्टी का नहीं माना जाएगा वो तो विदेशी है ना जो कमाई माई करेंगे वो अपने घर पे ले जाएगे तो यहां पर बात हो रही है सकल राष्टी है घरेलू उत्पाद में और राष्टी उत्पाद में यह इंतर रखिये गरेलू मतलब घर का घर का आदमी जो है सकल राष्टि उत्पाद या कहें जी एन पे कहेते हैं इसमें बिदेशों से प्राप्त आय सामिल की जाती है लेकिन बिदेशियों के द्वारा भारत में की गई जो आय होती है उसको घटा दिया जाता है तो सकल राष्टि उत्पाद क्या होता है सकल राष्टि उत्पाद तो भारत देश में जो पिदेशी काम करते हैं उसको घटा दिया जाता इसको हम आगे समझेंगे ठीका सुद्ध राष्टी उत्पात कि अगर बात करें तो जी इंचो जी एन पिए उसमें से क्या करेंगे मूल हरास घटा देंगे मैंने बताया था कि जब आप काम करते हैं मानली मेरा सरीर ही है जothard है मेरे अंदर मूल हरास जैसे मैं भी तेन-चार दें यह लेके आज है थो शो एक सोचालिस रूपय की तो यह क्या हुआ कि मेरे सरीर मे जो भी कमियां आ हुआ है मेरे जो मंद मसीनमा लेत तो इसकी डेंटिंग प्रταιइंग में एक सो चालिस रुपे मेरी कमाई में से गया है के नहीं तो यह हो जाता है मूलहरास तो जो राष्टी सकल राष्टी उत्पाद है उसमें से क्या करेंगे मूलहरास जो है घटा देंगे तो आपका क्या निकलाएगा सुद्स राष्टी उत्पाद ठीक है तो यह हो गया आपका ततता सेवाओं के बाजार कीमतों पर अगर बाजार कीमतों पर निकाला गया यह क्या कहलाता है आपका बाजार कीमतों पर जीडीपी कहलाता है तो उसको क्या कहते हैं बाजार कीमतों पर GDP कहते हैं मैं किलियर करा दूँ मान लिजिए आपका भारत है भारत देश की गरेलु सीमा मान लिजिए जो देश है आपका जो नकसा दिखता है आपको यहां पर मैं आपको देखा दूँ यह भारत का नकसा है यहां पर आपको देख वो में ब्हुत सारे बिदेशीं म tiempo कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं उसके शाती क्या कर रहे हैं। है मालीघियद का निर्माद होता है मालीघिय भाकां लगा आपका इस में क्या लगा मतलब नि publishers पत्ता हो गया और मतलब पूरा जो है इसके अंदर जो टैबलेट बगएरा भरी हुई है बो मालीट ये अलग तयार हुई है उसमें मतलब टोटल जो माल का जो मतलब टोटल जो उसमें लगने में कितना रुपया लगा लगवा लगवा गर मान तो ये पत्ता तयार होने घर्चा मतलब थोड़े सा टैब्लेट के लिए मिटेरियल लेकर आई उसमें जो सॉल्ट पढ़ने लेकर आई उसके लिए एक क्या लेकर आए हम थैली बगिरा लेकर आया एक देख रहा है इस प्लास्टिक का जिसमें पैक कर सकते हो उसके पैक के लिए पैक करने के बाद हम उ पत्ते की कीमत कितनी हो जाएगी इस पत्ते की कीमत साथ रुपए से कितनी हो जाती है दस या पंद्रा मान लिए रुपए हो गई नॉर्मली मान लिए हमारा थेला है पांच रुपए का इसमें हम बाजार जाते थे तो मम्मी क्या करती थे ये मेरे इस तरह से इस तरह से मेरा ध्यूक आरे में ज़ूटा ले लिए इस तरह से मेरे यहां पर ठांग देते थी उर्प me माली यह थैला है, माली यह थैला है, गहा थाивает, जो ला, जो भी देच में, गहर्विस्पहरी चाहिए, यह बैग है, बैग में क्या लगा, माली।ा लगा, माली जे फ jagd, जो थैलगा, माली जाइने के लिए, तो तो 2 खflower यह 5 तो 5 रुपय का माली जिए आपका यह पाण्छ का कीमत की अगर बात की जाएं तो टोटल बनने में पांच रुपे आ जाता है मतलब टोटल मिला मिलो कि पांच है साथ रुपे आ जाती है बनने में अम माली जी इसको बाजार में ले जाते है थैले को बेचने के लिए तो क्या करते हैं इसमें कुछ टेक्स एंड कर दिये जाते जब टेक्स हम इसमें लगाते हैं तो इसकी कीमत जो हो जाती है कितनी हो जाती है दस रुपे हो जाती है कब यानि कि बनकर तयार हुआ है यानि कि इसमें जो साधन लगा वो साथ रुपे का लगा लेकिन बनकर तयार होने के बाद हमने इसकी जो बाजार में कीमत कितनी लगा बाजार कीमत पर गारा हम किसी भी देश की अर्थविवस्ता की सारे उत्पादन को यानि तो इसको बनने में कितना पैसा लगाता मैं ने बताया था साधन कितना रुपे का साथ लगाता इसमें टैक्स कितना इसकी कीमित बढ़ जाती है तीन रुपे और बढ़ जाती है तीन रुपे वड़ने के बाद ये दस रूपे का हो जाता कब तो इसा होता है तो क्या हो जा गड़गया इसकी कीमत क्या क्या हो जाए गट जाएगी इसको चैला हम बाद में सम्झेंगे लेकिन मैंने क्या बताया कि जो भाजार कीमतों पर सकल गारी उलुत पाद निकाला जाता है उसमें Chelsea क्या किया जाते हैं सबस्र Ad पर पचास तो क्या है साड़े नो रुपे का ये थेला पड़ा क्लियर हुआ क्या समझ्जी में आया अगर कोई बस्तु है या फिर कोई सेबा है उसको अगर बाजार कीमतों पर अगर निकाला जाता है तो उसको कहते हैं बाजार कीमतों पर सकल घ्रेलू उत्पाद की की समझ में आया तो साहे की यानि सबसेड़ी को घटा दिया जाता है और जो अपसेज़ बढ़ते चाने की इंडारेक्ट टेक्स होते उनको चोड़ दिया चाता है अब दूसरा देखते हैं साधन आखते हैं साधन लागत पर सकल घरेल उत्पाद को देख लेत हैं अब आलिजे साधन लागत पर यानिकि परोच कर या कहें अपर्तेच कर तथा परोच कर या इंडारेक्ट टेक्स के काड़ ये होता है क्या अपर्तेच करके काड़ क्या होता है इस तरह का बढ़ जाता है मालीजी मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया तो मालीजी ठैला है इसमें जो कुल कीमत बनने में आई घर की बात कर रहा हूं मालीजी आप सब्जी बनाते हैं अब एक सीरीज बात समझें मालीजी आप सब्जी बनाते हैं सब्जी के लिए दो रुपे के टमाटर लगा उस इसमें 30-40 ऋरुपे में बंकर त्यार हो समझना, उसमें 30- 40 उरुपे सबजी बंकर त्यार होगी, लेकिन उसी सबजी को अगर मैं पाजार में ले जाता हूँ, तो वह कितने की होगी, यो लगवग लगवग मैं उसे 100-500 रुपएं बेच सकता हूं कि इसको उस सब्जी की बात करा हूं, यहना कि अगर मैं होटल में वही सब्जी बनाता हूं और होटल में वही सब्जी लगा दो उसमें महातर 40 रुपय का साधन लगा उसे बेचाँगा अगर बाजार में आकर तो टेक्स पगार जोड़ेते हैं तो पैचने में अगर उसकी बात करें तो बीचेगा ये बहुत जादेगा बाजार में प्रेस करेंगे तो जादेगा अब माली ये मैं माली ये मेरा और मेरा यह ने हाल मनकर क्पड़े से क्र Memphis कंड मी से बाजसे dess अ करना मतलब रहे तो हम इसको फाड़ेंगे यह पांच अपकeft कंडां अ एक नेकर बंझे में कितनी पर अ बत अब गया तो जुझा यानि जो बान बन कर तयार हुआ उसको साधन लागत है जितना उसमें साधन लगा चाहे सेवा की बात हो चाहे फिर कया की बात हो बस्तु की बात हो तो साधन लागत पर अगर GDP निकाली जाती है तो उसको कहते हैं साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद और इसे निकाला कैसे जाता है जो बाजार कीमतों पर सकल घरेलू के मूल के बीच में अंतर हो जाता है तो उसको कहते हैं साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद निकल कर सामने आ जाता हैं तो हमारा सकल घरेलू उत्पाद कितना हो जाएगा साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद कितना हो जागा साथ रुपए लेकिन बाजार कीमतों पर अगर बात की जाए तो कितना होता है दस रुपए होता है क्यों क्यों कि बाजार कीमतों पर क्या होता है हमें उसको अगर कीमतों पर क्या से निकालते हैं मतलब टेक्स वगएरा जोड़ते थे तो क्या निकलाता है बाजार कीमतों पर सकल घरेलू उत्पाद और उसमें अगर टेक्स घटा देते हैं और सबसिडी को क्या कर दिया जाता है सबसिडी को भी एक तरह से घटा ही देंगे साधन लागत पर तो आपका क्या निकला आता है आपका साधन लागत पर सकल घरेलू उत्पाद निकल कर सामने आ जाता है ठीक ह लिए नेक्ट बात करते हैं निबल घरेलू उत्पाद यानि कि सुद्ध घरेलू उत्पाद ठीक है नेट डॉमेस्टिक प्रोडक्ट ठीक है नेट अब बात समझना मैंने GDP आपको बताया था GDP का मतलब क्या था देश की जो घरेलू सेमा होती है उसके अंदर देश के निवास किया गया उत्पादन क्या क्या कहलाता है शकल है निवासाधन लागत पर कर सकता हो olduğ समझने बात को, तो साधन लागत होता है, जितना कोश्ट लगा है, उतना, बाजार कीमत हो पहने कोश्ट कोई माल बन कर तयार हो गया, उसके बाद उसमें एड़ कर दिया क्या, आपका टेक्स वगेरा, और सबसे भी को घटा दिया, तो आपका बाजार कीमत पहर तयार हो तो उस उत्पादन में लगी हुई मसीने या करें लगे हुए साधन जिसमें क्या हो रहा है मूल हरास हो रहा है तो उसको अगर घटा दिया जाता है तो हमारा निबल घरेलू उत्पाद निकल कर सामने आ जाता है तो आईए मैं आप यहां पर किलियर कराता हूँ नेबल घरेलू उत्पाद या सुद्ध घरेलू उत्पाद या नेट डॉमेस्टिक प्रोडेक्ट यानि कि NDP क्या होता है तो सुद्ध घरेलू उत्पाद किसी भी अर्थ विस्ता का वह सकल घरेलू उत्पाद होता है यानि कि ये भी होता सकल घरेलू उत्पाद ही है यानि कि होता ये GDP ही है बस इसमें कुछ चीज़ें हटा दी जाती है यानि कुछ चीज़ें घटा दी जाती है तो आपका NDP यानि कि Net Domestic Product या निवल घरेलू उत्पाद या सुद्ध घरेलू उत्पाद निकल कर सामने आ जाता है तो मैं फिर से बता दूँ सुद्ध घरेलू उत्पाद किसी भी अर्थिवस्ता का वह सकल घरेलू उत्पाद होता है जिसमें से एक साल में हुए मुल हरास को क्या कर दिया जाता है घटा दिया जाता है अब ये भाईया मुल हरास क्या होता है तो उसको समझते हैं तो यहां की तूट फूट और खिसावट आती है उसको हम क्या कह देते हैं मूल हरास कह देते हैं और हर अर्थ विवस्ता की NDP इस उस बर्स के GDP से हमेशा क्या होता है कम होता है क्योंकि खिसावट या का मूल हरास होता है उसको कभी भी सूनी नहीं किया जा सकता इसमें विदेशों से प उत्पादन को ही जोडते हैं और उसके बाद उसमें से मुलहरास को घटा देते हैं तो निबल घरेलू उत्पाद या सुद्ध घरेलू उत्पाद क्राफ्थ हो जाता है और हां यह बाद जरूर है कि NDP को कम या जादे किया जा सकता है या फिर यह अपने आप भी हो सकता है अ शकल घरेलू उत्पाद कहलाता है उस शकल घरेलू उत्पाद में से अगल मूल रहरास कटा दिया जाए मूल रहरास कहां से आता क्या होता है तो मूल रहरास का मतलब सीधा सा यह है माल लीजिए मेरी कोई फैक्टरी है और फैक्टरी में क्या होती है मसीने होती है कुछ मजद कभी चोट लग जाती है कभी मसीन खराब हो जाती है कभी कोई मसीन घिस जाती है कभी कोई पुर्जा खराब हो जाता है और कभी कभी कुछ भी नई उसमें परिशान ही आ सकती है इतना समझ में आया अब मैं आगे क्लियर करा तो माल लीजिए किसी फैक्टरी में कोई फैक्ट रुपए का मान लिए असी रुपए का एक दो टींकर असी रुपए का हमने क्या किया उत्पादन किया और उत्पादन करने के वाद इस माल को यानि कि 80 क्रोब के माल को हम क्या कर देते है, रख देते हैं और यह क्या एक तरह से मान लिए, यह हमारा क्या हो जाता है? एक तरह से GDP हो जाता है, यानि कि सकल घरेल उत्पाद हो जाता है, इसमें विधीसियों के द्Assand की दौरा भी कुछ सामिल कर लिए, क्या मूँ निए ठीक है तो अब वो क्या होता है यहां पर ऐसी करोड़ा हमा आफ मार जो था बन कर त्यार हो जाता लेकिन जिस एस यह में क्या था एक मसीन जो थी वो खराब हो जाती है तूट जाती है और तूटने के साथ ही क्या होती है उस मसीन को क्या करना होता है मरमत की जरूरत है अब असी करोड रुपे में से उसी मसीन का हम क्या करेंगे मरमत करेंगे ध्यान से सुनना मरमत करवाएंगे तो मरमत क्या हु ना उस मसीन में कितने की हरास आया यानि कि कितने की कमी आई तो तो चार लाक रुपे का आया किसमें लगाया हमने उस मसीन को सही करने में लगाया तो भो हमारा क्या कहलाया मूल हरास कहलाया यानि कि मूल में कमी आना है यानि कि हम कमा कितने रहते असी गड़ो लेकिन हुआ कि उसमें से चार लाख निकाल दिए चलिए बहुत हो छोड़ी है चलिए मैं क्या करता हूँ मैं मसीन चला रहा हूँ ना लिए ये मसीन चला रहा हूँ बहुत बड़ी मसीन है बहुत बड़ी एक कम रूम जितनी बड़ी मसीन है और मैं क्या कर रहा हूँ उसमें चला रहा हूँ से क्या चला गया मेरा बिलकूत एंग जा के और मसीन क्या क्रती हिए प Tao करते आपको पता हुआ मची करी इस में एक लाई भाद ने क लिए कंवा उसस पहले मचीन मेकेनिक बोलाया, मेकेनिक बोलाने के लिए क्या हुआ, उसको भी पैसे देने पड़ रहे हैं, और महाँ पर उसने मसीन को खोला, खोलने के बाद मान लीजिए, उसको खोलने के बाद उसकी सफाई वाई करवाई, उसमें से हड़ियां वागेरा, उसमें से लास के टुकड़े वगेरा हमने निकाल नुकूल के एक जगे रखे थी और वो बाल्टीम भरवा गुरू के मेरे घर पे मेरी लास्क के टुकडे बिजवा दिये चलिए कोई बात नहीं हमारे लड़के की जैसी लास्क के टुकडे दे के एकदम हला मच गया रहे हमारे लंडा खतम हो गया और एक क्या देंगे तो हम जो मालिक था उसने कही ऐसा करते हैं हम दस लाग रुपे देंगे आपके लड़के को एकदम फिर क्या भीड़ू ही दस लाग से क्या होगा सारा जीवन काटना यह बात बहुत तवाम चीज़ है और हम लोग ने कह दिया अरे गरीव लोगों को सताय जात है और पीछे से एकदम उसको राजनेतिक रंग देते देते क्या हुआ एकदम बहुत सारी लोग एकटे हो गए हमने रोड़ जाम करवा दिया ऐसे करते क्या हुआ बहुत ज्यादा हला मचने लगा लोग बड़े-बड़े-बड़े लोग आने लगे आ रहे यह आजनीती का हम लड़के के लिए क्या करेंगे पचास लाग रुपे देंगे और बिटिया की जो बिटिया साधी को है उसकी साधी के लिए कुछ थोड़ा करवा देंगे और जो दवाईवाई खर्चा ऐसे करके तो ऐसे करके जो सैटलमेंट बैठा तो काफी कुछ था उसके बाद चलो प पचास लाग किनारी निकाल दो पांच लाग का वो यह हमारा क्या हुआ था उसमें मसीन में खर्चा बगएर आगया अब गौर से सुनना असी करूर में से चार से साथ दिन क्या रहा काम बंदरा उसका हर जाना कौन देगा तो वो भी मालिक को ही उठाना पड़ेगा उसका भी नुकसान ठीक है चलिए कोई बात नहीं हमने क्या किया था कि जब हम दरना पर दर्सन कर रहे थे तो हमने क्या किया जो मसीन है थी उसमें भी लाटी आटी मार दी दो तीन गाड़ी गाड़ी खरी थी उसमें आग लगा दी ऐसे करते कराते क्या हुआ काफी कुछ उसमें नुकसान हो गया चलिए कोई बात नहीं अब आती है बात मसीन के उपर मतलब ऐसे नॉर्मली अगर हम देखे तो लगवा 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 एक करोड़ का तो पकाम करने वाला था वो उस मसीन पे हांता लगया ने को त्यारी ना रखे!! यह तो बाली मांगती है यह तो साली मनूस हो गई आख क्या किया जाए तो मालिक ने वाशे इसकोEtर को दो अब ब्राहने के लिए उसमें पविक वह पहली प्रवाइब को दो तीन करोड का नुकसान हो गया एक नई मसीन लाने पड़े वो पांच करोड की आई ऐसे करके अगर मोटा मोटी देखें तो असी करोड में से दस करोड उसके ऐसी वसड में ही चले जाते हैं और उसको जो नुकसान वह कितने को हुआ सतर दस करोड का हुआ यानि कि उसको कितना पचत हुआ उसको पचत जो हुआ कितना हुआ सतर करोड का यानि कि सीधी सी बात उसका जो जीडीपी जो था यानि कि पूरा मालीजी अगर ऐसे पूरे देश की बात मानें तो जीडीपी जो था कितना था असी करोड था लेकिन उसमें से मूह लहरास ज महीने पे गता हूँ ठीक है कोई बात नहीं महीने पे कमाता हूँ और वैसे वाला आद भी नहीं हो सा नॉर्मली बदमतिस मिलते हैं यह जो बीबीवी है मावी है पिताजी वी है तो 30,000 किनारे लग जाते हैं मैं रोज जाता हूं पैदल ऐसे करके रास्ते में से एक साइकल वाला है साइल ने साइकल मेरे बीच में विल्कुल सेंटर पॉंट में मार दी अब यार मतलब टांगों में मार दी यार बहुते लग गई तो 30,000 रुपे मिल रहे हैं उसमें से कितने का नुक्सान हो गया बीच दो सो रुपे का नुक्सान हो गया बात को समझा चलिए मैं गया घर पे पहुंचा मम्मी को बताया ऐसे ऐसे दिक्कत थी ठककर रका मार दी थोड़ा सा उसकी साइकल में जो मढगार था वो थोड़ा स से आते हैं चलिए साइकल से जाने लगा साइकल से जब मैं पहुंचा तो नई साइकल दिलवाई तीन हजार रुपे की साइकल दिलवाई यह उपभोग में खर्च किया मतलब तीस हजार में से तीन-चार हजार रुपे की साइकल ली तो यह क्या हुआ हुआ मैंने भी यहां तो यह उपभोग हो रहा है तो क्या हो रहा है एक तरह से मूल हरास के रूप में माना जाएगा मां लिए दस दिन में जाता हूँ, दस दिन जाने के बाद एक दिन क्या हुआ, मुझे बुखार आ गया, मम्मी ने मुझे एक दो रुपे वाली टेबलेट लाके, सामने पर्चून की दुकान थी, वहां से लाके, खिला दी, लेकिन उससे आरहम नहीं हुआ, तो मुझे पता बाद रहीं पते हैं, मुझेलाउ में कडहरते हैं, हाँ है, आट के दनजों एसी पूरी अर्थवववस्ता में और आदम होता है, अब मलीघे कोई गाड़ी चलाता हूं, मलीघे कोई बड़े आदМी है, गाड़ी चलाते हैं, घाड़ी चलाते हैं, तो उसम्में इसल भी गाड़ी चलाते हैं तो क्या होता इंका टायर गिस्ता है मसीन गिस्टिए है . दिन पे दिन क्या होती है मसीन की जो कीमत होती है इसकी जिसमीर गिरावट आती है वो घिस रही है एक न एक दिन हुआ तो जाइसी बात है वो मुह लहारास माना जाएगा ठीक है मैं अहां पर बोल रहा हूं कभी-कभी मुझे बुखार आ जाता है मेरे गली में खरास हो जाती है तो मैं क्या करता हूं थोड़ी तबा ले आता हूं थोड़ी तो उसको हम कहते हैं जीडीपी और जीडीपी से मुल्य हरास से भूंग घटाते हैं तो मसीन की तूट-फूट या फिर उप्वोग पर खर्च या फिर किसी भी खर्च को क्या करते हैं उसमें से घटा देते हैं तो हमारे क्या निकलाता है नेट डॉमेस्ट पूरें एंडीप निकलाता तो चीडीपी क्या होता है सभी का मुल्य होता है और मुल्य में से क्या कर दिया है थोड़ा सा हरास घटा दिया जाता है यानि जो नुकसान हुआ जो कमी आई उसमें क्या कर दिया जाता है उसमें से घटा दियाता है तो एंडीपी निकलाती है और मैंने क्या बता है मतलब कम नहीं कि कम किया जा सकता है लेकिन सूने नहीं किया जा सकता क्योंकि अगर कोई गाड़ी चलती है तो भाईया उसके ठायर थोड़े बहुत तो घिसेंगे कोई नो कोई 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 तो कमी आएगी समझने बात को तो मैंने क्या बताया एंडीपी जो होता है वह हमेशा जीडीपी से क्या होता है कम होता है क्योंकि किसावत को कभी भी कम नहीं किया जा सकता है कि असी करोड़ का हमने फाइदा किया है तो असी करोड़ में से हम असी करोड़ क्या हो गया जीडीपी और एंडीपी जो होगा वो हमेशा क्या होगा कम होगा GDP से क्योंकि मूल हरास कम ठोड़ा बहुत तो आता ही आता है ठीक है मूल हरास को कम या जाते भी किया जा सकता है कभी कभी यह अपने आप भी हो जाता है समझने बात को ठीक है तो निबल घरेलू उत्पाद क्या होता है GDP बाइनस मूल ह ठीक है क्लियर हुआ चेलिए उमीद है नथ लेके सकलव राश्ट्रीज उत्双द मैंने आपको बताए था सिर्फ दो याद कर लो धरें अरे लू उत्पाद और दूसरा वह गया ह्सकरआप निवल सतनेíarchy पाद तो मू लहरस घटा देंगे तो वो निबल या सुद्ध घरेल उत्पाद आ चाएँएगा वहीं सकल राश्व्ट्र ऊत्पाद याद कर लो और निबल अपने आप निकलाएगा क्यों निकलाएगा क३र को इसमें से मू लहरस घटा का राष्ट का मतनलब देश का और देश का मतलब भारत की बात ना fishermen की बात रही है तो भारत का अप समझना बात को सकल घरेलू वह सकल राष्टू उत्पाद या Crunch National Product देखते हैं किसी देश के नागरिक द्वारा भारत का नागिर्क की बात हो रही है तो भारत के नागिर्कों द्वारा एक निश्चिस समय में उत्पादित अंतिम बस्तों तता सेवाओं के मुद्रिक मूलिकों सकल राष्टी उत्पाद यानि की जी एनपी कहते हैं अगर पिलकुल साधार सब्दों में समझे हैं तो जी डीपी यानि की सकल घरेलू उत्पाद में से जब भारत में बिदेशियों द्वारा की गई कमाई को घटा दिया जाता है तता भारतियों द्वारा बिदेशों में की गई कमाई को जोड़ दिया जाता है तो इसे सकल राष्टिय आये निकल आती है या सकल राष्टिय उत्पाद निकल कर सामने आ जाता है अगर भारत में विदेशी तोरा की गई कमाई तता भारती लोगों ने विदेशों में की गई कमाई को कमाई अगर बरावर होती है यानि कि जो भारती लोग है उन्होंने वि दस रुपए हैं और बिदेशी लोगों ने भारत में अगर दस रुपए कमाए हैं तो GDP बरावर GNP हो जाता है यानि कि सकल राष्ठी उत्पाद बरावर सकल घरेलू उत्पाद हो जाता है आईए इसको मैं अपनी बासा में समझाओं मैंने क्या बताया कि भारत देश के देश का नागरिक है भारत में काम कर रहा है यह भारत देश का नागरिक है यहां पर अब यह दो तो भारत देश के नागरिक है यहां पर ही काम कर रहे हैं समझना बात को और दो जो नागरिक है भारत के यह हैं लेकिन कहा पर कर रहे हैं बिदेशों में काम कर रहे हैं अब क में क्या कर दिया जाता है सिर्फ भारतियों के द्वारा भारत देश में विदेशियों के द्वारा किया गया उत्पादन यहां पर नहीं जोड़ा जाएगा विदेशियों के द्वारा गर भारत में उत्पादन किया जा रहा है तो वो नहीं जोड़ा जाएगा क्योंकि यहां पर राष्ट की बात हो रही है वो अपना माल यहां पर उत्पादम करेंगे जो भी कमाई करेंगे वो अपने घर पर भेज देंगे तो यहां पर राष्ट से मतलब नहीं है राष्ट का मतलब जो भारत का यानि कि मैं हूँ मेरा एक लड़का है मेरी एक बिटिया है मेरी एक ब पापा मेरी मम्मी वो क्या करते हैं पापा अगर घर में काम करते हैं या पडूस में काम करते हैं या किसी अन्य राज में काम करते हैं या पिर किसी अन्य देश में काम करते हैं वो पैसा जो है मुझे घर पर लाकर रखेंगे अमीरिका में काम करते हो तो अमीरिका में छोड़ कर नहीं आएंगे या फिर मेरा लला है वो क्या करता है पाकिस्तान में काम करता है या सौधी अरब में काम करता है चीन में काम करता है तो वो चीन में पैसा दे के नहीं आएगा बल्कि कहां पर ले जाएगा वो भारत देश में लेके आएगा मेरे पास लेकर आएगा और मैं अगर राष्ट मानता हूँ तो मेरा लड़का है वो मुझे देगा अब बात करते हैं बढ़ उसकी मेरे घर में एक लड़का काम करता है जो मेरा नहीं है किसका है किसी और का यानि कि पाकिस्तान का है तो पाकिस्तान का लड़का मेरे घर पे काम करता है तो काम करेगा खुद का अपना स्वयम का अब राष्ट का लॉंड़ा भार काम करता है तो वो घर में ही देगा राष्ट का लड़का किसी दूसरे देश में काम करता है तो कहां पर देगा घर में देगा समझ गये तो अम्मीद है आपको सकल राष्टी उत्पाद यानि cross national product समझ में आ गया ह होगा एक वार रिंपीजन करवा देता हूँ सकलराष्टि उत्पाद क्या होता है भारत के बारत देश में कि जो हरएलू सीमा होती है उसमें देश के निभासियों और बेश के गेन निभासियों और दौरा किया आजाता है तो समझ में आ गया होगा मैंने बताया कि GnP यानि शखरगरी जो उत्पादने से भाइरत में किया गया बिदेशियों द्वारा क्या उत्पादन घटा दिया जाए या कमाई को घटा दिया जाए तो आपका GnP निकल कर सामने आ जाता है, किलियर हुआ, समझ में आया, और एक चीज़ अब समझना, मैंने भी बताया था कि मेरा लड़का अगर भार काम करता है, तो कितना रुपया कमाता है, पचास रुपय, और कोई बिदेश ही क्या करता है, मेरे घर में काम करता है, यहाँ पर, मुझसे जो आया रही है, वो क्या है 10 रुपय है, और भारत में बिदेशियों के दवारा जो कमाई हो रही है, वो भी 10 रुपय है, तो क्या हो जाएगा, GDP बरावर GNP होगा, अब बिदेशी आय की बात की जाए, तो इसमें तीन मदों को सामिल किया जाता है पहला होता है बिदेशी अनुदान यानि कि बिदेशी अनुदान होता है कोई देश है हमको क्या देता है हमको कुछ पैसा देता है तो इसमें क्या हो जाता है यह बिदेशी अनुदान होता है जैसे हम किस्ते लेते हैं, जैसे हमें जापान पैसे देता है, दूसरा जो होता है, ब्याज की अदाईगी, कोई देश है, हमें ब्याज देता है, या पिर हम किसी और को देते हैं, तो वो भी इसमें क्या किया जाता है, सामिल किया जाता है, निरी प्रेसर, ये क्या होता है, ज GNP जो होगा, GNP अधिक होगा, और GDP क्या होगा, कम होगा, मैं फिर से बता दूँ, बिदेशों से पैसा जो है, वो क्या है, वो कम आ रहा है, बिदेशों से पैसा कम आ रहा है, तो GNP क्या होगा, GNP क्या होगा, जादे होगा, और GDP क्या होगा, कम होगा, अगर बिदेशों से प् तो मेरे आपको GNP GDP और NDP के लिए हो गया होगा चलिए तो GNP यानि कि सकल राज्ची उत्पात की बात की जाए तो GNP किसी भी देश की आउकात यानि कि उसकी इस्थिति को बताता है कि उसकी अगर GNP क्या है GNP जो है बहुत अधिक है बहुत अधिक है तो क्या होता है उसकी इस बोला जाएगा तो जैसे की विक्सित अर्षिवस्ता होती है वो क्या होती है तकनीकी विकास के काड़ क्या करती है अपने उत्पाद की गुर्वत्ता बनाए रखने में क्या हो जाती है सफल होती है जिसके काड़ी उनका ची एनपी जीडीपी से क्या होता है जादे होता है य कहां कि जापान के फ्राइंड ये क्या करते हैं इनके मालकी गुडवत्ता जो होती है दमदार होते हैं यानि कि अच्छी होती है इस काड़ी ये क्या करते हैं जो दूसरे देश होते हैं वहाँ पर अपनी क्या कर पाते हैं अपना क्या कर पाते हैं अपनी यानि कि हमारा क्या क करेंगे हमको चाहिए सौनी का प्रोडक्ट या हमको चाहिए हुंड़ई की गाड़ी या फिर हमको चाहिए ट्वेटा की क्यों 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 कि वो अपनी गुर्वत्ता की काड़ क्या है यहां पर क्या कर पाया है अपना जलवा कायम करने में सफल हो पाया है क्यों कि कहा पाते हैं अब भारत देश की बाद ले लो भारत देश क्या जादत पर बना पाता है खुजली वाला कंबल होता है मां लीजिए जा पार काला काला कंबल देखा हो आप रात में ओड ले तो अगर आनंद के साथ अगर ओडते हैं तो आपके मुह में उसमें बाल होते हैं पता न तो बारत क्विजली वाला कंबल है बताना हम कैसे अपनी गुडबता को बनाया रख पाएंगे जब हम खुजली वाला कंबल मना पाते हैं लोग खुजली वाला कंबल गिप्ट में देते हैं समझना बात को या फिर कोई ऐसी जी तो हम अपनी विदेशों में अपनी जल्बा कैसे कायम रखता हैंगे अपनी गुडबता के काड़ बढ़िया बढ़िया माल बनाएंगे वो ज्यादा दिन तक चलेंगे अब चायना का मालक का जाता है चला तो साम तक और नहीं तो चान त नहीं होते हैं बड़िया बढ़िया विकासीत के मुकवली कैसी होती है उल्टी होती है तो हम तो बोकरी बेचाएंगे ऐसी चीज़ें बेच पाते हैं क्यों हम जब फोन बेचाएंगे तो उनसे टक्कर नहीं ले पाएंगे माल दीजिए घड़ी बेचाएंगे तो उनसे टक्कर नहीं ले पाएंगे माल दीजिए कोई और चीज बेचाएंगे हम टक्कर नहीं ले पाएंगे उनकी इस्तिती जो होती है माल की कुड़वत्ता थोड़ी कम होती है इसलिए हम अपनी पैट जो होती है अनुतिसों में नहीं बना पाते तो जी एनपी से आपके देश की बिदेशी सक्ति आपके माल की कुड़वत्ता तथा आपकी आई की मातरा के बारे में भी जानकारी मिल है कि लड़के का नाम जो है बहुत है नाम होता कैसे किसी को जूता मारने से नहीं होता है जूता माने से मतलब उसके काम से नाम होता है नहीं तो बदनाम होता है काम से उसका क्या होता है नाम होता है मेहनत कर रहा है लड़का बड़ी बड़ी चीज़ बना रहा है तो क्या हो बात को समझना है तो उसमे क्या है उसकी सकती पता चले क्योंगे चाहने बहुत है उसके लोग सपॉर्ट कने बहुत हैる ठीक है और आपके माल की ब्रभतमें पता चलती यूब कि आप बढ़िया माल बेशते हो तो पता चलता है यार लड़का या बहुत बढ़िया चीज देख रहा कर दी माल देता यार चपल देख तो कैसी देता यह दद साल तक हम तोड़ने बात है समझे बात को तो इसते कुड़वत्ता की चांदकारी मिलती है अगर आपका जी एन चीजे माल लीजे भारत देख से बहुत ज्यादा माल खरीदेंगे तो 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 बहुत ज तक है रुपया जो हो जाएगा मजबूत हो जाएगा ठीक है तो सबसे पहले आई एम अप जो थे हमारे आई एम है मैंनी अंतराज की मुद्रा कोच ने उनीस सो अठानुव में अलग लग देशों के रहन सेहन को किस से के दौरा निकाला था किस से निराड किया था जी एन पी से निराड किया था और यह है किसी विदेश की सकल राष्टी आए यानि की जी एन पी को देश के अंदर मुद्रा की सक्ती के आदार पर भी निकाला जाता है यानि की आपका जी एन पी बहुत अधिक है तो आपकी जो मुद्रा की पावर है उससे पता चल जाता है कि उसकी क साथ च्छा काथ तारा है तो आप भूख यह मरेंगे यह आपका जीवन का ठीका ठीक है तो इस तरह की चीज़ें जो होती है GNP पता लग जाती है ठीक है शुआ है ना चलिए नेट्स देखते हैं निवल राष्टी उत्पाद निवल राष्टी उत्पाद मैंने बताया था निवल आ जाता है तो आपको कुछ नहीं करना है मुलेरास अटा देना है सुद्ध आ जाता है तो कुछ नहीं करना है आपको मूल लेरास गटा देना है निबल, सकल, घरेलू उत्पाद में से क्या करेंगे मूल लेरास गटा देंगे तो निबल निकल आएगा राष्टी उत्पाद में से मूल लेरास गटा देंगे तो निबल निकल आएगा आपको जब राष्टी सकल राष्टी उत्पाद में से उत्पादन तता उपवोक के गाड़ मसीनों तता पूंजी में जो गिरावट आती है तो उसको क्या कहा जाता है आपका नेवल राष्टी उत्पाद कहा जाता है में फिर से बता दू वही कोई जादा चीज़ है नहीं है राज्टी उत्पाद में से क्या कर दो आप मुल रास आया है जैसे आपने कहीं पर कोई काम कर रहा है तो आपको इलाज की कई भी जरूत पड़ती है या भी कभी रास्ते मुग प्यास लगाती है तो उस पर खर्च हो तो जो राष्ट्र सकलْ घरेल उतपाद होता है तो भारत है भारत में देश के निवासी और गेर निवासीओं के द्वारा किया गया अंति सेवा और बस्तुatoon के उत्पादन के मूलिको हम क्या कह देते हैं सकलниц वारो सकल घरेल उतपाद में से मूल लेहरत सगखा दिया यानि कि चाहें वो देश के अंदर कर रहे हैं यानि कि भारत में कर रहे हैं चाहें पिर वो किसी अन्य देश में कर रहे हैं महां से जब वो माल कमा कर लाते हैं उसको जोड़ दिया जाता है और भारत के द्वारा किया गया उत्पादन को भी जोड़ दिया जाता है तो उसको ह क्या कहा देते हैं उसको हम सकल राष्टी उत्पाद कहते हैं और सकल राष्टी उत्पाद में से क्या कर दिया जाए सकल राष्टी उत्पाद में से मूल रास को गटा दिया था तो निवल राष्टी उत्पाद निकल कर सामने आ जाता है निवल या सुद्ध जो भी आप कहना वहीं सुद्ध गरेल उत्पाद जी एंडेपी सकल गरेल उत्पाद में से जब उत्पादन में प्रियुक्त मसीनों और पूंजी की खेसाबट को घरता दिया जासा सुद्ध गरेल उत्पाद का जाता है जिसमें आपका सुद्ध गरेल उत्पाद बराबर सकल गरेल है ہے भी सामिल की जाती है सकल रास्ट्री उतपाद बरावर सकल घरहर nowadays you पाद पिलस इडेसों से अरजित बिसद आय को राश्ट्री उतपाद में मैंने आपको घया वत है सकल राश्ञी उतपाद में से जब माइनिस करते है मुह लेरासटों उसको कहते है तो तो सकल राष्ट्री उत्पाद से जब उत्पादन में प्रियोक मसीनों पूजा की पूजी की गिसाबट को घटा दिया जाता है तो सुद्राष्ट्री उत्पाद प्राप्त हो जाता है तो सुद्राष्ट्री उत्पाद बरावर सकल राष्ट्री उत्पाद माइनस मुले रा होगा अब हम थोड़ा से साधन लागत क्या होती है और कारक लागत क्या होती मैं आपको बता भी चुका हूँ साधन लागत क्या होता क्योंकि मैंने आपको बताए भी था साधन लागत पर GDP कारक लागत पर GDP या पर बाजार मुली पर GDP उटको मैंने आपको क्लिए कहता है पर स्थ्प्रा सा और एक्स्टा स्थुड़ा समझा दयता हूँ किसी उतपाद के उतपादं में उतपादन करता हो कारक um के जितने कारक के लिए ना लागत हैं मैं ने दस ऐसे थैले बनाये हैं तो उस दस थैले ने में कितनी लागत आई सौर पे आई तो इसको हम क्या कहेंगे साधन लागत कहेंगे समझ रहे ना इसमें थोड़ा कपड़ा आया थोड़ा जागा आया थोड़ी सी मसीन की सिलाई लगी तो इस तरह की चीज़े हम क्या कहेंगे इसको साधन लागत कहेंगे वहाई बाजार मूल या मार्केट कोश्ट जाता बाजार मूली निकल कर आ जाता है तो जो उत्पाद होता है वही इसी मूली पर क्या होता है फैक्टरी छोड़ता है इसको फैक्टरी कोश्ट भी कह देते हैं तो अगर साधन अगर लागत मूली पर सरकार सब्सिडी दे दीती है तो बाजार मूली जो होता है लागत मू कितनी आई है इस पर सो रुपए साधन की लागत आई है यह कारक लागत इतकी कितनी सो रुपए है दस बनाने में वहीं इस पर क्या करते है सबसेड़ी देती है सरकार दस रुपए की सबसेड़ी और देती है तो सो रुपए में तो यह बनकर तयार ही हुआ है लेकिन उल्टा बाजार मूल होता है वो क्या होता है कम हो जाता है अगर इसमें टेक्स लगा दिये जाएं तो साधन लागत क्या होता है कम होता है और बाजार मूल क्या होता है अधिक हो जाएगा आपका 110 रुपे हो जाएगा । समझ में आ गया होगा साधन लागत, कुछ भी बनने में यह घड़ी है, फोड़ी पिलास्टिक गुए, थोड़ा सेल हुआ, थोड़ा सा और बनने में कितना रुपे लागा, आपका दस रुपे की अमाली यह घड़ी बनका तयार हो जाती है, इसको कहेंगे साधन लागत पर, अब इसमें टेक्स ल जालू मूली के बारे में थोड़ी जांके लिए दें, constant price और current price तो इस्तिर मूली क्या होता उसको समझते हैं, इस्तिर मूली है किसी उत्पाद का, पहले से किसी बर्स के इस्तर पर विक्री मूली होता है, जैसे कि भारते में बर्स 2011 वारे को, इस्तिर मूली को क्या माना गया ह इसको हमें ऐसे भी कह सकते हैं कि जब बर्तमान की जो इस्तिती चल रही है, बर्तमान में उत्पादित बस्तू का मूली पीछे के किसी बर्स के बर्स पर निकालते हैं, तो उसका इस्तिर मूली पर मूली कहलाता है, तो अगर और भी इसके बारे में बात की जाए, तो यह मुद्रा स्पीती को क्या कर देता है मुद्रा स्पीती को भी इस्थिर्मान लिया जाता है तिके इस्थिर्मान लिया जाता है अंकल की जो पेट है जम 2000 बारे में वो ऐसे लगाrete है एक दम सुंदरysis influences रोगा करते थे लेकिन वो आज भी अपने आपको कैसा समझते हैं उनका पेट जो है वो ऐसा हो गया लेकिन वो आज भी क्या करें महगाई की काड़ उनका जो साइज है वो बढ़ गया है फूल गया है इनकी रेट जो है नका बढ़ गया लेकिन आज भी अपने आपको कैसा मापते हैं इस तरह का दि रहे हैं, 2011 बारे के इस्तिर मुल्य को लगा रहे हैं, तो बरतमान में जो भी इसका रेट है, यानि कि जो भी महगाई के काड़ इसके रेट होना चाहिए, वो नहीं लगा कर क्या कर रहे हैं, हम पुराने यानि कि 2011 बारे के आधर पर इसका रेट लगा रहे हैं, यानि कि 2008 साल म हम उसको सूनी माल लेते हैं यानि कि उसको हम इस्थिर माल लेते हैं इसका सीधात्व मतलब इसमें कितनी भी महगाई बढ़ी हो हमें उससे मतलब नहीं हम आज भी इसको कितने में खरीदेंगे इसको हम दस रुपे में खरीदना चाहेंगे इसको हम दस रुपे में खरीदना ठीक है या फिर मान लीजिए कोई और चीज मान लीजिए मान लीजिए ये दवा है दवा बरतमान में इसकी जो कीमत है वो है आपका 28 रुपए है इसका पूरा 2021 बीस इकिस में लेकिन हम इसका इस्तिर मूल के आधार पर हम क्या निकाल रहे हैं इसका मूल निकालने के आधार हम क्या कर रहे हैं इसको 2011 वारे के आदार पर निकालेंगे तो इसकी कीमत कितने लगा रहे हैं हम सिर्फ औशिर दस रुपए लगा रहे हैं तो इस द्यों दस रुपए लगाएंगे इसको हम क्या क्या कहेंगे स्थिर मूल पर बस्तू, का मुल्य, दूसरा देखते हैं, चालू मुल्य देखते हैं, किसी भी उत्पाद पर जो अधित्तम विक्री मुल्य यानि की MRP छपा हुआ होता है, उसको हम चालू मुल्य कहते हैं, अगर किताबी वासा में समझें, तो किसी उत्पाद का चालू मुल्य, उसके इस्तिर मुल्य पर आधार बर्स से अब तक की कुल मुद्रा इस्तीती याता है महगाई को चोड़ कर निकाला जाता है मैंने क्या बताया ये मान लीजिए 2011 बारे के अनुसार इसकी कीमत जो है दस रुपए है लेकिन आज बरतमान का समय जो है 21 का समय चल रहा है तो हम क्या करेंगे इस पर जो कहेंगे MRP तो उसको हम क्या कहेंगे उसको कहेंगे maximum retail price यानि की उसे इस पर कितना लिखा हो अट्थाइस रुपए से जादा नहीं दिया जा सकता इसको ठीक है कैसे मैं फिर से बता तो जो इस तर मूलता उसको क्या कर दिया 10 रुपए वाली ये दबा है 2011 वारे के साब से हम इसको दे दी अगर इस तिर्फ मूली पर देंगे लेकिन हम किया रहे के नहीं चालू मूली पर देंगे तो इस पर कितरा चपाए 28 रुपए चपाए महगाई को हमने जोड दिया तो कितनी हुई इसमें 8 रुपए की महगाई को जोड जार कर हमने सारा setup निकाल नुकूल के पर लिए तो यह कितनी पढ़ी 8 रुपए की तो इसमें क्या किया है 2021 बारे से जितनी भी महगाई बढ़ी है यानि कि जितना भी मूली बढ़ा है वो हमने क्या कर लिया? आधार वर्स में जोड दिया और यहाँ पर हमने एक नया मूली बना दिया जिसको कहेंगे चालू लो इतना क्यों नहों लेकिन माना वो ऐसा ही जाएगा समझने बात को चलिए क्लियर करते हैं क्योंकि यहाँ पर यह आपको दिखा सकता हूं में कि दो 1970 में आपकी कॉफी जो थी पॉइंट 25 डॉलर की थी यानि कि 25 सेंट की बोल सकते हैं 1980 में 45 सेंट की हो गई कि दो एक डॉलर मतलब सकतर रुपे कर लो तो दो डॉलर मतलब एक सुचालिस रुपे कॉफी है समझने बात को और यह क्या मानना चाह रहे हैं वह कहारा आपकीदम नहीं हम तो 1970 का डेट लेके चलेंगे तो अगर 1970 का अज भी माना जाए 2020 किस में तो कितना माना जाएगा तो क 25यानि कि सतर का 25 परेट मौटा मौटी हम मान सकते हैं मौटा मौटी कितना मान सकते हैं हम मान सकते हैं उसको 70 रूपय मान सकते हैं समझजबाद को कितर 네 सतर रुपई आज भी लेकिन फिर भी उसके मुकादले फिर भी सही है चलिए आगे बात करते हैं अम्मिद है इस्तर मूल और चालू मूल समझ में आगया होगा इस्तर मूल होता है जिस पर महगाई का असर जो है सूनी देखाते हैं कोई महगाई नहीं मानते हैं तो इस्तर मू इस तरह से लागत के आधर पर GDP को दो तरह से निकाला जाता है एक तो होता है साधन लागत पर GDP और दूसरा होता है बाजार लागत पर GDP अगर साधन लागत पर GDP निकाली जाती है तो वो क्या होती है कम निकल कर आती है क्योंकि मान लीजिए यह मान लीजिए मैंने अभी बताय पर अगर GDP निकाले हैं तो टेक्स चोड़तों तो माली जी बारे रुपे का हो जाते हैं तो इसी तरह से जो राष्ट याए होती है यानि कि नेसमें इसको भी दो पिरकार से लिया जाता है यानि कि राष्ट याए चालू मूल तथा इस्तिर मूल पर यानि कि GDP जो होती है साधन लागत पर और दूसरा जो होता है बाजार लागत पर ठीक है लेकिन राष्ट याए जो निकाले जाती है राष्ट याए चालू मूल तथा इस्ति इसके साथ लिखा हुए आपको देखने को मिल जाएगा कि राष्ठ यहाँ इस्थिर मूली पर और राष्ट यह चाली मूली पर आप यह बात और है यह बात हो रहे हैं जब आर्थिक समिक्षा की जाती है तो बित मंत्राले देश की आये संबंदी जो आंकड़े होती है वो बाजार लागत और चालू मूल के आंकड़े भी प्रुस्तुत करता है यानि कि हम लोगों को दिखाता है तो आपको समझ में आ गया होगा कि GDP को दो त का ली जाए तो मेगाई को सुनी मान लेंगे तो इस्तिर मूल पर क्या होगी कम होगी और अगर बाजार मूल पर निकाली जाए तो वो क्या होगी जादे होगी और बाजार मूल पर कौन निकालता है तो इस्तिर मूल पर जो राष्टिया निकालते हैं वो कौन निकालते हैं आपको अम्मिद है आपको दिमाग में फूटो कपी हो चपा हूगा चलिए आगे बढ़ते हैं अब समस्य से राष्टियाई को थोड़ा सा देख लेते हैं साधन लागत पर राष्टियाई को भी थोड़ा सा बता दू मैंने पीछे बता दे लेकिन हलका सा यहाँ पर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं बाजार मुल्पर राष्टियाई इस्तिर मुल्पर राष्टियाई ठीक है आईए देखते हैं साधन लागत पर राष्टी आई देख लेते हैं भारत में साधन लागत या कारक लागत या फेटर कोष्ट पर सुद्ध राष्टी उत्पाद यानि कि NNP को राष्टी आई कहते हैं दूसरा देखते हैं बाजार मुल पर राष्टी आई राष्टी आई क को निकालने के लिए बाजार मुलपर प्राप्त सुद्र राष्टी उत्पाद में से अपर्तच कर को गता दिया जाता है तो और सबसेड़ी को क्या कर दिया था है जोड़ दिया जाता है ने तीसरा देखते हैं इस तुर मुलपर राष्टी आए की करना करने के लिए इस तु पर देश की बारे में आए थी जैसे कि आपका GDP NNP ठीक है NDP और GNP इसके बारे में आपको टेटेलिम्ट बता चुका हूँ तो यह क्या थी राश्टिस्तर की आई त्यूंग आ पने क्या बताया कि आप लोगों को मैंने राश्टिस्तर की आई के बारे में जानकारी दे दिय हैं तो जिस तरह से देश की आये के कई प्रकार थे उसी तरह से पैसा होता है मतलब पैसा होता है मतलब यह पैसा कमाते हैं मुhn आय होती है यानि कि कुछ भी काम करते हैं उसके बजले के समू को मिलने वाली मजदूरी या कहने बेतन या कहने तनखा या किराया या फिर सेलरी या फिर ब्याज या फिर लाव जो आप कहना चाहें कह सकते हैं इन सबी के रूप में जो पैसा मिलता है या कहने जो धन मिलता है या कहने जो रुपया मिलता है या कहने जो मनी मिलता है उसको हम क्या कह देते हैं आए कह देते हैं दो सब्सक्राइब किसी ब्यक्ति या ब्यक्ति की समुझे को मिलने वाली मजदूरी या बेतन को मजदूरी या बेतन की रूप में मिलने वाला पैसा उस ब्यक्ति की आए या कहें उस ब्यक्ति की इंकम होती है अब भाई इंकम के र मकान में रहने वाला को बैकती है और किसी मकान मालिक को रुपया देता है तो किराय के रूप में उसकी इंकम होती है बात को समझे रहा है किसके रूप में दे रहा है पैसे रूपय की रूप में दे रहा है मान लिजिए मैंने किसी को किराय पे मतलब ब्याज पर रूपय दे सकते हैं जो आपको अच्छा लगे आप समझ सकते हैं तो मैंने क्या बता है I मैं कुछ करनती है घर है को चल जाते हैं तो एक तरह से मेरा बाया हो गया हूं साठ साल से उपर गया हूं तो मपन भ know भी मिलती है इस तरह की जो है यह सारी आय में ही आती हैं तो अगर एक गम साधर सब्दों में समझें तो किसी भी ब्यक्ति को मिलने वाला हर पिरकार का धन चाहे कोई सा भी पिरकार हो धन की रूप में क्या मिलता है उसको जो भी पैसा है रूपया मिलता है वो क्या कहलाता है उस ब्यक्ति की आय कहला इनकम क्या होता है, तो किसी भी देश या कर राश्ठ के अंदर रहने वाले बैक्ती को, मैं फिर से बता दू किसी देश या राश्ठ के लोगों तक पहुंचने वाली आय को क्या कहते है, यानि कि मैं एक देश में रहता हूं जिसका नम भारत है और मुझे जो पैसा मिलता है, वो मेरी आय हो जाती है तो इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं किसी भी देश वासी या देश के नागरिक को मिलने वाला आय को हम ब्यक्तिगत आय कहते हैं क्योंकि ब्यक्तिगत मिलना स्वैम का है में किसी दूसरे को देने जाने बाला नहीं हूँ उस पैसे को मैं अपने चाहने वाले, यानि कि मेरे माता, पिता, भाई, बहन, मेरी गल्फ्रेंड, मेरी बीबी, इन सब को भी मैं खर्चे के रूप में दे सकता हूँ, तो लेकिन वो रहेगा मेरा ब्यक्तिगत, मेरी मर्जी की बिना, वो मुझसे कोई ले नहीं सकता, ठीक है तो आप ब्यक्तिगत आय को निकालने की जो बहुत बड़े-बड़े फॉर्मूले की जरूद पड़ती है, लेकिन वो यहाँ पर चरूदत नहीं पड़ेगी, मैं आपको बिल्कुछ साधरा बात से हम समझा दूँगा, एन आई जो होती है, यानि कि जो राश्टिया होती ह है, वो NNP होती है, और NNP क्या होती है, नेवल, यानि कि सुरी, नेट नेशनल प्रोड़क्ट, यानि कि सुद्ध राश्टी उत्पाद, तो सुद्ध राश्टी उत्पाद होता क्या था, मैंने बताया था, GDP, GDP में से आप क्या कर देते हैं, बिदेशियों द्वारा भारत में किया गया उत्पादन को घटा देंगे तो आपका क्या निकलाएगा एन एन पी निकलाएगा या हमें ऐसे भी कह सकते हैं कि भारत देश में भारती नागरिकों के द्वारा किया जाने वाला उत्पादन और भारती नागरिकों के द्वारा बिदेशों से की जाने वाली कमा को देते हैं तो आपका क्या निकलाता है निकलाता है वही राष्ठी आये होती है यानि कि भारत देश की आये वही होगी तो राष्ठी आये में क्या जोड़ दिया है तो हमारा क्या निकलाता है यह ब्यक्तिगत आये निकलाते हो तो जोड़ क्या देते हैं आपका पैंसन आ ज है। बात को समझिए न? उसको पैसा हमें देना ही देना पड़ेगा. समझना बात को? इस मेंसे घटा है या रहत है तर आपकी बेक्टीकत कि रूप में क्या निकलाती है वो आये निकलाती है तो इस तरह से जितनी रासी का जो अनुमान लगाए जाता है उस रासी को उस जन्संक्या से क्या कर दिया जाता है भाग दे दिया जाता है उसके बाद आपकी क्या निकलाती है प्रत्य व्यक्ति आये निकलाती है ठीक है अब कोई पच्चीस जार कमाता है कोई दस जार कमाता है कोई दस जार कोई 16 जार कोई एक चीज समझना विक चीज़ अनके कितना लोग कमा रहे हैं यह कोई पच्ची सब्सक्राइब हमने 5 का बाग दे दिये 16,400 आ गया तो हमने किया सब का अनुमान लागा दिया कि यो 5 यो है प्ता क्यों कितना रुपय कमाते है 16,400 16,400 लेकिन एसा नहीं है बल्गी यह कितना कमाते है यह कोई पच्छेश जार और kul 10 कोई 16 को इस तो इस एक चीश समझे न यहां यहां से क्या नहीं निकल किया रहा है बास्तिविकाय के बारे में हमें जानकारी नहीं नहीं निकल के सामने आती है तो इसका पता कैसे लगाते है यानि कि व्यक्तिकाताय तो चलो पता से लगए कि इतने लोगों को यह मिल रहा है लेकिन बास्तिविकाय कैसे पता देलेगी त तो उसकी यहां पर कोई जानकारी नहीं मिलती है, तो आए समझते हैं, बास्ट्विक आय को भी थोड़ा से देख लेते हैं, उसको भी समझेंगे, ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, व्याय योगिया, डिस्पोजल पर्सनल इंकम, यानि कि आपको मैंने बताय था, व्यक्तिक कर होते हैं, उनको घटाते हैं, और जो आय वच्टी है, उसको व्याय योगिया कहते हैं, प्रित्यचकर में आपका क्या आ जाता है, प्रित्यचकर, आय कर, व्याय कर, और व्याय कर, यह आपके प्रित्यचकर होते हैं, मैं फिर से बता दू, व्यक्तिगत, व्याय योगिया और वह था और ये टेक्स है कुछ देना होता है तो बहुत को हो जाती है मतलब अब 19,000 को मैं क्या कर सकता हूँ खर्च कर सकता हूँ बात को समझ में आया चली फिर से बोलता हूँ मैंने क्या बता है व्यक्तिगत व्याय योग्याए यानि कि इसको निकालने के लिए जो ब्यक्तिगत आये होती है यानि कि मेरी परसनल निगों कितनी मिल रही है यह 20,000 रुपे मिल रही है तो ब्यक्तिगत आये मैं से सभी जो प्रतेचकर होते हैं उनको घटा देते हैं तो जो आये बचती है उसको क्या कहते हैं व्याय योग्याए कहते जैने कि माली जें उन्यस बीस जार मिली उसमें एक हजार या दो जार रुपय मेरा टैक्स के रूप में चला तो कितनी बची अठारे जार रुपय पे पेची अब मैं इसको खर्च कर सकता हूँ व्यायोक के बाद के बात हो रही है, ठीक है, ये ब्यक्ति, या करें ब्यक्तियों के समु की ये वह आय होती है, जिसको वह कहींirect पर खर्Ч कर सकता अपनी मर्जी से, मालिजी कोई समों है, उसको एक text निकालने के बाद मालिजी रुपै बचा, उसको कहीं पर भी जाकर खर्च कर सकता है, कि लियर हुआ, इसके अलावा कुछ और भी मद हैं जो इसमें से क्या की जाती है गटाई जाती है जैसे कि व्यक्ति गताई है उसमें से क्या कर दी जाती है गटा दी जाती है तो आपका व्याई हो गया निकलाता है तो किसी व्यक्ति की दोरा जमा की गई बीमा की रासी यानि कि उसने कुछ पॉलिसी ले रखी है तो वो क्या करेगा आपका व्यक्ति गताय में से क्या करेगा घटाएगा तब आपकी वो क्या निकलेगी आपका व्याय योग्या यानि कि अगर वो उसने पॉलिसी ले रखी है तो उसका दो या तीन जार या एक हजार रुपे उसका मंतली जाना ही जान बेक्ति द्वारा किया जाने वाला कोई बंदा कैए मौटे संबंधी वुकतान अब भाया यह क्या हुता है माली जी हमने कहीं कोई मैंने लॉन लेने के बाद हमने क्या किया अपना किसी चीज़ को हमने क्या कर दिया है गिर भी रख दिया है बात को समझना गिर भी रख दिया दो गिर भी रखने की रूप में हम क्या करते हैं उसको पैसे देते हैं तो वो हमारा क्या हो जाएगा बंद क्या उसको छुड़ाने के लिए हम क्या करते हैं पैसे देते हैं तो वो हमें देना ही देना पड़ेगा समझ सकता है आपने किसी पैंसन को उसमें जमाना ही करते हैं हो सकता है आपने किसी कोई मौटे या वंदक नहीं उससे समझती को आपको बुगता नहीं करना होता है यह हो सकता है अगर बीमा पॉलिटी ले रखिए तो उसका देना ही देना पड़ेगा कोई पैंसन को उसमें जमा कर हो आपने समझने बात को तो आपको ये नहीं देना पड़ेगा तो सिंपल सा है अगर आपको बीमा नहीं करवाया आपने कोई बंदक अंदक वाली आपकी कहानी नहीं है कोई पैंसर को उसमें जमान नहीं करते हैं तो सिंपल सा है जो आपको सेल्दी मिलती है दस जार बीस जा ना, मैंने क्या बताया जो बेयोग याए होती है वखिसी भी आर्थिवर्षता को प्रभावच करने वाला मैयद पूर कारक माना जाता है, क्यासे माना जाता है क्योंकि हमारे तो अब 19,000 को हम कहीने की खर्च कर सकते हैं उसको हम 19,000 रुपे बचा पचुकि हम एक लाग नब्बे जार कर सकते हो से हम चोटा मटा को बिजनेस कर सकते हैं या पिर अर्थ विवस्ता में उसका माली जी हम कोई गाड़ी करी क्या लाएंगे और जोड़ जार के हम कोई गारी प्रमाली चेतना होकि हुआ कोई और प्रॉक हम क्या क Cay डा 1 पर करता हूं है या फिर वृफके मेरा अध्यो शर्कारी के अलावा क्वर है उनका ठीक है उसको Venis remix के लिट खरकर वो किल आय को हम नीजी आए कहते हैं कुछ भी हो सकता है आप कहीं समोचे बैशते हैं कोई बड़ा आप का इध्योग हो एक ट्रिय है ठीक है समझना मातको सरकार से आप किराम आप नहीं करते हैं पर आ Bennu नीजी स्वयम का ब्यापर करते हैं यहां पर मैंने फॉर्मूला अगर आप लिखना चाहते हैं तो यहां पर लिख सकते हैं यह सब में मैंने फॉर्मूला दिये थे यह इस तरह से ठीक है तो नीजी चेत्र गरेलू यह फ़लाने डिम कर तमाम चीज़ें लिखना चाहते हैं प में जन्संक्या भाग देने पर क्या होता है प्रत्य व्यक्ति आई निकलाती है मैंने क्या बताया जो एननपी है फेक्टर कॉस्ट पर यानि की कारक लागत पर कारक लागत पर राष्ट याए को जब हम निकालते हैं तो उसको निकालने के बात क्या करते हैं उसमें जन्संक्य का भाग देते हैं मान लीजिए जो फेक्टर को पर क्या है एनन पी आपकी निकली है वो कितनी है ब्यासी हजार है तो उसमें क्या करेंगे पांच लोग है पांच लोगों का भाग देदेंगे तो क्या निकल करा जाती है आपकी प्रत्वियक्ति आया करा जाती है ठीक है इसके लाव क्या होते हैं, इसको समधें? इससे किसी भी देश के अंदर के जीवन सतर का अनमान लगाए जा सकता क्योंकि हम यह देखेंगे यार अजला होरत है, तो उसके पता चल रहा है, यार момент में पैसे कमाते हैं और खाते पीते हैं समझ रहें अब यह चीज लगे को पच्छेस जार को दस जार को इस लेगे फिर भी क्या करना है एक आइडिया लग रहा है नहीं कि एकोनमी में यानि कि अर्थ विवस्ता में क्या है या कहें आपके जो राष्टे उसमें क्या है पैसे लोग कमा रहें और अच्छा खासा खाते पीते होंगे ठीक है दूसरा देखते हैं इसका प्रियोग किसी देश की किसी अन्य देश की संपत्ति की तुलना करने के रूप में भी किया जाता जैसे कि माली जी हमारी जो है ए एननपी के आधार पर हमने क्या निकाली पर तो कितनी निकली सोले जार पांसो चार्सो निकली तो हम क्या करेंगे चीन से तुलना करने को देखेंगे चीन की कितनी है हो सकता चीन की हम से जादे हैं हो सकता पाकिस्तान की हमसे कम है हो सकता भूटान की हमसे कम है तो हम देखेंगे यार सोले जार हमारी है तो हम पाकिस्तान की चेक करेंगे और जार चीन की देखेंगे और या वहां की चोविस जार रहा है अमिर्पा की देखेंगे रहे हैं वहां की तो नव्ले बल्ले में यहां पर यहांपर क्या है है फिर सकता बने जा रहा है इस तरह से तो यह क्या चीज़ समझ में आ रही ना कि वहाँ पर यार आनंदी आनंद ले रहा है क्लियर हुआ ना तो भारत की कितने हैं डॉलर में हाँ पर है जैसे कि दो हजार एक 288 ऐसे यह पिर इंडोनेसिया फिर इस तरह सोथी है चाइना का क्या है दसजार तो आप अंदा लगा सकते हैं यार बढ़ा यार आंन्ते में चीवन करता है तो यह पता चल जाता है तुल्ना करने में भी अगर हम करते हैं अमेरिकाज से तुलना करते हैं तो तो देखेंगे य प्रतिफीघ्टि आये हो जाती है कि माली जी हमने 2021 के आधर पर हमने क्या कर ले राष्टिया देंक लिए उस में गारलें stri तो बास्तिक प्रतिव्यक्ति आये निकल कर सामने आ जाती है ठीक है समझ रहा है मान लिजिए बर्तमान में जो किसी भी चीज का जो मूल लिब अगयरा है वो कितना है कि मान लिजिए इसका दस रुपए है बर्तमान में लेकिन दूजर बारे गया रहा है कि असाब से कितना मा साथ दौनों को जोड़ लें उसमें बाग दे तो हमारी क्या निकलाएंगी प्रतिव्यक्ति आहे निकलाएगी वो भी पास्तिक वाली कब इसतिर मुली पर राष्ट यह का आकलन करने के बाद मैंने बताया था इसतनानी पर निकालेंगे तो क्या निकलेगा है जुए है चली देखते हैं राष्ट्याय को मापने की कुछ कमियां कुछ सिमाएं ओर कुछ Agent से ज़ोड़े हुँ है तो आइए समझते हैं क्लिए करते हैं तो राष्ट्याय को मापते हुए कुछ कमियां हमें देखने को मिलती है या हम उन या हम सीमाइे भी कह सकते है के राश्टी हzen तो समझते है राश्टिजाएई में काले दन की बात की जाए तो लगबग 20- tongue 25% मानी जाती है, जो की काली अर्थ्वभस्ता के रूप में काम करती है is कुर्य रिकार्ड नहीं किया होता है राश्याय में black money यानि कि जो काला धन होता है आप लोगों पता है जो गदार लोग होते हैं जो गटिया लोग होते हैं जो नेता होते हैं बड़े बड़े जो च्योर होते हैं वो क्या करते हैं उनकी पार बहुत सारा पैसा होता है जिसकी जानकारी सरकार को नहीं होती ह कालाधन का मतलब क्या होता है कालाधन ऐसा होता है जो गयर कानुनी रूप से कमाया गया हो गबन करके कमाया गया हो जिसकी जानकारी किसको नहीं होती है सरकार को नहीं होती है और उस पर टैक्स नहीं दिया जाता है तो वो क्या होता है जब उस पर टैक्स ही नहीं दिया गया तो वी यमें वलता हूँ LOK DAUN का TIME चल रहा है मैंने ऐसा खाना खाया जो कुत्तोंने भी नहीं खाया होगा क्योंकि मैं खाना ना बनाना जानता नहीं था वारी खाया करता था तो अब थोड़ी और जी धिक्कत आती है ऐसा सा खना令 को को मिलता है जो कुट्ते भी नहीं कहाएं मेरे घर में कुट्ते भी नहीं खाते होगे ऐसा में खाने के बात कर रहा हूं मैं तो आप समझ रहा है मैं मेहनत कर रहा हूं जो in वक्त ब्यव्य् attends पाल्माः। उसके लिए मारी है है थे साप्न ब्रूस ओंप्र मने खर्म्राइब कि यह मुझा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करकम या नangel निए मैं के तो जह बागने है क्या होगा हुझ और दयुरुकों पर तो महaiserता हूं तो माल लीजिए वहाँ पर पहुंचते हुए क्या माल ल кино की पता है समेदे भादього को एक ही पता है और दवा वहाँ पर जैसी पान्चा मैंने का कि सब्सद्रेण चाहिए मुझे तब-ब्लैक-मनी वाल वहाँ पर खड़ा का हो जाता है वो कहता है कि बाई साब हमको देना तो दवा जो है उसका कीमत जो है मालेजिए इसकी टैबलेट जो पूरा है इसका एक पूरा इस्ट्रिप जो है वो मालेजिए कितना है 55. हों कि दो जार पर एंपत करें में आए यू कि कि में अहीं यहां जी तौह से उल्माख variesब हम्राइब स्था में चर्णिच्छ शुर्णाकरा तो जाहीं इसकी जाएंब कर दोच अइसकी तो कोई बात भी कैस नहीं तो पात भी ना बात को शम्झो वह क्या करना के पास पैसे का कोई लें देन तो उसके पास वह बिलेक मनिया तो उसे उसका को फारक ही नहीं पड़ता यह क्या करती है किृए का जो रिकॉर्ड नहीं करती है मतलब उससे यानि ब्लेक मनी से क्या हो रहा है माल लीजिए कहीं पर कोई उत्पादन हो रहा है तो अब सरकार को उसकी जानकारी तो है नहीं उत्पादन तो हो रहा है लेकिन सरकार उसको रिकॉर्ड नहीं कर रहे है इस तरह सी और भी कमी आ ज जाता है तो उनकी लेखा पर reject को ना जोड़कर क्या किया जाता है उनका दर्फ क्या कर लिए जाता एक यहां पर लगता है मालेजे सेहर में पूरी नहीं रहता हूं तो एक तो क्रेश चौराय सब्सक्राइब लगता है एक बड़े चौराय पर लगता है एक लगता ये लिकilippa का आनगा कितना तंबाई हुआ मतलब एक लाक रुपे परड़े का मैं क्या बेजता हूँ समोसे बेजता हूँ बात को समय नहीं लेकिन कहने को मैं क्या हूँ सिर्फ उसे समोसे बाला हूँ ने कह Öğle वान de मैं पंदरियवां रूपे कमाता हूं समोसे वाला हूं की सारा कसाराっぱ सबकुत समोसे वाला हूं किया हूए हूज हूए हूज योगिन कितना पंदरियलाःः illegal कमाता है यानि कि तेड़ करोड़ वो साल का कमा लेता है, बात को समझे हैं, तेड़ करोड़ वो क्या करता है, साल का कमा रहा है, बात को समझ पाए न, इस तरह से, अब मान लिजे मैं किसी छोटी सी काम पर मैं अलतलब घर में काम करता हूँ, और ऐसे तो जाने कितने उद्यों होंगे अब उनका तो कोई अनमान लगाएए उसके बाद भी उनका होऊ क्या चारा रहा उसका लैँ के तौकान है परचून की दुकान जिस opinon kय बोल सकते हैं किराना इस्टोर पे वो परड़े जो कमाई बगएरा करते हैं वो परड़े दो ती नजार का कर लेते हैं तो ऐसे करके छोटा सा है उसका कोई लिखापड़ी नहीं हो रहा है ऐसी लाखों दुकाने होंगी किसी राजी में लाखों हो सकता है ददस लाख दुकाने हो सकती है कि अब उनका कोई लिखा पड़ी तो हो नहीं रहा है कोई सरकार की उनमें नजर तो पड़ नहीं रही लेकिन वो क्या फिर भी कोते हैं उत्पादन तो कर रहे ना बेच रहे हैं पैसा कमा रहे हैं वो कहीं और लगा रहे हैं बात को समझो उसका सिर्फ और सिर्फ क्या लगा लि हुआ है उसका मौद्रिक मूल ही होगा लेकिन कभी कभी ऐसा नहीं होता है मैंने आपको बताया था कि किसी देश में किसी देश में भारत के निवासी जो होते हैं देश में और देश के बाहर क्या करते हैं उत्पादिन जब को करते हैं तो क्या कहलाता है एक तरह से राष्टि कि मुद्रिक मूलिक को हम क्या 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 देते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा जो उत्पादन हुआ लेकिन उसका क्या हुआ वो माजार तक नहीं पहुच पाया उसका मूलित जो था वो क्या हो गया हमने लिख तो लिया लेकिन बाजार तक पहुचा ही नहीं वो र इसी बाते 100 control हुए तो 100 में से 70 80 इंड्र कोंटर्ट जो है मार्केट में बेची दूआ लेकिन हुआ नहीं साथ सरकार ने तो अन्मान लगा लिया उसका मोद्रिक मूल और मेरे जैसे कैसे नहीं उसको थोड़ा समझते हैं मालीजिए मैं एक किसान हूँ बागवान लाल किसान हूँ मतलब अंदा मिस्तरा मेरा नाम है मैं खेती करता हूँ मेरा क्या हूँ मैं सो कुंटल गया हूँ का उत्पादन किया अब ये बाजार में चाकर बेचा नहीं गया लेकिन सरकार मैंने क्या कर लिया उसका एक अन्मान लगा कर उसका मुद्रिक मूल निका लिया समझना है मैंने क्या बताया ये बाजा मैं नहीं बेचा गया बलकि इसमें से क्या था जो सो कुंटल था सो कुंटल मैं से तीस कुंटल मैंने क्या कर लिया अपने जानवरों को खिला दिया ए एक गढ़ा भी है मेरा उस्वे में सवारी करता हूं तो उस्ते क्या हुआ थीस कुंटल में अपने जानवरों को खिला दिया एक साल में बाकी का कितना बचा सतर कुंटल में से 20 कुंटल मेरी दो बिटिया हैं 2 बिटिया के लिए 10 कुंटल है कि 10 कुंटल चोटी बाड़ी बाड़ी कीस को बहुत बहुत प्रेद का कर दिया है पचास कुंटल चला गया बात को समझना अब फचास कुंटल बचा सब्चा पचास कुंटल क्या शली अब अब के लो सब्सकों पाड़ेया चाहिए पेंटोन नहीं लबा लेते हैं आपके कं रूखा था तो ठीक अब समझो कितना रह गया, अब 10 कुंटल ही रह गया, तो 10 कुंटल हमने क्या किया, 10 कुंटल की पढ़िया ले ली, अब हम 10 कुंटल क्या कर दिया, 10 कुंटल बाजार हम बेच दिया, हमें कैस की जरूरत थी, थोड़े से सोचे के 10 कुंटल हम बेच बाज देंगे, तो थोड़ कुंटल खर्च हो गया 30 कुंटल हमने अपने घर पे रग लिया 10 कुंटल की पढ़िया ले ली और 10 क क्या कर सेर में बिज बेच दिया अब सौ में से 10 कुंटली गया ऐसे जाने कितने किसान होंगे जो क्या करते है अपना उसी से मतलब सारा अनाज कर लिया और गाउं में आपको पता हूँ जो गाउं के रहने बाले लोग होते हैं गाउं में आज भी क्या होता है जो अनाज बगएरा होता है उसको ही क्या करते हैं उससे ही खेतों में उससे ही दुकान से क्या मिल जाती है सोदा बगएरा म बना लिया और ऐसे करके मम्मी इसमें बढ़ देते थे जोली बना के ऐसे करके हमें दुकान पे जाता था तो मुझे उससे जो चाहिकी पत्ती लेनी होती थी या फिर कोई और चीज निए नी थी जब रिस्तेदारी में कोई जाता है तो पैसे ऐसे तो देते नहीं है तो लेकिन वह कभी वाजार तक नहीं पहुंचते समझ आया चलिए नेक्स समझते हैं कर और राष्ट्याय के बारे में बात कर लेते हैं कर यानि कि टेक्स एंड नेशनल इंकम तो प्रतेश्चिकर के बारे में थोड़ी सी जानका लेते हैं तो राष्ट्याय को प्रतेश्चिकर में राष्ट्याय में प्रतेश्चिकर जोड़ा जाता है या नहीं जोड़ा जाता है तो क्यों जोड़ा जाता है अगर नहीं जोड़ा जाता है तो क्यों नहीं जोड़ा जाता है इस तरह से मैं यहां पर चीज़ें क्लियर करने बारा हूं सबसे पहले बात का से प्रिटेच कर रहा है तो सरकार को कोई भी व्यक्ति अपनी आय के रूप में क्या करता है एक हिस्सा क्या करता है अदा करता है या सरकार को देता है किसके रूप में कर के रूप में देता है मैंने क्या बताया सरकार को कोई भी व्यक्ति अपनी आय से एक हिस्सा अदा करता है इसलिए है कर क्या होता है राष्ट क्याय में जो प्रत्यच्चार होता है ईसको जूडा जाता है क्योंकि फ्रत्यक्च फ्रत्यच कन्तल सामने खड़े होकर या प्रिकटblowing मैं आप को क्या करता हूँ आगर आपको टेक्स देना है तो मैं आपको प्रिकट उक्या निए प्रत्यच है और मुझ्से ही लिया जारा है तो हम ने क्या किया चिए इस तरह से आपको टैक्स दिया तो उसको क्या किया जाता है जा जाता है जिसको हम इंकम टैक्स करते हैं संक्ट रमसलम कोई मान ली जियो कोई संस्टा है उस पर टैक्स या कर लगाए जा रहा है तो उसी संस्ता से ही बसूल किया जाएगा यह थो और डार्फ टैक्स तो समझ आए डारेक्स यानि कि जो ए राष्ठी आय में या नेशनल इंकम में जूड़े जाते हैं ठीक है पर उच्छे अपर्टेच कर देख लेते हैं तो अपर्टेच कर की इवर बात की जाए तो इसको राष्ट्याय में नहीं जोड़ा जाता क्योंकि अगर इसको हम राष्ट्याय में जोड़ते हैं तो इससे क्या होता है दो बा किस से जाता है तो उसको हम क्या करते हैं हम नहीं जोड़ते हैं किसमे तो सीदी मतलब कर्ज होते हैं लेते हैं ठीक है चलिए चूट की बारे में बात कर लेते हैं चूट होती है वो राष्ट्याय में जोड़ी जाती है कि नहीं जोड़ी जाती है अगर जोड़ी जाती है तो क्यों जोड़ी जाती है और नहीं जोड़ी जाती है आईये समझते हैं तो इन छूटों को क्या किया जाता है जूढा जाता है अब चलिए क्योण जोडा जाता है आईए समझते हैं मान लिजी about अहिति हमने क्या किया यह अपनी दुकान पर क्या करते में इडिया ती क्या कि क्या की यह with say सब्सक्राइब देख कर देख करें पागल हो गया वह ज़िए निर्मार किया है निर्मार करने के बाद इसकी जो कीमत जो है वो कितनी है इसकी जो कीमत है वो सरकार ने इस पे 40 रुपए की सबसीडी दे दी कीमत अब इसकी कितनी हो गई 360 रुपए हो गई बाजार में बेचने जब हम पहुंचे तो यह हमने कितने का बेचा 360 रुपए का बेचा लेकिन माल हमने कितने का तयार किया हमने हमने माल जो किया वो 400 रुपए का किया अब हमें तीन सो साथ ही रुपे मिले हैं और आरे ममोरा नुकसान हो गया और हमारा क्या किय धा हमय है सरकार ने लोट लिया सरकार बच्चा रोमत तेरा जो नुकसान हुआ है Wbridge lat बात को समझो सरकार और सबसीडिया कियां sports गया किया तीज दी इस इस सीधा साह B रुपए का जो माल है जो चारश रुपए वाला माल है? वो 360 रुपए हम बाजार में Б alm बाजार में बेचकर मैं आया हूं, तो मेरा जो 40 रुपए का नुक्सान हुआ वह क्या कर दिया? सरकार भूं के सीधे से, पीछे से आकर मुजे दे दिया, इसका सीधा क्या मार्कें वो तिन सो Stock रूपי का जरूरूर बिचा लेकिन उसको जोड़ा कितना रुपे गया है उसको 400 के जोड़ा गया है जो आपको क्या किया गया आपको दी आ गिया चार बच्चे मालेजी इस या करत ada है चार बच्चे कर आए एक ने क्या क्या क्याbury कोई काम कर आ रुपे का तयार किया जो सबसे छोटा है मतलब जो एक साल का है उसने क्या किया दस रुपे का बनाया जो दूसरे नंबर का उसने बीस रुपे का बनाया जो तीसरे नंबर का उसने तीस रुपे का बनाया अब यार एक चीज़ समझें ना बात को बच्चे मेरे ही हैं सबने उ का कि सभी बच्चों का जो माल है माल ये सभी बच्चों का जो माल है वो कितने रुपे का हुआ है दद्दस रुपे का हुआ है नहीं कि तोटल कितने का हुआ चालिस रुपे का अब बड़ा वाला बच्चा रोने लगा एरे हमने बहुत ज्यादा मेनत की ती उसके बाद ही हम को दस रुपया दिया है हमने इसको इदर बुलाए दर आओ ये नीचे तीस रुपय लो सबस्री है तुमारी छूट दे दी लेकिन तुमारा माल कितने का है 40 रुपे का ही बनाया तुमने, तीसरा वाला, अब दूसरा वाला बच्चा है, दूसरा वाला बच्चा रोने लगा, बोगर पापा, हमने तो 30 रुपे का माल बनाया, आपने तो हमारा 10 रुपे के किया, तह सक करो, इतरा आओ, पापा बताओ, ये लो 20 रुपे, तुरंत के खेलो जाके बाहर बात को समझो यानि कि अगर कोई किसी का उप्तादन करता है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा उसका जो उत्पादन हुआ है अर्थ विवस्ता में वो नहीं माना जाएगा तो इससे क्या हो जाएगी दिक्कत हो ज़िए इसलिए क्या करते हैं जो छूट दे जोड़ने पर उसके लागत या मुल्ज पर जोडने पर उससे क्या होता है छूट का जो भार होता है गटा रहता मैं फिर से बता दूँ इससे छूट नहीं? होती है आपकी जो रस्मलाई होती है रस्मलाई पर क्या कर दिया सरकार ने क्या कर दिया 10% की छूट दे दी मैंने क्या बताए 10% की अगर छूट दे दी तो 100 रुपे की रस्मलाई जो है वो आपको 90 रुपे की मिली बात को समझना 100 रुपए की रस्मलाई 90 रुपए की मिली तो यहां पर अगर मैं 90 रुपए ही अगर उसको मानता हूँ राश्टी आए में अगर 90 रुपए अगर जोडता हूँ तो यहां पर क्या हो दस रुपए जो है जो सरकार ने सबसेड़ी दे दी है उसका क्या हो जाएगा उसको जोड़ा नहीं जाएगा क्यों नहीं जोड़ा जाएगा क्यों अगर जोड़ा नहीं जाएगा तो इससे क्या गड़बर हो जाएगी जो दस रुपए का उत्पादन किया है उसका मूली subsidy मिल गई है तो इससे क्या होगा जो उत्पादन होगा उसको नहीं जोड़ा जाएगा इससे क्या हो जाएगा परेशानी खड़ी हो सकती ऐसे जन कितने लोग होंगे यानि मालीजिए सरकार में क्या किया पचास हजार करोड की subsidy दे दी अब subsidy दे दी तो पचास हजार करोड का जो लोगों ने उत्पादन किया वो कहां जाएगा तो इससे क्या होता है जो subsidy देते हैं उसको नेशनल इंकम या राष्ट्याय में क्या किया जाता है जोड़ा जाता है ताकि इसमें बास्त्रिक राष्ट्याय निकल कर सामने आ जाएगा समझ मैं आ गया ना तो मैं फिर से सो रुपए आया सो रुपए आया लेकिन सरकार यह कहती है कि बेटा तुमारा जो सो रुपए की बनने में खर्चाई खर्चा आया है उसके बाब जूद आपको इसको कितने रुपए की बेचनी पड़ेगी आपको कितने रुपए की बेचनी पड़ेगी असी रुपए की और हम रोने लगे नहीं नहीं सरकार हमेरे साथ क्या कर रही ना इंतापी कर रही है पीछे से सरकार आती है कि पीटा हम सबसे भी दे रहे हैं आपका जो उत्पादन हुआ है सो रुपे हम उसको जोड़ेंगे आप हम से सो रुपे ले लो सरकार ने भी इस रुपे का नुकसान उठाकर वो क्या कर लिया? उसको मतलब जो टेक्स भी लगाना था, वो टोटल मिला मैं लोगे, सरकार ने उसको जूठीर नुखसान हुआ है, वो दे दिया. तो प्रत्य च्कर राष्ट्याय में जुडते हैं, हाँ जुडते हैं, अपरत्य च्कर राष्ट्याय में जुडते हैं, नहीं जुडते हैं, ठीक है? सक्सिडी राष्ट याय में जुड़ती है हाँ जुड़ती है क्यों जुड़ती है ये भी मैंने आपको बता दी चलिए आगे पढ़ते हैं चलिए राष्ट याय से संबंदित कुछ संग्ठन देख लेते हैं जिसमें सबसे पुर्मुक जो आता है वो आता है CSO यानि की सेंट दिल्ली कहां पर है आपको दिखा देता हूं यह आपको दिल्ली दिख जाएगी दिल बालों की दिल्ली यहां पर दिल्ली हरयाना उत्तर प्रदेश यह सीमा आपको देखने को मिल जाएगी है आप दिल्ली ठीक है इसकी और दियों की सांखे की साखा कोलकाता में कोलकाता कह पर है यह आपको देखिए आएगा पक्षिम अंगाल की राजधानिक कोलकाता यहाँ पर आपको देखिए आएगा ठीक है नेक देखते हैं इसकी इस्तापना दो मईए उन्नीस सो एक्यावन में की गई थी इसका जो बारसी की रिपोर्ट पीविस्की जाती है उसको राष्ट चेत्रक दितियक चेत्रक और तेत्यक चेत्रक और इन तीनों चेत्रकों को चौदै उप चेत्रों में बांट दिया है जिसके बारे में हमें यहाँ पर बात नहीं करनी है चलिए आगे समझते हैं राठ याए में चेत्रक बार योगदान देख लेते हैं यानि कि सेक्टरल के लिए आगे बात करते हैं ठोड़ी सी जानकारी लेते हैं क्रेशक्ति तुलिता पर आए आपको इससे नाम से पता चल गया होगा income on purchasing power parity PPP अब ये PPP क्या है क्योंकि PP जब हम छोटे हुआ करते थे तो गाड़ी जो होती थी वो हरन बजाते थी तो हम उसको PP कहते थे अब जब हम बड़े हो गए हैं तो PP क्या होता है PPP तो हम उसको समझें क्योंकि छोटे थे उसको भूल जाओ हों क्योंकि चोटे जब हमहों करते थे तो छोटे पर पाणी को PP और चावण को हप्पा कहा करते थे जो चावण मना करता है te हप्पा कहते थे जब हम बड़े हो गए तो पानी को पानी कहते हैं और कुछ ँञां अंग्रेज की समझ रागह उंग्री की के दारा दी गई है इसके दारा किसी भी देश की अर्थिववस्ता की क्रह सकती अंतर राष्टी इस्तर पर इससे अवकाद का या उसकी बारे में पता चलता है इसको मापने के लिए किसी एक अर्थिववस्ता खास कर किसी एक अर्थिववस्ता की मुद्रा जैसे की अमेरिका की मानी जाती है बरतमान में बरतमान में अमेर की डॉलर को लिया जाता है उसमें प्रदर्शित किया जाता है फिर से इसको मापने के लिए किसी एक मुद्रा जिस जो की आपकी डॉलर मानी गई है इससे प्रदर्शित की जाती है तो यह कैसे होता है माल लीजे मैं आपको मैंस परंपरागत विनमेदर यानिकी एक्षेंज रेट के लावा एक नई विनमेदर निकाली जाती है, तो नई विनमेदर निकाली कहते जाती है, इसके तहट एक टोकरी ली जाती है, मैं टोकरी तो लाना भूल गया, टोकरी, चलो कोई बात नहीं, टोकरी मैं जोली मान लेता हू इसमें क्या किया जाता है एक टोकरी ले ली जाती है एक टोकरी ले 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 जाती है उसमें कुछ जरीड़ी चीजों को रखा जाता है अब ये देखते हैं कि उस टोकरी में रखा गया माल को अमेरिकी डॉलर में कितने खर्च करने पड़ेंगे और भारती रुपए जो हैं उस टीने रुपए की ले ली माली जी साठ पेंसाट्य रुपए की ले ली उठागे हमने आरेयर की दाल लिकली। इस만 prior कि reached फो बीस रूपे में है अब पता नहीं कितने का आता हैं लेकिन फिर भी माली जिए 30-40 रुपे का 100 ग्राम जी रहा है वो मैंने उठा के रख लिया पांच किलो और हमने क्या कर दिया उसको किसी टोकरी में रख दिया बात को समझना जो जरूरत की चीज़े हैं हमने क्या कर लिया मानगे सारा सामया जरूरत की जो चीज़े इसको चोकरी में रख और उसका बिल बना मान लिजिए 1000 रुपे बना समझना बात मान लीजिए मान अमेरिका में कितने डॉलर आई मात को समझो 50 डॉलर में वो आप आया अब बात को समझ गया ना आपको अब दोनों की हम क्या करते हैं एक डॉलर बढ़ावर कितना होता है सतर रुपई समझना बात को एक डॉलर बढ़ावर कितना होता है सतर रुपई तो गुणा कर देंगे पचास में तो कितना हो गया 35,000 रुपई हो गए बसरी तीन तीन रुपई हो गए ठिक इस तरह से आपर कितने हो गया साड़े तीन रुपई हो गए वीसितना नहीं आएगा उत्रव टोक्री है माली जी हम हजार रुपई में सामन खरीद गदाते हैं माली जी हम भारत का विल जो था सञांद volatile अतना अमेरीका कितना आया के शार किदना पाँन सो पांस ही पचास का जाल सतर को आया कहीए अ मैं आया कितना सो डॉल में खरीदना पड़ेगा भारत में खरीदना पड़ेगा तो कितने में खरीदना पड़ेगा भारत में वह कितने में आ जाएगा भारत में वह एक हजार रुपे में आ जाएगा इस तरह से अमेरिका में कितने का आएगा वो सो डॉलर का आएगा सो डॉलर तो सो डॉल काम गुणा कर देते हैं सतर में तो कितना हो जाता है साथ हजार रुपए हो जाएगा बात को समझो यानि कि भारत देश में अगर हम वो खरीते हैं तो कितने अधा होगा कितने का होगा एक हजार रुपए में होगा और एक हजार में हम क्या करेंगे सतर का भाग देदेंगे सत बात को समझ पाए ना तो यहां पर चीज समझो किसका सस्ता पड़ा पर्चेसिंग पावर कितना किसकी जाता है इसकी भारत देश की यहने कि अमेरिका में 100 डॉलर अगर लेके जाते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा 100 डॉलर लेके जाएंगे तो बहां पर कितना आएगा अगर हम यही अब चीज आप बात करनें यही एक अजार रुपे में आया अब वो 100 डॉलर अगर हम 100 को अगरा हम 100 रुपाई मालने तो बहारत ने आते हैं तो एक ڈॉलर बड़ाबर उसमें कुछ जरूरी चीजों को हम क्या करते हैं रखते हैं जरूरी चीजूं को हम रखते हैं अब ये देखते हैं कि उस डॉकरी में रखा गया जो माल है अमेरीकी डॉलर में अगर लेते हैं तो इस डॉलर में क्या इस टोकरी में क्या है स्याम वही सावान दस डॉलर में आता है अमेरिकी दस डॉलर में आता है ठीक है और भारती रुपए की अगर बात की जा तो एक सो सततर रुपए में ये पूरा जो माल है वो आ जाता है समझे गा ना एक सो सततर रुपए में वो माल आ जाता है अब इन दोनों मुद्राओं को हम क्या माल लेते हैं यानि कि 10 डॉलर मतलब कितना माल लेते हैं दोनों को अगर हम बराबर माल लेते हैं तो क्या करते हैं क्योंकि 10 डॉलर में आ रहा है तो इसको भी 10 डॉलर माल लेते हैं और इसको भी 10 डॉलर माल लेते हैं उपर ले पढ़ेंगे, सास्तो रुपे खर्च पढ़ने पढ़ेंगे, समझ गए ना बात को, क्या हुआ, तो मैंने क्या बता, इन दोनों मुद्राओं को बराबर माल लिया जाता है, तो इस एक नई बिनमेदर निकल कर सामने आती है, और इसी नई बिनमेदर को हम, किसी ब्यक्ति की आ पर, पी, पी, पी के आधार पर, यानि कि पर्चेसिंग पावर पैरिटी के आधार पर, तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता है, और भारत के जी एन पी को, रुपे की बिनमेदर के आधार पर देखें, तो यह तेरे में इस्थान पर आती है, कैसे, अगर परमपरागत व पी, पी, के आधार पर देखते हैं, तो तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता निकल का सामने आती है, तो चाइना नंबर एक पर आती है, दूसरे नंबर पर आपका यूस है, तीसरे नंबर पर आपका अमेरिका, वह भारत धेस आता है, चोथे पर आपका जापन हो시आता ह ठीक है नेक्ट बात करते हैं ग्रीन या का हरी एकोनमी यानि की अर्थ विवस्ता ग्रीन एकोनमी या हरी या हरित अर्थ विवस्ता क्या होती है यह आईए समझते हैं तो हरित अर्थ विवस्ता का मतलब क्या होता है इसके तहट अपनी अर्थ विवस्ता के साथ कास या करे संरच चड़ागर किया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं गिरीन अर्थ विवस्ता कहते हैं अब भाई गिरीन अर्थ विवस्ता कैसे होती है थोड़ा से समझते हैं मान लीजिए आप क्या करते हैं किसी का उत्पादन करते हैं मान लीजिए आप दवाई का साला बा हमने उत्पादन किया उत्पादन करने के साथ जितना भी हमने क्या किया जितना भी हमने गुड़ का गोवर किया जैसे माल लिए हम क्या करते हैं किसी पेड़ का दोहन करते हैं या फिर पर्यावर का करते हैं या कि बाईू मंडल में हम कितनी गैस चोड़ते हैं गंदी जंदी कि उन सभी को अगर हम देखते हैं कि हम क्या कर रहे हैं अर्थ विबस्ता में उत्वाद फार्ण दो कर ही रहे हैं साथ में क्या कर रहे हैं जतना पेडों का नुकसान कर रहा है तो पेडों को लगा रहे हैं पर नदी के पानिक के जलक्स्ट मेंन थbor Need a कर रहे हैं ताकि हम ज्यादा नदी का पानी क्या न करें ज्यादा गंदा न करें उसके बाद माली जो कोई सेक्टरी चला रहे हैं तो ज्यादा आपका पर्यावड में क्या न हो क्या न जाए ज्यादा धुआ न जाए ताकि पर्यावड जो है आपका दूसित न हो समझने बात को अगर आप अर्थिववस्ता में किसका कर रहे हैं अर्थिववस्ता में उत्पादन कर रहे हैं माल का उत्पादन कर रहे हैं आप पैसे का उत्पादन कर रहे हैं पैसे के उत्पादन के साथ साथ आप पर्यावड का भी विकास कर रहे हैं या आप ज्यादा से ज्यादा क्य क्या कर रहे हैं पीड़ पौधे लगा रहे हैं ज्यादा से ज्यादा क्या कर रहे हैं नदी के जल को साफ करने की कोशी कर रहे हैं नदी की जल जो है उसको साफ करने कोशी कर रहे हैं और क्या कर रहे हैं आप अपना जो पर्यावड़ी प्रिदू सड़े उसको भी थोड़ा कम कर रहे हैं तो अगर ये भी करते जा रहे हैं तो इस तरह की अर्थिववस्ता को हम क्या कहते हैं तो आए समझते हैं तो मैंने क्या बताया इसके दर्थ अर्थ्ववस्ता कि सासाथ परियावट का पिकास, यहा कहें, संरच्छड भी करते हैं, तो अगर दूसरे सब्दों में समझें, तो चल कल्लियार, चंकलियार और सामाजिक सहवागता में सुधार करते हुए परियावर से जुड़े खत्रे और पार्सिति की तंत्र के खत्रों को भी कम करते हुए अर्थिववस्ता में विकास करते हैं तो इसी अर्थिववस्ता को हम क्या क्याते हैं हरिद अर्थिववस्ता क्याते हैं सीधा सा मतलब यह है कि हम अपना एकदम प्र जो भी तूख दिया है आपने क्या करती है आपने कई लगा देखा और वहां पर एकदम कोई नहीं है तो भाहीं पर ट्वालेट कर दी कोई बात नहीं चलते जा रहें चलते जा रहें नदी पड़ी सुबह गोबर करके आप आई नहीं थे नदी के किनारे बैठे हैं और इस दम जो आपने जो नीचे मलबार निकाला हर से मिठ्टी डाल के और एकदम नदी किनारे करें जादा हुआ तो नदी में ही इन्सान जब करता है तो बैठा हुआ है अगर्फिक जोचा है क्या कर रहा है आप तोड़ के घा रहे हैं नहीं वात बन पा रही है आ रही है आपने पेड़े उखाड लिया है उससे क्या कर रहा है जमीन पेड़े जायन लुए नहीं तोgesetz अपना नाम लिख रहे हैं मोहन दास राम कली या फिर फलाना इडेम का जो भी आपका नाम है तो समझो बात को आप अपना तो काम करी रहे हो लेकिन आप पर्यावण का नुक्सान कर रहे हो आपने गुटका दूग दिया जमीन गंदी कर दी आपने दूग दिया अब आपको पता ही है गुटका जैसे कोई गंदी कर दे जैसे कोई कुटा है आपकी गेट पर तस कुट्टे मूद के चले जाएंगे आप किसी वसड़ा पर बात को समझना क्यों कुट्टे नमा मूदा तो उसकी बदू से वो दूर से पहचान लेता है कविता सुनियोगी मैं तेरी से पहचान उलऊगा वैसे कुट्टा करता है तो तो इसकी इंसान्सान प्लेकर बड़े पानी की बात समझने मौद की पॉद करें समय लेकर दालगे तो आप Suppleraire नहीं तो मुंदा कर दो ने Realism लेकिन अपने काम करने के साथ साथ परियावड का नुकसान न करें आप अगर किसी मां लीजे फैक्ट्री लगा रहे हैं तो फैक्ट्री में कोसित करें कि जो पहले से पेड मौजूद हैं उसको न काटें ऐसी जगह बना लें जहां पर पेड पॉदे नहों मां लीजे आप फ चमड़ा बना झाथ ग। तो लेदर बनाए जाथा इसको खाल को रहां क्दों करें तो करें यह थे करें ताकि आप दिक्कत में न पड़ जाएं तौने दित, देखते हैं दूसरा देखते हैं हरत लेखांकन क्या होता है green accounting क्या होता है एक ऐसी विद्ध है जिसकी तहत किसी भी देश की अर्थ विवस्ता में जो भी उत्पाधन किया है उसमें से जो भी प्राकृतिक संसाधनों का नुक्सान किया गया है उसको राष्टी उत्पाधन मे कुछ लागत आती है तो उसको सकल राष्ठी उत्पाद में जूड़ा जाता है तो में फिर से वस्पाद करीन क्या होती है माले your आपके है विह में अब तो इस चली माली यह की daughter आपने क्या किया माली यह यह इस्कादन किया ओए को की फैक्टरी लगाने के पाद आप अब क्या कर रहा है कि उसमें से माली जिए कुछ गंदा पानी जा रहा है तो उसमें गंदे पानी को क्या कर रहा है नदी को साप करने के लिए उसको कर रहा है तो आपकी उसमें जोड़ा जाएगा अब मैं आपको साधरवासन समुना दूँँ मैंने क्या बताया कि green accounting क्या होती है मान लीजिए आपने इतने पैनों का क्या कर लिया उत्पादन कर लिया उत्पादन करने के बाद आपने कुछ पेड़ों को क्या कर दिया कुछ पर्यावड को नुक्सान कर दिया तो उसको हम क्या करेंगे उसमें जितना भी उत्पादन हु और दौनमेंगे जितना भी आपका क्या होगा जितना भी नुक्सान का जो पैसा ohka भो क्या करेंगे आपके उत्पाधन मैं से घटा देंगे तो इस तरह कि अगर आप निकालते हैं हाने कि जितना आपने परियावण का नुक्सान कीया, जितने पेड काईhinë, जितने इतना उस्पादन करने के बाद जो पैसा कमाया उस पैसे में से क्या किया आपने कुछ पेड़ लगाए आपने कुछ नदी के जल को साप करवाया या आपने कुछ और चीज करवाई जो क्या है परयाबढ़ को क्या कर दिया गया है आपने उसमें संबर्धन किया फिर संदर च अब बात को समझे यह रुपया तो मैं नहीं कमाया ना अब असी रुपय में थे हमने काई में लगा दिया हमने पेड़ पौदे लगवाने में पर पर्यावड का संदच्ण में हमने 20 रुपय खर्च किये कि अब अब जब सरकार के बार कुलंसा यह लिखेंशीं ना अजब थे हमने 7 रुपय यह ल मैंने आपका 60 रुपय खर्च करने के बाद उत्पादन करने के बाद जो भी आपने पैसा कर्च किया संद्रचन में किसके परियावड के संद्रचन में तो उसको आपका चूड़ा जाएगा भले ही आपने खर्च कर्च चला गया लेंगे फिर भी आपके उत्पादन में वो चूड़ा जाएगा इसको ही हम क्या कहते हैं हर लेखांग का निया green accounting कहते हैं clear हुआ समझ में आ गया ना आपको आप माल लीजिए आपने क्या कर दिया आपने एक दो तीन चार पांच ची असी रुपे जैसे कमाए और असी रुपे में आपके दूसरी तर्फ देखा गया कि आपने नुकसान कितना किया नुकसान किया 20 र आता है यह green accounting यह अपधाड़ा है जो क्या करते हैं तो उसमें से आपका क्या कर दिया जाएगा 20 रुपे तो आपका 60 रुपे ही उत्वाजन माना चाहेगा ठीक है तो इस तरह की चीजें क्या कहते है green accounting कहते हैं क्यों क्योंकि हमारा मानना यह रहता है कि हमारी यह जो प्रत इसकी यह का हमने अपने जो पीडियां है अपने बच्चों से यह किराय पर लिया है हमारी जैसी प्रत्वी है बैसी हमें अपने बच्चों को देनी होगी यह नहीं कि हम जिसमें बैठ रहे हैं उसी पर हगते जा रहे हैं और उसी पर हगने के बाद हम उसी से ही क्या करेंग तो उसी नंदी का गंदा पानी को पीने को दिया जाता है वह ही साप करके दिया जाता है उसमें गो वर पड़ी होती है लासे पड़ी होती है मतलब इंसानों की बीए होती है मुझे तैअ कि गमग्काद नचलब जाता हैår रहां का प्लांट लगा देते हैं और उसी में पानी साप करके में प्रत ही करता है इसे प्रतवी धिथ लिए किस से लिए अपने बच्चों से उधार ली है, जो हमारी आने वाली पीडिया है, उनसे उधार ले रखा है, तो हम कोसिस करें, कि हम उसको दूसित ना करें, ताकि हमारे बच्चे भी जी सकें, समझे रहे बात को? तो चलिए Green Day Accounting हो गया, दूसरा देखते हैं, हरित राष्टी उत्पाद GNI या Green National Income क्या होता है, तो किसी अर्थ विवस्ता में, जितना भी सुद्ध बस्तूओं और सिवाओं का उत्पादन हुआ, उनमें से देश के परियावड तता पास्टितिकी का, जितना भी नुक्सान हुआ है, उसको गटा देते हैं, तो आपका GNI निकलाता है, यानि कि Green National Income नि आदन में से घटा देंगे, तो आपका कितना रहेगा, 80 रुपए ही रहेगा, यहीं सो में से 20 का नुक्सान किया, तो आपका कितना रहेगा, सिर्फ 80 ही रुपए रहेगा, तो इस तरह से अगर आप निकलते हैं, तो उसको कहते है, हरित राष्ठी आय, ठीक है, समझ आगे तो इसको क्या कैते है हरित राश्थी आय कहते हैं दूसरा देखते हैं यहां पर हरित सकल गरेलू उत्पाद हरित सकल गरेलू उत्पाद जितना भी आपने उत्पादन किया है उसमें से क्या करते हैं हम उसमें से क्या करते हैं मैं आपको बता दें मैं क्या बता है जीडीपी की गड़ना सकल गरेलू उत्पाद में से जो गरीन गरीन या कहें जो हरा या कहें सब्सक्राइब है तो उसमें से आपका परयावड का फिरत्क पार हर्त सकल राष्टी उत्पाद क्या होता है आईए इसको समझते हैं गिरीन जी एनपी ग्रोस ग्रीन ग्रोस नेशनल प्रोड़क्त तो इसका मतलब भी हुआ कि एक निश्चित दियो यह समय में प्रतिब्यक्ति उत्पादन की वह अधिकतम मात्रा जो देश की प्राकृतिक सं समपदा को इस्तिर मनाय हुए प्राप्त की जा सकती है जी एनपी की शुरुबाद उन्नीसों पिच्यानवे से की गई थी इसका हर दस साल बाद क्या किया जाता है बिस्त बैंक द्वारा इसके बारे में क्या की जाती है इसके आंकड़े प्रकासित की जाते हैं और अभी त अत्तिर अर्व तरह से जब 2001 में अ का इनका ले घहे ते तो में सबसे नमबर न पर जो आपका था उस्टिलिया आता है उसके बाद सबसे आक्री में जो था ओ एत्योफिया यारत भान पर बात सब्सक्करांएन अर्ध की लए नंबर फिष्ट आने वाला था एन पी या Green Gross National Product क्या होता है इसको थोड़ा सा और अच्छे समझ लो मैंने क्या बताया इसका मतलब यह है कि एक निश्चित एक निश्चित दिये हुए समय में प्रतिव्यक्ति उत्पादन की वह है अधिक्तम मात्रा जो की देश की प्राक्रितिक संपदा को क्या इस्थिर र रखी जा सकती है और अधिक्तम मात्रा क्या होता है यह तो मालि यह मालिए आपका क्या है यह मालिए कोई अर्थ्व्वस्था है अर्थ्व्वस्था में से कर दिए हैं मैं लिए को आर्फवस्ता में इस इस यह है कि यह ये 3 Pen का उत्पादन किया वह 4 Pen का उत्पादन के लिया अब यदि पास समझना इस अर्थ प्ववस्ता परने करते टाइम पर हमारे परियावड का नुप्समारण नहीं करो समझो बात को चार पेन का उत्पादन करके आप थंडे हो जाओ बैट जाओ जाओ ज्यादा भड़वड़ी मत करो अस के उपर आप करोगे तो पर्यावड का नुकसान होगा लेकिन आदमी घटिया इंसान होता है जो दुनिया में सबसे खतरनाक जानवर जो होता है वो इं कंडिशन खरा हो जाते हैं चार पेन का उत्पादन किया जा सकता है लेकिन हम क्या करते हैं चार सो पान सो हजार दस हजार एक लाख और तब तक करता है जब तक वो नहीं मरता है और करता ही रहता है और वो क्या करता है पर्यावड का इतना दोहन कर देता है कि आज कहानी यह गई है है कि हम कहते हैं climate change climate change भया climate change नहीं हो रहा है तो सिस्टम है भो बदल रहा है climate कभी भी change नहीं हुआ था हमारा system बदल गया है क्यों कोंकि हमें गोबर खाने की यादुत पड़ गई तो हम कहते हो कि सिस्टम चैंज नहीं हो रहा है, क्लाइमिट चेंज हो रहा है समझो बात को एक जमाना यह हुआ करता था कि हम फूल पत्ती और पेड़ पॉदी खा कर यह जीवित रहते थे अब हमने क्या क्या रहना सुरू कर दिया पर्यावर बदल रहा है नहीं अब पेड़ पॉदे खाई नहीं पार तो क्या कर ले पहले उखाया करते थे अब आपका सिष्टम चेंज हो गया अब आप पीड़ पॉदे नहीं खाते हो इंसान खाते हो जमीन खाते हो जल उसके बाद भी उसका पेट नहीं वरेगा समझने बाग को तो मैंने क्या बताया कि प्रतिव ब्यक्ति उत्पादन की वह अधिक्तम मात्रा जो देश की प्राक्तिक संपदा को इस्तिर बनाई रखने में प्राप्त किया जा सकता है तो इसमें नंबर वन पेर कौन आता है और आता है ऑस्टेलिया क्या करता है पर्यावड को क्या हो ना के बरावन नुक्सान हो इस्तिर का मतलब यह है कि अगर आप चार मान लीजे चार पैन के लावा पांच मां करते भी हो तो आप लग रहा है कि दो पेड़ जो है आपका नुक्सान हो रहा है तो आप उनको लगा द तो इस तरह से यानि कि आपका प्रत्वी जुह है कि यतनी छमता है उस से अधिकतम उसका उत्पादन न करें तो अगर इस तरह के आप करते हैं तो क्या कहलाता आए ग्रीन जी एंपी कहलाता है यानि कि हरित सकल राष्ट की उत्पाद्ध क्या होता है कि आप अपने जो पर्याबड है उसका अधिक्तम हुट पादन की दीमाँ दोहन की सीमाँ न की नहीं ने नहीं दीवक्तम नहीं रतिव फटमं मत्र है चार पेंदा निर्मार हो सकता है तो चार का करो चार सो का तब तक न करो जब तक आप मर न जाओ समझने बात को प्रत्वी मारतों तो आप भी मर ही जाओगे ठीक है तो सबसे नंबर वन पर को आयता है जी एंपी के आधर पर क्यों कि ऐसा है न यह हम इसलिए नहीं करते हैं आप बात को बारी जो लोग होते हैं उनके बीच में फस जाती है कि इसकी गरीब की विटिया उसी तरह से यह प्रत्वी है यह गरीब की विटिया है इसका हर कोई बारी बारी से करना चाहता है यह गटिया लोग है प्रत्वी का जो दोहन है अगर अमेरिका ने कर लिया है अमेरिका की कह शबतीय कर दिया जीने के लाइक नहीं मिलंए इस पता है कि इसके साथ पर्यावर्द कर दोवन कर दोवन करें बहुत दिक्कत हो जाएंगी तो चीन कर दोगी तो समझोब बात को भार्ध ही तुम保աर्त करना चाहता है जितना बहुत से ऐसे सेर मिल जाएंगे है जहाँ पर सांस लेने की भी इस्तती नहीं है ऐसे चीन में आपको बहुत से ऐसे चेत्र मिल जाएंगे जहाँ पर सांस लेने की इस्तती सही नहीं जैसे आप दिल्ली में चले जाओ ना दिल्ली इम बहुत इस्तती मारा मारी है समझने बात क को छोड़ दिया पर्यावड़की ठीक है मतलब नहीं किसी दे मा को आबार चोड़ दिया हमें कोल मतलब नहीं हम तो इसका पक्का दोवन करेंगे तो वही है रजिया जो है प्रत्वी यह है और गुंडों में फस चुकी है और इन गुंडों से हम लोग निकाल सकते हैं और एकॉनिक प्रोग्रेस एकॉनिक क्रोथ यह ग्रोथ जो भी पढ़लो आप एकॉनिक टेप्लमेंट ठीक है तो यहां पर जो फोकस करना है वो एक आर्थिक संब्रद्दि और विकास की उपर प्रगति मैंने जवरजस्ति यहां पर घूचने की कोसी गी है तो प्रगति भी य आर्थिक संब्रद्दी तथा आर्थिक विकास यहनिकि एकॉनिक प्रोग्रेस एकॉनिक ग्रोथ एन एकॉनिक टेप्लमेंट ठीक है तो बैसे यह जो तीर्यों सब्द हैं वह देखने में देखा जाए तो एक दूसरे के परयाबाची के रूप में हम इनको को देख सकते हैं लेकिन अगर गहराई से अगर इनको देखा जाए तो इनमें बहुत अंतर मिलेगा तो आए समझते हैं इनको गहराई से देखा जाए तो उनको देखते हैं फिर गहराई से यहां पर आपको इमेज जो है मैं लगाता हूं तो आप थोड़ा सा फोकस कर लिया क करते हैं ठीक है सबसे पहले आपर बात करेंगे आर्थिक प्रगती या आर्थिक ब्रद्धी या एकॉनमिक प्रोग्रेस ठीक है तो आर्थिक प्रगती का पैसे तो आज के समय में प्रियोग नहीं किया जाता है लेकिन है इसका हम हलकी सी जानकारी इसके बारे में हम ले करता है और प्रगति के बारे में अगर बात की जाए तो देश प्रगति कर सकता है कोई व्यक्ति प्रगति कर सकता है समाज प्रगति कर सकता है कोई छेत्र प्रगति कर सकता है कोई देश राज प्रगति कर सकता है कोई सहर प्रगति कर सकता है कोई इंसान प्रगति कर सकता है सम प्रगति है तो हमेशा धनातों होगी क्योंकि आपका लड़का है आठ साल का है तो आगे क्या करेगा वो ब्रद्धी करेगा नौका होगा ये तो है नहीं कि ब्रद्धी करके कितने साल का होगा आपका लड़का सर साथ साल का होगा ये कौन सी वात ही हमेशा वो क्या हो रही है ब्रद्धी करेगा क्या कौन कोई भी ब्यक्ति देश समाज परिवार कोई छेत कोई ब्यक्ति कुछ भी समझ सकते है ठीक है तो अगर सम्रद्धी तथा विकास की बात की जाए तो दोनों क्या होती है प्रगति को ही दरसाती है यानि कि जो आर्थिक सम्रद्धी होता है वो भी आर्थिक पिकास होता हैं वो भी क्या दर्साता है और अर्थिक प्रगति को ही दर्साता है ठीक है तो आएक समझते हैं एक एक करके next सकते हैं आर्थिक संभरदी और आपने प्रगती समझने का बात आप से भूल जाए यानि कि उसका विस्तमाल हम ज्यादा नहीं करेंगे हम यहाँ पर फोकस करने वाले हैं वो है एकॉनमिक ग्रोथ यानि की आर्थिक संब्रद्धी के बारे में ठीक है तो आर्थिक संब्रद्धी की बात की जाए तो किसी ब्यक्ति या पिर किसी समूं या पिर किसी छेत्र या पिर किसी देश में होने वाली मात्रात मात्रात्म के यानि की क्वांटिटेटिव पिरगति को हम क्या कहते हैं पिरगति को हम क्या कहते हैं आर्थिक सम्रद्धी कहते हैं आर्थिक सम्रद्धी का मतलब सीधा सा मतलब यह हैं मान लीजिए किसी भी देश के अंदर किसी भी समाज के अंदर किसी भी छेत्र के अंदर य हो सकते हैं 11 हो सकते हैं यानि कि आपके पास 10 रुपए हैं तो यह 10 हो गए 20 20 हो गए यह 30 हो गए यह 40 हो गए यह 50 हो गए यह 60 हो गए यह 70 हो गए तो आप क्या कर रहे हैं यह मात्रा मात्रा बढ़ रही है यानि कि पैसे जो है मात्रा बढ़ रही है यानि कि आप मालीजिए कहीं पर कोई उत्वादन कर रहे हैं तो आप क्या कर रहे हैं उसकी मात्रा बढ़ रही है जैसे कि मालीजिए आपके पास प मात्रा है मात्रा बढ़ रही है अगर और सलल रूप में देखें तो किसी निश्चे समय में किसी भी अर्थववस्ता में होने बाली बास्टिक आयमें ब्रद्धी को हम क्या कहते हैं हम आर्थिक संब्रद्धी कहते हैं माली जो कोई अर्थववस्ता है अर्थववस्ता बरतम चाब साध्य के तरफ रहा है तो हमारा यहां पर क्या होता जा रहा है हमारा यहां पर हो रहा है वह रहा है आपका आर्तिक संब्रद्धी हो रहा है यानि कि बास्त्र का है में ब्रद्धी होती है तो बैसे तो आपने मैंने क्या बताया आप ये म azt कते हैं कि किसी अर्थ विवस्ता मैं सकलराश्टी उत्पाद में या प्रतिव्यक्ती आय में या सकर गरे रूफ उत्पाद में होने वाली ब्रद्दी को हम क्या कहते हैं आर्थिक सम्रद्दी मान लेंगे इसका प्रियोग हमेशा तुलनात्मक रूप में किया जाता है कि पिछले बर्स की तुलना में या पिछले महीने की तुलना में या फिर चीन की तुलना में है या हम क्या समझना बात को क्या बता रहा हूँ मैं यह जो संब्रद्दी होती है इसका प्रियो कहां पर किया जाता आर्थ सुलनात्म का दिन की रूप में किया जाता है अब तो नातो का मतलब पिछली साल की यह जह से मान लेगी है दो जार उनिस की अर्थिवश्चा है या फिर माल लिजी है पाकिस्तान की अर्थ ववस्ता की तुल्नातमक अध्यन की रूप में किया जाता है कि पिछले वर्स की तुल्ना में समझने बात को तो क्या समझ में आया सीधे सब्दों में समझा कि किसी भी अर्थ ववस्ता में होने बाली मात्राथपक बिरद्दी को हम आर्थिक सम्रद्दी कहते हैं यानि कि उसकी संख्या वड़ रही है समझ में आया चलिए तो किलियर हुआ नेक्स देखते हैं ठीक है तो अगर एड़ जामपल की बात कि जाए तो देख की आय वड़ रही है या कि पिछली साल की तुल्ना में इस साल देख की सड़कों की लंबाई में बिरद्दी हो रही है सब्रद्दि कहते हैं इसको राष्टियाय की व्रद्दि दर या national income rate भी कहा जाता है मतलब राष्टियाय में बड़ोत्री कायका होगा जूते का का होगा या चंपल का होगा या पिर किसका होगा पैसे का होगा तो जो माल है यानि कि जो उत्पादन उसमें क्या हो रहा है बिरद्धी हो रही है उसको हम क्या क्या देते हैं उसको हम आर्थिक संब्रद्धी को कुछ प्रमुक रूप देख लेते हैं आर्थिक संब्रद्धी थोड़ा सा समझते हैं इसके कुछ रूप है यानि कि तीन इसके र ब्रद्धि या संब्रद्धि भी इसको कहते हैं ठीक है तो तीनों के बारे में के करके देखते हैं सबसे पहला देख लेते हैं किसी देश की किसी देश की कुल आये में जो ब्रद्धि हुई है वह जनसंक्या से हुई ब्रद्धि से क्या हो जादे हो यानि कि जनसंक्या कम प्रगतिसील प्रगतिसील प्रापति कहते हैं दूसरा अधोगामी प्रदी या रेट्रोगेसिव ग्रोथ इसमें क्या होता है। जब हम बच्चे क्या करें, ज्यादा पैदा करें, और पैसे जो हैं कम बनाएं, कम पैसे पैदा हों, तो इसको हम अधो गामी प्रद्धी या ट्रेटरो ग्रेसेव क्या कहते हैं, इसको हम क्रोध कहते हैं, माली जीए, मैंने क्या बताया, अगर इस साल क्या है, पैसे ज्याद वो कम हो रहे हैं और बच्चे क्या हो रहे हैं जादे हो रहे हैं यानि की ज़ंशन क्या जादे बढ़ इस्तिर व्रदिया इस्तिर संप्रद्दी होगी सीधा सा मतलब न बच्चे जाद हो न पैसे जाद हो यानि कि दोनों का रेच्यू क्या हो बरावर हो तो इसको हम इस्तिर बिरद्धी कहते हैं ठीक है चलिए आगे समझते हैं चलिए आर्थिक विकास को भी समझ लेते हैं economy development समझ लेते हैं आपने growth समझ लिया growth मतलब क्या होता है सीधा साल मतलब पैसे जादा बढ़ रहे हो यानि कि सीधा सा मतलब आपका मात्रात्म क्या हो रहा हो ग्रूत हो रहा हो मात्रात्म क्या हो रही हो आपकी प्रद्धी हो रही हो तो उसको हम आर्थिक सम्रद्धी कहते हैं अब बिकास देख लेते हैं यहाँ पर बिकास का मतलब क्या होता है तो बिकास में क्या होता है मात्रा के साथ अच्छी क्वाल्टी या कुडवत्ता भी वड़ रही हो तो इसको हम आर्थिक पिकास कहते हैं सीधा सा मतलब मान लीजिए ये जो है मान लीजिए हमें ऐसे बहुत सारे डब्बे या फिर मान लीजिए बहुत सारे पैन जो हैं बना कर तयार कर लेते हैं लेकिन क्या हो माल यह संखे तो हम दिखा रहे हैं हो सुरी देखरो कितना हम बना के मालताय कर लेता है मतलब हमने बच्चे तो वह सारी पया नहीं किसी वी तरह का खांद नहीं तो यह सारी मतलब सीधा था मतलब हमने क्या कर लिया ग्रोथ तो कर लिया यानि कि यहां पर क्या कर लिया हमने संख्या तो बहुत बढ़ा लिया यानि कि पैसा हम बहुत सारा कमा रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं बड़े-बड़े प्यांस लगा रहे हैं बड़े-बड़े उद्योग लगा रहे हैं उसमें बहुत सारा उत्पादन हो रहा है लेकिन क्वाल्टी की बात करें मनिस्यों की ऊपर देखा देखा जाए किसी सहर में हम इंफ्राइक्स्ट्रेक्चर की बात करें किसी सहर में सोरी किसी सहर में हम मानव संसाधन की बात करें तो वो क्या है उनके लिए अच्छी अस्पताल हैं, वो अच्छी स्कूल में पढ़ रहे हैं, वो अच्छी सिचा करा रहे हैं, उन्हें बीमार जब होते हैं तो क्या वो आच्छी वह स्पीटल में जा पाते हैं? इस तरगी मैंने क्या बताए, विकास का मतलब हुआ मात्रा के साथ साथ अच्छी क्वाल्टी यानि की अच्छी गुड़ बता तो जो संविरद्धी हो रही है उसमें लोगों का जीवनिस्तार में सुधार सामाजी कल्यान के सूच कांके में बड़ोतरी तो यह क्या क्या लाएगा आपका पिकास का मैं फिर से बता है मतलब वहां पर मनुस्ष्ट का ही काम है आर्तिक गतविदिया करना मनुस्ष्ट का ही समझ नहीं मत को तो मैंने क्या बताया जो संविरद्धी हो रही है उसमें लोगों का जीवनिस्तर में विशुधार हो रहा है समाज कल्यान का सूच कांक भी वड़ता है तो यह क्या कै लियान में ब्रद्धी हो रही हो जैसे कि स्वाथिस्तो विदाओं में ब्रद्धी हो रही हो सिछा में ब्रद्धी हो रही हो परवन के साधन बढ़ रहे हो लोगों की सुरक्षा का इंतियाम हो रहा है तो इस तरह से इसको हम क्या कहते हैं आर्थिक विकास कहते हैं अगर कहेंगे मात्रात्मक मात्रात्मक और गुडात्मक बिरद्धी ही क्या कहलाती है आपकी आर्थिक पिकास कहलाता है फिर से बता देना है मैंने क्या बताया कि मैंने बताया मात्रात्मक और गुडात्मक बिरद्धी या प्रगती को ही हम आर्थिक पिकास कहते हैं सीधा सा मतलब यह है कि आप किसी सहर में जाते हैं आप बहुत बड़े-बड़े मकान बना लेते हैं उसमें बहुत बड़े-बड़े क्या हैं माली योद्योग बना लेते हैं वहाँ पर बहुत अच्छा खासा क्या हो रहा है बहुत अच्छा क्या हो रहा है समझवात को बहुत अच्छा उत लग तो खिने के नाव्य देखा जा तो अरे ओ क्या है और कोई होश। सरकार यह बठोल नहीं बढ़िया प sacrifice लिए फीनिंग यो unuk ही लगन शुरक्षा की बात की जाए तो यहां पर सबसे ज्यादा सर्ब सरीफ और डरे Dong में जो लोग होते हैं उनको पुलिस डर लगता है उनमें कहां पर कई किसी भी तरह की कोई बोई नहीं है उनमें कोई सुधार ही नहीं किया जा रहा है पुलिस की बात की जाए तो पुलिस को देखकर किसको डर लगता है सरीप आदमी को बदमास चोल डकेट और कौन नेतां को पुलिस डरी नहीं लगता है अब स्वास्विदा की बात की जाए तो सरकारी आप होस्पीटल में चले जाएं सरकारी घॉस्पीटल में जाएं तो वहाँ पर बात करने का तरीका देखो किसी भी तरह के कोई स्वास्विदान नहीं विचारा दस वैड पड़े उनमें से चार हमरा पड़ा हुआ है वहाँ पर सड़ गया है उसे साफ करने वाला कोई नहीं है समझरे घृट भी तरह कोई नहीं ही की साइट लाल किला देते हैं कोई करया खारा है महां लीजिए वहां से पूछताज के अंदर लिखा है वहाँ पर सर यह वाली ट्रेन कहां पर आ रही है अभे वो लिखा नहीं है देख नहीं पा रहा है तू अंदा है क्या मतलब तरीका क्या है पुलिस से आप पूछेंगे किसी तरह की बात करेंगे तो पुलिस से सरीफ आदमी को गबराट हो के आठल साथ जर्कन जन कल् sponsored कर दोले कणी विरद्दी में लोगों को जन मतलब जन तक कर लाणां में विरद्दी कि चारी अच्छाब बनाई जा रहे है तो उसको हम क्या कहेंगे उसको बिकास कहेंगे समझे पा रहे है ना तो बिकास को कैसे मापा जाता है तो यहाँ पर बिकास को मापने के लिए एक ब्यक्ति सामने आते हैं जिनका नम था महबूब महबूब उलहक नाम के एक ब्यक्ति थे तो बिकास क्या होता है और इसको कै से मापा जाता है इसके लिए एक UNDP नाम कीक्समस्ता थी तो UNDP ने इसकी सुरुवात की UNDP ने विस्प तो इस तरह से बिकास को दर्शाने के लिए मानव विकास सब्द का प्रियोग सबसे पहले UNDP के दोरा किया गया था तो मानब विकास में तीन तत्मों को सामिल किया गया कौन-कौन से वो तत्त है सबसे पहला जो था जीवन पृतियासा लाइफ एक फैंटेसी और दूसरा जो है वो है जीवन इस तर इस्टेंडर ओफ लिविंग तीसरा जो था क्यान यानि कि एजूकेशन आप यहां पर देख सकते हैं कि अगर आप प्रत्वी पर जाते हैं प्रत्वी पर इस तरह से माल लीजिए यह आपका पूरा प्रत्वी बन जाता है प्रत्वी पर आपका उत्तरी गोलार्थ की तरफ देखें तो उत्तरी गोलार्थ के पास क्या कुछ देखेंगे तो ने पास सिर्फ कुटूराई आपको देखेगा तो दच्ड़ी गोलार्थ में जाएंगे तो आपको सीधा सा मतलब है कि वहां की जीवन प्रतियासा जो है बहुत कम मिलेगी जीवन इस तर जो है बहुत किरा हुआ तो सीधा सा मतलब तीन चीजों को इनों ने रखा है किसमें मानब विकास में अगर तीनों में इन में क्या हो रहा है सुधार हो रहा है तो आपका क्या हो रहा है विकास हो रहा है तो जीवन प्रतियासा यानि कि आप कितने समय तक जी पा रहे हैं जीवन इस्तर की बात की रही हैं तीसरा जो ता ग्याना पड़े लिखे हैं कि नहीं है आपको अच्छी पड़ाई मिल पा रही है आप पड़ेंगे लिखेंगे तभी तो ये सारी चीज़ें क्या कर पाएंगे तभी तो इन सारी चीजों में क्या कर पाएंगे हम बढ़ोत्री कर पाएंगे यह उपएगा तो इस तरह से हम आपाफी कुछ मोध辞ी न भी विका है कि έमें क्या नहीं करने यानि की हम veio क्या क्या लानी हैं हए हम को विकास लाना या हैं गटाखते हैं दो क्या करते हैं हमें बादा उत्फण करते तो आश्ति गटख में गर बात की जाए तो पूझी का निरमात when पैसा ही मैं भाई साफ गर गक्राइब नहीं है बना लेगी पैसा ही नहीं तो पीसा करना चाहते हैं को यहँ आप किसा लाना पड़ेगा तब हम विकास भी कर पाएंगे दूसरा देखते हैं पूजी उत्पाद अनुपाद अब पूजी उत्पाद अनुपाद क्या होता सीधा सा मतलब आप पचास रुप मतलब माली जी आपके पास सतर रुपए हैं सतर नहीं मतलब यह असी हजार करूर उत्पादन जो कर पा रहे हैं वो क्या कर पा रहे हैं बहुत कम कर पा रहे हैं यानिकि साल में आप एक करोड़ी नहीं कमा पा रहे हैं तो इसका मतलब है आपका पूजी उत्पाद अनुपाद क्या है सेट नहीं बैट पा रहा है सीधा सा मतलब अब यह हो क्यों हो रहा है क कि ऐसी बहुत सारी कमिया है, क्योंकि भार्त जो है विक्सी दिस नहीं है, आची सड़के नहीं है, जो जरूरी चीज़ें उनका अबाव है, समझज़े बात को, तो पूझी उत्पाद अन्पाद में एक प्रुमू गटक होता है, जो क्या करता है, आर्थिक विकास को प्रभावित करता क्योंकि आप विकास करना भी चाते हैं तो वो चीज़ें नहीं मिल पा रहे हैं तीसरा देखते हैं स्रम सक्ति और जनसंक्या सीधा सा मतलब जनसंक्या बढ़ेगी तो स्रम सक्ति बढ़ेगी और जब जनसंक्या बढ़ेगी स्रम सक्ति बढ़ेगी तो यह क्या होती है एक दूसरे को पिरभावित करती है क्यों कि आपने माली यह स्रम सक्ति के आदार पर जन तक नहीं की प्रगति सीधा सा मतलब जो बड़ी बड़ी टेक्नोलोजी बड़े बड़े खोज जो वो कहां पर है उत्री गोलाद वादेदे से आने की उपरी छेत्र में आपको देखने को मिल जाएंगी वो बिखसेत हो चुके उनके पास हर एक सुविदा है तो माली जीए हम हमारा जैसे फोन ही है फोन माली जी हम लोग के काय में इस्तमाल कर पाते हैं हम ज्यादा से ज्यादा हम क्या कर पाते हैं लोगों को मैसेज कर पाते हैं फिर हम यूट्यूब पर वीडियो देख ले दे लेकिन हम इस फोन से ही सारे काम कर सकते हैं या फिर माली जो कोई टेक् सारे कार्य कर सकते हैं समझ रहे ना तो तक्नीकी प्रिगती नहीं हुए भारत में बड़े बड़े जो मसीने हैं जो क्या है मसीनों के द्वारा किया जा सकता है कंप्यूटर के द्वारा किया जा सकता है उसको हम किस से कर रहे हैं हम लेवर के रूप में हम वहां पर एक तरी की चीज नहीं है क्या करते हैं हमारे यह संग्टन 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 है अगर संग्टन है से सुल नहीं नहीं कर पाते हैं कि कभिने संसाँदन, यांई कि कभी-कभी कैसा होता है, तो, जासे मान लिए कुछ ऐसे संसादन, जो भारत में नहीं पाय जाते हैं, उनय में अर्थे गटक TOM समझए आर्थे कंदें देखते हैं बिकास को क्या से प्रवालत करता है सामाजी गटक सामाजी हों कि अब को पता होगा आंपको पता होगा सामाजी मतलब हम लोग पढ़े लेगे में अभी भी हम किस्टे जुड़े हुए हैं बहुत सी ऐसी चीज है जो प्रताव में हम उल्जी रहते हैं सामाजी गटक समझना बात को मतलब अभी पंडी का विकास करने की चक्कर में गूंते हैं या फिर किसी और तो हम इंको सब को खुश करने के चक्र में क्या राजनेतिक जो गट्ट जोड़ है ना वो सेट नहीं बैठ पाता है तो क्या हुजा था सामाधी गटक है नहीं इतनी अच्छी से दूसरा देखते हैं सामाधी राजनेति गटक राजनेति गटक की बात अगर की जाए तो क्या होता है राजनेत सारे रूपय लोटा देंगे या पिर मालिय किसी प्लांट का अगर लगाना चाहते हो क But क्या करते हैं कि पर बिरोजी्एारी कम करनेगर तो क्या करते हैं एक दूसरे में समयन में नहीं हो पाता है तो मांलिय को यहाइस सिर्फ कर लें जैसे कि कोई के शी कि इसे के कुई कोई यह प्र stal रही है या फिर मुसलमानों कोई प्रतेवा रही है या फिर किसी अञ्स में को में प्काष चलिए तो उसके तो काडर क्या होता है कि उनका क्या हो जाता आगर वह को मी इपक टाल ला हम मतलब एकदम विकास करना जा है कि इस तरह करते है य aktivिल करे गा कोई कुछ करेगा तो इस है हम चाहे वो आतंकवादी क्यों नहीं हो लेकिन हमारी दोस्तों इस तरह को कुछ घटक होते हैं जो कि हमें परिशान करते हैं यानि गयरार्थी घटक भी परिशान करते हैं ठीक है नेक्स देखते हैं ज्यादा इसमें समझने को कुछ नहीं है ठीक है नेक्स देखते हैं हिं पहले जब öğदारिकार का दोर सुरूय नहीं हुआ तब पीज़ा के बीच ब्रद्धीदर घ्राट किस बीच में रहती की कि साड़े इन के बीच बीच में ही रा करती थी इस लिकाए इसलिए इनकर सामने आते उनका नाम था प्रोफेशर राम राज किष्ण तो इन्होंने इस ब्रद्धि को हिंदू ब्रद्धि दर नाम दिया इसमें कुछ समझने को एक्ष्णा नहीं है यानि कि उनीस से क्या वनु से जो होती है वो ऐसे मुटा मुटी देखा जाए तो यहां पर अगर देखेंगे उनीस सवासी तर तो इसका मुटा म सईयंग नहीं कर पा रहा है ठीक है इसी इदर को पूर केंद्रि मंत्री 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 अरना स्वरी ने क्या नाम दिया इसको समाजबादी दर कहाँ इसके बाद उनीस से क्या नहीं T था हमारी राष्ठी आयो भारती अर्च विस्ता से जुड़ी हुई ब्रद्दी से था और यह था क्या उनिसो पचास से लेकर उनिससो असी तक के बीच में जो ब्रद्दीदर रहती है भारत की वह तिन थ्री पंट फाइव रहती है इसलिए इसको क्या क्या देते हैं कुछ ल किया गया था किन काड़ों से किया गया था आर्चिक सुदार से पहले की वारत की इसी ती क्या हो जाती है आर्चिक सुदार में कौन कौन सी सर्थों में तो कौन कौन सी सर्थ हैं जो मानी गई बारत में आर्चिक सुदार किया गया था उसकी मर्जी से किया गया था या फिर बिना मर्जी से किया गया था सरतें जो थी उसमें कुछ रखी गई थी तो कौन-कौन सी माल देता और कौन सी नहीं मानी जाती है इनके बारे में आपर त्यर्शा करते हैं तो समझते हैं पूरी दुनिया में कि जो भारत में आर्थक्सुदार का काल जो भी था उससे पहले कि अगर बात की जाए तो पूरी दुनिया की अगर बात की जाए तो उन्नीस सो असी के दसक के समय काल को बिस्ट की अर्थक्सुदार का काल माने जाता है क्योंकि उन्नीस सो असी के दसक में क्या होता है आपका जो एक अमेरिका नामक देश है वहाँ पर एक क्या किया जाता है एक सहमति बनती है याइंन की एक तरह से हम कहा सकते है कि एक मतलब वहां पर इपर एक विचार विमर्स किया जाता है वहां से क्या किया जाता है उस तहहें हैं उसमें अपनी अपनी अर्थी व trad liquor को सुझ future करते कौँं को समझ ने के समय काल में एक सहमती बनती है उसमें ये कहा गया कि तो यह सरकार है यानि कि जो राज्य है वो क्या करे जो अर्थ ववस्ता में क्या करे अपनी थोड़ी भून का जो है कम करे और बाजार की सक्तियां या कहे निजी छेत्र की जो भून क्या है उसकी भून का बढ़ाने की सल था, खुल कर इसका क्याने किया था, इन विचारों को अपना था नहीं लेकिन क्या है कि आप रते शुरूख से यहाँ पर कुछ ऐसी नीतियां से जो क्या करता है भारत सपोर्ट कर रहा था लेकिन पूरी त्रह से आका कर सामने नहीं आया था तो भारत में जो 1991 में जो आर्थिक सुधार की प्रिक्रिया शुरूवी थी वह भारत में वासिंग्टन सहमेती का भारत में थोड़ा देर से पहुंचना था यानि कि मैंने आपको क्या बताए था कि 1980 की दस्तक का जो समयकाल माना जाता है वो पूरी दुनिया की अर्थिक सुधार का काल माना जाता है और आपकी बासिंग्टन में एक सहमती होता है अमेरिका जो राजढ़ा दानी वह संग्टन वहां पर एक सहमती उती है उसमें का जाता है कि ऐस सरकार है warsit चेतरी की ठोड़ी भून का है उसको बढ़ाए लेकिन भारत ने क्या किया इस तरह की जो नीतियां थी वह नहीं अपना है लेकिन अपर ते चुरूपते थोड़ा बहुत मतलब मुटा मुटी उपरी उपरी क्या था उसके थोड़ा सा वो अपनी शुरुवात तो कर रहा था लेकिन पूरी तरह से नहीं किया उसी तरह से क्या हुआ कि भारत में ये जो आर्थिक सुदार का काल आया थोड़ा सा देर से भारत में पहुंचना माना चाहेगा और यह भारत में उनीस तो एक्यानवी में क्या किया जाता है जो आर्थिक सुधार की प्रिक्रिया होती है तो इन आर्थिक सुधारों के ताहित भारत में उधारिकड निजीकड और बैसीकड की क्या होती है प्रिक्रि जा रहते हैं तो जिस तरह से सुधार किया जा रहते हैं उन सुधारों का कोई अंग नहीं था बलकि उनीस सो नब्य उनीस से क्यानवे के जिस समय काल में भारत में आर्चिंग संक्ट आ जाता उसके निदान के रूप में सुरू किया मैंने क्या बताया कि उनीस सो असी के समय क भारत में क्या होता है एक संकट आ जाता है जिसको क्या कहते है आर्थिक संकट कहते हैं पैसे का संकट आ जाता है उस पैसे का या कहे उस आर्थिक संकट को दूर करने के लिए हमने क्या अपनाया था उदारी कड निजी कड और बैसी कड की प्रिक्रियां अपनानी पड़ी या लेकिन आपको ये बताया गया कि ऐसा है कि कोरोना फैल सकता है तो आप लोग क्या कर लें अपने अपने घरों में रहें लेकिन आप लोगों ने क्या किया जब तक कोरोना फैल नहीं गया यानि कि हमारे मौले में हमारे राज में जब तक कोरोना फैल नहीं गया तब तक हम घर के बाहर से अंदर नहीं आए बलकि सीधा था मतलब यह था कि यह जो लॉकडाउन था यह हमारी मर्जी के खिलाब किया गया था यानि कि हमें किस से निदान पाना था हमें कोरोना से निदान पाना था हमारे उपर कोरोना हावी न हो जाए तो इसको ना हावी न होने के लिए क् तरह से यहां पर सुधारों का काल जो था सहमानी रूप से नहीं किया गया था यानि कि मर्जी से नहीं किया गया था भारत के बलकि क्या था भारत में आर्थिक संकट आ जाता है उसकी निदान के रूप में उसको खत्म करने के रूप में क्या किया गया था आपका ये जो एच्छिक नहीं था वल की क्या था बात दिका रही था सीधा सा मतलव हम क्या है going दर से बाहर निकलने के लिए मान नहीं रहे कोरोना टाइयर टाइम में तो पुलिस क्या कर रही लाठी ही बजा रही है इसका सीधा सा मतलब यह था कि आप अपनी स्वेच्छा से यानि कि अपनी मर्जी से घर पे नहीं बैट पा रहे हैं, आप रोड पे गुम रहे हैं, आपको लोग कह रहे हैं कि भाईताब ऐसा करो, कि आप अपने घर पे ही बैटो, घर में रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे, कोरोना का हराना है, इसी तरह यहाँ पर क्या का गया था, कि भारत देश को सब लोग ने सरादी, ऐसा करो, आर्थिक सुदार थोड़े करो, थोड़े सा निजी छेतर की भूम का जो है, थोड़ी से बढ़ाओ, और सरकार थोड़ी सी भूम का क्या है, अपनी भूम का तर थोड़ा सा कम करे लेकिन भारत देश ने ऐसा नहीं किया बलकि क्या किया जब भारत देश में आर्थिक संकट की घड़ी आ जाती है जिस तरह से भारत की घड़ी आ जाती है उसी तरह से उसके बिना मर्जी से यानि कि भारत नहीं चाता था यानि कि भारत तो कहां गुम र जब तरह किया पुलिस ने डंडा मार मार के उसके जबर जस्ती क्या किया जबर जस्ती उसको ये लागू करवाया जबर जस्ती उसको घर में वीजा इसी तरह यहां पर क्या था भारत में आर्थिक सुदार की जो पर किया थी आर्थिक सुदार जो थे उसकी मर्जी के खिलाफ यानि कि इसके स्वेच्छा से नहीं किया ता बलकी क्याता बादिकारी था ठीक है सवंजाया तो मतलब आपकी मर्जी नहीं तो भी आप पर लागू किया जाना ठीक है तो आईए समझते हैं कि भारत में जो आर्थिक सुदारते उसके सुरुवात होती कैसे हैं तो इसको समझते हैं तो भारत में आर्थिक सुदारते को मतलब क्या था तो उसको समझते हैं तो भारत में में नीटियां अपनाएं गही थी उससे भारत में Dwokhtan संकट कि बात की जाए तो उसी संकट दिसक्में है अर्थ सरकार अपनी सरकारी नीटियों को लागू करने के लिए सार्जन को द्योंगों से तथा करऊं को वसूल करके करती थी मैंने फिर सरकार के अंडन में जो कार खाने काम कर रहे तो उससे जो कमाई होती थी उसके अलावा कर जो यानिकी टेक्स की रूप में जो पैसा वसूल करती थी उससे अपनी सारी नीतियों को लागू करती थी और कभी-कभी ये नीतियों को लागू करने के लिए जो सरकारी खजाने से प पूर्चा पूर्दी नहीं परती थी तो सरकार क्या करती थी अपनी खर्चे को क्या करती थी आय से अधिक हो जाता था सरकार सरकारी together दे पैसा लेती थी आम जयंता से तता अंतराथी वित्तिय संतावनों से क्या करती थी उधार लेने के लिए मजबूर हो जाये करती थी इस तरह से हम वित्तिय घाटे की विवस्ता को क्या करते रहे लागू करते रहे और एक इस्तिती ऐसी आ जाती है कि जब भारत देश में वित्तिय संकट आ गए आर्थिक सं संक्ट नहीं आजाता है तो मैंने क्या बताया भारत में आर्थिक संक्ट आता क्यों है आतने का लगाए जा रहे थे जाएं उसे समझ में आया चाहना आया क्योंकि घ्रस्ट लोग थे जसरे मानली ज sniff क्या था जो सरकार चलाना भी नहीं जानते तो उक्ष अंसे मैं सक्षाम में सरकार थी गटिया लोग थे गटिया भिरो भी आंनी interrupting बना रहे वो घाटे में चल रहा तो भी हम खीचे जा रहे हैं खीचे जा रहे हैं तो इस तरह से क्या थे बहुत सारी जो भारतिय जो लोग थे जो सत्ता जिनके हाथों पे थी उन में बहुत सारी कमिया थी ब्रश्ट थे गोटाले वाज थे इस तरह से क्या था ये सीधा सा मतलग था अ संक्तलाब क्या करते हैं कि अन्तराश्ट्ट्री पर हम मझबूर हो जाये करते हैं और इसी तरह की जो नीतियां थी आगे चलती रहती है और आगे इनी नीतियों का जो बॉब होता है आर्थिक संकट के रूप में फट जाता है और्थिक भुकतान संतुलन का संकट का मतलब क्या होता है भुकतान संतुलन का संकट का मतलब यह है कि आप कहीं पर भुकतान नहीं कर पा रहे हैं पर भुकतान का क्या हो गया कि आप कोही दुकान पर को लिए कि आपके जितना माल खरीदा उतना ही आपकेप पैसा उने चाहिए तो जब साल आती है मान लीजिए आप कहते हैं कि वैसा है हमारी उधारी चलने तो ठीक है चलो कोई वातनी उधारी चलने दो लेकिन इस तो एक ताइम ऐसा आता है कि आपको पूरा पैसा देना होगा उधारी तो एक सीमा होगी साल पर ले लो दस महीने बीस महीने दस महीने ब आपको सारी उधारी चुका देनी थी ताकि अगली साल जब सुरू हो तो आप नया माल करी सकें लेकिन होता क्या है कि जो आपका पैसा था वो कम पढ़ जाता है उस उधारी को चुकाने के लिए यानि कि जो माल आपको ने खरीदा है उस माल से कम आपके बास क्या होता है पैस पैसा नहीं दे पाएं जब आप संतुलन नहीं बना पाए यानि कि मालत यह आ بن किया कर पाएं आपकर पैसा कम हो गया तो क्या हो गया संतुलन जाएं इक니다 dish आने वाले समय पैसा भी ठोड़ा से बरना कि इनको दे देना है ताकि यह संतुलित हो जाए समझारा ना तेरा ना मेरा यानि की दोनों का बराबर कर दो नई साल शुरू हो तो आप पैसा ने इसरे से देना शुरू करना ना इसरे से माल खरीदना तो इस तरह का संकट आपका क्या कहलाएगा भुकतान संतुलन का संकट मतलब आपने पैसा देना है ले मैंने क्या बताया कि बहुत से ऐसी चीजें थी क्या करता है भारत भारत विदेशी मुद्रा में क्या करता है पैमेंट करता है मैंने क्या बताया अब बाते आती है तेल की तो तेल की लिए हमें किसमें अपने माल औहों दूसरे देशों में बेजते थे या किसी ऐसी में करता हो डॉलर में करता हो और आप włos पुझेства था था एसर्फ पर कॉपढ़ वो तुलर विस्ता थी करना जाता था लेकिन आहीं हम्लीक के लिदालर को लेना भी होसाद कर्ता date टो ऊस चानद में करना चाहता था कॉन आपका जो द तेल का करना ता लेकिन अब हमारे पास डॉलर ही नहीं हम payment करें तो करें कैसे अम आली ये बात को समझो अब तेल का हमें payment करना है डॉलर में अब डॉलर में payment करना है तो डॉलर तो हम तब ही लाएंगी जब हमारा व्यापार हो रहा होगा बारत की इस्तिती ऐसी नहीं थी कोई भी देश भ से क्या थी भारत के बार इतनी मुत्रा भी नहीं थी कि वैशी अपने ड्सब्र इश कर सके मैं ने क्या बताया के भारत में डॉलर तो थे नहीं और आक यहारत ने दीमें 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 इस्तिती ऐसी आ जाती है कि भारत पर संकट मतने लगतार थैश्uchar candi के बो आने विदेशी मुद्रा उसके पास बिलक़ ही थी और वह बिदेशी रिडिको च्का कैसे सके तो हमारे पास इतनी मुद्रा भी नहीं वज़ी थी कि हम वे देश क्या जाने वाले आयत का दो सब्के का भी क्या कर सिंख झार कर सकें इसके बड़े इसतर की मुद्राई अज्वीति यानि कि महगाई का बहुत ज्यादा होना यानि कि सीज़ी से वाँच यह थी कि चार ओर से भारत क्या हो गया था, गिर गया था, क्योंकि मैंने क्या बताया कि भारत की इसी ओसी नहीं थी, जो नया हो यानि कि हमने स्वतंता सेनानी की रूप में काम किया है तो भारत जो था अकुसल प्रवंदन के रूप में क्या कर रहा था यानि कि अकुसल जो लोग थे उसका क्या कर रहे थे प्रवंदन कर रहे थे इस तरह से क्या था भारत में सीधी से बात ये भी थी कि भारत क बहारत में infrastructure नहीं मतलब जैसे माली रिजह सड़के अच्छी नहीं light की विवस्ता नहींיה रोडें बढ़िया नहीं मतलब किसी अन ऐसी सुविदा की विवस्ता नहीं जिस से क्या था विदेशी जो निवे सकता वो भारत में क्या हो भारत में विदेशी जो निवे सकता वो क्या करने में हो आकर से तो बात को समझो पैसा लगाने के लिए यहां पर आकर तो ऐसी इस्तिती थी नहीं तो क्या था जब आकर से तो होगा ही नहीं कोई विदेशी कंपीनी भारत में लगेगी नहीं तो विदेशी मुद्रा आएगी नहीं तो जब विदेशी मुद्रा आएगी नहीं भारत को पैमेंट करना होता था तेल के लिए काई की रूप में डॉलर की रूप में पैमेंट करना होता था और यह डॉलर की रूप में पैमेंट करेगा तभी तो पर तेल ल इस्तर मतलब यह है कि भारत देश में चुछ सरकार चल रही थी उसका क्या था आए थी कम और खर्चे होते थे जाद है इसको हम क्या क्या देते घाटा कहते थे राज कोशी घाटा यानि सीजी तुमात मतलब सरकार के पास जितना पैसा होता था उतना खर्च नहीं करती बलकि क केरदी जारें है क्या कुछ ने है कोलिक दिख यह भी आप कहीं से अगे मालिजी आप पेट भरने वी ज़िए वसके लिए ले लेड़ो लिकर्ट वाता नहीं लेकिन कर्ज कर्ज आप ले रहे हैं पपहुवा पिने क्लिए लिए अब मालीजी आपको मुझरा देखना तो हम करजे लो मतलब जो आपका मतलब जरूरत नहीं उसके रूप में भी करज मतलब बहुत जरूरी चीज़ है आपका लड़का वीमार है आप करज ले लो आपको बेटे की फीज देनी है करजे ले लो बिटिया की साधी कर देनी है करजे ले लो लेकिन चलो बहुत जरूरी चीज लेकिन आप क्या कर रहा है फिजूल खर्ची के रूप में भी बहुत तेजी से आपका क्या बनद रहा है आपका पैसा मतलब आप करजा लेते रहा है तो इस तरह से क्या था बहुत सी कमिया सामने निकल कर आती है उसके बाद एक और थी महगाई बहुत अधिक हो जाना ठीक है तो चलिए नेक्स देखते हैं तो उसके बाद अब इस्तिधी यह आ जाती है जब राज कोसी घाटा बहुत बड़े इस्तरका होने लगा अकुसल प्रवंदन था विदेशी मुद्रा बिल्कुल थी नहीं दो सकते का भी हम विदेशी जो मतलब भुकतान कर रहा है था विद तो क्या था कि जब हमारी सारी यह और से रास्ता बन दो गए बिदेश से हम पैसा आ नहीं रहा था तेल की वेवस्ता बन नहीं पा रहे थी बढ़त में राज को सी घाटा बहुत बड़े स्तरका था उसके बाद भी उसमें बड़ोत्री होती जा रही थी और उपर से क्या थ बाता कि हम जाएं तो जाएं कहां भारती जो लोग थे उन्होंने तो हाथ ऐसे करके डाल दिये कि भाया सारे अथया डाल दिये अब समझें नहीं क्या करें कहां जाएं कहां पर सड़ फोड़ें तो हुआ क्या तो इस तरह से भारत में अंतराश्टिय पनन निर्माड और व लाया बुलो या उसके बाद सोचा कि आर ऐसा करो या कुछ तो इसका हल डोड़ा जाए तो इन्होंना क्या किया इंटरनेशनल मोनेटरी फंड एनि की आई एम एफ और आई वी आड़ यानि की अंतराश्टिय अपना निमाड और विकास बेंक का जाकर क्या किया गेट खट खट खटाया लेकिन हो चक्या था कि लेकिन आई एम एफ ने आई एमेफ ने या का आई एमेफ से सायता पाने के लिए ह्いつ को आयं एमंट की विस्तारित मुद्राकोश्यानि की एक्टेंडेर फंडर्सर्ण डिएटी पर क्या करना होता था हस्धाक्ष्र्ट करना था जो कि भारत देश कव कर चुका था उन्नीश्य सो इक्क्क्क्र में ही इस तरह वह क्या सबस्क्राइब ती यनृवा Küरिड से इसपर क्या करने था हस्ताक्स्य क्रों यह सर्फ माननी डिए थी बहारत निसो क्या्यों, में कर फिर ग्यादा अगर एएफ के तयता आपको पैसा चाहिए होता था तो कुछ सर्थे माननी पड़ती थी जिन में से सबसे प्रमुक्सर्थ थी कम समय में अर्थ विवस्ता में सन रचनातों को बदलाव करना ताकि अपने आपने जो पैसे लिए हैं उसको आसानी से वापस करğıつek कैसरें समझना बात को मैं पिर से बतादू मैंने क्या बताया कि जिस तरह से आपका इएफ था यह तो यह उसका चलू यह पर एक सर्थ है कि कि आप चुब पैसा ले रहे हैं ठीक है पैसा ले लो जबाप पैसे लेने क्यों आयो बात को समझना पैसे लेने इसलिय यायोग ताकि आपका जो संकट है वो आपका दूर हो जाए अब संकट आया क्यों पैसे की कमी की वज़े से पैसे की कमी क्यों आई भाई साब कुछ हमारी कमिया थी हम अपना अकोसल प्रबंदन था राज कोसी घाटा बड़े इस्तरका हो रहा था हमारे पैसे नहीं थे विद रिकसे बाला मालं लिजी हमारे पार रिक्सा बाला छो है वो हमारे पास आता है दसलाः रोपे ले लें चलो रिक्षा वाला रिक्सा चला रहा है — वो पर क्या है वो सराब हुआ रहा है अब बात को समझना हम उससे दस लाग रुपे दे देते हैं अब उससे हम यह कहते हैं आप ऐसा करना पहुआ मित पीना ठीक है पहुआ नहीं पिया रिक्सा चोड़के कोई अच्छा काम कर लो पांच लाग रुपे में कोई अच्छा विजन हम रिक्से वाली का वास पहुंचे रिक्से वाली का हमने पता किया या रिक्सा वाला बहुत दिन से रिक्सा बगएरा तो चला नहीं रहा था तो जेगे मिल गया हमें वहाँ पर हमने क्या कर लिया रिक्से वाली को पकड़ा उसमें तीन-चार हाथ दिये और पैसे कब देगा अब एक चीज समझो बात को, रिक्सा वाला, उसके बार रिक्सा, उससे मारा पीटा, उसकी जेम में हट डाला, एक बंडन निकला, दो उसमें वीडियां थी, एक माचीस निकली, सर्दियों का टाइम चल दा था, एक बोरू प्लस निकली, दस रुपे वाली, ओंटो ओंटो न क्या उसकी बोरोपले चीन लोगे, क्या उसका थाला कंगा चीन लोगे, क्या कपड़े उतार लोगे, क्या उसकी खाई उतार लोगे, क्या करोगे, बात को तो समझ रहा है, तो यही यहां पर लाग होता है, तो यहां पर जब यहां गेट कटकटा आया, बहुत अच्छी बा तो वही कानी आती तो मैंने क्या बताया मैंने ये बताया अगर एफ एफ के तहट पैसा चाहिए था तो कुछ सरते माननी थी जिन में से सबसे पुर्मुख सरत ये थी कि अर्थ विवस्ता में सन रचनाते हों बतलाब करना ताकि जो आपने पैसा लिया है उसको आसानी से आप वापस कर सकें अब ये सरते थी तो वो कहीं पर लिखी हुए तो थी नहीं मान लिए कोई ऐसा गिरंट तो लिखा नहीं था जैसे बाइवल है या फिर कोई ऐसा गिरंट बड़ी ऐसा लाए ऐसा है भारत देश की अर्थ विवस्ता ऐसी है उसमें ऐसा करो ये वाला फॉर्म पाकिस्तान के लिए ऐसी होगी मूटान के लिए ऐसी होगी भारत के लिए होगी क्योंकि उन्हें यह पताज है का भारत हमारे पास आएगा तो में सैंकटु भी सर्थ नहीं लिखिखने कोई करनेे से समपन्दित अर्थ हो Ready स्ता थी उसकी क्या करनी थी उस में expert लोगों की टीम बेज नी थी और उसमें क्या करना था जहांच पटाल करना था उसका विस्तिले सड़ करना था और उसॉन जो कौन कौन से चेत्र में कमिया है सरकार किस्तर से प्रवंदन कर रही है कहां पर सुधार किया जा सकता है कितने कहां पर कौन सा जो विभाग है उसमें अनावस्य सरकार का से जब कहां पर कौन सा छेत्र जो है वो डूबने बाला उसको बेज देना चाहिए निजी छेत्र को कर देना चाहिए तो इस तरह की कुछ सर्त है थी जो क्या थी कब सर्ज लागू हो मी जब हम माली सीधी सी बात हम पहुंचे डॉक्टर के पास भाई साथ दिक्कत हो रही है क्या हो दिक्कत हो रही है बताओ तो बस दिक्कत हो रही है अरे बताओ तो कहां दिक्कत हो रही है अब हम दिक्कत कहां बताएंगे दिक्कत जब बताओंगे तभी तो इलाज करेगा कि सरे ऐसे दिक्कत है यहां ठोड़ा सब पैरों में सूजन आ गई है ठोड़ा सा बोल रहे हैं समझे बात को वो क्या बोलने चारा कि आवाजनी सही निकल देखा और देखा उसने नफ्च पढ़के अरे वाई सा तुम तो खाल भी लग रहा है अब हमने चेक किया चेक करने का हमने उसको दबा दी अब ये तो है नहीं कि अन्राग मिस्रा आएंगे अन्राग मिस्रा के पास ऐसे ऐसे करके जब आएंगे तो अन्राग जैसी हम उन अन्राग को देखाएंगे उनको ये वाली परिसानी होगी पहले से हम उनको इत्वा निकाल करते हैंगे ये ले लेंगे नहीं हमने क्या करना था उनका जानकारी लेना था उसका चेक अप करना था बैसी भारती अर्थ नेदार किया जाएगा तो जो सरते रखे जाएगी उनको पूरा करने के लिए अर्थ करने के लिए सं रचनात्म्न सुर्धार की बहुत जरूरती सीधी जीवाद आपने पैसा लेने के बात आप जैसा खाते पीटें आप रिक्साचाना तो करते हो उससे मतलब नहीं है अब आप अपने आपको ऐसा बनाओ ताकि वो पैसा आप बहुत कर सको आसानी से तो आई एम एपने क्या कहां कि वैसा आप अपने अर्थिवववस्ता में सन रचनात्राइब करेंगे कुछ ऐसी इन सुदार है जिन कुछ अपनी जो सन रचना उस को बतलना पड़ेगा तो कौन-कौन सी सुदार थे वह मां के समझेंगे तो भारत ने इस तरह की बता दिया कि वैसा है संदा चना तो सुदार कर लो कि हां पैसा कर लेंगे तो ऐसा करना आपको कितना पैसा चाहिए सर्दी दो चार-पांच मत्रव पंदे सोले फंदे सोले बिलियन एतना तो नहीं मिल पाएगा आप ऐसा करो हम आपको साथ मिलियन साथ मिलियन डॉलर का कर्ज दो भारत भारत को 총 20 mi later को गया मिल जाता किसके त़ैट क्सके तहित विस्की को 20 को उसके तहिट ठीक है तो अब भारत दे देश को साथ मिलियन का जब करज मिल गया तो जब रुपए दिये थे किसने दिये थे वह या आई एम एपने तो मैंने आपको बताया था उसके लिए उसने कुछ सर्तों का निदाड किया तो उसमें कुछ सर्तें भी रखी तो सर्तों की बात की जाए तो आई एम एफ के ए एफ एफ से जुड़ी कई सारे सर्थें थीं जिनमें से कुछ को भारत दिष्ने क्या कर लिया मान किसी रखेंगे जिनको भारत दिष्ने नहीं मानने के लिए तैयार हो जाता है तो ऐस अर्थ्य वबस्ता करेगी निजी छेत्र में लगे प्रतविंद को हटाए गी कुछ ऐसे छेतर जहां पर सरकारी हस्टचेप की जरूरत नहीं है बहां पर सरकार अपना हस्टचेप कम करेगी इसके अलावा अन्य देशों के साथ लगे हुए जो प्रितबंद हैं उनको हटाया जाएगा तो इस तरह से विस्ट बैंक तता आई एमेफ की जो सरते थी बाहरत दिस् तो यह सरते आई एमेफ की विस्ट बैंक की जो सरते लेव लागू करता है तो इसी को हम क्या कहते हैं नई आर्थिक नीट कहते हैं क्या कहते हैं न्यू एकॉनिमिक पॉलसी नाइंटीन नाइंटीवन कहा जाता है कौन सी जब बारत देश में उक्तान संतुलन का संग कटा है उसके बाद भारत देश आईमेफ का जब घेट खट खटाता है उसके बाद आई एमेफ के बिस्तारिश सुल्दासुल के तहट ए एफफ के तहट पार देश को सेवन बिलियन डॉलर का क्या मिलता है कर्ज मिलता है उसको बापस करने के लिए भारत देश क्या करता है उसको नहीं करेगी हमाली जी कैसे मालीजी हम क्या करते हैं बस सरकार गरता ड़ी का रखनगाई के लिए और बनाने के लिए रुक that टो उसमें कौन सा आ अीजिंगे साइंस लगे और अनावस्य का सरकार क्या कर रखी है अनावस्य हस्तिजेब कर रखा है सरकार ने उसको कम करे लगता है कि ऐसे जेत्र है जहां पर सरकार यह नहीं होना चाहिए तो उनको हटाया जाए निजी छेत्रों पर लगे प्रित्वंद को हटाया जाए यानि कि कुछ ऐसे हर एक ने थी उसको सरकार कम करेगी निजी छीत्र में भून का थोड़ी सी बढ़ाएगी उधारिकर करेगी ये सारी सरतें क्या थी उसको केलियर करते हैं तो इन नीटियों को जो था भारत में जो नीटियां लागू करनी थी आईमेफ के तह्त उनको हम दो भागों में मांट कर यहा स्थाइड तुकारी उगी उप्ती इसको हम समिस्ठी आर सास्त्री, इस्त्री करड उपाईवी कहते हैं, संधाचिनात्म्हकी सुजार. दोनों को देखते हैं एक एक करके इस्थाइड तुकारी स्थायत मतलब हमेशा बना रहने वाला हमेशा बना का मतलब आपने सक्तिमान देखा होगा तो सक्तिमान में जो सक्तिमान में किल्विष जो होता है वो कहता है कि अंधेरा कायम रहे तमराज किल्विष बात को समझो अंधेरा कायम रहे कैसे महामहिम तमराज हमेशा अंधेरा कायम रहे मतला हमेशा तो बैसे यहां पर क्या करना था हमेशा उजाला कायम करना यानि कि जो अंधेरा चाया है तमराज किल्विस्की जो क्या लग जाती है बद्वाय लग जाती है तो भारत में तमराज किल्विस्क उजाला कायम हो जाए तो उसके लिए हमें क्या करना है इस्थाय तुकारी उपाए करने हैं और दूसरा जो था संदा चनातर शुदार तो एक एक करके देखते हैं सबसे पहला देखते हैं स्थाय तुकारी उपाए या अर्थ सासरी इस्तिरी करण उपाए तो इसके द्वारा लोगों की क्रैस सक्ति में क्या करना था ब्रदी करके अर्थ विवस्ता में कुल मांग यानि की डिमांड को बढ़ाना था अगर दूसरे सब्दों में समझें तो इस्साय तुकारी जो पाए था वो क्या था? अल्प कालिक होता है जिसका उद्विश से भुखतान संतुलण में आई जो कमी है उसको दूर करना और मुद्रा को क्या करना? नियंतिरत करना इसका सीधा से मतलब यह हो जाता है कि आप अपने देश में बिदेशी मुद्रा का क्या करना चाते हैं बंडार बनाए रखना चाते हैं ताकि कभी भी क्या हो ताकि जो बड़ी हुई कीमत हैं उन पर क्या किया जा सके रोक लगाई जा सके सीधा सा मतलब यह है कि भारत देश में आप माली जी अभी आपके क्या है भुक्तान संतुलन का क्या आ गया स्तंक अटा क्या सेंदने के लिए क्या करेंगी सरकार लोगों के पास क्या पलचाएगी पैसा पंचाएगी तो सीसी वाद सब पहुँआ मांग में बडंतरी कैसे होगी माँनिकी में हूँ मैं जब छोटा था तो म्हिछे दो रुपे मले दो रुपे म हे वहागता था दुकान की तरफ भागता था, दुकान की तरफ भागा, सम्झो बात को, कब भागा, क्यों भागा, क्यों भागा, क्योंकि मेरे पास क्या आ गया, रुपया आ गया, मनी आ गया, यानि कि डिमांड बढ़ गी, यानि कि मनी आ गया, तो मेरी क्या बढ़ गई, डिमांड बढ़ दुकान पर पहुंचा वाई साब एक रुपे की टकाटक देना मतलब बहुत चोटे जब सो ग्राम का था तब क्यू बात कर रहा हूं एक स्यूटी सपाड़ी देना मतलब स्यूटी सपाड़ी उस समय आया करती थी सुपारी जो हुआ करती थी पच्छीस पैसे किया थी एक लोगों के पास मांग बढ़ेगी उतपादन बढ़ेगा क्योंकि लोगों पाए पैसा पहूंचेगा वो पैसा माल लीजिए मेरी कोई दुकान है अब बढ़ने लगता है कीमतें पर क्या हो जाती है रोक लग जाती है क्योंकि मांग भी बढ़ी है और सप्लाई भी बढ़ा है समझ रहे हैं बात को तो अब अगर ठीक है तो यह तो हो गया पहला दूसरा देखते हैं दूसरा जो है वो है आपका सन्राचिनात्रम शोधार यह था दीर्ग कालिक सुधार दीर्ग कालिक पाए इसके दारा भारती अर्थ व्योस्ता में उत्पादन प्रक्रिया में की दुकान जो थी पूरी खाली हो गई अब वो जो माल था यानि कि उस भOOD अब जे प्रचून की दुकान जो माल कितम हुआ उसकी सप्लाई कौन करेगा तो उसके लिए क्या करना था हमें काली को पाए करने थे यानि हम लोग पास पैसा तो पहुँचा देंगे तो पैसा जब पहुँच जाएगा तो माल लोग खरीद घराद के दुखान खाली कर देंगे अब दुखान में माल भी तो आना जरूरी है समझ लो बात को दुखान में जब माल भरेगा तो क्या होगा इसको हम कहेंगे संद्रचनात्रों सुदार सीधा सा मतलब दीर्ग काली को पाए इसके द्वारा यानि दीर्ग काली को पाए के द्वारा अर्थ ववबस्ता में उत्पादन की जो प्रिक्रिया है उसमें प्रद्धी करके आपूर्ती को बढ़ाएंगे इसके तरह सरकार की या कहें भारत की भारत सरकार की क्या होगी भारत की च नहीं है यानि कि डिमांडे सप्लाई का रूल होता है जब मांग बढ़ेगी तो क्या होगी क्या होगी मांग जब बढ़ेगी तो क्या होगी आपूर्ती भी बढ़ानी चाहिए नहीं तो क्या होगा मांग जब बढ़ेगी तो क्या हो जाएगी महंगाई बढ़ेगी जब हैं कि यहां कि शीता चुब कर सके तो भारत की और राश्टीजञे क्या कर सकें। प्रतेसपरदा कर सकें। सीधा सावात अपना माल विदेशों में क्या कर सकेगा बेज सकेगा तो विदेशी मुद्रा आएगी इस से क्या होगा भारत में जो विदेशी जब मुद्रा आएगी तो उसे बोगतान संतुलन का संकट दुबारा से देखने को नहीं मिलेगा तो जो आपका संदा चनातर उस किता है तो तीन तरह की नीतियों की शुरुवात की थी भारत सरकार ने तीन तरह की नीतियों की शुरुवात की वो तीन तरह की नीतिया कोंची थी यह नहीं के बारे में में बात करना है चुकि बहुत जादा important है तो तीन तरह की जो नीतियां थी उसमें सबसे पहला जो आता है वो है आपका उधारी करण दूसरा जो आता है निजी करण तीसरा जो है बैस्वी करण तो तीनों को हमें आपर समझते हैं बहुत आसान बासा है में और सबसे important भी है इस पूरे chapter में जो आर्थिक सुदार का है उसमें तुद्धारी कर नीजी करण सबसे important है ठीक है काय की रूप में संद्रचनल सुदार के रूप में तो आई ये देखते हैं तीनों को समझते हैं चलिए थो सात्यों को सुद्धिग लेते हैं उधारी करण नेजी करण बैस्ले करण को थोड़ा से देख लेते हैं य उदाडारिकड का मतलब क्या था तो उदाडारिकड का मतलब था ब्यापार और उद्योग में बिना मतलब का सरकारी नियंतर यह पादवट-पाबंधी जु है उसको क्या किया जाए खत्म करने देना चाहिए इसके दो प्रमुक बिंदु जो थे उन मतलब यह था कि जो भारत सरकार है या जो भारती अर्श विस्ता है उसमें प्यापार उद्योग में क्या है बिना मतलब का जो क्या है सरकारी नियंतर था उसकी में क्या कर दिया जाए उस नियंतर था उस पावंदी को क्या कर दिया जाए खत्म कर दिया जाना चाहिए और इस और इस नियंतर को कम करने के लिए दो प्रमुक बंदूओं पर क्या करना था दियान देना था, तो सबसे पहला जो था बोता सरकारी छेत्र के लिए जो उद्योग आरेच्छत कर रखे थे, जिनकी क्या नहीं थी जरूरत भी नहीं थी ऐसा करने के लिए उनको निजी छेत्र को चलाने की अनुमती मिले और निजी छेत्र के लिए बनाए गए नियम और काईदों में क्या की जाए धील दी जाए दूसरा जो था अगर दूसरे रूप में समझें तो उधारी कड़ की प वबस्ता की तरफ ले जाना था फिर से पतादू मैंने क्या बताया उधारी करका मतरफ सीधा था कि भारती अर्थ वबस्ता में जो 1991 से पहले जो था सरकारी नियंतर जो था बहुत अधिक कठोर था और उस पर कुछ ऐसे उद्योगते जिन पर क्या था पूरी तरह से पावंद करना था और उसमें सरकार क्या करती उसको निजी छेत्र में भी अगर दे देती तो क्या होता सरकार किसी और क्या कर लेता किसी और पर फोकस कर पाती सीधी जवातियार फाल तुमें आप जो काम आपका नहीं है मतलब बड़े लोग जो काम नहीं है वो बड़े लोग ने करे चोटे लोगों का जो काम है वो चोटे लोगों को दे दिया जाए आप सीधी जवाते आप दिन बर क्या बना रहे हैं कंबल बना रहे हैं अंडरवियर बना रहे हैं पैन में लगे पड़े हैं जो भारत देश की जो आर्थिक नीतिया उस पर ध्यानी नहीं दे रहे हैं विदे कर रखाता, सरकार उन्हें आरच्छित कर रखाता, उनको क्या कर दिया जाए? आनारच्छित पर दिया जाए? और उनको क्या किया जाए? निजी छेत्र को चलाने की अनुमती दी जाए समझना है बात को और निजी छेत्र के लिए बनाए गए नियम और काईदिय थे उनमें क्या कर दी जाए थोड़ी सी धील दी जाए और दूसरे रूप में आपको क्या बताया कि सीधा सा मतलब उधारी कड़ की प्रिक्रिया आर्थिक सुधारों को क्या देना था एक दि दिशा देना था और ये दिशा कहां को जाती थी ये दिशा कहां को जाती थी दिशा की तरफ हमें तर पूर पस्चिन जो है हमें पता चले कि एक दिशा है तो दिशा जो मिल रही थी वो उदारी कड़ के तरहे था हमें एक दिशा मिल रही थी और इसका मतलब ये था कि सरका अर्थ विवस्ता से क्या करना था भारती अर्थ विवस्ता को दूर ले जाना था और किसके पास ले जाना था बाजार की अर्थ विवस्ता की तरफ हमें ले जाना था जिससे क्या हो सके भारती जो अर्थ विवस्ता है उसमें पिकास हो सके और जो संकट जो आन पड़ा था ब कि भी आप बहुत सारी पावंदि लगा रखें तो से क्या की आप दिया जाए मैं को तो लेने के लिए आपको क्या कर लिए लेने के लिए आपको क्या करना है लम्भी प्रकृटी उससे गुजड़ना हुता था और उस लंबी प्रक्रिया में क्या होता था आपको उद्ध्यों की शुरुवात करने में बे मतलब का क्या होता था देरी होती थी परिसानी होती थी और इससे क्या होता था जो उद्ध्यों पती था यानि जो उद्ध्यों खोलने जा रहा था जो नीजी इस तरका ब्यक्ति जा जो प्राइबिट ब्यक्ति था उसको क्या होता था बहुत सारी परिशानियां का सामना करना पड़ता था क्योंकि आप लोगों को पता है कि सरकार जो थी उने से पेले की बात करने यह फिर इसछी सरकार की बात करने तो बेरश्ट थी इतनी बेरश्ट थी कि हम उसके बारे में कह नहीं सकते 20ile आपको फाइल पास करवानी होती तो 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 नीचे से आपको क्या करना होता था टेबल की नीचे से आपको क्या करना होता था आपको पैसे देने होती थे या पी सीजिस वात यह थी कि अगर आपके सरकार में क्या है कोई अच्छी पहुंच नहीं है या फिर आपका क्या है गा कानेते वो नहीं लगा पा रहे थी तो मैंने क्या बता रूद्ध्योग अध्योग नीत में क्या किया उध्योग तक superiority cotton को क्या करते है e लेना होता था बहुत से ऐसे उद्योग थे जिनको बाद में और कम कर दिया गया तो उस समय की बात कर रहे हैं की सराब दूसरा आ जाता सिग्रेट तीसरा आ जाता जोकिम भरी रसायन चौता आ जाता ओद्योग कि फिस फो टक तीसरा आ जाता इलेक्ट्रोनिक विंवानन तता दबा से जोड़ो कुछ ऐसे उद्योग थे जिनमें आपको क्या लेना होता था लाइसेंस की आपको अन्मति लेनी आविश्यक्ती सरकार से दूसरा क्या था आयात निर्यात नीत के तरज बिदेशी ब्यापार में सुधार किया जाए आपको पता होगा अगर भारत देश की भारत देश में क्या है बिदेशी ब्यापार को क्या नहीं किया जाए अगर आकरसित नहीं किया जाएगा तो भ बिदेशी जो लोग है बिदेशी जो निवे सके दूर दूर देश के जो दो लोग है भारत में प्यापार करने के लिए क्या करें वो आएं अपना पैसा लगाएं भारत देश का बिकास करें भारती अर्थवस्ता को बिदेशी अर्थवस्ता से जोड़ा जाए ताकि भारती अर्थवेवस्ता भी क्या हो सके एक बिक्सित अर्थवेवस्ता की ओर पहुंचना सुरू हो जाए ताकि हमें आने वाले समय में कटोरा लेकर किसी के सामने न जाना पड़े समझ में आया तो मैंने क्या बताया जैसी बुक्तान संतुलन की जो समस्तिया थी उसको ततकाल में रुपए का क्या किया गया अब मूलियन किया गया जिसके काड़ देश में क्या था विदेशी मुद्रा की बिरद्धी हुई अब मूलियन का मतलब क्या होता है अब मूलियन का मतलब होता है किसी देश की मुद्रा जैसी बात है डॉलर के मकाबले भारती मुद्रा को क्य कर दिया जाए नीचा दिखा दिया जाए नीचा दिखाने के लिए माल लिजे क्या करना होगा उसको क्या कर दिया जाएगा मतलब रुपे को क्या कर दिया जाएगा नीचे फैक दिया जाएगा डॉलर को ऊपर रख दिया जाएगा ने चर्पे ऐसा नहीं नीचा करने के लिए करने के लिए क्या करना होगा मालिजिये आपके पास अभी क्या है मालिजिये आपको एक डॉलर करीद रहा है और डॉलर खरीदेने के लिए आपको कितना रुपया देना पड़ता है और जो भारती रुपया है उसको क्या कर दिया जाए थोड़ा सा कम कर दिया जाए कम करने के लिए क्या किया जाए अभी कितने रुपई देने पड़ रहे हैं हमें 50 रुपई देने पड़ रहे हैं और मान लिजिए जो डॉलर है उसमें 20 रुपई यानि कि 25 रुपई यानि कि होगे तो अगर हम अतिमूल अभी मूलेन कर देंगे तो क्या होगा जो रुपया है वो क्या हो जाएगा डॉलर के कमजोर हो जाएगा तो कमजोर होने के लिए उसकी कीमत क्या कर दिया एक डॉलर बराबर कितना कर दिया या सतर यास्ती रुपely कर दिया तो सीधा सा मतलब यह है कि ब्यापार में क्या तकाल, जो जो वक्तस भुड़े साल ने इसकी समस् meilleur में, हो जाएगी थोड़ी सी कमी आ जाएगी तत्काल प्रभाब से इससे क्या होगा बेदेशी मुद्रा में विरद्धी होगी क्यों होगी क्यों कि माल लीजिए आप व्यापर करने जा रहे हैं तो आप व्यापर करने जा रहे हैं तो आप क्या करते हैं आपको उसित करेंगे कि ज कर दिया जाता है तो इस्से क्या होता है जो आयात होता है वो कम हो जाता है बढ़ जाता है बढ़ने का सीधा सा मतलब रापतो और आयात क्या हो जाएगा महगा होने की लिए सीधा समतलब आपको पहले क्या करना होता था कि दो निगे पांस विरू कि पूदार ही कर ते शरकार करने देति है मतलब सबको अपना-पना काम करने कि लगाती है ज़्यादा मैं म arsenal कहा है पता जी है में हुंको है गुंसा भुनसा-भुंसा भूनसा करते हैं भुऑत मारते हैं में बहुत उदार नहीं है मेरे साथ क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, मार awake करते हैं, मैं उनसे कुछ कहता है, पापा हमको respect yeah hold on बित्तिय छेत्र में सुधार इसके तहट इस्टोक एक्षान तथा बिदेशी मुद्रा बाजाज जैसी संस्ताओं को क्या किया गया था भारती अर्थववस्ता में सामिल किया इसके साथ ही जो आरवाय आर वी आई तिया निकी भारती जो रेजर बैंक थी नियंतरक की भूमि इसका ले खाठी कर दिया गया था इसका मतलब सीधा सही हुआ जो भारत में बेंक करें थी वह कई मामले में क्या थी अ कर सकती थी अपना नेड़े सकती थी लेकिन सभी मामलों में आपे पर120 के विलंत और पर मिंसर्ण के सारे नहीं लेकिन कुछ मामले ऐसे थे थे जिन मैं आज्य pinch की जरूर पढ़ती है समझ़घाना बात को क्यों कियों कि आरबी आई कुछ इनि बार्ती देजर बेंक जो थी आ किसका भूं का निवात हा था नियंतरक की भूं का निवात है था यानि कि उस्पर क्या करते थि कंट्रोल करती ती हर चीज को ये कर लो उससे पापा ऐंब कर लू पिंद करू ल्हां अब यम पाहले देखाओ क्या करना चाहते है वह यह क्या साला तुम खरीद रहा है कोल्डिंग है पेट आत्मा सब जल जाएंगी अभिहाल मारेंगे लपड़ अभिहाल निकल जाएगा तुम्हारा यहीं पर सारा यह रस्मलाई और यह समझो बात को हम पर क्या कर रहे हैं नियंत्रड रख रहे हैं यानि कि हमें जो हम और नहीं करने देना चाहा रहे है हमें मतलब करने नहीं दे रहे हैं तो हम पर करना है constitutional कर रहा है नाई बिल्कों नहीं दात खराब हों जाएएंगे हम झब लेकर आएंगे हम तोड़स चेक रहेंगे हम एपनी दुकान से देख़ कर आएंगे बड़ियासी हमारी पहँचान ठीक है आम फौन करे दे रहे हैं तो वहाँ पर चले जाना रस्मलाई ले आना मतलब समझो बात को क्या है पहले नियंतरक की भूहिम करने बाद अभी क्या करते थे आप क्या कर रहे हैं साहिक की भूहिम कर रहे हैं ऐसा है अगर तुम्हें कहीं पसंद हो अपनी दुकान कोई देखना तो वहाँ पर ले आना लेकिन वहाँ पर जाके भी चेक कर लेना ठीक है समझो बात को साहिक की भूहिम करने बाद रहे हैं तो क्या सीधा ता मतलब था कि इसका मतलब भी हुआ कि कुछ बैंक है क्या थी कई मामलों में आर्वियाई से सलाह लिए बिना अपना निड कर देखते हैं बिदेशी निवेस संस्था संस्थां जैसे एफ आई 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 तथा ब्यापारी में बैंक नीच्वल फंड को अब भारती बित्ती बाजार में क्या थे निवेस की अनुमती दे दी गई थी इसके अलावा करपरणाली में भी सुदार किया इसका मतलब करपर को सी नीटी भी इसको कह सकते है कि इसको जो कर लगाने की प्रणाली थी या कर लगाने की जो प्रणाली थी उसमें सुदार करने का मतलब यह था कि राज को सी नीटी में भी क्या किया था सुदार किया था कैसे किया था तो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं इसमें जो क कर की अगर बात की जाए तो कर जो होते हैं वो दो पिरकार की होते हैं कौन कौन से आपको पता होगा एक तो होता है डारेक्ट और एक होता है इंडारेक्ट यानि की प्रतेच्च और परतेच्च कर तो जिन मैंसे सबसे पहले ही अगर बात की जाए तो प्रतेच्च कर किसी भी ब्यक्ति की आए जाथा किसी भी उद्योग के लाब पर क्या लिया जाता है सीधे तोर पर रसूला जाता है सीधे समस्दलब मैं ब्यक्ति हूँ मैं क्या करता हूँ मतलब पैसे कमाता हूँ या मेरे की जो इंकम होती है उस इंकम पर क्या होता है सरकार मुझसे टेक्स लेती हो अम माले जो किसी उद्विओ के लाव पर सीधा जायता है, कोई उद्विओ के लाव पर लगाय जाता है, अगर सुधार की बात की जाये, तो प्रिती अच्छ करों में कमी की गई, जिससे क्या था लोग कर चोरी न करें या कहा है कर चोरी न करें और आसानी से चुका सकें क्योंकि कर की जो तर थी अधिक होने से लोग कर की चोरी या टेक्स की चोरी करते थे जैसे कि आपका निगम कर जो था पहले बहुत अधिक था लेकिन 1991 की जो नीधी थी उधारी कर के त तो काफी कम कर दिया गया था समझ में आया तो मैंने क्या बताया आपका तो पिर्टेच करते उसमें क्या किया गया था बहुत कमी कर दी गई थी पहले बहुत आती कुगा करते कि आप का सीधा समस्लाब आप इंकम टेक्स देते हैं यानि कि आए कर देते हैं आए कर का सीधा सम करेंगे कैसे चुडाने के मतलब आप करो करो करने की कुछ करेंगे तो सरकार ने क्या किया किया कर कि जो रहे थोड़ी कम कर दो उससे क्या रहेगा लोगों को चूकाने भी आसा नही और टेक्स की है यानि कि सुदार की प्रिक्रिया इसमें भी चलती जा रहे है जैसे कि आपको पता होगा दोजाश सोले में आपकी जो सरकार थी उसने क्या किया था दोजाश सोले में आपका जो अपरतेच कर्में सुदार के तहित क्या किया था उसमें दोजाश सोले बस सेवा कर क्या कर दि यानि कि जो एक्ट बना दिया था उसके बाद सत्रे में पूरे देश में लागू कर दिया गया था ठीक है नेक्स देखते हैं ब्यापार और निवेस नीत इसुदार यानि कि उदारी करके था था पहले आयात निया पर क्या किया जाते थे बड़े-बड़े सुल्क लगाए ज पहले क्या था बड़े-बड़े नियात जो हुआ करते थे बड़े-बड़े आयात हुआ करते थे बो सरी आयात और नियापत क्या किया जाता था बड़े-बड़े सुल्क लगा दिया जाते थे टेक्स लगा दिया जाते थे उससे क्या रहता था कि बिदेशी चुमाल था व हो बड़ोत्री हो सके लोग पुरस्ताहित हो ठीक है चलिए नेक्स देखते हैं दूसरा देखते हैं निजी गड़े यानिक उधारी कर आपने समझ लिया कि यह एक दिसा है और जो सरकार क्या करती है सरकार को सरकारी अर्थिवस्ताथ से किसकी ओर ले जाना है निजी खेत्यटर के उपिक्रमों के स्वामित्त तथा नियंत्र में भाग लेने की अनुमती मिले समझो क्या क्या कहना चाहरा है सीधा सा मतलब यह स्वामित्त के रूप में रक पादके है नहीं ना तो सरकारी उपक्रम में किसी भी तरह का वो मालिक बन सागता था यानि कि एक आत परसेंट का भी मालिक नहीं बन पाता था और ना ही वो किसी भी तरह से नीची को प्रवाबित कर पाता था सरकारी अगर कोई कंपनी है तो उसमें किसी भी तरह से को कोई हस्टचे ब्यातर उसको भाग लेने की अनुमती नहीं थी लेकिन सरकार ने क्या कहा इसने इसने कहा कि जो नीजी छेत्र की जिसा नीजी छेत्र जो है उसको सार्जनिक छेत्र के उप्रह में क्या मिलाएं दिया जाए स्वामित तनियंतर में भाग लेने का अनुमती मैं मिلاगा ऐसे माल लिजी सरकार का कोई उप्रम है to तो माल Aww एंटी पर twar से रहा है उसमें से कुछ एर क्या कर दिया है निजी छेत्र को बेश लिए या फिर दे दिये जाएं ताकि वो भी क्या कर सके इस कंपीनी में भाग ले सके और क्या कर सके नियंत्रक के रूप में या फिर उसमें क्या कर सके कुछ सुधार कर सके यानि कुछ आइडिया देना चाहता है तो उसमें उन आइडिया को या कर उन सुधारों में वो क्या ले सक निजी छेत्री भाग ले सके अगर दूसरी बासां में समझें सो सार्जिन उपक्रम के स्वामित्य का या कर दिया जाए त्याग कर दिया जाए सीधा सा मतलब माली जी ये कंपनी है और कंपनी के 100% सेयर किसके हैं सरकार के हैं और ये ये कहता है निजी कर दो कि इसमें जो स्व जिने छेत्र का है तो इसका जो स्वामित्य है वो क्या कर दे सरकार त्याग दे और कुछ स्वामित्य क्या किया जाए सरकार के जगा किसके दिया जाए निजी छेत्र को इसका स्वामित्य ले ताकि इसमें वो क्या कर सके कुछ बद्राव कर सके और उसके अपनी कुछ नीति बड़ा हो गया है और वह कोई बिजनिस करना चाहता है तो उसको अनमती देनी चाहिए अगर वो सरावी नहीं है बदमास नहीं है सरीफ है वो अच्छे से व्यापर करना चाहता तो लड़के खुला खोड़ दो बेटा जा मस्त रहें काम कर जाके पैसे कमा और प्यार कर साधी कर बच्चे पैदा कर समझो बात को लड़के खुला छोड़ देना चाहिए अगर लड़का सरीफ है सरावी नहीं है बदमास नहीं है अच्छा लड़का है तो लड़का सहची बात है अच्छी जोब करेगा अच्छी लड़की देखेगा अच्छी लड़की देखने के बाद बढ़िया सी एक दम साधी करेगा समझरा बात को तो क्यों लड़के पर अस्य जब किया जाए क्यों खाम-खाम का नियंतर लगाए जाए जब लड़का समझदार है तो उसको मौका दिया जाए तो इसी तरह के यहां पर यह कह रहा है कि कोई निये जी छेत्र जो है वो सरकारी उपकर्म में क्या करना चाता है उसके कुछ सिघ्णों को लेना चाता है तो उसको मौका दिया जाए ठिक है और यह आर्थिक सुदार की क्या थी दूसरी बीच Whereas A इन्य दिता है यहे पत देता है यह कहा है एक रास्ता देता है एक रूट देता है या जो घर तो रास्ता कौन बताएगा तो रास्ता जो है वो हमें रास्ता देगा कि जा बेटा जी ले अपनी जिंदकी तो कौन देगा आपका निजी करण देगा और किस तरह से देगा मैंने आपको बताया कि बच्चा हमारा बड़ा हो गया तो उसको मौका देना चाहिए ताकि बहुत निजी करण के मार्ग पर चल सके और क्या कर सके अपना विकास कर सके देश का विकास कर सके देश की अर्थिवस्ता का विकास कर सके पैसे कमा सके उत्पादन बढ़ा सके समझ रहे हैं बात को तो अगर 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 बात करें कि यह सरकारी या फिर सार्जन कंपनिया हैं तो उनको कैसे निजी छेत्र की कंपनियों में बदला जा सकता है तो उनको भी थोड़ा से समझ रहेते हैं आप से मैं कह रहा हूँ तब निजी छेत्र में हम बदल देते हैं जाव निजी छेत्र में हम मौका देते हैं तो क्या से किया जाएगा तो उसको भी तोड़ा समझते हैं तो सरकार का सार्जनिक सरकार का सार्जनिक कंपनी के स्वामित और प्रभंदन से क्या हो जाना बाहर हो जाना मालीजिये यह सरका सरकार क्या करती है यानि कि सरकार की स्वामित में यानि कि सरकार इसकी मालिक है और प्रबंदन कौन कर रहे सरकार कर रहे तो सरकार क्या करती है इसकी प्रबंदन से यानि कि जो इसका देख रहे कर रहे है जो कंट्रोल कर रहे है वो और जो भी मेनेजमेंट है वो देखना लेखवाल करो आपके स्वामित में रहेगा कुछ सेरं आपके भी हो जाएंगे और कुछ मेरे भी हो जाएंगे समझछेंगे पात को यानि की सरकार इसमें से प्रबंधन पयुदि भीं मैं करता हूँ अब मेरे क्या कर दिया अभी थोड़ी दिर पहले मैंने आपको बताया था कि इसमें स्वामित में और प्रवंदन से थोड़ा सा भार हो जाए निए थोड़ी से शेयर जो है कर निजी चेत्र में अगर बेज दिये जाए तो ये पहला प्रकार हो जाएगा अब मैं क्या करता हूं माली ये ये कं कि इतने पैसे देगा क्या पैसे दे और ले अपनी कंपड़ी ले जाऊं मसतर रएु बात को समझें सीधा सा मतला वो इसका जूनिजी कड़ है दो तरह से बदला जा सकता है यहनक है कंपपनी को दो करद है से हमिजी चेत्र में बदल सकते हैं पहला तो यह कोई कंपनी है उ इसमें थोड़े से रिष्टे नाते रखने पड़ते हैं कुछ शेर जो थे सरकार के पास भी रहेंगे कुछ निजी शेत्र में तो आगे देखते हैं तो अगर निजी कड की बात करें तो यह वहारे करती वह असना में देखा जाए तो इसको हम तीन रूप में देख सकते हैं पहला जो है मैं क्या बता है निजी कड को वैवार कुछ रूप से देखा जाए क्योंकि हमने तो यह निए बोल दिया हुआ दो तरह से किया जा सकते है एक तो प्रति राष्टिकड यानि कि राष्टिकड क्या होता है यानि कि राष्टिकड यानि कि पूरी तरह से सरकार का प्रति राष्टिकड यानि कि इसको क्या कर दिया जाए राष्टिकड से प्रति राष्टिकड कर दिया जानि कि उल्टा कर दिया जाए पिल्कुल भी सरकार किस यानिके डिस इंवेश्टमेंट इस केता है सरकारी कंपनी एक मैं कुछ भाग नीजी स्वामित में सौब तिया जाता है इसकर यहर वज्वस्था, भारत में अपनाई गई है यह bout cela نہیں अपनाई गई है बल्कि क्या अपनाए गया है विन्वेस इन इस इंवेश्टमेंट अपना तो तीसरा देखते हैं निजी कड को थाड़ समय तो निजी कड कि में कौन को सी नीतिया अपना जाते हैं तो बे नीतियां जिनके माध्यम से अर्थ वबस्ता में नीजी छेत्र की भागीदारी को प्रोसाहित किया जाए या फिर बढ़ाया जाए तो उसको ही हम क्या कहते हैं जैसे की कुछ पिर्मकुद्योग जिनका सरकार ने क्या कर रखा है सरकेर सरकारने आरेचित कर रखा है तो उनका आरच्छड्र जो है वो समाप्त कर दिया जाए जेसे की निजी छेत्र के निवेगी को क्षोल दिया जाए रिस को उसके अलाबा फेरा और मिन प्रवक उपाय देख लेते आने कि निजी करण को कैसे अपनाया जाएगा तो सबसे पहले है निजी विदेशी विनियो आके किलियर करेंगे विनिवेस चुकि मैंने आपको बताया था विदेशी पिर्चैच विनियो ठीक है आई ये नेक्स देखते हैं जो बैस कड़ीस थोड़ा समझ लेते इंग्लोब लाइजीर संथे ये क्या होता है तो इसको समझते हैं इसका सीधा सा मतолब ये था कि ये पूरे बिस्त को क्या बनाना चाहता था एक वाजार बनाना चाहता सीधा था मतलब जो उदारी कड़ था वो हमको एक दिसा प्रदान करता है उसमें ये कहता है कि जो सरकारी अर्थवस्ता है उसको बाजार की अर्थवस्ता से जोड़ा जाए यानिकि बाजार की अर्थ क्रम है कुछ ऐसे होत देंग जिन में क्या करें सरकार उसमें क्या करें उन्वेसे स्वामित जो ए अपने पास से executive को देदे कुछ Mouse क्जनस देदे या करें पूरा दे दे लेकिन वहर्ट नजी छे च-------- को दी ताकि जो दिसा था उस दिसा की तरफ चलने के लिए निजी कड़ के रूप में एक रास्ता दिया जाएगा और उस निजी कड़ के रास्ते पर हम चलते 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 कहां पर पहुंचेंगे तो हम बैस्वी कड़ की रहा पर पहुंचेंगे सीधा सा मतलब लड़का को हम क्या कर सकते हैं ब्यापार कर सकते हैं मान लिजिए भारत में किसी भी चीज़ की कमी होती है तो वो पाकिस्तान से ले सकता है चीन से ले सकता है बूटान से ले सकता है अमेरिका से ले सकता है या फिर मान लिजिए दच्छड अमेरिका महादीब का किसी देश से ले सकता है तो वो क्या कर सकता है वहां से माल को खरीद सकता है तो वो क्या करना चाहता था एक बाजार की रूप में पेक्सिक करना चाहता था तो आपका बैस्वी कड जो था एक क्या माना जाएगा एक अंतिम लच्छ माना जाएगा लच्छ पर चलने के लिए कहां पर कौन सी रास्ता दिय तो उदारी कड़की दिसाती तो आई है किलिए करते हैं बैस्वी कड़ तो इसका सीधा था मतलब ये था कि पूरे विस्ट को एक बाजार बना दिया जाना जिसके तहित कोई बस तू या कहे कोई सेवा या कहे कोई निवेज या कोई सिरम सकती एक देश से दूसरे देश में बिना किसी प्रतिवन्द के आ और जा सके मान लिजिये स्रम चाहिए तो एक देश से दूसरे देश में आसानी से जा सके मान लिजिये निवेज करना है तो भारत का ब्यक्ति अमेरिका में अमेरिका के विकिती पाकिस्तान है पाकिस्तान का ब्यक्ति भारत में भारत का मान ल सब्सक्राइब करना सबस्actor का अर्थववस्ता का दूसरी अर्थववस्ता में बिना किसी रोक टोक के मिलन होना क्या कहलाता है आपका बैस्वी कड कहलाएगा मैं फिर से बता देना मैंने मैंने क्या वताया कि एक अर्थवस्ता माली पाकिस्तान की अर्थवस्ता यह बारत देश की अर्थवस्ता क्या है तड़प रही है इस तरह से मिलन करने के लिए यानि कि एक दूसरे से प्यार करने के लिए और यह क्या हो रही है और यह क्या हो रही है बिना रोक तोक के क्या हो रहा है एक दूसरे से मिलन हो रहा है सीधा सा मतलब यह था कि वैस्वी कड जो था आर्थिक सुधारों का अंतिम और अंतिम गोल जो था अंतिम लच्छ जो था वो था आपका बैसी कड़ की और जाना तो बैसी कड़ के माध्यम से एक कमपनी कई देसों में निवेश कर सकती है जिससे बहुराश्टी कमपनी के रूप में कारी कर सकती है और अधिक लोगों से संबंद मना सकती है तता अधिक लाब भी कमा सकती है, इस प्रकिरिया से हम अंतराश्टी इस्तर पर आर्थिक रूप से एक दूसरे पर क्या हो जाएंगे, आत्म निर्वर हो जाते हैं, सीधा सा मतलव, मान लीजिए, भारत देश की कमपेनी है, मान लीजिए, रिलाइंस है, रिलाइंस भारत में करती है, अफगानिस्तान से भी कर रही है, ब्राजील से भी कर रही है, मतलब देश बिदेश से, तो देश से तो करी बिदेशों से भी माल को कमा कमा कर ला रही है, और ये बहुराश्टी के रूप में कार करने लगती है, बहुराश्टी का मतलब एक देश के अलावा मतलब कई सारे हैनी कि एसको बहुत सारे राष्ट्र में क्या कर रही है कार कर सकती है और अधिक लाब कमा सकती है तो इस प्रिक्रिया से हम अंतर राष्टी इस unboxतर पर अधिक लाब कमाते हैं और साथ ही एक दूसरे पर आत्म निरवरं भी हो सकते हैं ठीक है समझ おिकर्ड के लिए किये जाने वाले उपाए देख लेते हैं जिनको हम सबसे पहले जो देखते हैं रुपए का अव मुलें जिसको मैं आगे बता चुका था किस तरह से डॉलर के मकाबले आपका कमी कर दिया जाना भारत की मुद्रा का दूसरा जो मैंने बताया था तर्ट करता था सीमा सु लेकिन भारत का जब अमेरिका में पहुंचे तो उसमें भी तो कमी होनी चाहिए सब को ये देखना पड़ेगा तीसरा जो है विदेशी बिनियों के लिए कई बार बता चाहूं रुपए की परवर्तन परवर्तन सीलता ही है क्या होती है इसको हम आगे समझेंगे इसका पू अब उधारी कड क्या देती है हमें एक दिसा प्रदान करती है कि शूर जाना है उसके बाद आपका जो निजई कड है वो हमको क्या देती想 रास्ता है जिस पर ये चलती है और तीसरा जो है अंतिम लच्छे राल्टीमेट गो कह इसे प्रदान किया जाता है आपका globalization कर जां सिद्धानियों तो जब होता क्या है कि पडियों की रिचियां तो जब वहता किरेंगमी नामते हैं। यह बच्च इच्चे पैदार्थ तो नहीं हो रहे ते यह फिडी मतलब है कि सीमा बना दी थी और यह फिड्यां जो ःसins गो एक साथ चल रही है मतलब यह नहीं के पीडि एक खतम हूई जनेरेसं करते हैं तो परिफां पीडि देख लेए जिसकी चर्चा करती है सरसरकार निची छेत्र के निवेश के लिए प्रोसाइद करने के लिए कई कार किया जैसे याप की प्रिथम जो पीडी थी यानिकि फर्च जनेरेशन थी उसके बारे में यह चर्चा करता है जो कि 1911 के बाद के समयकाल में यह प्रिक्रियाएं अपनाई गई थी दूसरा देखते हैं दूसरी पीडी समझते हैं तो दूसरी पीडी जो थी पिर्थम पीड़ी की कमियों को दूर करने के लिए पिर्थम पीड़ी के सुधारों को सफल बनाना था दूसरी पीड़ी में ये प्रमकुद्द्य सिर्थ था तो इसकी सुरुवात दोजार और दोजार एक से हुई मानी जाती है यनि दोजार दोजार एक के बीच से सुरुव जाता किसी वे रथे वस्ता के लिए आधार बूत मानी जाती है कि बिजले चीनी खाद दवाएं परभन और एक र जो था वे बिश्टव बैंक के बेलकुल बेपीडी था क्योंकि इसका क्या करता है आर्थिक सेवाये कहता है इसको आर्थिक सेवाये के ता जिन पर चूट न देने की बात करता है मैंने आपको बताया भी था कि जब भारत देश ने क्या किया था कि आइएमेफ याने की विस्ट बैंक के रामने क्या किया था गेट खटकटाया गेट खटकताने के बात क्या किया था विस्ट बैंक आइएमेफ ने आपको बताया था कि किस गठीने उन सर्थों में आपका भारत जेसे कुछ नहींद नहीं कहता है कि बिजली है जी नहींकर नहीं मानी चूट नहीं, देंगे हम आधार बूत ये जरूरते होती है या Celsius गैसे बेघ्रática चूर्ट शूट नहीं देंगे तो क्या होगा बहुत सारी के लिए डिक्रति का इस्तिमाल करता है किसानी में करते हैं चीनी आपको पता है कि इस्ट्यया बात की जाएंगे तो इसा कौन सा बेक्ति जो पर्वन का इस्तमाल नहीं करता है तो इसमें बारत देश क्या कहता है कि यह तो हमारा बैसे भी गरीब देश है थोड़ा सा विक्सेती ही हो पा रहा यानि की छोड़ा सा बिकास की तरब जा रहा है तो हम अगर इन पर चूट नह ही दोगे तो इनका क्या है सीधा सा बाद ये लेंगे नहीं बैलिकल बना को мारत करता है लेकर भारत जैस करता है इन को क्या बोलता है आधार भूत को का में मानता है अर्थवेस्था की आधा अर्थवेस्था के लिए आधार भूत मानता है यानि कि बहुत जरूरी चीजे मानता है इसलिए इस पर ये छूटे देता है इसके दूतरा देखते हैं इसके तरह सरम कानून सुधार कंपनी अधिनियम सुध कि शुरूबात की गई थी यानि कि 2002 से इसकी शुरूबात भी मानी जाती है इसमें सबसे बड़ा मुद्दा ये था कि आर्थिक विकास था आर्थिक सुदार किया जाए उसका लाव जो है आम जनता तक भी पहुंचाया जा सके जिसके काड क्या किया गया था बिकेंदरी करड पर बल दिया गया था इसके लिए पंचायती राज संस्ताओं यानि कि पी राई एस को क्या बनाना था सफल बनाना था सीधा सा मतलब ये था कि आप आर्थिक विकास कर रहे हैं आर्थिक सुदार कर रहे हैं लेकिन गरीब आदमी को भी तो उसमें सामिल करो कि बड़े- दूसरी एक पीडी जब समात तो जाती है उसके बाद दूसरी की शुरुआत नहीं बल्कि ये सारी पीडियां क्या कर रहे हैं एक सात कार रहे हैं और हमारा भारतिया अर्थ्यृवस्ता में सुधार कर रहे हैं क्या आपको बताया तो उनीस वे क्यानियों के बाद यू समिननगे मानी चाती है तो तुम से बारती अर्थी स्वस्ता का थिकास चाहरे है तो सिरुन के साथ करते हैं चले साथ बात करते हैं आर्थिक न्योजन के माली जाए तो नियोजन जो होता है जरूरत के साफ से परिश्चिति के साफ से या कहें समय के साफ से नियोजन का मतलब बदलता रहता है नियोजन हो सकता है परिवार नियोजन भी हो सकता है वद्योगिक नियोजन का भी बात तो कर सकते हैं माली जी आर्थिक नियोजन की बात कर सकते हैं तो मैंने क्या बताया नियोजन का जो मतलब होता है प्लैनिंग जो होती है लोगों पता है planning कैसी कैसी करते हैं माली जी साधी की भी planning करते हैं बच्चों की भी planning करते हैं पैसे की भी planning करते हैं या फिर आने वाले समय में किसी business माली जो कोई function है तो उसकी planning या का है जो न्योजन है वो क्या होता है समय के आधार पर ब्यक्ति के आधार पर और जरूरत के आधार पर जो planning होता है यानि कि जो New Gen होता है वो उसका मतलब भी बडलता रहता है जैसे कि आज से मालिजीए आपके पैसे की कमी हैं आप पैसे को set नहीं कर पा रहें तो आपके लिए जरूरत होगी आर्थिक New Gen की मालिजीए आपके पैसा बहुत सार है आप बच्चे दो चार के बाद आपने पांट साथ बच्चे करती हैं तो आप क्या करना चाते हैं अब क्या करना चाते हैं कि मानली जी एक कोई देश है उसमें बहुत सारे बच्चे वैच्चे हैं तो वह यह चाहेगा कि परिवार नियोजन किया जाए ताकि बच्चे या कहा न बढ़ पाए या फि नगर नियोजन करने साथ तो सीधा सा मतलग जरूरत के आधार पर समय के आधार पर आपका जो नियोजन होता है उसका मतलग और उसका अर्थ जो होता है वो बदलता रहता है तो हम अगर बात करें परिवासा की तो यहां पर मैंने क्या बता है अगर परिवासा की बात कि जाए तो अगर समझ की बात करें परिवासा की बारे में अगर बात करें तो इसकी परिवासा भी क्या होती है समझ के आधार पर बदलती रहती है भईया समझ की आधार पर कैसे बदलती रहती है भईया परिवासा तो मालिए आप मालिजिए क्या है आप मालिजिए पूझी वादी अ हम समाजवादी अर्थिवश्टा के चाने वाले से बात कर लेते हैं जो तिल में समाजवादी बसी हुई है तो वो अपनी अलग बताएगा तो इस तरह से क्या है कि जो विद्वान होते हैं जो अलग अर्शास्त्री होते हैं वो भी क्या होते हैं एक उम्मत नहीं हो पाए या तो आपकी परिवासा भी क्या होती है आर्थिक नियोजन की बदलती रहती है तो आर्थिक नियोजन के अर्थ एवं स्वरूप एवं छेत्र के संबंद में क्या होते हैं सभी विद्वान क्या होते हैं एकमत नहीं हो पाते हैं सीधा सा मतला मालीजिया भारत के बारे में तो भारत के पर्प्रेच में अगर आप आप से पूछा जाता भारत से संबंद से पूछा जाता तो आप अलग बताएंगे आप पाकिस्तान से पूछेंगे कि पाकिस्तान के बारे में आप आर्थि नियोजन की परिवासा बनाएंगे तो वहाँ पर क्या है वहाँ पर आर्थ नियोजन के अर्थ स्वरूप एवर्म छेत्र के संबंद में सभी विद्वान क्या नहीं होते हैं एक उमत नहीं होते हैं तो यही ये उकार्ड हैं इसी कार्ड से इसकी जो आर्थिक नियोजन होती है इसका कोई सरुमान्य परवासा जो देना है वो बहुत ही प्रफिक होजाता है तो इसलिए क्या होता है आर्थिक नियोजन की कुछ विद्ध्वाने ने चाहिक और उनकी क्या किया था उनके बारे ने पड़ा लेकिन मैंने आपर दो इंपोर्टेंट है जो की मैंने आपर रख दी तो उनको हम देखेंगे और दस परिवासाँ को मिला क परिवासा भी बनती है नहीं सभी से कुछ सब्द जो हैं इसके बाद एक परिवासा बना लिए भारत के परिप्रेच में यारे कि भारत से जम्मंदिज योगी भारत के लिए लागू होती है तो आए समयते मैंने क्या बताया कि जब सभी विद्वाने एकमत होते ही नहीं है जैसे कि आपकी सबसे पहली जो परिवासा आ जाती है तो उसके बारे में अगर बात करें तो पूर परिवासित यानि की वेल डिफाइंड आर्थिक लच्चियों की प्राप्ति के लिए मौजूद संसाद उनों का इस्ठितम यानि की आप्टीमम दोवन करने की प्रिक्रिय क्या हूं कहलाती है आपके आर्थिक नियोजन कहलाती है सीधा सा मतलब यह है कि पूरी तरह से परवासित यानि की वेल डिफाइन आर्थिक लच्चियों की प्राप्ति के लिए यानि की वो आर्थिक लच्चे जो पूरी तरह से परवासित किये गए हैं उनके उनको लिख सकता है, तो आप चार पेज ही लिखें, यानि कि इस्टितम उसका क्या करें, दोहन करें, ताकि परियावड को, या फिर किसी बिसेस व्यक्ति को, या फिर किसी बिसेस समधाय को, या फिर किसी बिसेस छेत्र को, क्या न पड़े, किसी भी तरह पर क्या न पड़े, न कार यानिकि को वहट अच्छे आर्थिक लच्षे यानुके जिनको अगर हम प्राप्ट कर लेंगे तो क्या हो जाएगा हमारी अर्थिवेश्था एक बहुत रूप में जाने जाएगी तो वह जो आर्थिक लच्छे उनकी प्राप्टी करने केलिए जो हमारे पास मौझूद संसादन है मालीजिए हमारे पास कुछ खनी संसादन है या फिर मालीजिए हमारे पास कुछ भी सिरम सकती है तो जो कुछ भी हमारे पास मौझूद है मालीजिए हमारे किचन है किचन में हमारे पास जो कुछ भी मालीजिए हल दी है 100 ग्राम 100 ग्राम यह फला नेड़ का तो जो हमारे पास अंसादन मौजूद हैं उनका हम इस्टतम दोहन करने की इस प्रिक्रिया को हम क्या कह देते हैं आर्थिक निवजर कह देते हैं सीधा का मतलब हमारे पास पैसे अगर दस रुपए हैं तो दस रुपए में से हम क्या करेंगे इस तरह से क् करेंगे कि हमारे जो क्या है आर्थिक जो हमारे आर्थिक लच्छें आर्थिक कौन से पूर परवासित आर्थिक लच्छें उनकी हम प्राप्ति कर सकें तो इस तरह की हम प्राप्ति को या इस तरह की प्रिक्रिया को हम क्या कह देंगे आर्थिक नियोजन कह देंगी कोई economic activities मैंने क्या बताया आर्थिक नियोजन का मतलब दूसी प्रवासा की अदार पर आर्थिक नियोजन आर्थिक गतिविदियों का समन्वय कर इसे नियंतरड के अंतरगत संचारित करने की पद्दिती ही आपकी क्या क्या प्रथिक नियोजन क्या आती है मैं फिरसे बता देता आर्थिक नियोजन आर्थिक गतिविदियों का समन्व करना है यानि कि एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए एग दूसरे का क्या करना है समन्वे में मतलब एक दूसरे की मदद करते हूँ हो सके तो क्या करना है एक दूसरे में समन्वे करते हुए उनमें क्या करना है इसे नियंतरत और संचालित करने की पद्दिती क्या कहलाती है आपकी आर्थिक नियोजन कहलाती है किलेर हुआ इसको हम याद कर सकते हैं इन में स आपकी कई सारी परिवासां को जोड़कर एक परिवासा बनाए गई, जो बहुत आसानी से आपको क्या आजाएगी समझ में आजाएगी, इसकोahlt क्या कर लेना, लिख लेना, तो लिखने के लिए किसके दारा दी गई थी हमारा भारतिय जो योजना आयोग थी, जिसको हम भारत योजना आयुक के द्वारा दी गई है तो इसको आपको याद करना है आपको सीधे सीधे सब्दों में बोल देना है कि आर्थिक न्यूजन आवस्यक रूप से सामाजिक उद्दिश्यों के अनुरूप साधनों के अधिकतम लाव के लिए संगटित एवं उपवो करने का मार् साधनों के अधिकतम लाव के लिए संगटित एवं उपवो करने का मार्ग आर्थिक न्यूजन के लाता है दो सब्दों में समझें तो आर्थिक न्यूजन का पिरमो को उद्देश से समझें तो उद्देश जो होता है उत्पादन का अधिकतम मात्रा तक बढ़ाना और जन्ता के रहन सेहन के इस तरु को क्या करना उंचा उठाना दो सब्दों में अपनी घर की खेती की तरह है अगर हम इस परिवासा को तो हमने सारी परिवासाओं को भूल जाएं तो आर्थिक नियोजन क्या होता है वहिया आर्थिक नियोजन का मतलब हमारे क्या है जो पिरमों को देश हैं हमारे पिरमों को जो अर्थिक नियोजन का क्या मैंने मतलब बता कि उत्पादन को क्या किया जाए अधिकतम मात्रा तक बढ़ाना और जो हमारी जनता है हमारे जो लोग है हमाजा जो समाज है उसके रहन सहिन को इस तरको उचा उठाना सीधे से दो सब्दों में परिवासा आ गई कि भारती अर्थिववस्ता है या भारत की जो अर्थिववस उठाना सीधा सा मतलब आप क्या करें, बहुत अच्छा क्या करें, उत्पादन करें, बहुत अच्छा खासा पैसा कमाएं, लेकिन उसकी साथ क्या करना है, जो समाज है, जो जनता है, जो दवे पिजड़ी लोग है, उनके रहन सेन के इस तरु को भी क्या करें, जा उठाना ही क्या कहलाता है आपका आर्थिक नियोजन कहलाएगा ठीक है चलिए नेट लेकते हैं शुरुवात करते हैं आर्थिक नियोजन की सुरुवात हुई कहां से कहां से इसका उध्वव हुआ कहां से इसकी सुरुवात हुई तो पूरी दुनिया में हम यहां पर सबसे पहले बात कर कि जो आपका आर्थिक नियोजन था उसकी शुरुबात सबसे पहले कहां हुई तो आप कहेंगे यह बताइए सर्व मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि जो आर्थिक नियोजन का शुरुबात जो हुआ वो दो इस्तर पे हुआ माना जाता है पहला तो उत्तर बिर्देश में था राष्ठी इस्तर पर सीधा सा मतलब आर्थिक नियोजन का सबसे पहले प्रयास USA ने किया था जब 1970 में टैनेसी घाटी परियोजना की इस्तापना की गई थी जो कि USA के टैनेसी नामक राज्जी में इस्तित एक क्या थी आपकी नदी घाटी परियोजना थी इसकी करें तो समझ में यह आता है कि आर्थिक नियोजन से धानतिक रूप से 1970 में हीलागू हो गया था यानि कि 1970 से ही शुरू हो जाता है और किस इस्तर पर राज इस्तर पर यानि कि छोटे इस्तर पर शुरू हो जाता है जबकि विवारिक रूप की अगर बात की जाए तो 1933 में इसका क्या होता है क्रिया मयन शुरू होता है सीधा का मतलव मान लिजी आप किसी की घर में जाते हैं और घर में जाते जाते हैं आप क्या कहते हैं घर में आप में जाते हैं मेरे घर पे कोई रिष्टिदार आता है रिष्टिदार जबाता है तो रिष्टिदार आते कहते हैं बैटे है चले चाय बनाते हैं हाग के लिए हमने अंदर और कर दिया कि अभी टाइम जो हो रहा है ऐसा करते है साड़े बारा वजरा है रात का आप आए हैं हम जी चाल चाय पनवाते हैं साड़े बारा वजरे जैसी हमने चाय का बोला पिरक्रिया जो थी सेदांतिक रूप से चाय की जो पिरक्रिया थी वो सुरू हो गही फ़ोन आया जो उल्क कि झा खर just मुनें इस ही नहीं करते हैं आता है छाय के स्सेदांतिक रूप से चाय का परिक्रिया जो था वो सुरू हो जाता है लेकिन आतांता है बिबेज़े cui होंट तेरे तो समझो बात को कभिता जो थी जब तक उनके भीगे होंट किसे भीग न जाएं चाय से जब तक उनके होंट जो हैं भीग न जाएं तब तक चाय का पिरकरिया उनके होंटों तक नहीं पहुंचता तब तक वह चाय पीना या कहा विवारिक रूप से पीना उन्हो यानि कि कागजों में जो था सीधा था मतलव आपको बता दूँँ निस दो दो हजार-सोले में आपका जी-एस्ट्वी लागू हो गया था पूरे देश में लेकिन से धनतिक रूप से हो गया था लेकिन पूरी तरह से लागू कब हुआ था उन 2017 में हुआ था 16 में तो वो कानून मन गया लेकिन 2017 में वो क्या हुआ लागू हो पाया पूरे देश में तो इसी तरह से मैंने क्या बताया तो इस तरह से प्रादेशिक नियोजन की शुरुवात राष्टी नियोजन से पहले हु भी मानी जाती है फिर से बता दूँ प्रादेशिक इस्तर पर प्रादेशिक इस्तर पर या गए प्रादेशिक नियोजन की शुरुवात राष्टी नियोजन से पहले हुई मानी जाती है जैसे मान दीजिए राजिस भारत में उस्तर प्रदिश नामक राजिया उस्तर प्रद राजिसिक इस्तर पर 1970 में सेधानतिक रूप से शुरू हो जाता है और वेवारिक रूप यानि की पूरी तरह से चाहिए परयोजना जो थी काम करना कपसे शुरू की थी आपका 1933 में शुरू किया था समझी मैं दूसरा इस्तर देखते हैं अब राश्टी स्तर के बात कर लेत सेधानतिक रूप से और बास्तिव रूप से यानि की परयोजना शुरू कब होई 1933 में हो गई थी पूरी तरह से काम करना शुरू किया इसी तरह से यहां पर राश्टी स्तर के नियोजन की अगर बात कि जाए तो सबसे पहले आर्थिक नियोजन पूर्व सोवियस संग या कर दी और 1928 में पहली पंच वर्सी योजना की क्या की गई शुरूबात की गई इस योजना को गौस प्लेन के नाम से जाना जाता है कि गौस जो थे गौस क्या था गौस यहां का सोवियस संग में योजना का निर्माड और कार्यामन करना था मुल्यांकन करने की जिम्मेदा जिम्मेदारी इसी संग्ठन की ते यानि कि गौस प्लैन क्यों कहा गया था कि गौस जो था वहाँ पर एक संग्ठन था जो संग्ठन क्या करता था यहां पर यूजना बनाता था उसको कार्यामन करता था और उसका मुल्यांकन करता था तो जो गौस नामक जो संसाती उसका क्य जिम्मेदारी थी ये कार्यामन, मुल्यांकर, निर्माड और आपका लागू कराने का सारा काम तो इसको हमने क्या कहा गौस्प लेंग कहा जिस तरह से आपका भारत में अगर आ जाते हैं तो भारत में ये सारी जिम्मेदारी किसकी होती है योजना आयोग की जिम्मेदारी होत सबसे पहला जो इस्तर था वो था आपका राज इस्तर पर यानि कि प्रादेशिक इस्तर पर कब हुआ था 1917 में हुआ था कहां पर हुआ था USA के टैनेसी नामक राज में वहीं सेधान्तिक रूप से वो चालू जरूर हुआ था लेकिन 1933 में उसने ब्यवारिक रूप लिया वहीं 1924 में सोगविय संग ने अपने राष्टी इस्तर के नियोजन की गुंसना कर दी यानि कि 1924 में राष्टी इस्तर का जो नियोजन था सेधान्तिक रूप से बाद में हुआ लेकिन विवारिक रूप से पहले शुरू हुआ यानि कि 1928 में पहली पंच वर्षी योजना बनकर तयार हो गई अब दोनों में आप अंतर थोड़ा सा समझें मैंने क्या बताया कि आपका राष्टी इस्तर की अगर बात की जाए तो 1924 में यानि कि सैधान्तिक रूप से पहले शुरू हो जाता है यानि कि 1917 में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा वहीं क्या देखा जाए अगर व्यभारिक रूप देखा जाए तो आपको 1923 में इतने काम शुरू किया था वल जबकि आपका राष्टी इस्तर पर 1928 में आपका पहली पंच वर्षी योजना की क्या हो जाती है शु धानतिक रूप से जो आर्थिक नियोजन थी उसकी शुरूवात हो जाती है यानि कि 1917 में हो जाती है व्यभारिक रूप से देखें यानि कि उसका कार्यमन जो था वो शुरूवात हो जाती है कार करना उसने शुरू किया तो आपका राष्ट इस्तर पर पहले कार करना शुर हो जाता है जब की सैधानतिक रूप से प्रादेशिक नियोजन पहले आता है तो दौनों में आप कभी भी confusion पैदा नहीं करेंगे ठीक है तो इस जानकारी से हमें दो पिरसनों के बारे में आर्थिक नियोजन की फिरली लागू करने का स्री किसको जाता है समय बात को दूतरा पर संदेख लेते हैं आरो थिक sommes किस बीवस्ता Kolek बिपरीत मानी जाती है क्योंकि बाजार आधारित या कि पूजी बादी अर्थ विवस्ता में बाजार को ही अर्थ विवस्ता का नियंतरक माना जाता है और आर्थिक नियोजन जैसी कोई अलग से विवस्ता नहीं की जाती है किसमें पूजी बादी अर्थ विवस्ता में तो स दूसरा देखते हैं, नियोजन के पिरकार समझ लेते हैं, नियोजन कितने पिरकार के हैं, तो यहाँ पर नियोजन के अगर पिरकार की बात की जाए, तो आईए समझते हैं, टाइप्स और प्लैनी, तो आईए समझते हैं, खिलियर करते हैं, नियोजन के पिरकार किसी पुस्त विद्धवान ने बताया कि यह वाला प्लैनिंग नहीं ऐसा खुट नहीं इसको मैं दो सब्दों में समझाऊं कि नियोजन के पिरकार थे इसको समझाने की हलकी सी थोड़ी सी मैं जानका रियक्ष्टा दे देता हूं यहां पर क्या था नियोजन से जुड़ी सरी सभी अवध विभारिक रूप जब लेता है तो उनिस सो अठाइस में उनिस सो अठाइस में राष्टी स्थर पर होता है और उनिस सो तेंटिस में प्रादिसिक स्थर पर होता है तो यहां पर मैं बात कर रहा हूं विभारिक पहलूं की सीधा सा मतलब मैंने क्या बताया कि नियोजन से ज विसके बाद न्योजन के पिरकार के बारे में चर्चा कर ली और उसके बाद इनका विबार प्रियोग कर दिया ऐसा नहीं था यानिको सीधा सा मान सकते हैं मानीजीए कोई कि प्रकार के बारे में तोड़ी सी जानकर ले लें और एसा नहीं था यहां पर अक्या मान लीजिए भारत ने कोई प्रणाली अपना लिए उसकी जो कड़ प्रणाली थी अच्छी लगी उसका नाम दे दिया आपकी USA ने तरह तो इस तरह से चीज़ों को समझेश समाझ बादी ने अगर कोई प्रक्रिया अपनाई तो यहीं पर क्या था विभार गूरूप देखने को मन्हें महां लिजिए पैन है पैन का विवार क्या है पैन जो है हम हुड्हें लिखते हैं बात को समझो है पैन से हम कान में है जानते हो जाती है तो हमने क्या कर दिया कि हमने उसका Luci प्रिकार दे दिया तो मैंने क्या बताया मैंने बताया कि इसका जो जन्म हुआ है नियोजन के विवहरिक पहलूए से हुआ सीदा सा मतलब यह था कि इसका निर्मान दो चार अर्शासरियों को पैठाल कर वहां पर विचार विवस्व करने के बाद नियोजन के बारे में चांदकारी नहीं दी घही थी, बलकि हुआ क्या? न्योजन फिर परकार कई से बने? तो न्योजन के परकार की बात की जाए तो इसका जन्म वियवहारिक वियाँक सधान से हुआ, यानि कि बिस्तु के जिन प्रमक देश्तों ї ने नियोजन का सारा ल्या, उनमें से चुछ जो-कुछ भी परणाम निकले या कर जो कुछ भी परणाम निकल कर सामने आते हैं, उसके अाधार पर नियोजन को हमने दो भागों में बाट दिया. मैं फिर से बता दू मैंने क्या बताया नियोजन के जो पिरकार थे किसी पुस्तक से या किसी गिरंथ से या फिर किसी ब्यक्ति के दौरा नहीं लिया गया बलकि क्या था किसी देश की अर्थविवस्ता या कि कुछ प्रवक्तेशों की अर्थविवस्ता में कुछ नियोजन क्या थे नियोजनों को अपन अलग-अलग कोचिंग सेंट्रों में- अलग-अलग नामों से बताया जा सकता है यहां पर केवल में ऑड़ी सेंट्रों के बारे में बात करूła उन्हों को चाहिए आप 8 बना लें चाहिए 10 बना लें चाहिए 50 बना लें जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं trabalhar तो market economy में क्या होता है सब कच कुछ खुला कुला होता है और planned economy में क्या होता है control होता है तो आईए फिर समझते हैं clear करते हैं पहला पिरकार देख लेते हैं सबसे पहला जो पिरकार है उसको कहते हैं लक्ष newerjan latch से ही पता चलता है कोई हमें target दिया है कोई लक्षी दिया है उसको पूरा करना है इसको हम आदे सात्मक नियोजन भी कहते हैं इसको directed planning भी कहते हैं आदे सात्मक मतलब हो मैं हूँ मेरा बच्चा है बच्चे को कुछ आदेस दिया बच्चे को कोई काम दिया उसको बच्चे को करके दिखाना है करके दिखाना है कहीं मतला हम उसको डारेक्टन देना को बेटा ऐसा करना आपको यह करना है कि तुम मम्मी को भी नहीं बता पाओगे पापाने किस जगह मारा समझना बात को चलिये तो यहाँ पर पहला पिरकार जो है लक्ष नियोजन या टार्गेट एट लेन या आदेस आकमक नियोजन है तो आएए इसको समझते हैं क्या है यह तो ईस नियोजन की सुरुवाद कहां से होई थी तो इस नियो जन की सुरुवाद कि यू एएस्ए फ्यू व अरे यानि कि पूर्व सोबियत संग में हुई बानी जाती है बिजाने η को समय क्या किया था इसको अपनाई था इस से कुछ समय पूर dify यूपिया देशोने इसको क्या किया था अपनाया था नए फिर से बता देने प्युआ USSR में यह जो लक्ष नियोजनिया के आदे साथ मंग नियोजनिया आपका टागेटेड प्लैनिक जो थी USSR में यह प्लैनिक देखने को मिलती है लेकिन इसको USSR के साथ ही आपका जो पूर्वी यूरोपिय के कुछ देश थे उन्होंने भी इसको अपनाये था इसमें राज की या क की लागू करने का काम करती है इसको आदेस आत्मक इसलिए कह जाता है क्योंकि इस मॉडल में निर्य केंद्री किरत होता है जो कि एक आदेस की तरह होता है जिससे अन्य सभी को मानना होता है सीधा सा मतलब अभी मैंने बताया कि इसको केंद्री किरत इसलिए कहते हैं क्योंक करने के लिए क्या करती है आदेश देती है वो कहती है तुम अपने विवाग में ये करो तुम ये वाली प्लैनिंग करो तुम इसका हमें ये करके दिखाओ सीधा सा मतलब वो आदेश देती है आपको करके दिखाना है कहीं भाग नहीं जाना है नहीं तो फिर क्या खाना है मारत द автом सकते ही और आप आपका यू-एस-एस-डा में गौस नाम के град करती है और उसको लागू करने का काम करती है इसको अधे सात्मक्यों कहा जाता है क्योंकि इसका मोडल यो होता है केंद्रazuje मतलाव माली मैं छू बच्चे हैं एक बीबी है बच्चों की साधी हो चुकी है बच्चों की बीबी आ चुकी है वने चार लड़के हैं चारों की बीबी आ चुकी है उनके भी दो तीन दो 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 तीन तीन लॉंच हो चुके हैं उनके तो यहां पर समझो सारा कुछ कौन करता है पापा यहां पर क चैनल इसकी फिस्षिस्ता भी देख लेते हैं इसमें आर्थिक संब्रद्दी और विकास के मातरात्मक लक्ष को क्या किया जाता है तेह किया जाता है जो लक्षि जो है पांच वर्स के लिए पंच वर्सी योजनाओं के रूप में क्या बनाती है पंच वर्सी योजनाओं के रूप में क्या बनाती है प्लैनिंग करती है और आपको सारा कुछ क्या करना होता है उन्हीं लच्छों की प्राप्ति करनी होती है और वो रिपोर्ट जो है केंद किये जाने में क्या होती है ज्यादा संभावना होती है सीधे से मतलब मैंने आपको बताया कि इतमें राज जी की महत फुर्वून का होती है यानि कि सारा का सारा कंट्रॉल राज जी के हाथों में होता है यानि कि पापा के हाथ में है और पापा ने कहा दिया बेटा ये काम कर सरकार का यानि कि पापा का नेंटर है इसलिए नियोजन में जो लच्छ दिये गए हैं उनको पूरा करने में क्या होता है इस योजना में या लच्छ नियोजन में या आदिस आपक नियोजन में बहुत आसानी होती है या कहें ज्यादा संभाबना होती है क्यों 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 क् बच्चा मारा आग्या का रही है तो उन आदिसों का क्या करेगा उन आदिसों की क्या करेगा उन आदिसों की अभिलना नहीं करेगा यह नहीं कि उन आदिसों को मानेगा और जो हमने लच दिया है उसको पूरा करेगा ठीक है दूसरा देखते हैं निर्देस आत्मक नियोजन पर्चियात्मक नियोजन या इंडिकेटिव प्लैनिंग भाया यह भी समझते हैं इसमें क्या करता है हमारे बच्चे हैं बच्चे बड़े-बड़े हो गए हैं समझदार हो गए हैं पापा का कहना तो मानते ही हैं साथ में अपना भी कुछ दिमाग चलाते हैं अपना भी दे रखी है हमने उसको थोड़ा सा निर्देश दे दिया है बिटा ये कर लेना बच्चों को लगता है कि पापा नी ये बताया है लगता है इसमें जितना हो सकेगा उतना करेंगे पापा मारति पीट ने है नहीं अच्छे पापा हैं तो यहीं पर वही वाली वाद है यहाँ अच्छे पापा हैं महाँ पर थोड़े ते कड़क पापा हैं आप समझते हैं अच्छे पापा के बारे में यानि कि निर्देस आत्मक नियोजन या कहें इंडिकेटिव प्लैनिंग तो इसमें राजियों के दौरा योजनाओं के लच्छों का क्या किया जाता है निधार किया यह हमारे निजी छेत्र के हैं, मतलब बड़े हो गए हैं, जॉब करते हैं, अपना पैसा कमाते हैं, पापा से कुछ ज्यादा खास मानुते नहीं हैं, कोई बहुत जरूरत होती हैं, तो पापा से संपर्क करते हैं, पापा से बात करते हैं, पापा से चीजें लेते हैं, पाप किया जाता है यानि कि बताया जाता है बेटा निर्देश दिये जाते हैं कि इन इन सेक्टर में ज्यादा फोकस करना है यह वाले प्लांट यहां पर लगवाना है यह वाला काम यहां पर करना है तो यहां पर क्या होता है यह सारे आपने निर्देश दे तो दिये लेकिन इनको कार्यामन या पूरा करने की जिम्मेदारी हमने निजी छेत्र को दे दी है यानि की बाजार की सक्तियों को सोच दी है अगर इसकी सुरुवात की बात की जाए तो उनीस सो तीस में जब उनीस सो तीस में क्या था आपको पताया था जो आपका एडम इसमें थे उन्होंने ये का होगा कि 1929 के समय काल में क्या होता है जो इन्वीजरल हेंड्स होते हैं उनको क्या होता है गलती से कोई कार देता है दिखते नहीं है तो न दिखने वाली कुलारी से वो हाथ जब जाता है तो मैंने क्या बताया कि एगर इसकी सुरुबात की बात की जाए तो 1930 में जो आर्थिक महामन दे आई थी उसके बाद जो समय था उससे लोगों का क्या था दिमाग जब जोर दिया था और लोगों को ये समझ में आने लगा था कि पूजी बादी अर्थ विवस्ता जो लोगों का कल्याण नहीं कर सकती इसके चलते 1944 में जो फ्रांस नामक देश था जो कि एक पूजी बादी अर्थ विवस्ता का क्या था दामन था में हुए था उसने गोस्ड़ा कर दी कि वहें अब पूजी बादी अर्थ विवस्ता नहीं है बलकि क्या है मिस्रित अर्थ वि है आपका आपका पूझी बादी अर्थविष्टा कि बहुत सारी कमियां निकल कर सामने आती है और लोगों का दिमाग जो होता है उससे जो घटना सामने आई बड़े इस्तर की बेरूजगारी बड़े-बड़े कारखोनों पे ताल लोग भुकमरी की स्थिती में आ जाते हैं और लोगों का इस तरह की घटना देकर दिमाग क्या हो जाता है जन जनाने लगता है और मैसूस करते हैं भाई साव हमको ऐसा लगता है कि जो पूझी बादी अर्थवश्टा है ये पूझी बादी अर्थवश्टा बहुत खतरनाक है जिसके हाथ देखी नहीं रहे हैं यान प्रांस ने गोंचना कर दी कि आज से हम पूजी वाद से क्या करते हैं कुट्टा करते हैं छोटे जब हुआ करते थे तो हमारी लड़की वह गल्फेंटी वह हमारी ऐसे करती थी मतलब अगर कोई जानता हो तो ऐसे करके करते हैं कुट्टा का मतलब होता है कि हम बात नहीं करेंगे हम तुमसे कुट्टा हो गए यानि कि पूजी वादी जो अर्थवस्ता थी हम उससे नाराज हो गए अब हमने पूजी वादी अर्थवस्ता थे हम किस की तरफ चले जाते हैं हम मिस्रित अर्थवस्ता की तरफ चले जाते है और में सिरत अर्थिवस्ता में आपको बताया था थोड़ा सा भाग निजी छेत्र का थोड़ा सा भाग किसका थोड़ा सा भाग किसका थोड़ा सा भाग किसका आपका राज जिकाया कहें सरकार का होता है तो सीधा था मतलब पहली गोंचना आपका फ्रांस ने कर दी इसके पत्मक्द योजना को लागू किया गया जिसको मानेट पिलान का गया और मानेट यहां पर मंत्री थे कौन से मंत्री योजना मंत्री थे यह दूसरी प्रणाली थी इसमें क्या होता है इसमें क्या होता है इसमें थोड़ा सा भाग क्या होता है निजी छेत्र का होता है और थोड़ा सा भाग सरकारी छेत्र का होता है इसका सीधा सा मतलब यह है कि सरकार यहाँ पर यूजनाय बनाएगी उनका लच्छियों को निराल करेगी और निजी छेत्र को सौप देगी कि च बना ले प्लैन और कर ले उनको जो लच्छें तो उरे प्राप्ट कर ले उनको तो उनको उनको लच्छें को प्राप्ट करने का किसको दिया जाता है आपका निजी छेत्र को दिया जाता है और वो अपने निजी छेत्र की क्या होते हैं आपके उन लच्छें को प्राप्ट कर काम करते जा रहे हैं तो मैंने क्या बताया इसी योजना को भारत तथा तीसरी दुनिया तथा अन्य देसों ने भी अपनाया मैंने क्या बताया कि आपका जो जवापका तो इस योजना को या निर्दे सात्मक योजना को भारत तता तीसरी दुनिया के अन्य फूर्छी होती है आपको पता होगा कि आपका जो अमेरिका और यह पंचमी यूरोप अच्छेतरा इसको हम क्या कहते थे इसको दो धुर्गी के रूप में चला करता था यानि कि यह आपका पुर्वी जो छेत्रुआ करता था यह अपना दो गोटों में बटा रहता था यानि कि पहली दुनिया और दूसरी दुनिया और यह इन दोने से जो अलग रहता था उसको हम कहते थे तीसरी दुनिया ठीकर भारतों तीसरी दुनिया के देशों ने इसको अपनाया तो इस तरह से जो गैर समाजवादी अर्थिवश्थाए थी और साथ ही मिस्रित अर्थिवश्थाओं ने जो आर्थिक नियोजन लागू किया था उसे ही हम पर्चे आत्मक नियोजन कहते हैं वैसे इस इसको एक बार 1965 में इंग्लेंड ने भी क्या किया था अपनाया था लेकिन उसके कुछ दिनवाद इसको क्या कर दिया त्याग दिया उसके बाद भी कभी भी इसको नहीं अपनाया पर्चे आत्मक यानिकी नियोजन की थोड़ी सी पिसिस्त देख लेते हैं इस नियोजन के इस पिरकार के नियोजन में आर्थिक संब्रद्धी और विकास के मातरात्मक लक्षों के साथ साथ निर्दे साथमक आर्थिक नियोटियों को पूरे करने की गुंठणा की जाती हैं यहाँ पर राज की भूम का क्या होती है पेड़ा दायक यानिकी सायक तथा प्रोसाक की ह होती है बलकि कंट्रोलर की नहीं होती है मतलब आप पर कंट्रोल नहीं करती है आपको सपोर्ट करती है आपको नीतिया बताती है आपको तरीके बताती है यहाँ पर राज की भूम का क्या होती है प्रोसाकी होती है इसमें निजी छेत्र तता सरकारी छेत्र दोने एक दूसर प्रेम करते हैं, एक दूसरे को सयोग करते हैं, और एक दूसरे को अगर किसी भी तरह की कोई जरूर पढ़ती है, तो क्या करते हैं, मदद भी करते हैं, तो इसमें परड़ाम की अगर बात की जाए, तो कभी कभी दिये हुए लच्छों को पूरा नहीं भी कर पाता है, इसके क बहुराया चतना है और इसमें क्या होता है देखनों को मिल जाता है कि भारत में जो नियोझन कंगा हो जाते हैं कि उतनी जितना हम घंठाब रॉपर मेरिया ही यहाई करते हैं कि यह गडिनी कि शुरूटे करते हैं कि लिए करते हैं क्लियर हुआ नेक देखते हैं तो थोड़ा सा निर्दे सात्मक के बारे में थोड़ी से और जान के लिए अगर पूरी दुनिया में अगर बात की जाए तो इस समय किस तरह की जो नियोजन प्रणाली याक है नियोजन याक है योजन अपनाई गई है तो वह आपकी न बर्तमान की बात की जाए तो किसी भी देश द्वारा किया जाने वाले आर्थिक नियोजन का जो पिरकार कुंसा है तो वो आपका पर्च आत्मक ही है मैं फिर से बता दूँ अगर बर्तमान की यानि की दो जार बीस इकिस की अगर बात की जाए तो किसी भी देश के द्वारा क किया जाने बाला आर्थिक नियोजन पर्चे आत्म की है क्योंकि आज की समय में बिस्ट की हर विवस्ता या कि हर अर्थ विवस्ता मिस्रित अर्थ विवस्ता है अब भाई सब यह कहेंगे कि नहीं नहीं अमिर्का तो पुझीवादी अर्थ विवस्ता नहीं मैंने क्या बताय कि पूरी दुनिया में हर एक अर्थ ववस्ता मिस्रित अर्थ ववस्ता है हाँ ये बात अलग है कि किसी भी अर्थ ववस्ता का या किसी भी तेश की अर्थ ववस्ता का निजी छेतर की तरफ या कहें बाजार की अर्थ ववस्ता की तरफ जो काव थोड़ा सा अधिक है वही है कि एपका नीजी चेत्र की टरफ है और कोच ऐसी अर्थवाश्टा एए तो सीधी सामतल्ब यहैं कि आपका मैंने क्या क्या बताया। सीधा तो मतलब यह है कि कोई भी अर्थिववस्ता क्या नहीं है, पूझी बादी अर्थिववस्ता नहीं है, बस जोकाव थोड़ा सा है, हम प्यार करते हैं पूझी बादी अर्थिवस्ता को, हम हैं मिस्रित, यानि कि सरकार की भूम का वहां पर थोड़ी सी है, बात को समझो नियोजन नहीं अपनाया गया लेकिन अगर अमेरिका में गौर किया जाए तो USA में पर्चे आत्मक नियोजन ही अपनाया गया है भई या कैसे क्योंकि यहां पर साल के शुरुवात में या कहें साल के सुरुवात में साल आना राष्ट पती रिपोर्ट यानि की एन्यूल प्रेसिडेंशियल रिपोर्ट को प्रकासित किया जाता है यह कुछ और नहीं बलकि निजी छेतर की आर्थिक गत्विदियों को सुधार की सामें ले जाने की कोशिस होती है जिसमें कुछ योधिनाएं होती हैं कुछ प्लैन यो होते हैं पसंद आते हैं और कुछ आर्थ नापसंद भी आर्थिक नीतियां होती हैं क्योंकि मैंने क्या बताया इसमें क्या किया जाता है तो यह भी क्या है बस रूप थोड़े से अलग-अलग हो सकते हैं लेकिन सबका मक्सद जो है वो एक ही हर कोई चाता है कि जादा से जादा लाप कमाया जाए देश की अर्थ व्यवस्ता को क्या किया जाए देश की अर्थ व्यवस्ता को उच्छी स्तर पर ले जाए जाए और हर एक चीज जो है हर एक कमी को क्या किया जाए दूर किया जा सके समझ रहा ना तो मैंने क्य बतायां अगर अमेरिका की भी बात की जाए तो वो भी क्या है मिस्त्रित अर्थ विवस्ताई है और मैंने अभी यह बता भी चुक्ता हूं कि यहाँ पर निजी छेत्र की भूमका है थोड़ी सी चाद है लेकिन है क्या यह पूंजी बाद अर्थ विवस्तानी क्या है यह आप कहा मिस्र तर्थवस्ता है सरकार की यहां भूम का है थोड़ी सी कम है लेकिन है ऐसी हर देश में सरकार की भूम का है थोड़ी सी कम हो सकती है लेकिन क्या है आपका पूझी बाती अर्थवस्ता नहों कर क्या है आपका मिस्र तर्थवस्ता है हर देश की ठीक है तो मैंने आपक क्या बताया कि पर्चे आत्मक नियोजन का प्रमुक्सरे निजी छेत्र को ही जाता है क्योंकि ये आर्थिक गतिविदियों को एक निश्चित दिसा और इच्छित दिसा प्रदान करते हैं सीधा सा मतलब पर्चे आत्मक क्या मैंने बताया था कि पूंजी जीवादी कुछ आपके gefRACirt मनती है। उनको क מאम मैं उनको करने के लिए क्या करती है। उनको निर्देश एजिए करने के लिए क्या करती है और सपूर्ट करती है अब समझो असके समया हूँ मैं got कौन हूं मैं खाऊंगा पिऊंगा कौन हूं सरकार से जुड़ाओं कोछ नहीं लेता हूं तो यहां पर सबसे प्रमुक जो होता है कौन कर चाता है निजी छेत्र को जाता है क्योंकि यह आर्तिक गतिविदियों को एक निश्चित दिशा प्रिदान करती हैं और अपनी हैं उनको पूरा कर लेती हैं पस यह होती है सरकार भी उसमें को जानकारी देती है कभी-कभी यह पूरे नहीं हो पाते हैं कभी यह पूरे हो जाते हैं ठीक है तो यह हलकी सी जानकारी हो गई नेक्ट पढ़ते हैं किलियर करते हैं अब हम समझते हैं पूरी दुनिया में से हुई मानी जाती है भाया 1930 के दसक में सुरुवात हुई मानी जाती है कैसे मानी जाती है सबसे पहले देखते हैं भारत के लिए एक नियोजित अर्थवस्ता किसने अब धाड़ा दी थी हमारे एक ब्यक्ति थे जिनका नाम था एम विश्वे सरया जिसको हम अगर हिंदी में कभी कभी आपको उनका नाम अगर पूरा जो है मोक्ष गुंडम विश्वे सरया जिनको हम सौर्ट में कहते थे हैं एम विश्वे सरया और इन्हों ने प्लैंड एकॉनमी फॉर इंडिया नाम की एक पुस्तक लिखी थी जिसमें क्या किया गया था कुछ बिचार दिये थे म 1934 में दिये थे इस पुस्तक में 10 बर्सिय नियोजन के कारकिरम का निराड किया था यह जना अंग्रिजों को बताई थी लेकिन अंग्रिजों ने कोई खास या का ठूस का दम नहीं उठाया लेकिन जो भारती लोग थे भारती सतनता सेनानी थे उन्होंने इससे क्या था एक आ समिती देख लेते हैं दूसरा देख लेते हैं नेता जी सुवाजचंद बोस तता पंडे चवाला नहरू की अज्जचता में राष्ट नियोजन समिती बनाए गई थी इसमें कुछ प्राभधान भी किया वह थे बैदे कौन से प्राभधान थे तो इसके ताहित एक न हो सकी लेकिन 1949 में इसको पेस किया गया जो कि योजना आयोग का क्या बनती है आथार बनती है क्या थी आपकी राष्ट्री नियोजन समिती ठीक है कौनको नद्यस थे नेता जी सुवाजचंद बोस और पंडिक चवाला नहरू ठीक है श्याली तीसरा देखते हैं बॉंब के अठाए वो आठ उद्योग पतियों के द्वारा बॉंबे प्लान के नाम से एक पंद्रे वर्सी योजना पेस की थी इसमें जे आर्टी टाटा जे आर्डी टाटा जॉन मताई प्रमुख लोग थे और भी कई सारे लोग थे इनको उद्योग पतियों की पतंगबादी के नाम से क्या की गई थी आलोचना की गई थी इसको भी अंग्रे जोने क्या दिया बिल्कुल भी भाव नहीं क्या किया या फैसाली पतंग वाजी है यह दो चालोग हो जाते हैं जिस तरह पतां उड़ाते हैं इसको किसी भी तरह का कोई भाव यानी की महत्र नहीं दिया और इनकी आलोजना करके यह योजना भी फ्लॉप कर दी चौथी देखते हैं गांधी बादी योजना उनीस तो चावालिस में पेस की गई थी स्रीमन नारायन ने गांधी बादी रूप से योजना पेस की थी इसमें जन कल्याण की बात की गई थी इसको भी कोई खास महत्व नहीं दिया गया नेक टेकते हैं सर्वोदा योजना उनीस सो पचास में सर्वोदा योजना उनीस सो पचास में पेस की गई थी जै प्रकास नारायन ने सर्वोदा योजना की न च्छोटी मोटि जैसे उभेज़ना की अंगर बात की जाये तो यह जाद ब्यक्तिकत बिंचारों से धर्भावित यहाद विकास की था मतनला सभी का सबस्का सब्सका विकास भावना rice का यह अपने अपने सर भोधह के बारे में थोड़ी सुन लीजी है सर इसमें ला खुद का शाय था मला फिर करने यह योजनाएं नहीं यह समझते हैं आignment खरी देखते हैं योजना आयोग ये कफ शुरू की गई थी तो भारत के आजाद होने से पहले 1938 में कॉंग्रेस ने पंडिक जवाला नहरू की अधिश्था में आर्थिक कारिक्रम समिति का क्यात किया था गठन और इस समिति ने 25 जनवरी 1950 को एक प्रिस्था पेश किया जिसमें कहा गया कि भारत में इस्थाई रूप से एक योजना आयोग का क्या क्या किया गया गठन किया गया और योजना आयोग की सिपार्ष पर एक अपरेल तो मैंने आपको क्या बताया कि सबसे पहले पंच वर्सियोजना आपके यूएसर ने निश सता इस एठथाइस के पीच में लागू की यह बहारत की आ तो एक अप्रेल उनिस सौ एक यावन को पर्थम पंच वर्सियोजना को लागु गिया था तो तो इस योजना ना आयो का प्रदान मंत्री जो होता है पदें अध्याच लूंगे है तो एक उपाद्ध्याच जो पहले थे वह आपके घोल जारी लाल ताथ अंतिम जो थे Montex Singh Montex Singh Montex Singh sealu बालिया थे, यानि को जो आखिर में जब योजणा आयूट का क्या किया गया था, जब योजणा को खतम किया गया था उस समय क्या थे, आपके Montex Singh Singh着 अपके उपाद्यच थे, इस उपाद्यच का दर्जा जो होता है केंद्रिय केबिनेट मंत तीर के समान होता है और तीन अंसकालिक सदस्वी होते थे इसमें ठीक है इतनी जानकारी आपकी काफी है नेक्ट बात करते हैं आपकी योजनायोग की पिसिस्ता योजनायोग एक गयर संविधानिक सलाकारी निकाय था जो अपनी सला भारत सरकार को देता था योजनायोग की बात की जाए तो इसकी जलक राज के निदेशक तत्वों से मिलती है योजनायोग एक गयर संविधानिक सल सरकार को सला देती थी माने न माने ये बात अलग है बात दिकारी नद अलब सिर्फ सला दे रहे हैं आप किसी को हम सला दे रहे हैं माने न माने उसकी परेशानी है बात को समझे रहा ना बारस सरकार को सला देता था ठीक है योजना का निर्मार करना संसाधनों की विवस्ता करन योजना की को लागू करना, योजना की समेच्चा करना जनवरी 2015 में योजना आयो को क्या कर दिया गया, समाप्त कर दिया गया था इसके इस्थान पर नीति आयो की इस्थापना की इजो की एक बिचारक मंडल की i.e.ck भी गे लिए इसके पदेन अदेच भी कौन होते हैं प्रथान मंत्रि होते हैं साथ ही योजन आयू के सचेव इसके भी सचेव होते हैं इसके सदस्यों की अगर बात की जाए तो सभी राज्यों के मुक्ह्य मंत्री इसके सदस हुआ करते थे योजन, आयो के सभी सदस्ट से आपके इसके सदस्ट हुआ करते थे योजना आयो के पास बापस भेज देते थे, दूसरे चड़ में किसी भी योजना को, किसी भी निश्य तारुच को मंजूरी देने के लिए इस परसद की बैठग होती थी, और इस परसद से योजना लागू होने के लिए पूरी तरह से क्या कर दी जाती थी, तैयार हो जाती दूसरे सप्सक्राइबे सब्सक्राइब आपको दो हुआ मैंने युजता बना कर तैयार होता तो यूजना आयुक को वापस कर दिया जाता था और उसके बाद उसको दूसरे चड़ में जा बेजा जाता था तो उसको एक निश्श तारीग या कना उस योजना को मंजूरी दे दी जाती थी इस परसद की बैठक के बाद ठीक है तो जब यूजना पूरी तरह से लागु हो जाती थी या क् rapt है लागु होने के लिए तयार होई मानी जाती थी तो मैंने क्या बताए अगर दूसरे सब्दों में समझें तो योजना आयुग ने जो योजना तयार की थी उसको अन्तिम रूप देना आपका राष्ट्री विका कर दिया चाहिए ठीक है चलिए आर्थिक नियोजन के उद्धिस थोड़ा देख लेते हैं क्या क्या उद्धिस होते हैं तो सबसे पहला जो है आर्थिक जो नियोजन का उद्धिस सबसे पहला जो है वह संसादनों का सही से बित्रड करना अब यह यह कैसे किया जासा है माले ख लेगा आई यह समस्के हैं माल लीजिए मैं बहुत सालों पहले की बात है लगवग 20 साल पहलों की बात मालों लिसनी पच्छे साल की पहले की बात माल दो छोटा सदा में 100 ग्राम का तो आप लोगों ने जारतल लोगों ने दावत खाई होगी जमीन पर बैठ का पतल पर पतल आपको देखा होगा तो छोटे बच्चे होते तो उनको क्या दिया जाता कम दिया जाता क्या से कम दो रसकुले सबको बड़े लोगों को दो तो सबको चोटे बालों कितना मिला एक रसकुला बड़े लोगों को दो पूड़ी चोटे बालों को एक सबको सबको जादे जाद लोगों को भी शुरुबात कर दें बच्चों ने एक रस्कुला खापाया आदा लड़्डू खापाया एक पूड़ी खापाई थोड़ी सब्जी खापाई थोड़ा सा राजता पीपाया यहीं सब कुछ बरवात कर दिया संसातिन क्या होगी अब बेश्टे हो गया खराब हो गया समझना बात को ऐसी यहां पर होता है अब मालीची चलो नहीं हमें समझ में आ रहा है दूसरा कोई तरीका बता हो चलो ऐसे मान लीजिए मान लीजिए आपके घर में मेरे घर में आपके नहीं आपके घर में दिक्कत हो जाएगी मैं किसी चोटे को सार सबसे बड़े को चार बीच वाले को एक चार जार बीवी को चार जार पने ले लिए टोटर मिला के बीच जो थे बराबर दे दिया मैंने चलो अच्छी बात है दे दिया सही किया मैंने अगर क्या है, तू कैसे किया, चलो जेखते हैं न स dedi की तीसरा बच्चा देखते हैं जो पंते साल का है तीसरे बच्चे को हमने कितना दिया था चार जार क्या सई किया बच्चे की फीज जाती है महीं ने पांच जार रुपए और विपरी खर्चा है उसे टीशन वगेरा के लिए देने हैं तीन-चार जार रुपए उसको आठ जार रुपए में कमाता हूं तो जो छोटा बच्चा है दूद पीता है वो सिर्फ दूद पीएगा तो मैं कोसित करूँगा कि दूद किसका पीता है बहस का तो नहीं पीता है बीबी का पीरा मतलब मम्मी के लिए थोड़ा सा एक्स्टा चीज लागके रख दूँगा ताकि बी जरूरत नहीं है तो विचागे तीन चार रुपए बीबी को दे दिये दिये 9,000ोपे मेरे पास संसादन का क्या था उचेता मैयनिकी जो सही है उसकी तरह वित्रड करना तो यह आपका आर्थिक नियोजन का का गार है उसको उतना माल पहुंची जाना चाहिए इसको ही आर्थिक नियोजन का फिर्मों कुद्देश जो गरीब हैं बहेंकर गरीबी में अपना जीवन काट रहा है उनके पास कोशिव की जाए कि उस गरीबी से या उस गरीबी की चक्र से क्या किया जाए कि उससे दूर गिया जाए जब हम गरीबी पढ़ेंगे तो बिकास करना कि इसका उध्य से आपका आर्थिक निवजन का आर्थिक होता है कि बढ़ीया बडिया सड़के बनाई जाएं बड़े बड़े तो यह चीजों को लाएगा तो तो तोनों का समयने विकास करना ताकि उद्योग भी पनफ सके और किरसी का भी विकास हो सके जह चीजों को प्राप्त करना वाया यह कैसे किया जाता है तो आहिए समझते हैं आरतिक असमांता में कमी करना आरतिक असमांता का मतलब कोई बीयर पी रहा है । और कोई तो कोई दो लाक महीर रुपे महिने कमा रहा है तो कोई दो लाक रुपे महिने कमा रहा है तो कोई दस हजार करोड महिने कमा रहा है तो इसको बोलेंगे आर्ष्टिका समानता यानि कि सीधा सा मतलब सब के पास समान नहीं है यानि कि उसके बिचारे के बास चलो हमने के संताथ में का कि भाई हम सब को बड़ाबर काते हैं चलो बड़ाबर मत तो कम से कम से कम जिसको जितनी जरुड़त है उतना तो करोगे बात को समझता है लाई कि हम यह कहते कि सबको रोटि यह ऐत सो यह रोटी खाने वाला उसको आधी रोटी मिले जो चार रोटी खाने वाला उसको भीस रोटी मिले जो आठ रोटी खाने tracking फिर चेने वाल उसको भी उसको मिलता要ती नेग्सेकर्ट्य के पार रेक्स fav 확 अको धरु enquriad भाई यह मैंसे की और खांतलों तु यह लिए किसी वीज़े सहर के हैं तो यह नहीं कि वो सारा का सारा उद्योग अपने शहर में सारा का सारा उद्योग अपने आसफास के छेतर में लगाएं नहीं आप पैसे वाले लोग हैं तो आप क्या करेंगे आर्थिक सक्ती का भी केंदरी करण नहीं करेंगे जैसे कि हमारे प केंद्री कर यानि कि आर्थिक सक्ति का विकेंद्र गया अपनी जात वाले अपने लोगों का यानि कि हर एक चीज ही अपने ही सेफ़ई में बनाने की कोशी तो इसमें क्या हुआ आर्थिक सक्ति का विकेंद्री कर पर रोग लगाई जाए यह आपका आर्थिक नियोजन का कार यह नहीं आप बहुत बड़ी नेता बन जाते हैं आप अपने सहर का अपने गाउं का अपने किसी जो विसेश च्छेत्र उसका ही करें आपके जहां चाचा रहते हैं उस च्छेत्र का विकास करते हैं आपके मौसा रहते हैं उस च्छेत्र का विकास करते हैं आपके मौसा रहत होता है जिसके पैसा नहीं होता है वो कमजोर होता है चाहे पीर संक्रार कर देतीρα है बहुत को समझो बात को तो उसी के अधर में अता रहो कमजोर बात को क्या किया जाए अपने जीवन को अच्छे तरह से जी सकें अपना क्या कर सकें पिकास कर सकें अपने आने वाली पीडी का भी पिकास कर सकें यानि कि अपने बच्चों को पढ़ाएंगे लिखाएंगे तभी तो देखो आगे की पीडी भी सुद्रेगी और पीछे की भी सुद्रेगी सीधा ता मतलब अगर आप अपने पर बल देता है कौन आर्थिक नियुसान आप निर्वर्था का मतलब क्या मतलब अपना यहाथ जगन्वाली कहानी ऐसा तो, नहीं ना अपना जगन्वाली कहानी नहीं मतलब सिद्ग अनधय स्टा यह है कि भारत देश जो है अपना जो है सारे छेतरों का याता है प्रात में एक दितिया और छेतर का क्या कर सके अच्छे से विकास कर सके ताकि हमें किसी भी तरह से क्या न कर सके बिदेश से कोई चीज हमें न लेना पड़े ताकि हमारा जो बिदेशी मुद्रा है वो क्या न जाए फ उसमें हम फालतूगी विदेशी मुद्राता क्या नहीं करेंगे हम उसमें नहीं लगाएंगे समझरबात को अने आत में निरुभर बनाना है अपने आपको अपने आपको हर छेत्र में क्या करना है बिक्सित करना है चाहे को किरसी छेत्र को चाहे फिर आउद्यों को चेत्र को चाहें पिर आपका वो सेवा छेत्र को किसी में वो अपने आपको आत निरुभर बनाना है और अर्थ ववस्ता का आधुनिकी करण करना है यह कैसे किया जाता है तो आपको पता होगा जब हम अमेरिका से क्या करते हैं अमेरिका से अमेरिका से जब कोई हमाहे पर टेक्न cubes आते चैसे कि हमने अपाचे हेलिकोप्टर Daddy जैसे मगाया है, तब तालिया बज़र थे है, तो यहां पर चीजे समझो, हम क्या करें, आधुनिकी कड़ करें, न कि ऊपी पेस्ट करें, यानि कि उनके लिए वो पुरानी टेक्नलोजी हो जाती ए, उसके बाद जब भारत में आती है, तो वो हमारे करण के ओर ले जाना यान की अपनी जो ने लेत्रुट टेकनोलोजी है उसका हम क्या करें विकास करें नहीं नजी खूजए कर रहें और अपने आपको क्या क्या करें अर्थिवस्ता का क्या करें आदुन की करण करें को और करेगा ये और्ठ कूं करें he चेत्री विसमताओं को दूर करना भाया चेत्री विसमताओं को कैसे दूर की जाती है कैसे मान लिजिए आपका भारत देस बारत देस में आपका उत्तरपर देस, अर्याना, पंजाब, राजिस्थान, बैंगलोर, वह सरी करनाटक, केरल, तमिलनाडू, उडिशा, आंद्रपर अमद्द्र पर देस्त्र पॉर्भण में लोग है कि मेंन नंग कि प्रसक्राइन, यह सुस्षद के सद्रिय हैं, हमार एक अधिकर का प्ञेयर, पऩफिलिघ को मुख्यों, मनतर कहते हैं, जो प्रसक्राहे हैं, उसल पड़़किंगी अनग को 중요र मियां, पनलपह, हमसी ऐते हैं कैसे करना है कैसे करने है तो मानलीजी आपको एक पता हो गा कि जब हरित कांती का दौर से शुरू हुआ था तो आपका रित कांती के दौर से पहले आपका जो हर्याना पंजाब था उसकी प्रति व्यक्ति जो आये थी, बहुत कम थी यानि कि सीधा समतलब पंजाब जो था, गरीब राजियों में सामिल था, लेकिन जब हरित करांथी का दौर आया, तो बहां पर प्रति व्यक्ति आये जो थी, वो एकदम उचिस्तर की हो जाती है, और उस उचिस्तर के होने के बाद क्या होता है छेतरी विसमता क्या हो जाती है बढ़ जाती है छेतरी विसमता कैसे होती है भाई साब पर उसमें जो अंकल हुआ करते थे उनके पास जमीन थी उस जमीन के लिए क्या करना था उनको खेती करनी थी उस जमीन पर वो हरित करांती करते है उसमें क्या करते है अच्छ किरसी का अच्छा खाथा विकास हो जाता तो जाए इसी बात है किरसी का किसी चेत्र में अच्छा खाथा विकास है तो किरसी में क्या क्या आभिसकता पड़ती है क्या क्या खात की जरूद पड़ती है बीज की जरूद पड़ती है आपका फ्यक्ट जो मतलब वीज खात माली यह क्या बोलते हैं उसको हां ट्रेक्टर की आविश्कता पड़ती है पंप की आविश्कता पड़ती है ठ्रेसर की आविश्कता पड़ती है और भी ऐसी बहुत चीज़ पड़ती है तो माली यह किसी छेत्र में क्या है किरसी बहुत अच्छी खासी हो रही है तो उस छेत्र मे लिए प्रश्तान का किया जाए वियार का किया जाए उतना ही राजिस्थान का किया जाए तो हर चेत्र में मान लिजी है हम हैं हम गरीब मान लिजो बिहार के रहने वाले हैं और हम दिल्ली में क्या करते हैं हम इलाज करते हैं तो वहाँ पार एक बेपकूप जो उसके क्या कहता है कि जो बिहार के जो लोग हैं वो क्या करने आ जा साध हैं क्या साध हैं क्या साध हैं संसाध उनों पर क्या साध हैं अपना हाथ साधने की कोशी करें तो आप अपने आपको यानि कि सीधी सी बात अपनी जो बिटिया है अपना जो लड़का है या फिर अपनी जो बीबी है उसकी सेवा इतनी करो कि पडोसी से क्या न करे वो उ सब्सक्राइब करने के रूप में मतलब वैसे आई जाए क्योंकि हर रेस का नागरेख कहीं पर भी आजा सकता है लेकिन गरीब के रूप में न जाए, बड़े-बड़े काय के रूप में जाए, बड़े-बड़े बिजिनिस करने के रूप में जाए, लेबर के रूप में बिचारा न बढ़के, ताकि उसकी क्या करें, लोग बेजिती कर पाता है, गटिया लोग जो होते हैं, कम्योर की बे कई होते हैं ताकि आर्थिक नियोगधन अच्छे से हो सके छाटीक का उपलब्ध कर आया जाना भया सतव सर हो रहा कहां पर हो रहा हूँ है क्यों रहा है तो दिन हो गए है इससे पहले क्या खाया किस काड़ से हुआ हमको सर नहीं पता खाया क्या था सर ये तीन-चार दिन से कोल्डिंग पी रहे हैं अभी क्या खाया सर हमने कुछ नहीं खाया अब कुछ नहीं खाया तो जाके कुछ खाके आओ तब हम आपके सुई लगाएंगे बात को समझो अब हम मैंसुस तो अभी मैंसुस हुला है कि अभ anymore सुरू होगया है पता नहीं हुआ नहीं है कि दो दिन से आपने सही आप रहे नहीं now अज़ महता है करने वाला यां प्रहे तू-n burger bookrav legit नी साइब सकाओ नहीं है सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो क्या होगा आर्थिक नियोजन के जो पूरती नहीं हो पाएगी माल लिजिए किसी पिसे शेत्र में क्या है कितने गरीब हैं कितने अमीर हैं कितने उध्योग लगे हुएं कितने बेरोजगार हैं कितने रोजगार पर आप कर रहे हैं कौन कौन सी चीजें जो हैं वहाँ पर कौन सी सड्कें टूटी हैं, कौन सी सड्कें सई हैं, कहा पर सड्कें लगनी हैं, कहा पर hand-pump की जरूरत है, यह सारे क्या है, एकदम सटीक आंक्डे आप उपलब्द कराएंगे, तब आर्थिक पूर्ति को कर सकेंगे दूसरा देखते हैं कुसल प्रसासन को उपलब्द करवाणा कुसल प्रसासन कौन होता इस गिल्ड लोग अच्छे जानकार expert लोग, मन लीजिए expert लोग तो सब लोगो expert ही होते हैं, अगर हमसे पूछो तो कोई कहेगा, हमसे कम expert हैं, हर कोई अपने आपको expert पताएगा, जैसे कि हमारी पपू की party, यानि की congress की party, expert नहीं थे, सारे जीवन पर कभी भी कुछ काम किया नहीं था, सीधे क्या था, सुस्तंता को दिये जा रहे हैं, कभी उद्योग भी नहीं करना जाते हैं, सुई उन्होंने कभी बनाई नहीं लेकिन बड़े बड़े उद्योग दिये जा रहे, तो यापर एक चीज समझो, कुसल प्रसाशन का उपलब्द कराया जाना, अच्छी अच्छी चीजों को क्या करना, अच bonit byCancer नारहा स्वास्त मनत्री बना दिया समझ को कहा से स्वास्त मंत्री लगे ना कि हो रहा है paardo मुली नहीं हो रहा है तुम कैंसर की थी कैस्टेश मेंत्बर चाविल थो हो तो साला तुम स्वास्त मंत्री बनने के काविल तो हो नहीं सारे जीवन पर तुम इस्कूल गए नहीं चलिए कोई बात नहीं हो जाता है कभी-कभी स्वास्त मंत्री बनाने के बाद कैंसर हो अच्छा लो कोई बात नहीं को कानून मंत्री बना दिया रोज तुम तुम तु तुमको एक का पहाडा नहीं आता है, दो का पहाडा नहीं आता है, यानि कि टू की टेवल नहीं आती है, तुमको साला काय का सिच्छा मंतरी बना दिया है, मतलब सीधा सा कुसल पिरसासन को उपलब्द कराए जाने यानि चो काम है वो अच्छा पिरसासन होना चाहिए यानि कि मान लीजिए एक्सपर्ट लोगों को चीजें करने के लिए देनी चाहिए जिस छेत्र के वो एक्सपर्ट हैं, मान लिए किसी स्वास्ट मंत्री को अगर बनाये जाता हैं, तो मान लिए कोई बड़ा डॉक्टर हैं, जो अपने जीवन भर क्या देता आया है, लोगों की सेवा करता आया, और बड़े-बड़े पदों पर उसने क्या किया है, काम किया है तो उसको क्या दे दिया जाता है, स्वास्ट मंत्री मना जाता है, ताकि स्वास्ट के छेत्र में वो क्या कर सके, बड़े-बड़े क्या कर सके, बदलाव कर सके, अच्छे-च्छे सुधार कर सके, चरिए, सिच्छा मंत्री मान लिए बड़ी-बड़ी कोई डिगरी प्राप प्रिकरना जन भागीदारी का मतलब क्या होता है सब को जागरुक किया जाए जो भी योजनाय आ रही है उनके बारे में जानकारी दे जाए ताकि आम व्यक्ति जो है वो क्या कर सके अपनी अपनी योजनाय उनका लाव ले सके उसके बारे में सरकार को क्या कर सके जानकारी दे फ्लीन होते हैं फूरी हुद कर जो झोर हाराम फद्टा से नहीं जुड़े होते हैं बलकि क्या होते हैं बदमासों से जोड़े होते हैं जैसे जोड़े आ है उस आप लुजी करेगा वही नेता जी का खास मैक्ती होगा तो सीधा masa मतलब यह भागी दारी की बात ही कहा आती है मान लीए मैं नेता जी की डेली मालिस करता हूं करता हूं तो खासा सीम्धमि हो गया तो यहां पर चीज़ें सम्झो जन्बागीदारी है यहां पर का से हूं बढ़ी आवह मैं आपने चेत्र में क्द्र वीस दिन से घए नहीं हम कभी चेत्र में गोंने नहीं गए हम कभी वहां पर चोटा सुटा स्वुटा किसी का लिए नहीं गए कब तक युप नहीं है gent वाले वो बचारे क्या करते हैं, क्या करते हैं, बड़े-बड़े बंडार खोल रहे हो, और फोटो की आविश्यक्ता नहीं है, खिचवाने की, बत को समझो, यहाँ पर कोई दो लोगों को कि अपने घर से दूसरे घर बेज देता है, तो 500 फोटो खिचवाने के बाद फेस्व जन भागीदारी बड़ उत्री हो, रारप्तिक नियुचन क्या हो, उसके उद्यूस्यों की पूर्ती हम कर सकें, कुसल संस्थान, आपको पता होगा, बड़े-बड़े उद्योग हैं, बड़े-बड़े उद्योगों के लिए बड़े-बड़े संस्थान बनाए जाते हैं, क्या करते हैं एक्सपड के टीम होती है लेकिन क्या है समीतित सबसक्राइब कर लिए तो पंच बख़ी वां योजने वाट जो आर्थिक्रेजन की रूपने युजना बनाए जाते उनको पंच वर्शी युजना कहते हैं ग्यार फंच वर्सी जो पूरी हो जाती है और युजना बाहर में थी वो चल रही थी और वह अपना समय का जो था पूरा करने के बाद तब हो जाती है और आपका योजना था भूंवी योजना आयुक था उसकी समानती के साथ यहीं समस्ते मैंने क्या बताया भारत की पंचवर्सी योजना तो अभी तक यानि की बात तो अग during 2022 की बातों षब हम चेकर दो किका नहें तो हैं सरकार ने ज्यार पंचवर्सी योजना क्या करती थी वह बारमी जो पंजवर्थी यह जना थी उसको लागहँ कर दिया थी ठीक है तो पहली पंजवर्षी यहुजना के बारे मिदा बाद कर सब के बारे होती है थोड़ा ठीक बारे है क्रेंथ एक आपरेल 1951 की से लिकर 31 मार्स उनिज व्योजना तक तक समयकाल था इसli योजना ने किरसी सिचाई विधुद पर योजनामने है की उसी किता है और योजना ने किरसी शिचाई और विदुद पर्योजनार और क्या दिया था फिर से कि वह बतातु किस पर सचाई क्रसी और बिदुत पर यूजना प्र जोड़ी यह था। कुल खर्च का अगर बात की जाए तो कुल खर्च का 31% खर्च जो था, भो किस पर करना था, आपका क्रसी पर खर्च करना था, जो की सबसे चाहदा था यांनि कि जो भी योजना सफल रही क्योंकि इसकी विरत्य दर्थी यह का विकास ओने वॉल्हां रखी गई थी लेकिन यह भर वन परसेंट इसका लच रखा गया था लेकिन हमने कितना प्राप्त किया था 3.6% हमने प्राप्त कर लिया था फिर से बता दू ये विकास दर क्या होती है हमने आपको बताया था GDP में होने बाली बार्सिक विरत्यू को यह क्या कहते हैं विकास दर कहते हैं यानि कि पिछली साल के मुकाबले इस साल के मतरा 5 सालों मे क्या था पिछले पांस सालों की तुलना में यहाँ पर कितना प्रत किया था था थिरी पॉंट सिक्स परसेंट ट्राथ किया था इसके तहिती भाकर नाकल बांध दामोदर नदी गाटी पर योजना राकुंड बहुत दिस ये पर ना की सुरूबात की थी कप की गई थी प्रत्रम-पंचansingrh вет हो टह опять की चलिया तर दी broad डूसरी arbeड Ready तो महाल ओधिस मौडल पर यहादर धारिती दूसरी पंच वर सी योजना आपको महाल लोगे से पर बल देती थी या कहां इस योजना में तीब्रो ओधों की करड़ पर बल दिया था जिसके तहित भारी ओद्यों तता पूजीगत मालब को क्या दिए गई थी प्राक्मिक्ता दिए यानि कि प्रितम पंचवर्शी ओजना थी उसमें किस पर जोड दिया गया था किरसी सिचा पूंजी गत्म माल को प्राथ में तादी गई थी इस योजना की प्रमख रुखाप्पने जो थी बंद आरति प्वबस्ता काध्यान संकत तता पूंजी का नहों कुछ पैसी समस्या थी में जो क्या था क्या कर रहा था बाधा उत्पंद कर रहा था क्या को पता था भारत दिस्वी हमेशा से परंपरा चलिए आई है जैसे भारत देश्ट में कोई अगर रहता है माली जी आप किसी मकाम में रहते हो जब आप किराया दार की रूप में आप रहते हो खाली करके जाते हैं तो क्या कराएंगे आप गली वह उसके कोने में कहीं ठूक देंगे आप कहीं नाम लिख देंगे अपना नाम लिख देंगे कहीं नंबर लिख देंगे कहीं लिख देंगे स्वनम गुप्ता पेवपा है तो कहीं कुछ कर देंगे कहीं उसकी टॉटी तोड़ देंगे यहीं जैसे कि हमारा एक परिवार होता है साक्रेल वाली पारटी को भईया थे उन्होंने उन्हें जब लखनुव में बंगला खाली करने को दिया तो उन्होंने क्या कर दिया था था सीम मेंग फिल . उसको चिनविद दिया था टोटी उ खाड़ी eighty तो बहुत बहुत गरीब था तो इसलिए क्या था यहां पर जो यह लच रखे गए थे यानि कि और दिरू दिया गया था लेकिन इसमें कई सारी रुकाब नहीं आ रहे थी जैसे सबसे पहला जो था बहुत ही बंद अर्थ हो इस था किसी भी तरह का कोई भी विदेशी पर करते थे दूसरा जो था कहाने की बहुत कमी था अं था नहीं और तीसरा प्रमक वो था फूंजी का नहीं क्योंकि हमारे प्सारा पैसां राओं पैसी कमी थे नहीं काई थे इस चारमोगा में दुरु Pronek는 जान आप दूसरी और द्लेशी बैता दू won लोह इसपात सहियंत्र लगाए गए थे कहाँ पर पश्ची मंगाल में दुरगापुर में बिलाई जो था आपका 36 गड़ में और रावर केला आपका उड़ी सामी ये क्या है आपका लोह इसपात यानि की इस्टील का क्या इस्टील उद्योग लगाए गए थे ठीक है चलिए तीसरी पंचवर्सी योजना देख लेते हैं पहली पंचवर्सी योजना हराल डॉबर हो गया दूसरी पंचवर्सी महानलोविस तीसरी जो है वो है आपकी गौडविल योजना फिर से बता दूं तीसरी पंचवर्सी योजना किस पर आधारती गौडविल योजना पर आध में कल था इसी ओझनाय में अर्थिवस्ता को आत्म निर्भर बनाने पर जर दिया गया था पहले में क्या किया गया था? क्रिसी, सिचाई और किस पर आपका जलविदु्थ पर जोड दिया गया था दूसरे में आपका जिश cultural जोड दिया गया था जिस में आपका स्वेम में सच्छम होना यानि कि भारत देशी क्या हो अपने आप में सच्छम हो किसी के सामने हाथ ने पहलाए यानि कि कि किसी भी तरह का कोई भी छेत्र लेलो चाहे पर किरसी छेत्र लेलो चाहे रौध्यों की छेत्र पर लेलो चाहे सेवा छेत्र पर लेलो किसी पर भी परियाप्त क्या होनी चाहिए पूजी होनी चाहिए और परियाप संसाधन होने चाहिए लेकिन इस योजना के समय काल में क्या होता है बहुत बड़े-बड़े क्या आ जाते संकटान पड़े होते हैं कौन-कौन से संकटा होते हैं तो आपका दो भारत चीन था बारत चीन की ब बहुत बड़े-बड़े संकटान पड़े होते हैं इस कार्ड़िस पे क्या होता है यह ही होजणा जो होती है सफल नहीं हो पाई थी जैसे कि आपका उन्नीस सो आपका 62 में चीन के साथ क्या हो जाता है यह दो जाता है क्योंकि हमारे जो पंडिक जवाला नेलु नमक जो खाता है चीन खाता है और हिंदी चीनी भाई भाई के नाते क्या करता है चीन जो होता है मलाई खाकर क्या होता है ताकत पर हो जाता है तो भारत के पीट में क्या कर देता है चोरा घौप देता है तो इसी कही चोरा घौपने के ही रूप में एक आपका यूद होता है जिसको और पाकिस्तान इसी लिए दोस्ते के दो बार हम all last जो यह समस्याथय भूजी थी नहीं आर्ट ववश्तामें छीज नहीं थी तो यहां तक कि कहा जाता है बताया जाता है कि उस टाइम पे जुस्टिपाई थे उनके पास पिचारों के पास धंकी गंतक नहीं थी सब कुछ चीन ले जाते हैं बहुत बुरी स्थीत हो जाती है ठीक है तो मैंने क्या बताया उन्नीस सो बातर्त में भारत चीन की पीच में क्या हो जाता है य पाकिस्तान तो में उसे दूर्स पेला है नहीं ने सोचा यार कर मुझा है तो हुआ कि जब इस तरह से भारत बाकिस्तासका पाया और इसका उसका नहीं संक्ट आ जाता है क्योंकि बड़े इस तरह पर सूखा पड़ता है इस से क्या होता है बारत में अनाज प्यता होने होता नहीं इसलिए भुकमरी का संक्ट आ गया था देश में खाने के लाले पड़े हुए थे वह बिदी सी मुद्रा का भी संक्ट खड़ाता और इतर हम किस प में तो 5.6% क्या रखा गया था विकास की दर रखे गई थी यानि कि लच रखा गया था लेकर हमने कितनी प्राप्त कर पाई थी 2.8% थी हमने प्राप्त कर पाई थी इसी समय काल में बोकारो इस्ठीर सेंत्र यानि कि 1964 में इंडेस्ट्रियल डेप्लेमेंट बैंक आफ इस ता प्लां से प्लैन हॉड़ीडे चाहता है क्योंकि भारत चीन युध्ध हो रहा था और भारत Čके युद्ध होने के बाद क्या हुता, पाकिस्तान भी हमेरे ऊपर क्या हुता, चट बैट आए तो पाकिस्तान को हमने दोड़ा-दोड़ा के मारा था, तो मैंने क्या बताया? बहुत बढ़ी मात्रा में खाद को सिचाहई चहमता का बिकास किया गया था किस में आपका तीन-05 वरसी ज्यूशन। इसको, असुकूर। मौडल भी कहते हैं। है एकुष्भा मार्श वी दादी थी उन का क्या था इनकी पॉपी जो दादी थी अनोंने क्या ना दिया था गरीबी किसका नारा था वैसे तो यह आपका पंच वर्षी उजना का लेकिन यह क्या बनता है आपका क्या बनता है यह उसको क्या बोलते हैं यह चुनाबी नारा भी बन जाता है आपको पता है आपका जो कोंगरिस थी वो गरीवी हटाओ का नारा जरूर देती है लेकिन उसने हटाया क्या था हमेशा गरीमों को हटाया और जो καी का पैसा था उसको खा-पी करके का नाम क्या रखा था अस्वक रूत-में नına रहे थी इस गरीव यारव जो भी तो बाद में चुनाभी रहा यूञा जाता है उन्हीं से Sana में जो हुआ पाकिस्तान भारत पाकिस्तान तो भारत के ऊपर कई संक्ट आ जाते हैं जैसे कि आपका भारत और चीन के बीच में दोता है उनीच सो पैंसट में आपका पाकिस्तान से भी हो दोता है उसके बाद जब पाकिस्तान की कोटाई लगा दी तो पाकिस्तान फिर से फन जो था दूद पी पाकर फिर से आता है और फिर से लड़ने को से करता है और फिर से हम पाकिस्तान को जूते मार मार कर मार मार कर उसके घर में छोड़ कर आते हैं तो हो क्योंकि मैं काम करने वाला अकेला हूं ऐसी क्या होती है सरकार जोती काम करती है जब सरकार काम फसी हुई है विचारी युद्ध में फसी हुई है डर बना रहता है कब साले यह घर में घुसा है कब कहां पर कब जा करने इस तरह से क्योंकि कोसित कर रहे थे दो बार फन उठान तफ़ान हम फिर से कुछ लेंगे यह योजना पूरी तरह से असफल सावी तुई क्यों मैंने आपको बता दिया हम क्या थे युद्ध में उल्थी रहते हैं उप लब्दियां भी देख लें थे थोड़ी थी उनीसो उनत्तर में चार में को का राष्टी करड किया गया था उन जो फिर स्थिपांच चोर्थी पंचवर सी जो योजना थी उस पर क्या ना आता दा गरीवी हटाओ गरीवी हटाओ चुनाभी ना राज़ी जनता है पांच मीं की एगर बात कि जाए तो गरीवी अटाओ नहीं गरीवी उन्मूलन यानि हमी घरीवी को जड़ से खत्म करो गरीवी हटाओ और गरीवी उन्मूलण में दोलमें अंतर होता है, गरीवी को जड़ से खत्म कर देगा,ाहँ पर क्या था गरीवी भी Heh mechanic जारी थी जाने कि गरीवी की मतलब साफ सफाई करो दिखर यह गंदा है चाहिए अच्छ यानि कि गरीवी कैसे बट्र हम प्र विक्सित हो रहा है सरकार की दम पर नहीं हो रहा है संजो बात को सरकार तो हमें साथ बिरष्ट रही और आज अभी सरकार जो है उतनी बेदी सब्सक्राइब्स सब्सक्राइब कर लाहरी है थे इते हम मुझे याद नहीं मैंने कबसे तो साइन नहीं कियें बैंक में नियाना पड़ा है बत को समय काल में आपकाल भी लगाया गया था आपका 55 वर्षी योजना की समय काल में तो अक्टूबर 1975 में चेतरी ग्रामीड बैंक की स्थापना की इस योजना को बैसे तो 1989 यानि कि 1978 में क्या हो जाना था 79 में खत्म हो जाना था लेकिन इसको 1978 यानि कि 1978 में ही खत्म कर जाए था क्योंकि जो केंदर था उसमें किसकी सरकार आजाती है जनता पार्टी की सरकार समय कल था इसका उद्देश देख लेते हैं लच्छी देख लेते हैं तो गरीबी को खत्म करने का इसमें प्रमुक लच्छ रख्या गया था आर्थिक विकास का आधुनी की कड़ का आत्म निर्वता का इसमें लच्छ रख्या गया था गरीबी को खत्म करने के लिए कुछ की लागो किया गया था जैसे कि एक ही क्रत करामिड विकास काल कार करहत Hai Leta वैंने कि ट्रैनिंग रूलर यूथ फॉर सेलफ एमपलाई ग्रामिड चेतरों मेलाओं और पच्चों का विकास करने के लिए द्वाक्रा का किया गया था नर्मार ड्यबलेमेंट और वुमेंट एंड चिल्डरन इन रूरर रूरल बोलते हैं को न्यावार्ट का इस्थापना किया गया था ठीकर तो कि आपको पता होगा दो बार आश्टिकर किया था एक तो 1909 में और दूसरा अपरेल निस सो असी में चली दूबार से क्योजना के बारे में थोड़ी ची बात कर लेते एक अपरेल निस सो नबे से लेकर 31 तो बाने तक का इसका समयकार रहता है तो होता क्या है कि आपको मैं आप बुक्तान संतलन पढ़ाय था तब मैंने बताया था कि किस तरह बाइसे बारत में आते कि परकरियार लागों कहीं थी तो बुक्तान संतलन तो आर्थिक संतलन था उसका संकता आधाता है और कि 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 झाल झाल तो दो बारसिक योजनाओं के बारे में थोड़ी थी बात कर लेते हैं यह क्यों बनाएं गहीं थी एक अप्रव निस्टोनद्वे से लेकर इकट्वास नीश निस वानवें तक का यह समयकाल में यह दो बार्सिक युजनाओं की होता गया है में आपको जब आप बोक्तान संत के गाड आठी पंचवर्शी योजना जो थी लागू नहीं उपाई थी इसके काड़ इसके समयकाल में लगू उद्ध्यों की पिकास के लिए सिड़वी की स्थापना की गी थी यानि कि उनिस्तो एक्यानिवी में ही आर्थिक सुदारों की गोट्रा करती ती यानिकि पर संक्टन का क्या बन जाता है भारत संक्तस से बन जाता है और यहीं से महालोविस मॉडल को त्याकर राव मनमुहन मॉडल को क्या कर लिया जाता है अपना लिया जाता है क्योंकि मैंने आपको बताया था कि भारत कि क्या होता है उस पर सरकारी नहीं तरब बहुत ज्याद स मॉडल होता है यानि कि यहाँ पर जो नसीना राब यहाँ पर प्रदान मन्तरी ते और मनवन सिंग जो थे इस समय क्या थे आपके तो महाल लोवस जो मॉडल सा उसको त्याग दीते हैं ठीक है कब से आठीवी पंचवर्शी योजना के बारे बात करते हैं तो इस समय का समय का निस सो सतानवी से लेकर दो जार दो का समय का था इस समय दक्ष्ट्री पूर्वी एस यह तो इसम बित्ती संक्रिट गया था चल र होता है जाधा यहां पर संक्र तू होता है संब्ती संक्र आने की बावरत थे बाविद्वी प्यारत पर चाहता असर नहीं पड़ता है इस योझना का प्रम मद्दम पर क्या किया थाока दा फ्रस्री Sun Natula संत्री मेंWe बता चुका हूँ आत्म निवरता बता चुका हूँ रोझ गार को पैदा सब दुनिया जांती यह जीवन इस्थर में सुधारत के बारे मैं बता चुका हूँ याणि कि आपको यहापर चेत्री ऐसंत्रा आपको देखे जाएगा कुछ भीचारे होते हैं खाने तक पानी खाना नीक पीने तक कि लिए पानी ने जा लेकर आपकर क्या होते हैं कुछ लोग ऐसे होते हैं उसी चेत्र में नहीं वाले क्या करते हैं PP ч. च्रचा भी रहें हैं तो इसको खत्रम करने के लिए कि ह्यत्व मैंने क्या बताया था कि हर च्टर में क्या होना के ili आप मेरबर होने चाहिए इसके वारे में बता चुक हो आगे जागे चर्चा भी होती रहेंगी चलिए नेक्ट देखते हैं तस्यूं पंच परसी होती है देख लेते हैं दो जार दो से लेकर दो जार साथ तक का इसका समय काल था प्रत्य व्यक्ति आयको दसको ना करने का इसम सबसे सफ़ल योजना यह था यह पंच परस्वाध गया तक दो समय का इसके तयर समय काल जो रखा गया ता और अमेरिका में आर्थिक मंदी कार इस पर भी क्या हो पानी पर जाता नहीं पर जाता है नहीं और यह जोगना वह जाती है आपका दोजार बारे से लिकर्णा का समय काल यानिके बारी पंचवर्सी योजना का समय काल आता है और इस योजना के अंत तक भारत के 90% परिवारों को बैंकिंग सुविदा पहुंचाने का क्या किया गया था इसमें लच्छ रखा गया था और यह काफी हथ तक पूरा भी हो गया था 31 मा जोजा सत्रे को इस युजना का क्या था कारिकाल पूरा हो जाता है और युजना आयू युजना में निवेश ब्रदीतर प्रात्मिक था प्राप्ट जीत युजना अब अबधी पहली पंचवर्शी युजना थी उनीश्यक्यान से लेके 56 था मॉडल किस पर आदा रहे था है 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 रोल्ड दोमर बहु है रोल्ड दोमर मॉडल पार रहे थी प्रतावित अब वास्तियों की निवेश मतलब जैसे माली जी आप से ख़े यह आपको 50 जा रुपे तक दे सकता हूं अब वाश्यक्यार रुपे तो नहीं वे लिए लेकिन लगवा लगवा कर लिए तो मैंने आपको पताया था तक तो दूसरी पंचवर्श युजना देखते हैं यू सब्सक्राइब क्या था नेहरू महाल नोविस मड़र प्रस्तावित निवेश 4,800 करोड बास्टविक निवेश 4,622 करोड ठीक है लच्छित विकास्टिर कितनी थी 4.5 प्राप्त कितनी की थी 4.2 प्रात्मिक था प्राप्षित कहरें भारी उद्योग चिकिस्ता एवन स्वास करोड लच्छित विकास्टिर कितनी 5.6 प्राप्त कितनी की थी हमने 2.8 ठीक है क्योंकि आपको बता है भारत चीन भारत पाकिस्तान का व्यूद इसी समय कान में हो था प्राप्षित खाध्यान और उत्योग चोथी पंचपरसी हो जाना देख लेते हैं चोथी उनीसों निस प्राप्षित से किसाई और सिक्रसी और सिचाई यूजना पांचमी उनीसों चोटर सिरे के उनने सुन्यासी मॉडल डीपी धर मॉडल प्रस्तालिज निवेज सेहते सेजार तोसब पचास करोड बास्तिक निवेज 49 करोड 426 करोड लच्छित विकासजर 4.4 प्राप्त विक प्राप्षित निवेज पिचाने जान पांसो करोड बास्तिक निवेज एक लाग नो हजार 292 करोड लच्छित विकासर 5.2 प्राप्त कितनी कर पाई हैंते 5.4 प्राप्त प्राप्षित क्याते करसी उद्योग और उर्जा साथी पंच परसिया उननीसों पिचाने सेरी प्राप्षित निवेज क्याता एक लाग असी जार लगाया कितना था दो लाग अठारे जार लच्छित विकासर 5 प्राप्त विकासर 5.6 प्राप्त मिक्ता के छेतर थे उर्जा और खादियान योजना एवाम अभववधी आठमी पंच परसी उननीसों बाने सेरी के सब्ता करोड लच्छित विकासर 5.6 प्राप्त कितनी की 6.6 प्राप्त विंक्ता के छेतर मानव ससातर सिक्षा स्वास्त और रोजगार विकास नेक टिकते हैं नुमी उनीस सताने से लेकर 2002 आगत नेकरद मॉडल पर याधा रही थी पिरस्ताविन में आठ लाग उनसाट हजार दो करोड वह 200 करोड बास्ति विकासर 5.6 प्राप्त कितना किया 5.7 सामय जिक ने आए ग्राम विकास और रोजगार के उपर ठीक है दसमी जो थी 2002 से लेकर साथ तक युजना आयोग का पत्तर था ये प्रस्ताविस निवें 15,92,300 करोड बास्ति विकासर 7.9 रखी गे थी कितने के लिए 7.6 प्राप्त मिक्ता कि छित रोजगार उजा सुदार सामय जिक सरनेतना का विकास नेक तिक तो ग्यार्मी 27 से लेकर बारे तक युजना आयोग का पत्तर था ये 36,44,000 करोड ने इसमें रखा गया था लच्छित विकास जर नौ रखी गई थी प्राप कितनी किती आठ अनमानित थी ऐसी हो नहीं काया था प्राथ मिक्ता प्राप्चेत्रा विकास को सर्व हितकारी बनाना था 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 थी विकास के सासाथ आधेक सहित संव्रद्धी की दुरत्ता रण नहीं थी क्या होती है आके समझा दूँगा बारे पंच वर्षियों और दो जार प्रण करती तो कोई मतलब नहीं था प्रात्मेस थे थे तरफ संपूस्री एक अधिक अधिक सामवीर भीखास तो यह होगी आपकी पंचवर्षियों जो भी जानकारी थी तो चलिए आके समझते हैं क्रेर करते हैं इंडियान क्या था इंडियां क्या था अग्धर पूंच बिस तक रोजगार किया कि रहे चार लगाए कितना मिला ऊसके मतल靡 ऐखेता है की स्क्राहिता है श्री खना थिरा लेटवाद कहले है निकी निरायोग के बारे में तो ट्रोड ची जानकार ही ले ले लेते हैं तो जो निकी आयोग है वो कि कभ विखसित हुँ है फिर कवस्ते स्थ में आया इस रही किसका इसता निस ने लिया तो आई До 1000 के समझ demiş नीडायोग का पहले तो मतलब देखते हैं नीड मतलब होता कि अगर बात की जाए तो इसका इस्थापना एक जनवरी 2015 में होई थी जो कि किसके इस्थान पर होई थी योजना आयोग का अंत करके होई थी फिर से बता दूं इसका इस्थापना एक जनवरी 2015 में योजना आयोग का अंत करके इसका पूरा जो नाम था वो था National Institute for Institute for Transforming India आयोग ठीक है तो यह राश्टी विकास का क्या है एक एजनडा तयार करती है एजनडा क्या होती है जो आप ऐसे समझ सकते हैं क्या करती है जो भी विकास वगेरा है उसे समझते क्या करती है एक तरह से सलहा देती है ठीक है तो आई समझते हैं योजना आयुग की जगे नीत आयुग की स्थापना करने का काड़ देख लेते हैं कि योजना आयुग में ऐसी आखिर कौन सी कमिया थी जिनके काड़ नीत आयुग की स्थापना करने की आविस्था पड़ी और पर जो नीदिया वो यूजना यूजे था बिल्कुत सही काम करता था जितना को कर सकता था लेकिन बरतमान में क्या है जिनसें क्या बढ़ गई है उसकी जरूरतें बढ़ गई है उसके नजरिये बदल गए है लोगों का तरीका बदल गया यह सारी चीज़ है तो दूसरा किस तरह से 1991 में क्या था उदारिकर्ड का दोर था तो उदारीकर्ड के दोर से पहले क्या था यूजना आयोग क्या था अपनी नीतिया बनाया करता था तो उस तरह क्या था कि उससे में क्या था तो उधारिकड़ के दौर से पहले कि अगर बात की जाए उससे में क्या था आपका सरकार की भूम क्या थी बहुत अधिक थी तो वो जो सरकार की भूम क्या थी तो जो आपका राजी अर्थिववस्ता का जो लक्षर था उस तरह का आप में किस के क्यानवे में आर्थिक संत्यौन यारी की संत्यौन संत्यौन का क्या हो जाता है संकटा जाता है क्या करते है आई- We भारत का जो आर्तिक आकार था वो फि पड़ चुका था तो कि एक जया था कि हम को लोगों के सामने करो लेकर उनते फिरते थे लेकिन अब यह हैं कि लोग हम से क्या करते हैं हम से अँमीर लगाता है ए कि हम भारत में प्यापार करें हम बहुत कर 이미 मै चैत्र की पहले से अधिक भूम था यानि कि योजना यूप का जब समयकाल था उनीस सो इक्यावाद था आपको पताए कि के सरे से आपका सरकारी जो था खामी खाम का नियंतर था लाइसेंस राज था और बहुत सारी जो नीटियां थी बहुत सारे ऐसे चैत्र थे जहां पर सर जाती है तो चाहिए सी बात है कि आपका जो भारत में योजना-एउक का जो सीवUP है योजना-एउक क्या जाए गर वो बदलाप नहीं करना चाथी है तो उसको समार्ग कर जाता है उस रूप में आपका नीदायों की सुलवाथ की एदि सी नेक्स देखेंएं अर्थबुबस्ता में देश की राजियों की भूनका मैंने क्या बताया था कि किस तरह से भारत में क्या था आपका जो योजना ना उका उल्टा उस में तक्वी प्रवर्तन आपको पता होगा जब योजना अयूक लागू योजना ऎूक का समयकाल चल Stretchsa Bennideoric उस 基本 तक्नीकी प्रवर्तन नहीं वा ता यानि कि हमारे पार टेमренवी नहीं थी पूरी आयोग में क्या करना था परवर्तन करना था नहीं करना था तो इसको समाप्त कर देना था तो इन कार्डों से क्या था आपका योजना आयोग का क्या करना पड़ा योजना आयोग को समाप्त करके नीत आयोग को लागू करना पड़ा नीत आयोग की विशिस्ता देख लेते हैं नीत्यायोग की विशिस्ता हैं क्या विशिस्ता है कि सबसे पहली विशिस्ता है Ugh की प्रमुक मुमिका राश्टि तथा अंतर राष्टियमहेत्व के तरह तरह के नीतिक अध मुद्दों पर केंद तथा राज्य सरकारों को क्या जरूरी रेजनीतिक तखनीकी सलाह देने का फिरन्यकर का रहे है । सीधा का मतला जो आपका नीतियाप्योगी, वो क्या सकता है सलाह दे सकता है या पिर अंतराश्टी मेहत का कोई मुद्दा है तो उस पर क्या कर सकता है आपका नीत आयोग क्या कर सकता है कुछ प्रमुख मुद्दों पर केंद्र या पिर राजी सरकारों को क्या कर सकती है वो सलाह दे सकता है अब माने न माने यह चीज़ लाए ल सब सब глаз Bank का यह कि ठैच्छा करते हैं का सारे मिलकर आपका नीट अयूप करते एक तरह से मानधा दूसरा में बता है निजी छेत्र के बिसेत्र के क्यों लगता है कोई निजी छेतर का है माली पिसेश्ट में उसमें बहुत ज्यादा क्या कर रखिया पारंगत, असल का क्रखिया ! और उसमें क्या करता है उसमें बहुत ज्यादा उसको ग्यान है तो उससे हम क्या कर सकते हैं उनको हम बोला सकते हैं उनको बिठा सकते हैं और अपनी इस टीम में क्या कर सकते हैं हम टीम की तरह उनसे काम करवा सकते हैं और उनकी राय ले सकते हैं और उनकी भूमिका काविया का हैं उनका योगदान को हम लोग उनका जो योगदान देते हैं जो सलाह देते हैं, जो राय देते हैं, एक्सपर्ट लोग देते हैं, तो जाईसी बात है, हम उस राय का, उस सलाह का क्या कर सकते हैं, भारत देश में क्या कर सकते हैं, उसका लाव ले सकते हैं, जब हम एक्सपर्ट लोगों की राय के द्वारा अगर हम सासन करेंगे, तो क्या होगा भारत की जो नीतियां हैं बहुत अच्छे से काम करेगी कुर्ण करता है मजबूत करता है केंदी ये-ब ताक हो चांग को क्या करता था ज्यादा तबज्योत्य होता था, मैंने वह आपको बताया था कि यह रगया रहत था वह किसी भी की भूमता इसमें होती है यानि कि माली जो कोई एक्षपर्ट है तो वो क्या करें किसी बिस्यस ब्यवाग का एक्षपर्ट है तो हम जैसे बैंकिंग चेत्र का है मालो ना कोई बहुत ज्यादे एक्षपर्ट तो हम इसमें सलह के रूप में हम विस्यसरों की रूप में उसकी यमसला मसवरा कर सकते हैं लेकिन आपका जो योजनायोग था इस तरह की किसी भी तरह की कोई किरिया को नहीं करता था यानि किसी भी तरह को गत्विदी को नहीं करता था तो क्या संगी धाचा मजबूत करता है संगी धाचा का मतलब ये केंद्रित्या को क्या नहीं करता है चाहिए और सभी राजियों का क्या होना चाहिए किसी भी राय में पूरी तरह से योगदान होना चाहिए सीधा ता मतलब सारे राज मिलकर क्या करते हैं एक संगी ढाचियों को मदबूत करते हैं यानि कि आपको पता होगा कि मान लिजिए हमारा देश है और हमारे देश में क् की लगों रहते हैं समझने बात को तो इस तरह से क्या समझ में आता है अगर कोई किसी देश का कोई सहर और किसी भी देश का कोई राज जो है अगर किसी भी तरह से पिछड़ा है तो जाईसी बात है आपका देश जो है वो पिछड़ा है सीधा समतलब आपका परिवार है आपके परिवार में सारे सदस्त जो है मजे कर रहे हैं सारे सदस क्या है आनंद ले रहे हैं जीवन का लेकिन किसी काड़ से कुछ सदस्त जो है वो परेशान है तो पटाए किस तरह से कोई परिशान है राजिस्तान में आपको पता है किस तरह से किसी परिश्थान कम यह क्या होती है परिशानी होती है परिवार के नाते करेंगे तो भारत देश के अन्य जो राज्य है यानि कि वो क्या करेंगे करेंगे तो इस से क्या होगा संगिय ढाचा मजबूत होगा सीधा सा मतलब है भारत देश की जगह छोड़के आप अपने परवार में ले लो आपके परवार में दस लोग हैं दस लोगों में से हर एक क्या है मजबूत है तो आपका एक मजबूत परवार बनता है और हर घर सहर का यानि की मालीजिए आपका ये महला है महले के हर महले का हर परव क्या है मजबूत हो जाएगा और जब वो पूरा महला ही मजबूत हो जाएगा तो क्या होगा हर परवारी जब उस महले का मजबूत हो जाएगा तो वो महला क्या हो जाएगा मालीजीए वो बस्तिया का है वो महला क्या हो जाएगी मजबूत हो जाएगी और उस सहर के सारे महले या फिर सारे छेत्र क्या है हर एक ब्यक्ति क्या है मजबूत है हर एक छेत्र जो है मजबूत है तो वो सहर मजबूत हो जाएगा और हर सहर मजबूत है तो आपका वो पूरा राज मजबूत हो जाएगा और पूरे देश के यानि कि जितने भी राज्य हैं और कि इंसासी पेरेश हैं वो सारे के सारे मजबूत हैं तो एक मजबूत राष्ट का निरूमणा होगा सीधा ता मतलब आपका कोई गाउं है वो गाउं किसी भी तरह से किसी भी चेत्र में पिछड़ा हुआ है तो आपको स बाली बात हो जाएगी कि हमारा देश पिछड़ा है क्यों हर गाउं को मिला कर यानि कि सारे गाउं को मिला कर सारे सहरों को मिला कर और सारे सहरों के मिलाने के बाद सारे राज्यों के मिला कर क्या होता है एक देश का मिमाड हो रहा है हमारे भारत देश का क्योंकि हमारे भारत देश के बारे में कहा गया है कि भारत जो है काय का संग है राज्यों का संग होगा तो जब राज्यों का संग है तो जहाई इस्ती वात है हर राज्य जले, बहुत सारे जलों में क्या है, बहुत सारे गाउं, बहुत सारे गाउं में बहुत सारे लोग रहते हैं, अगर वो लोग क्या नहीं होगे, मजबूत नहीं होगे, आप निर्भर नहीं होगे, अपने आपने सक्षम नहीं होगे, तो हमारा भारत देश भी क्या होगा, सक् मतलब हर गाओं का हर ब्यक्ति हर गाओं के हर गाओं के हर ब्यक्ति को क्या हो परना पड़ेगा मजबूत बनना पड़ेगा हर सहर के हर व्यक्ति को मजबूत बनना पड़ेगा हर राज के हर व्यक्ति को मजबूत बनना पड़ेगा इस तरह से सारे राज क्या हो जाएंगे सरसक्तिया मजबूत हो जाएंगे सक्तिताली हो जाएंगे का हर एक राज्य दूसरा क्या करेगा अगर मदद करता है तो क्या होगा सहिकारी संगबाद क्या होगा मजबूत होगा सीधर संग का मतलब सारे मिलकर क्या करते हैं एक संग का लिर्मार करते हैं और वह संग क्या क्या राता है भारत क्या राता है तो भारत की अगर किसी राज्जी में कोई अन्वन होती है तो दूसरा राज्जी आकर क्या करता है उसमें सपोर्ट कर सकता है या कहें क्या कर सकता है मदद कर सकता है या पर सला दे सकता है तो वह क्या कर सक आपका सबसे छोटा भाई क्या है वह थोड़ा सा कमजोर है बात को समझो आपका सबसे छोटा भाई पगमजोर है तो हम को से करेंगे कि भाई को क्या करें मजबूत करें यानि कि जो सबसे छोटी काई होती है अगर हम उसको ही मजबूत कर दें उसको हम सेक्षम कर दें तो पूरा छेतर मजबूत हो जागा ऐसे पूरा देश मजबूत हो जागा तो यहां पर क्या हो रहा है कि ग्राम इस तर पर योजनाओं को बनाने के तंत्र को विक्सीद करना सीधाता मतलब क्या होता है कि आप गेंदरी इस तर पर क्या करते हैं योजनाओं बनाते हैं उसका क्या करना पड़ता है क्रियामेन करना पड़ता है कहां पर गिरामीड चेतर पर क्या किया जाए योजनाओं को बना जाए और जब गिरामीड चेतर हो क्योंकि हमें बनानी गिरामीड चेतरों के लिए तो वहीं पर ही क्यों ने योजनाओं को क्रियामेन और बनाने का तंत्र विक्स किया किया कुछ गटिया होते हैं लोग निए पूस्टे वह भी कभी चौर ब्रदमास का बगमत ज्यादा हो जयता है तो कभी चौर बदमास का बगमत थोड़े से कम है लेकिन पाइट है तो महाँ पर चौर क्या करते हैं बिल्डात तो यहां पर मैंने क्या बता है, मैंने क्या बता है, क्य पहुता है, समझों बस वाथ को, क्या हुआ, यानि कि इतना बड़ा पत्तर नीचे आया, जो भाँ आते आते क्या रहने है इतना बड़ा रहने बेजा यूजा वद रांगे लेघ्वे सरी अगर हम ये खेतर हम जाफ्तर में ही मिल जाएंग तो रह दो डोलिय अन्य करोड रुपार बेजा है हमने पहुंचा किता पहुंचा कितना वहां पर समय, पैसा और भिरष्ट जो पेढ़ी एससे क्या मिलीए है मुक्तै कि मिलीगी पारदर सिता यह में देखने हो के मिलेगी सीधा तो मतलR जökप मो रहे हैं धिक्ति करोना καई चलन दूसरुपे की कोई चिर्श जा रही सरकार के पांस से तो हो लिखता कितरा पांसो यानि कि राशन कहीं पर बनटा जा रहा है दे पांचца तो रहा हैं ख novamente का साथ किलो लिख रहे हैं पचास क्वलों इसे औ peng शेषिफ हो माल सब के पास पूरा आ Oczywiście क्र होता है माल जो होता है घट जाता है जिसे माली जी अभी नगरपाल का की बात करें तो माली जी कोई छोटा मोटा पूर्जा जाता है पूर्जा जाता है पीस रुपे का लिखते हैं दूसर रुपए पूर्जा जाता है पचास रुपे का लिखते हैं पांस रुपए यह होता ह रियल मेरा देखा हुआ है ये हवाभी भार नी कर रहा हूँ तो चलिए देखते हैं नेक्ट परते हैं इसके लिए कुछ कार क्या कि एगये है आक को नीत आयोग को दिये गए है जैने क्या बताया नीत आयोग क्या करे केंदर तसाराजियों के क्या है केंदर तसाराजियों और अन्य जो पहलू है अन्य जो पच्छे उनको साथ लाकर क्या करें विकास की रास्ते पर टीम इंडिया की तरह काम करें सीधा सा मतलब किसी टीम में कितने प्लेयर होते हैं ग्यारे प्लेयर होते है लेकिन ग्यारे प्लेयर नहीं होते हैं और भी प्लेयर होते हैं वो क्या करते हैं बैठे रहते हैं जब उनकी जरूरत पड़ती है माली जो कोई टीम का प्लेयर जो है वो घायल हो जाता है या फिर लगता है कि वो खेल की इनले की स्थिती में नहीं है तो क्या होता है दूसरा किसी मुद्दे पर क्या करना है हमें राय लेनी है तो क्या करेंगे हम सारे पक्ष यानि केंद्र और राज दोनों मिल जाएंगे और कुछ निजी छेत्र के जो लोग है यानि कि तब पक्षों की बात हो रहे हैं निजी छेत्र के कुछ एक्सपार्ट है उद्योग पती हैं लोगों को समझाएं कि लोगों की राय है कि काम का इस तरह से solution निकाला जा सकता है समझ़ए बात को क्या सीधा समतला अगर मालिजे किसी परिवार में किसी भी तरह की कोई घटना हो जाती है तो यहाँ पर क्या है कि एक भाई है दूसरे भाई के अगर उपर संकट आता है तो म कराएना क्या करें वो क्या करेंगा एक भाई पर अगर संक्ट रहा था किसी भी तरह थे तो दूसरा भाई क्या करेंगा उसकी मदद करेंगा उसका सपोर्ट करेंगा समझने बात को तो यहां पर क्या करेंगे टीम इंडिया की तरह काम करना सीधा का मतलब सभी लोगों का सभी ब्यक्तियों का सभी छेत्रों का सभी राज्यों का और पूरे देश का साथ ले कर चलना है और हमें क्या करता है भिकास के रास्ते पर पूरे देश को ले चलना है किकसके आधर पर टीम इंडिया की तहल है कुछ निकार भी संपे गए हैं आपको किसको नी टाइक को आनिकार भी है जिसीसे कि आलोचनी उचना तब समा लोचना त tutte निकाई की रूप में कार कॉष्क तो उसमें लग रहा है कुछ कमिया है कमियों को बताओ लग रहा है कुछ उसमें सुधार किये जा सकते हैं तो कमियों को बताओ और अगर लगता है कि तारीफ करने के योग है तो तारीफ भी करो अब जैसे पप्पू के पार्टिकल होगे हैं मोदी जो कुछ भी करेंगे बुग्रोदी करेंगे, ठोड़ी बठ तारीफ भी कर दो, ये बात नहीं, पप्पू नहीं करता है, जब BJP बाले होंगे, तो वहाँ पर क्या होंगे, पप्पू कितना वी अच्छा काम करेगा, लेकिन BJP बाले क्या करेंगे, उसकी बुराई करेंगे, समझिगे बात को, यहा के समझा करो बात को कि केबल कमी भी बताएंगे या इसमें ये कमी इसमें वह कमी मतलब हमेज़ा कमी कमी बताते रहोगे कभी-कभी उसकी थोड़ी सी अच्छी भी जानकारी दे तो तो इस तरह सी आलोचनात्म क्या है निकाय की रूप में काम करता है किसी भी तरह की कोई नीत कसेवा चेत्रखक में कोछे कमी कमी आ है या फिर म 당ली ये कोई भी सेष्च्छेश्य, चेत्र हैं, उसका उसपे थोड़ी थोड़ी सी पर परिस प्रिक्सहणी आ रही है उसका बिकास कम हो रहा तो हम क्या करेंगे च्छेत्र बार्रण्डीटी बनाएंगे और हम उस पर क्या करेंगे लाइन जो इसे करेंगे की रहे शेम के बारे में जानकारी रखेंगे और उसके लिए क्या वो Хझ बोल बाला है तो हम कोसी करेंगे किचेत्र के साथ अन्य छेत्रक जो आइं वह पिछड न जाए वह क्या न जाय आहं याा कहें उनका क्या न हो जाइए पत न मतश्य तो इस तरह का क्या है यह मैं छेत्रक वारे जाता तरकी करना है यामनि पिछड़ ना जाए उनका पता न हो जाए उनका भी थोड़ा सा विकास होता रहे यानि कि संतुलन बना रहे नेक्स देखते हैं विकेंद्री करण नियोजन विकेंद्री करण नियोजन क्या होता है मैंने आपको बताया था कि केंद्र से नीचे की योजन क्या बनती है आपकी नीटी बनाई जाती है तो उससे क्या हुते है माली जी ऊपर से विक रॉड पर जांट है नीचे कितना पांचता है आपका गिणी कर्षius कोई ना की रही है कि है निचe कि पनवाई जाए तो इसमें क्या है फिकेंद्रि कड्क और परती इस पर्धी संगबाद का platform बनाना मैंने आपको बताया था सहेकारी मतलब यह दूसरी की मदद करें और परती इस पर था क्या मतलब होता सिद्धा समय कॉंप्पेटीशन आपस में क्या करें कॉंपेटीशन भी करें ताकि पिकासों को दूस के क्या है अगर कंपेटीशन होगा वो भी नहीं हो पाएगा तो इसलिए competition यानि कि प्रितिस्परदा होना भी बहुत जलूगी है राज्यों का केंदर में सबसे अच्छा मित्र के रूप में कारिक करना आपका नीतियायू का यानि कि राज जो होते हैं घबराते हैं जैसे मालीजे पपू की कि पार्टी मालीजे पपू नहीं मतलए किसी और की पार्टी मालीजे बीजेपी की पार्टी आपकी केंदर में हैं और उत्तर पर इसमें का की पार्टी है मालीजे साइकल वाले भाईया की पार्टी है और साइकल चलाते चलाते वो क्या करते हैं उनका जब पैसे कटाना है या हम बजट प्रवंदन के दाइस जो पैसा वगएरा आया तो हमरे साइकल वाले वहिया ने फॉन लगाया है मोदी जी को मोदी जी हमरा पैसा आपने ट्रांसान नहीं किया है अब बात को समझो अब मोदी जी ने कहीं देख सुनबे अभी रुक अभी हम उनमें पैसा विजवार रहे हैं जिनमें हम पीजेपी की सरकार हैं जब बीजेपी की इसमें आ जाएगी ना उत्तर प्रदेश में जब योगी जी आएंगे तो हम टाइम पर पहुंचा देंगे अभी थोड़ा सा तसर ली रख और दोबारा फॉन ना करना नहीं तो वहीं पर आ जाएंगे और जो होंगे ना सागी भी छीन लेंगे अपके पैदा लाना पड़ेगा समझो बात को मतलब यहां पर यह कहना है कि जो केंद्र होता है उसमें वो केंद्र में राज्यों का केंद्र में एक अच्छा मित्र के रूप में नीत आयो कारे करें ताकि जो केंद्र है और केंद्र राज तो केंद्र से वो कहने में आखे न जी एच किता है तो माने लिए केंद्र को बात पहुंचाना चाता है तो नीटाइव क्या करेगा उसकी बात को अपने तरीके से पहुंचाएगा यानि कि वहाँ पर रखेगा नेक्स देखते हैं गिरामीर इस तर पर योजनाओ को बनाने के तब बेक्षित करना ये मैं पता चीमाँ पहुंचाएगा ख चली कि सन्रचना देख लेते हैं इसमें कौन-कौन सी सतस होते हैं कौन-कौन से कहाँ पर क्या होता है सबसे यहां पर अध्यच चिन मतलब क्या होता भाया पध्या बार-बार आ जाता है तो भाया वह भी देख मान लीर में सुंदर सा लड़का हूं ऑउल मुझसे बोला बहए आपका शालां वनना है कि अछलां बनने के लिए क्या करना पड़ेगा कि मुश्य तुमनीबहन है अपनी बहएं से साधी करा कार दो ठीक आ कि है विसंध्य साधी कर ली ऐटमेटिक यानि की पदेन साधी नहीं करना पड़ेगी या फिर मुझे किसी तरह का नहीं करना पड़ेगा उससे मुझे किसी osis मेशना पड़ेगा कोई संध़ता नहीं करना पड़ेगा कि बेटा तुम्हारे साले वाले कागज तैयार करवाद नहीं मैंने क्या किया मैंने उसकी भेहन से साधी की ऐर्टो मेटिक साला इगा चलो उससे नहीं करता ओं किसी और मौधीजी प्रधान मंत्री हैं तो को जैसे प्रधान मंत्री हट नेगा तो ओटो मेटिक वो क्या बन जाएगा नीत आयोग का ओटो मेटिक यानि अपने आप प्रदान मंत्री बनके आए इनको अध्याच्यों के लिए पौर्म कम निकलेंगे तो कैसी कैसी पीज होगी सर जन्रल के लिए पांचो रॉपए और विची के लिए साथ सुरुपय और एसे के लिए बिल्कुल भी नहीं है और उनको देना और पड़ेगा कितना पड़ेगा सब्सक्राइब कोई बात नहीं तो मुदी जी तो सब्सक्राइब कोई नहीं करना है ठीक है यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर प्रिधान मंतरी बने सब्सक्राइब कर नहीं रहें तो सब्सक्राइब करने रहें तो सब्सक्राइब करें नामित करेंगे कौन करेगा आपके प्रिधान मंत्री करेंगे उपाद्याच भी इसमें होता है यानि कि नीतायो का रखेंगा इसकी संक्या 5 पहांच रखी गई है यहानि कि पूर्फ कैलिक सजस्षे और फसकर चले नहीं में इसमीं यहां पर मैंने डॉल करते हैं ४ स्पार्टी लिए और देखना चाहेँ तो यहां पर देख सकते हैं यह कि मैंने पूरी बना दिये छियर में चेयर पर्सन ठीक है उसके बाद 22 ठीक है उसके बाद चीफ उसके बाद फॉल टाइम पार्ट टाइम और एक्स और फ्यू मेंबर ठीक है चले कमझने आए रात योजना आयोग में अंतर देख लेते हैं किस तरह से इसमें अंतर है तो यहां पार नीत आयोग लिख दिया यह यह ज़ना आयोग की प्रमुक्त क्या था उद्देश्विता कार था जिक मैं आपको पीछे कैन्द्र राज्य सरकार की क्या करना किसी बीतरी करने का देहां कुई क्यों आगे बढ़ते हैं और समझते हों कि भारती कृषी कर सब्सक्राइब की पर का लीचों मेरे चीनल जो है नहीं छोड़ा जोटा है तो करने अगर आपको लेकिन अगर भएरत की पर ऐसम्भेजों कि छाए तो बात कि या है भारत के लिए बहुत मेहत्तु रखता है कैसे मेहत्ट रखता है मैंने क्या बताया खरें तो भारत की आजासी से पहले की अगर बात देख कर ले जाए या फिर भारत में आजादी के बात की अगर बात की जाए तो किरसी ने भारती अर्ट वरस्ता में क्या किया है बहुत अधिकल क्या किया है महतपूर भूमिका नहीं आई है क्योंकि आपको पता होगा क्योंकि मैं आपको बता यदि युगा था कि भारस जो है वो क्या था क्रसी प्रधान देश था जिसमें आज भी लगवग लगवगों अगर मौटा मौटी देखा जाए तो लगवग है लो सतर परसंट जंसं आई वहाँ में रहती है जो क्या है क्रิसी के ऊपर निर्वात हैं चाहें बुरते च्छुप से हो चाहें अप्रते चुरूप से घला कैसा होता है मालुघ जी में करता हूं चली कोई भात मीं मेरे पिताजी है ने पीतााई के लगल में एक अंकल रहते हैं उनके में करती हैं वो serv Ilле में और की ऑर गाल में के जुड़ा हुआ है क्षेती करते हैं वह नहीं करते हैं किस रूप से जुड़े हों है वह आपाटा चुरूप से कैसे मतलब जुड़े तो खिरसी से हlated खिर्षी ऌहे हैं और ट्रूह तो घैकर जाएगा भी तो कहां से खाद ले आएगा तो कीटना से चाहिए वो नहीं मिलेगा तो कैसे क्रसी पर क्या होती है जंसंग क्या अर्थिवबस्ता में क्रसी का क्या माना जाता है प्रमुक योगदान माना जाता है और इसके काड़ी भारत जब आजाद हुआ तो क्रसी तता भूमी सुधार पर क्या किया गया था बिसे ध्यान दिया गया था और इसके बाद आपको पता भी होगा कि हरित क्रांती भारत में जुक्रसीटी वह क्या हो जाती है एक अलगी मुकाम पर पहुंचाती है यानि कि भारत एक जमाना ऐसा था जब भारत देश अंग्रेजियों के चंगल से जैरीले चंगल से चब छूरता है तो भारत के पास खाने पर दूसरे देशों को निर्यात करने तक की स्थती आ जाती है किलियर हुआ तो चलिए समझते हैं किलियर हुआ करते हैं तो मेरा या विलड़ गो रही है नहीं नहीं मैं उसका विलड़ हूं और वो मेरी बैकबॉन है ऐसे कुछ कवज़ा सुनी थी मैंने तो वो मुझे अच्छा लगा था वैसे यहां पर क्या होता है भारती अर्थ वस्ता की जो किरसी होती है वो क्या है रीड है यानि कि कहा जाता है ऐसा क्यों कहा जाता है क्योंकि किरसी पर सबसे ज्यादा लोग क्या है आज भी निर्वन हैं जो कि अपनी क्या करते हैं चीविका चलाते हैं चाहें फिर वो अपरते चुरूप से हो किसी भी आधार पर हो लेकिन वो क्या है क्रसी पर ही अपनी जीविका चलाते है करषी पर ही अपना क्या करते है जीवन गुजारते हैं पर देशी का मतलब भी तहां ले जाएगा तो मैंने क्या बताया आज ही भारत का राष्टी आए में क्रसी का बड़ा यूँगण रहता है यह होती है सबसे अधिक जनसंक्या को क्या करती है लोजगार भी प्रिजान करती है करसी में कुल निर्यात आयात का लगभग कितना माना जाता है निर्यात आएका अगर बात की जाए तो लगवग लगवग 14% भाग रहता है और देश के कुल निर्यात का लगवग लगवग 38% हिस्सा क्या होता है किरसी या फिर उससे संबंदित होता है मैंने आपको बताए परते चया परते चुरूप से यानि किरसी के बीज बगेरा उसस सम्द्धित हो सकते हैं या पर परते चुरूप से जो इसमें काम करते हैं उससे संबंद्धित हो सकता है यानि कि कि सबसे ज्यादा किसंटिक सबसे किसका सबसेया इते हैं किसी यार्षेसि समझने करांतियां देख रहेते हैं जो की most important है यहां पर सबसे बड़ी करांति जो है या सबसे प्रम करांति जो आती है वो आती है हरित करांति या green revolution आती है ठीक है तो पहले तो हम बात करेंगे green revolution या हरित करांति पूरी दुनिया में उसके बाद हम फिर भारत में देखेंगे कि भारत में इसकी शुरुआत कब होती है तो पूरी दुनिया की अगर बात करने तो 1968 में हरित करांति सब्द का सबसे पहले प्रियोग करने वाले जो बेग्यानिक थे डॉक्टर विलियम गॉर्ड थ हरित करांति सब्द का सबसे पहले प्रियोग किया था 1968 में लेकिन पूरे बिस्ट में हरित करांति लाने वाले जर्मन के किरसी बेग्यानिक कि चुकि आपके नोवल पुरुषकार विजयता थे क्या नान ना ने उनका डॉक्टर नॉर्मन वोर्ड फिर से बता दूँ हरित क क्रांती सब्द का प्रियोग करने वाले जो ब्यक्ति थे वो आपके थे डॉक्टर विलियम गौर्ड लेकिन हरित क्रांती की सुरुवात करने वाले कौन थे हरित क्रांती की सुरुवात करने वाले जर्मन के क्रिसी बैग्यानिक डॉक्टर नॉर्मन बॉरलोग थे नॉर्मन गुणा क्या कर दिया था 2-3 गुणा तक बड़ा दिया था मन्दें किसी केत होतास का फि Dublin प्रेगा होका है फंख कूश किया था उस में ऐसे उस्ञी किसी बताया है इसके काड़ क्या होता है खाध्यान चेत्र में एक रांती आ जाती है क्योंकि इस समय खाध्यान क्या था पूरे बिस्व में एक समस्या बना हुआ था और हर किसी को के से जुड़ी समस्या रहती थी खाध्यान से यानिकि खाने पीने की चीजों से ही तिकत होती थी जाने के लिए जैसे घ्यावन है मक्का है यह सारी चीज başंसे समध्य बने नीदिसमें emergency homes वह कोई कहाताल है यां च्या स Pillow स्भरत चूट रहेते अंग्रेज़ी में वह एस थे उनके खू नकि क्या देख तक उनके अंदर से जो हडी के अंदर स्थिमज्जा जो बोलते हैं उदो था कि इन हरम खोरों ने पी लिया था तो क्या हो रहा था हम थोड़ा सा बिक्सित होई पार रहे थे उसकी समस्या को तूर करने के लिए आपका हरिद क्रांती की सुरुवात की थी पूरे बिस्थ में नाम किसे निविया था डॉक्टर बिलियम गॉर्डने वहर थी क्या थी डॉक्टर नॉर्मन बॉलाग ने ठीक है तो मैंने क्या बता है सबसे पहले हरिद करांती का सफल परिष्ट जो किया गया था भो था आपका मैक्सिको यानि कि उसे कि जच्षर में एक देश पढ़ता में हरित करांती की शुरुवात करने वाले जो ब्यक्ति थे वो थे डॉक्टर एम ए स्वामी नाथन तो कुरी दुनिया में अगर बात की जाए तो डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग ने क्या किया था हरित करांती की शुरुवात की थी नाम किस ने दिया था बिलियम गॉर्ड ने और भारत में हरित क्रांती की शुरुवात किस ने की थी तो डॉक्टर एमें स्वामी नाथन ने की थी तो इस क्रांती को नई किरसी रणनी थी भी कहा जाता या निक अगर आपको पूचा जाए कि नई किरसी रणनी थी कौन सी थी तो आपकी हरित क्रांती की रूप में चाना क्लियर करते हैं इसमें कौन-कौन से आगत या कौन-कौन से घटक जो थे इसमें आपसे ता थी इनकी सबसे पहला जो आता है वो आता है उन्नत किस्म के भी सीधा था मतलब यानिकी आपका हरित किरांती जो लाने का सबसे प्रमो के और सबसे पहला जो क्या था सबसे पहला जो जिसको HYVSV कहते हैं, दूसरा जो था, क्या था, इसमें आगत बो था, आपका रसाइनी खाद, यानि कि क्या थे, इनको भी थोड़ा सम केलियर करेंगे, अनकी जरूत क्यों पड़े, सिचाई की भी बारे में भी बात करेंगे, ये भी एक प्रमुक्त आगत था, तीसरा जो था, वो था, आपका साख, बंडार, विपड़न, वित्रड, यानि कि क्रेड़ेट, इस्टोरेज, मार्केटिंग, और इसके बारे में बात करेंगे, यानि कि जो हरी प्रमुक्त आगत थे, पांच आगत थे, सबसे पहले किसकी चीज़ की रूत थी, बीज डालने के बाद खादगी, खाद डालने के बाद रसाइनी कीटना था, खर्पतवार न किसम के बीच है. हच बाई-बी-एस का जो बात की जाए तो ये क्या थे, तो हैसे मुझने नॉर्मल बॉर्लाग यानि कि जो हमारे पूरी दुनिया में, जो हरित-घंध के पापा कहई जाते हैं, तो नॉर्मल बॉर्लाग ने जो बीज उतपन किये थे, जन वीज कi या भी परबन आपार ठाल पर चोटा था लेकिन उपज के मात्रा थी बहुत अधिक वा करती थी सीधा थी नाम बढ़े और धरसन छोटे वाशांीता काहिनी दरसन की काम कि बढ़े वाशा करते थी काम बड़े क्या करते थे शीता समथलब गयों वगेरा किसी का फसल कि वाई करने तो जाईसी वाद है बीज मॉटा होना चाहिए बड़ा होना चाहिए पुशुक सकतो उस पहई हो सकती तक है अच्छी कासे होने चाहिए तक है अच्छी क्या हो सके उत्पादन अधिक हो सके तो मैंने क्या बताया? normal Rome Luck ने जो के बीज घिसot कि थे हाई किये थे? उसमें क्या था? वो छोओपर में चोटे थे लेकिर बहुत अधिक मात्रा में क्या करते थे? माल को इकटा करते थे, इसके काड каж़ी, इनको बॉने किस्म के बीज भी कहा जाता था इन बीजों को सब से इन बीजों की सबसे बड़ी खासिएत ये थी कि ये बिना परकास संसले सड के अपना भोजन पिराप्त करते ते या फिर हम его को ऐसे भी कह सकते है कि नहीं अपना भोजन बनाने के लिए सूर के प्रिकास की आविज सगता नहीं पड़ती थी इन बीजों का विकास त्रियोंग साला में किया गया था। मैं आपको बता चुखा हूं मैंने क्या बताया BiK विज बीध कहा के बीच में सूर्ः की किर्णे जो होती है इंडूप की जरूरत नहीं थी उसके बिना भी यह क्या करते थे अपना भोजन बना सकते थे यानि कि दो क्या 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 काविम होता है आपका सूर की प्रिकास यानि की सूर का प्रिकास क्या आशिक्ता पड़ती थी उसके बाद आपके जलकी आशिक्ता पड़ती थी उसमें आपका जलका आशिक्ता पड़ती थी उसके बाद ये सी ओ टू क्या करते थे लेते थे और सी O2 लेने के बाद क्या करते थे? O2 में निकाल देते हैं, यानि जब ये भोजन बनाया करते थे, तब क्या करते थे? ये कारवंडाई ऑक्साइड को अपने पास ले लिया करते थे, उसके बदले में ये ऑक्सीजन का क्या करते थे? निमार करते थे. ये प्रिकास सिंसलेसर की क् पादन तभी बढ़ा सकते थे, जब उन्हें क्या दिया जाए, उन्हें खाद अधिक डाली जाए, सीधा सा मतलब ये था, कि मानलीजीए मैंने भी बताया था कि क्या करते थे, जो बीच ते बॉने किसम के बीच कही जाते थे, ठीक है, किलियर हुआ, और परमपरागत खाद की यह क्या करते हैं रसाइने खाद की इन्हें जरूरत पड़ती थी जैसे कि नाइट्रोजन हो गया एन, फोस्फेड हो गया, पी, पोटास हो गया क्या सीधा था मतलब इनका यह कहना यह था कि माल लड़का है सारे जीवन पर भेहस का दूद, गाय का दूद और देशी की खाग रसाइनिक खाद यानि chemical fertilizer चलिए ही चाहिए अपने सरीर को विक्सित करने के लिए हमको protein powder चाहिए, आपका बहुत दिन से हम दूद पी रहे हैं, हमको पसंद नहीं हमको protein powder लाके दो, पापा बोले ठीक है विटा ला देंगे, तुम रोख आए रहे हो इसके लिए, protein powder आपको आपको पता होगा, गोबर बगेरा किसी जगे डालते थे, इकटा कर लेते हो, बहुत सारा धेर हो जाता था, गोबर का यानिकि उचे उचे धेर देखेंगे, वो खेतों में जाके डाल देते थे, खाद बन के रूप में, लेकिन इन इन वीजों को क्या किया, इन पेड़ प चला देंगे बात को कम जो, इन वीजों ने साप मना कर दिया थे, हमको गोबर वाली खाद नहीं चाहिए, परमपरागत खाद नहीं चाहिए, बलकि हमको रसाइनिक खाद चाहिए, नाइट्रोजन लेके आओ, पोटास लेके आओ, यूरिया लेके आओ, डिये पी लेके हम गोबर नहीं खाएंगे, परमपरागत खाद नहीं खाएंगे, तो सीधा था मतलब मैंने क्या बताया, कि एच वाई वी जो बीच थे, उत पादन वत भी बढ़ा सकते थे, जब उनमें खाद अधिक डाली जाए, और ये परमपरागत खाद का प्रियोग नहीं करते थे, बल्कि क्या करते थे, रसाइनिक खादों की इन्हें जरूरत परती, तो जैसे आपका नैट्रोजन, फॉसफेट और फोटास हो क्या, चलिए, रसाइनिक कीट ना सक और खर पत्मार ना सक देख लेते हैं, तीसरा समझते हैं, कैमिकल फेश्टिसाइड एन हर्विसाड्स को तो आपको मैंने कईवार बताया था, या फिर बताया क्या भी मैं आपको पताया होगा, कि जो एच वाइवी जो बीच थे, इन्हें रसाइनिक खादों की क्या थी, बहुत अधिक जरूरत परती थी, यानि कि बहुत अधिक जरूरत परती सीधा, हमारा लड़का है, खा का क दस दिन, बीज दिन रख हैं, तो वो कहां से अच्छा होगा, समझ रहा हैं, प्रोटिन पाउर्टर हमने फैक्टरी में तयार कर लिया, यानि कि केमिकल की तरह वो उसको बना लिया, और लोगों खिला रहे हैं, अब चीज समझो, हम केमिकल जब खा रहे हैं, तो इससे क्या होता है, मैंने क्या पताया, जब बीज को क्या दे रहे हैं, हम केमिकल खा देया का है, रसाइने खा जब दे रहे हैं, तो इसलिए खाद को खर पतवार न गटक जाए, यानि कि हम उसको माल तो जादा दे रहे हैं, लेकिन कीट पतंगे या खर पतवार ना सक, उस फसल को पिरियोग साला में तयार किये यां तो मैक्सिकों में लाते हैं और दीज बहुत बहुत बढ़ते हैं वहां के लोग होते है तो कि यह आपर्टी वह यह 창5 लुग पकिद से उसे यहाँ पर कौनशी बिमारी लग जाए, वहाँ पता नहीं किस तरह का खाना काता हो, यहाँ पर उसे पसंद नहीं नहीं तो इस तरह से मैंने यहाँ पर क्या बताया, इसका सबसे गड़ा काड़ यह था, रसानी कीतनास्थों, खर्पत पर नासक का इन में प्रियोग करने कोई में पर ऑड़ा है, लगा है, लेकर हमने तो हमने फ्रकृति में पर पर बढ़ किकल में ऊंदा खादो, ओर और सब का प्रियोग अधिक करने कार क्या हो था उनमें खत्रा था कि उनमें कहीं पर कीःथ नासक प्लखना कार तो किमिकल करने have aAcave भॉत हॉत्वाब केमिकल करने खाते हैं तो आपको क्या करना के लिए किसकी आविस्टता पड़ती थी उप जल की आविस्टता पड़ती या सीधा सा यह भी कह सकते हैं कि चुरसाइने खादें हम ढाल रहे थे अब मान लिजीए क्या करेंगे आपको दबा दी माल लीजी हम क्या करें कोई दबा करते हैं तो हमें क्या चीवी पतला चाहिए तो जोगा तो यहीं खाई नहीं पाऊगी आप तो यहीं पर यहीं पर लाग होता है कि सिचाई की आविशक्ता भी यहां पर बहुत जरूरत थी रहसाय नहीं खा दो तो था कि उट नास्पों को गोलने के लिए और यह सर भी जल्दी दिखाएं इसके लिए अन्न के मुकाबले क्या था पानी की आ अपने पास रखो हमको एकदम लेटेस्ट टेक्नोली वाली खाद लेकर आओ जिसमें नाट्रोजन ओ पोटास हो और आपका पोटास हो इस तरह की चीज़ें हमारे पास लेकर आओ तब ही हम खाएंगे और तब ही हम आगे बढ़ेंगे चब इनको खाद बगेरा दे दी उसक इसको हमने क्या देना शुरू कर दिया हमने अंटिवाइटेग वगेरा फालाना डेम का चीज़ें देनी शुरू कर दी कहीं लड़का जो है बीमार ना पड़ जा उसका जो तरी तगड़ा हुआ है पुछ जैसे हमने लड़कियों को पाल पाया है कहीं उस पर कोई बीमारी पर आगत जो है ओटमेटिक के लिए हो गए होंगे तो समझ में आया कि जल्दी से असर दिखाए इसके लिए सिचाई की विए सकता परती थी सीधा समय तरब सबसे पहले आपका खाद आ जाता उसके बाद खाद आने के वाज़े बलॉंडा तकड़ा हो जाएगा उसके किसान ने किसान ने मैंने क्या बताया था आपको किसान ने क्या किया महेंगे बीज लाया महेंगे खाद लाया महेंगे महेंगे कीटना सक लाया महेंगे महेंगे माल लागाने के बाद उसने फसल को तयार किया अच्छा का था उत्पादन किया अब क्या करेगा वह भाईया उसके की आगी की पिरक्रिया भी बताओगे के नहीं तो पांच मां अगतिस में हो जाता है साख मतलब क्रेडिट बंडार पैसा मतलब क्रेडिट मतलब इस्टूरिज करने की जगा कहीं रखोगे मालत आयर जागा बिपड़न मतलब मार्केटिंग करनी है ताकि लोगों तक करते हैं तो किसान मैंने आपको बताया था कि किसान जो ये महेंगे महेंगे बीज और महेंगे महेंगे माल ले आकर महेंगे महेंगे कीटनासरों को आसानी से खरीज सके इसके इसके लिए सरकार ने सस्ते रड़की क्या की विवस्ता की लेकिन उन छेत्रों में की जहां पर ह यह तो क्रेदे हैं, अब इसमें जो उत्पादन हुए है, Remote Supporter Salave तो हमने तैयार कर लिया, अभर हम क्या करेंगे, खेटों में पढ़ा रेर देंगे, वर्साद आ जाएगे, तूफान आ जाएगा, हमारा सारा माल भीड़ जाएगा, अगर हम पकड़नी खूशिय करेंगे, तो सरकार कहती है, आपने हमते पैसा ले लिया, अभर outline की विवस्त अब वो बंडार इसलिए किया है ताकि वो पड़े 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 बड़े सरड न जाए अब उसको क्या किया जा सके अब क्या किया जा सके उसको बित्रड करने की विवस्ता भी किये जा सके इसके लिए सरकार ने इसे अच्छा खासा पैसा कर्च करना पड़ता था सरकार को क्योंकि कर्ज के रूप में देना पड़ता था बंडार के रूप में रखना भी पड़ता था उसके वाद बित्रड के लिए आपको पता परिभन की आप सेकता पड़ेगी या फिर मालेजी ऐसा माहल देना पड़ेगा ताकि माल जीवा खराब न हो जाए ठीक है समझा लाए तो इसके लिए सरकार को क्या करना पड़ता अच्छा खासा पैसा खर्च करना पड़ता था और इन सभी कामों को पूरा करने के लिए सरकार ने बैंकों से बैंकों से क्रसी रड़ की विवस्ता की बारती खाद निगम तथा जन्वित्रण करना लिया निकी पीडियस की तो आपको पीज देने के बाद, रिटा खात के लिए हम तची को पैसा दे देंगे सब्सक्रा से चाहिए ठीक हे रिषा करना था लोगों तक पहुंचाना था क्योंकि यह जो खाद्यान था वो लोगों तक पहुंचाना था जो गरीब थे पिछड़े लोग थे दबे लोग人 थे उन लोगों तक माल पहुंचाना था ताकि उसका पूरा-pूरा लाव लिया जा सके यह जिए बहुत सारा उत्पादण करते हैं और उस प्रधन का लोगों तक लाव नहीं पहुंचता है तो वो उत्पादण किसी काम का नहीं होता है समझ में आ रहा है यह बात चलि लिया उससे हमने पैसा ले लिया और ज्रू रोर्ष थी उनको पूरा किया तो कि लियर आपको हो ग्या होगा कि किस तरह से आपको भीज के बाद हम क्या लघते घांद की विष्टा करेंगे चाहिए Mission पादन के बाद में क्या होता है मितलब साथ की निंसा बंदार की बैश्टा करने पने सब्सक्राइब कंदिया है तो इसे की पूरी त्रच के परक्रांथी में की गयी है पांच आगति में हो जाते है ठीक है निख रिखते हैं हरिट कि आंगाई को दलन קमाद घ्यियान फसलों पर क्या किया गया था लागू किया गया था जैसे कि गें हो गया चावल हो गया जौर हो गया बाजरा हो गया मक्का हो गया ठीक है किलेर हुआ दलन फसलों को छोड़ कर बाकी सबी जो खाद्यान फसले थी उस पर ये लागू किया गया था क्या हरित करांती हरित करांती कि प्रतम चड में 1966 से रिक है, उनिस सो एक्यान सी तक के समयकाल की अगर बात की जाए, तो इसमें हरयाना आता है, पंजाब आता है, पश्मी उत्तर प्रजिस में लागो की आता है, सीधा से मतलब जो हरित कांती थे, इसके दो तीन चड थे, यानि कि हरित कांती प्रतम हरित का लड़की दिखाई से लेकर आपका पूरा बिदाई तक का काम होता है वो साथ ही में निवट जाता है निवा से क्या रचाली काम हरी निवट भीदेश तक निवट तक है तो आपका ये पूरा बाला छेत्रा है है तो मैंने बता है सीСТ़रा इरुटर धूरा घू जाता है तो इस तरह से शुरुबात होती है इस तरह से यहां से इस तरह सुरुबात होती है पस्च्चमी उत्तरप्रदेश भाला चेत्र आ जाता है यानि कि पंजाब हो गया हर्याना हो गया और पस्च्चमी उत्तरप्रदेश भाला चेत्र हो गया तो इन चेत्रों में लागू किया तक ही रहता है और तीसरे चर्ड की अगर बात की जाए तो उसमें पूरे देश में क्या कर दियाता है देश के सभी राज्यों में या सभी छेत्रों में लागू कर दिया था आपका तीसरे चड़केत है ठीक है इस अरित कानती की साहिता से यानि कि जो भारत में हरित कानती की भारत अपने खाध्यान उत्पादन में लगवक क्या हो करता है अपने खाध्यान उत्पादन को लगवक लगवक धाई गुना बड़ा चुकाता हो भारत में इसके सिरे की अगर बात की जाए तो सुब्रमनियम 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 जो थे ततकालिन यहां के मंत्री थे हरित करांती का पापा इनको ही का जाता है तता किरसी बैग्यानिकी अगर बात की जाए तो डॉक्टर स्वामी नाथन जो थे म.A. स्वामी नाथन को अग्रडी अंसंदान और विकास कार करने वाले बैग्यानिक माने जाते हैं तो भारत में अगर आपका पूछा जाता है कि हरित करांती के पापा किसे का जाता है तो सी सुब्रमनियम नहीं दिया गया तो आप डॉक्टर म.A. स्वामी नाथन दिया तो इनको लगाएंगे लेकिन सी सुब्रमनियम स्वामी के समयकाल में किया गया था समयकाल में किया गया था तत्तकाली निये मंत्री थे हरित करांती का पापा इनको कहा जाता है नेक्स देखते हैं. तो इस तरह से भारत ने हरित कांती की साइता थे खाद्यान के मामले में क्या कर दिये थे जंडे गाड लिये थे और भारत ने अनाजों का था विदेशों से क्या करता था आयात करता था यानि विदेशों से मगवाना करता था उसको बंद कर दिया और पूरा देश समझ रहा है पूरे देश में क्या क के राज्जियों का ही क्या है साट से साट से अधिक परसेंटेज भागे में फिर से बतातूं मैंने क्या बताया आज जो है मालीजी 2020 किसकी अगर बात की जाए तो लगवग लगवग पूरे देश में हरित कांती का क्या देखा गया है पूरा देश हरित कांती क्या जा था चप की गई थी उनका आज भी लगवग लगवग जो भी खाद्यान उत्पादन होता है उसमें हरित करांती के राजियों की किरपात की जाए तो इनको क्या कहा जाता है आज भी इनको क्या कहा जाता है हरित राजी कहा जाता क्यों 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 कि इनमें आज भी 60% लगवग क्या हो उनके जो छेत्रते उनको आज भी क्या का जाता है इन राज्यों को हरित राज्य कहा जाता है इसके अलावा हरित किरांती के तहट जो उन्यत किस्म के बीच पर आपत हुए थे उनकी कुल छमता का क्या था हम केवल कितना परसेंट इस्तिमाल कर पाई थे केवल 40% ही इस्तिमाल कर सकते हैं इसके बाब यूद भी हम आज लगवग लगवग पूरी तरह से खाध्यान की मामले में क्या है आत्म निर्वर हैं सीधा समतलब धाई गुना हमने बढ़ा लिया अगर हम अंडिर परसेंट कर लिए तो हम क्या कर सकते थे पांच गुना तर बढ़ा सकते थे यानि क कि मालिय किसी चेतर में दो कुंटर लिखलता है तो उसमें अगर हम 5 कुणा बाड़ा से 2 पंजे 10 यान की 10 कुंटर लिखलता जबकि हम कितना कर पा रहे थे केवल 40 परसेंटी इस्तमाल कर पा रहे थे खरी हरी हुआति का दुश्प्रवाब देख लेते हैं कुछ हो तो प्र पादर में धंडे जरूर गालिए लेकिन इसके कुछ बोले प्रभाप भी निकल कर सामे आए जिन को हम दो भागों में हाँ पर पांट कर पढ़ेंगे सबसे पहला जो था बोता सामाजिक आर्थिक प्रभाप यानि सोच यो एकॉनमिक इंपक्ट और दूसरा भी हम देखेंग कम जमीन वाले के पास माली जी अरिट कर आंती में नहीं आया कम जमीन और जैदर जमीन वाले दोनों ही उपर-णीचे थोड़ा बहुत अंतर रहता था लेकिन उतपादन मतल्ब्री बराबर ऑरनी पर नहीं थे लहान में लिए जिवनार रहते हैं लेकिन प्रभवसी का क्या पर वो केतने कब माता उतना क्या करता बूं कितना कर लेगा उसने एक साल में किमा लिया तो पर दिख साल और साल उसने इसी ही साल कमा लिया तो वो आ गया हुगा, पड़ोसी से, बात को समझना इस से क्या था, आर्थिक समानता वड़ी, यानि कि कल जो हमारा पड़ोसी था, खाने के ला ले थे, आज उसके पास बड़िया बड़िया चीज़ें आ गए, टीवी ले ले ली, ये ले लिया, वो ले लिया, क्यों हरित क्रान्ती के दाओ, उसका छेतर आ गया, अब उसने क्या कर लिया, एक साल में अपना सारा सेट अप जो थे वो निबटा लिये, अब उ पैसे बाले लोगों में उनकी किंती होने लगती है, इस तरह से क्या होता है, आर्थिक असमानता बढ़ जाती है, किसानों के बीच में, क्योंकि कल हमारा दोस्त हुआ करता था, हमारे साथ बैठा करता था, मुझे कम पैसे थे, यानि हमारे बैराबर का ही तालिकना आज उन यहां पर क्या है, एकदम प्रतिव्यक्ति आया, एकदम पादन चोथा, एकदम बढ़ जाता है, पैसे पूरा छेत्र के सारे लोग थे, वो अगदम पैसे बाले हो जाते है, पड़ोसी गाउं की बात की जाते है, तो वह आर्गा है, आज भी गरीब है, यानि कि आर्थिक छ हो जाते है, निम निस्ता से क्या होता, उस चीशतरी हो जाता है, तो मैंने आपको क्या बताया था फी तोड़ी देल पहले, कि मान लिए कोई राज है, मान लिए पंजाब था, गरीब राजियों में आया करता था, उतना डिक्सित नहीं था, जितना की हरिस्गांती वाले छ चार-चार सो बीगा में उनकी खेती है, मतलब टेक्टर से क्या कर रहे है, जुताई कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, बड़े-बड़े छेतरों में, मतलब उपर बरसाट टाइप को लगा देते हैं, मतलब बढ़िया-बढ़िया एक्दम टेक्नोलोजी ला रहे है, हमने कभी देखा भी नहों वो इस तरह की मसीन लेकर आ रहे हैं तो यह सारी चीजे थी तो क्या समझे आए चेतर पर क्या होता है बिसमता आते हैं कल क्या था जो उत्तर प्रजिस था पस्मी छेतर जा एकदम किरसी के चेतर में क्या हो जाता है एकदम बढ़ जाता है और पंजाब था ए अंतर भगल कोई दूसरा गरता है अंतना घंवा इतना प्रिकास नहीं हुआ टो चीज हुआ कि सब्सक्राद अंति के दयत रोजगार में ब्रभ्धी तो हुई लेकिन किसी भीसेश मिर द्ysis trader क्या था कुछ जादा ही बरскी करनी माली यह अंब्सक्राइब्ल है का तो इससे तो बहुत दिक्कत हो जाती है तो समझो बात को हम क्या चाहते हैं अमबाला में पहुंचें वहां हर कोई वक्ति क्या चाहता है मसीन की दुकान खोल रहा है ठीक है कल्टिवेटर है समझ रहा बात को दुबल है भी घख है इस तरह की दुकान खोल रहा है पूरा हवसा बन गया यानि की ख्रसी के उतिपादन से जुड़े हुए जो क्या जो माल थे जो बस्तू एंती उनका एक या बन गया एक दम हदूसा बन गया समझने बात को next देते हैं हरित क्रांती का सबसे ज़्यादा प्रभाप क्या था गया पर ही पड़ा बाकी की फसलों पर उत्वाइन नहीं हो सकता मैंने क्या बताया इसमें और क्या निकल कर आया सामने हरित करांती का सबसे अधिक प्रभाक कार्फily पड़ा गयों पढ़ायर। यानि कि गयों का उत्पादर सबसे ज्यादा हुआ, बाकी क्या चावल थे मक्का थे उनका उत्पादर उत्थनान नहीं हो पाया था, यह भी इक इसमें क्या हैं, यह एक प्रमुख प्रभाग था यानि कि दूसस्कों पृबहता पोल सकते हैं। तीसरा देखते हैं, आगे देखते हैं, हर्त्किरांती का भूमी पर बहुत ही गलत हसर पड़ा, क्योंकि इस सैध्धांतिक कई स va Roo light लाए छलिए इसे लिए इसको भी समझते अब यहDr. रिष्ण को कम मात्रा में क्या था सभी किसानों को देने के लिए उनको सबुरान हैं करें की नहीं कि उसको दो मृ रिष्ण कुसिको यह पर हो जाए लेकिन हिए टक्रान्ती में एक क्ये अगर कि आपके पास दो बीगा, एक बीगा खेती है, तो हर्त क्यानति का आप लाव नहीं ले सकते, आपके बागत कमसे, तरस फील का पैजाण भीगा, साट भीगा, असी भीगा खेती होनी चाहिए दब आप ऐस चीज समझो, क्या हूँ रहा है पहले हैं, कि ये चाहते थे कि बросव क्या ब्हूमि क कि ब्हूमी को किसी विष्यष चेतर में किसी ब्हूमी क्या कर सके हमें बड़ोति कर सके यानि कि वहां पर अच्छी खाती फसल होगा आगा तब यह तो मैंने क्या बता? इसके साथ ही जब जमीन से अधिक माल पराप्त करने की हमारी किया थी लालसा हुई तो किसी भी जमीन की जो गुरवत्ता थी उसमें आई गुरावट पर क्या था दिहान नहीं गया ये भी एक सव्धाध धांतिक गुरोधा वासा सीधा था मतलब पहला से दांतिक गुरोधा पैसा है या फिर हमें ज्यादा कर्ज न लगाना पड़े सरकार कहती है न यह चीज़ें तो क्या था इसमें स्यद्धान्तिक व्रोधावास उससे क्या था जो गरीब लोग थे उन लोग उने अपना विकास ज्यादा नहीं कर पाया अर्थकनांतिक दूसरा यह था कि जब जमी जिया जल्दी जिय झृए छत्म कर दूंगा उसके बाद क्या है मैं अपने दूसरे काम कर लूंगा तो ज्यादा बनाने की चक्र में ज्यादा वीडियो बनाने की चक्र मुझे में बहुत सारी परिशानी होने लगी मुझे कई सारी बीमारियां हुगा ही चोट पोड़ी जाइस पिछवाड़ी में साला दो तीन परिशानी हो गई पीट कई की जो रीर की अड़ी थी उसमें साला दिक्कत होने लगा हूं मैं पूरे पूरे दिन मतलब प्रियोग करोगे आप खादों का प्रियोग करोगे तो उसकी चमता जो है वो कम होती चले जाएगी आप बिल्कुल भी गैप नहीं देना चाहोगे ठीक है इस तरह की चीज़ें हो रही थी ठीक है क्योंकि पहले क्या हुआ करता था हमां लीजिए और सीदे सी चीज़ी यह भ सी नब्है और दोछर तक अब यहां पर देखो तो क्या ठाकी ज्वुट्पाद था इस तरह से यह चलता चला गया लेक giraffe की बात की जाय तो भॉह तक तक मैं पर ठाट उत्पादन उतना नहीं उपाराता जितना होना चाहिए ठीक है नेक्स दिखते हैं दूसरा प्रभाद जो है दूसरा मैंने बता है दो वागों मैं आट दूसरा भाग देख लेए पार्सितिकी प्रभाब यानि कि एको लोजिकल इंपेक्ट रसाइने खाद तता अधे कीतना स बहुत ज्यादा प्रियोग करने से पार्सिती पर क्या उपड़ा बुड़ा प्रभाब पड़ा जिसकी भरपाई बहुत ही मुश्किल से की जा सकती है मैंने आपको बताया था किया था रसाइने खाद कीटना सकते हैं कीटना से जहर होता है जहर जो है क्या करते हैं फसलों क जो प्रहें भावन किया था अब उसके अंदर वो इंसानों वाली भावना नहीं समझ रहा बात को यानि कि अब वह क्या है अमने जब केमिकल से तो इनक बाटर ले वह समझर बात को तो मैंने क्या बताया रसानी खाता था अधिकी नासुप का बहुत बुरा प्रवापडा जिसकी भरपाई बहुत मुश्किल से की जा सकती है सक्टी मेंने इसलिए लगाया कि अभी भी हम अगर अपनी आके खोल ले जो हमारी फूट गई है उसको अभी भी हम खोलने ही कोजिए कर रहे तो अभी भी हम अपनी प्रत्वी को या कहें पास्ती थीडिक को खतम करने से रोग सकते हैं इसके काड़ क्या होता है 1990 आते आते क्रिसी के उस पादन में क्या होता है एक दम इस्थिरता आ जाती है पहले आप यहां पर देखेंगे तो यह क्या होना था बढ़ता जा रहा था बढ़ना था इस तरह से उपर गिराफ जाना था लेकिन क्या था बढ़ने की बजा क्या था एक इस्तर तो ऐसे बढ़ा उसके बाद वो इस्तर बनके रह गया है यहीं कि 2-4 खुंटल ही हुआ करता था हुट हम ये सोचते थे कि बढ़ेगा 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 लेकिन क्या हुआ पुनार ब्रति जनक फसल पत्तिती की काड़ा हरित प्रद्यूसम भूमी की उत्पादक चमता में गिरावटाती है भाई यह कैसे होता है समझते ले पहले परंबरा का जो तरीका होता था वो यह कहता था माली की अभी ग्यंव के बाद कोई ऐसी फसल की जाए ताकि उत्पादक चमता भी रहे या फिर थोड़ा से गेप करते हैं तो तीन-चार महीने का या फिर उसमें दाल की फशल करती जाए दाल की जो जड़ होती है जो पौदा होता इसमें आड नाट्रोसन की मातरा धिक उसकी पातेक चमता होती है वो बड़ी रहती है भूमी की जो तपातेक चमता होती है और कर दो चीन करती है कि यह अध किर मतलबाइं चएँ में उप चरो और गयांं। बिना किसी गैप के गयां। सारी हर समय गयां। मतलब किसी भी तरह कोई कैप नहीं। कोई भी उसमें टाइम नहीं दिया या यानि उसकी जो भी मतलब आप एकशी है समझ आप किसी घर यहां मैं जाते हो फिर से खाना दिया कि फीजाना रंक कि बस जब देखो तब को लगाए सब हां गर defense को चुझा हो हमको सरूसी में छोड़ दो हम यार तेम चराया करेंगा ताही कि लिदी टेंसले सब्सकों औरी कՊस्सका सबस्छार कोहीं बिलुपस्ट करता रहा हूं लेकिन सोरा नहीं चा रहा हूं यह तो पिवारी वाली बात ओंत्यार जाएगी है आप सीपावर क्या है ना इस ओंद नमया कलते हैं अरे इस सांज वालत समस्ते हो दूर्ध कितन तो इस पावर तो पाद में क्या आती है कम याती है हर स् немного क्रांती वाले चेत्रों में जिल श्तर जो होता है वह जीए चला जाता क्योंकि abby साद्रड की तुना में कई गुना पानी का प्रियोग क drown तो दिनवार क्या होता था पानी चलता है तो तो फानी जुछ पानी पानी ले लो ले लो पाई थो तो समझे बात को जल स्तर क्या था? फूल था कम हो गया ऐसी कानी आपर मता रहो मैंने क्या पताया हरित करांती वाले छेत्रों में जल स्तर जो था बहुत नीचे चला गया क्योंकि ह एछ बाई वीज वी जो बीज थे साधर बीजों की तुलना में कई गुना पानी का पिरियोग करते थे ठीक है रसाइने खाद होता था कीटनास कों से बड़े इस्तर का क्या होता है परियावर पिर दूसरा होता है यहां तकी जल थल और भायू तीनों में पहुंच जाता है चल कैसे है मा लिजिए पानी में क्या होता था खाद बगएर आप लगाते हैं आप पर दूसरा हो रहा है उससे फल बन रहा है उसको भी जब आप खा रहे तो आपके पेट में भी जा रहा हो हो जाएगा बात की खास रिंकला में बड़े इस तरह पर परावड़ी प्रोडूसर का जहर का इस तरह इतना बढ़ गया कि कोई माल खाने के लाइक नहीं रहे गया ऐसा कई जाचों और सूदों में पता चलता क्योंकि मैं ये अपनी तरफ से नहीं फैक रहा हाँ ठीक है तो इस तरह से ये बाद सामने आ जाती है कि हारित करांती जो थी हमारा पेट तो भर रही है लेकिन हम इस से आने वाले पीड़ी के लिए क्या कर रहे हैं नरक का रास्ता खोल रहे हैं जब हर एक चीजी प्रदूसित हो जाएगी तो हम अपने बच को थोड़ा से समझ लेते हैं केलिए करते हैं ये क्या है मैं आपको बता क ernst के का था कि कि निकल कर सामने आती जिसको हम इनाया है हमारी मन को संती नहीं मिल पा रही है तो क्योंकि हरित किरांती जो थी तिकाव या सतत किस्म की किरांती या क्रसी विकास की पद्दिती नहीं थी और इस बात की पुष्टी या का इस बात की जो क्या होते हैं इस बात को कई सारे बैग्यानिक बड़े-बड़े बैग्यानिक का करते हैं प्रूब कर देते हैं और आखिर में भारत ने बहुत देर में पहुंचता है यह जब टेकनोलोगी हो जाथी तक भारत मिलती है उसके बाद भारत क्या करता अगर पती जलाता वाला नहीं होगा क्योंकि दर्ती माता को अगर हमने दुख दिया दर्ती माता को दुख दिया और उन्हें परिसान किया तो वो ऐसी जगे गलात मारेंगी कि हम किसी को बता नहीं पाएंगे और वही हो रहा है आपको कुरोना जैसी महमारी जो है माली जी मैनमेड जरूर है वो तरह से वो क्या है हमारी है क्योंकि हम इतनी छीड़कानी करते हैं कि हमारी बनाई हमारा कुटा हम इपर भूंक रहा है यानि कि चाइना के द्वारा बनाया गया पालतू कुटा चाइना को भी काटा और पूरी दुनिया में काट रहा है यानि कि चाइना का भी उस कुटे पर स यह भी साब कर दिया कि बाइसाब जब हमने हरित करांती की सुरुबात की थी उनीस त्षी तक कि इस बात की जा प्रत्र चड़की तो वहाँ पर क्या था अच्छा खासा उत्पादन था क्या बढ़ता ही जा रहा थे लेकिन उनीस को नंबय आते यादि क्या होता उत्पादन जो था उत्पादन जो था वो इस्ति्र हो जाता यानकि ये वड़ नहीं रहता यान कि उतना ही सीमित हो गया से तॉँगा इसको सदाभार प्रयावर्ट को समस्ते हैं तो इसके ताहित की जाएगी लेकिन किया किया जाएगा बिल्कुली मुक्त रखा जाएगा मैं फेसे बता दूँ मैंने क्या बताया दूसरी हरित करांती में किरसी तो की जाएगी लेकिन उसमें परियावर को नुकसान बिलकुल भी नहीं पहुचाया जाएगा या अगर भी पहुचेगा भी तो न के वराबर वो होगा अगर साधर सब्दों में समझें तो किरसी छेतरों की इस्तिरता को दूर करने छेतरी अस इसको कहते हैं पिर से बता दू इसको आप क्या कह सकते हैं क्या होता या पर्यावर को नके बेरावर नक्सान पहुंचता है यानि की जो दूसरी तो आईए समझते हैं तो किरसी छेत्र को क्या करना है हमें दूर करना है और चेत्री असुंतलन को क्या करना है कम करना में पीछे बताया था चेत्री असुंतलन क्या होता है और परियावड को बिना नुक्सामें पहुंचाए किरसी छेत्रों का अच्छे से पिकास करना ही या फिर do히ती हरित्कांति कहलाता है इसकी सुरुवात 2006 में हुई मानी जाती है अगर योगदान کی बात की जाये तो इसकी सुरुवात करने में आपका एपी जे अब्दुलकलान जो थे इनका प्रमुक योगदान था अगर विस्व में इसकी सुरुवात करने की अगर बात की ज लेकिन दीकारिक शुरूवात 1990 में हुई मानी जाती है. वैसे विकासील इसमें अभी तक किसी भी तरह के कोई झ्छंडेगार पाए नहीं है, विकासील वाली बात आजाती है कि रजिया जब गुंडों फस्ती हैं तो जो गुंडे जितने भी होते हैं वो क्या करते हैं सारे गुंडे उसके साथ क्या करना चाते हैं मतलब उसका लाब लेना चाते हैं उसके साथ गंदी हरकत करना चाते हैं उसी तरह से जो आपकी पिरत्विया वो रजिया है करें तब तक मानेगे नहीं तो अमेरिका मानए यह अई मैं थोड़ी सा कंड़ अगई कर लिए अब तो हम सरीब बन गई है कौन सी बात हुई जाला है अब हमरा नंबर है ना तो यहां पर वही बात है प्रतिवी रजिया है और यहां पर गुंडों में फस चुकी है तो इसी तरह मैंने क्या बताया कि विकास सील देश अभी तक इसमी किसी भी तरह को कोई घंडा पाए तो कि उन्हें ने कई तारकिक तथा मानुवी कारण बताया उन्होंने ये का है के वही ताब अभी हम लोग गरीब हैं अभी हम लोग फ्वोड़ा थोड़ा साम प्रमगटी को नोचैंगे खसोटैंगे उसके बात हम थोड़ा से जो समस्या वे दूर हो जाएगी तब हम इसके बारे में सूचेंगे किसके बारे में दिती हरित किरांती के बारे में लेकिन भारत में काफी अत्तक सुरुवात होची है कई राजी इसको अपना भी चुकी है चलिए दिती हरित करांती के कुछ प्रमुक लच्छर देख लेते हैं रसानी खाद की जगे देवी खाद जो बनाई जा सकती है उनका प्रियोग हम इसमें करेंगी रसानी कीट कीट नासक की जेगा है जैबिक कीट नासक का प्रियोग करेंगे वहाँ पर क्या होता था पेस्टी साइट बगेरा जो भी बड़े-बड़े जो कीट नासक हुआ करते थे उनका यहाँ पर इस्तुमाल करत हमें यहां पर क्या करना सीय kidney करतु जर्फ कमसे कम आपको सीधे तीधे बिदे मुपी देख रहा यहां आप पानी पहुंचा जाता है और इस तरह से उपर फसल की उपर पानी जाता है लेकिन ट्यूबल पर नहीं जाएगा तूबल से क्या होता एक चल रहा है चल रहा है कहीं इदर खुलाए तो फैल रहा है इस तरह से नहीं यानि कि आप ड्रिप से चाई के तहट क्या कर सकते हैं आप महां पर पानी दे सकते हैं पौधों को ता कि क्या हो आपका पानी की बचात हो सके दूसरा गया मतलब संतुलित फसल पत प्रतुरूप या संतुलित सबसे थी यह फ़से या कोंबिनेशन क्या मतला को क्या से मालीजी आभी क्या हो गए तो मालीजी अभी उप्चाव समताहिति चोड़ी कम हो गई ऐसी की जाए जिसमें कम पानी जरूदा यह उप ता है और जैसे कि आपका कोई डाल की पस्ता कर ते डाल में जो होता है खाथ की एक फसल हो गई उसके बाद थोड़ा सा ग्याप हो जाना चाहिए तो ग्याप करवाद दिया जाए या फिर माल लीजिए ग्याउंगे तो उसके बाद धान कर दिया जाए उसके बाद जो है उसकी जो उपजावत शमता है वो क्या है उसका जो होता है प्यार बोलते है उसको हम करने के साधनों का प्रियोग करना है ताकि पहले तो पानी पचत की जाए इसके तहित वाटर सेड मैनेजमेंट के तहित बंजर भूमी को खेती के लाइक बनाना है ताकि जो खेती है उससे थोड़ा सा क्या हो सके निजात पाई जा सके क्योंकि हमारा वाटर सेड मैनेजमेंट टेर्ट के-धांना मतलब जो पंजर है उसमें क्या करना है यह किरसी-योग बनाना है और जो किरसी-योग नहीं है तहला कि छोड़ा सा क्या करना है लोड कम ढानना है ताकि वो फिर से उपिजाओ की सिटी में आ जा-षांक सबसे जरूरी बात है इसमें कि कोई भी कुछ भी करो लेकिन बाता वड़के अनकूल होना चाहिए ठीक है रजिया बुंडों में फसी हुई मैसूस नहीं होनी चाहिए चलिए चलिए किरसी संबंदित अंकिरांतियां देख लेते हैं और इसके बाद यह जो टॉपिक है यहां उत्पादन को बढ़ाने के लिए इसका चलाए गया था यानि कि जो स्वेध करांति थी इसको किसके लिए चलाए गया था दूद का उत्पादन बढ़ाने के लिए इसकी सुरुवात 1964-1965 में पसु बिकास कारिकरांग के ताय दूर की उत्पादक्ता को बढ़ाने के लिए स्रूर किया गया था इस सुएद क्रांती की गती तेज करने के लिए operation flood नाम की क्या किया था आप्रेसं फिलर नाम से एक operation चलाय गया था यानि की सिधा ता मतलब यह था कि सुएद क्रांती जो थी उसी का ही बदला यानि कि उसका बहुत तेज जो कमिया थी उसको दूर करके एक नया operation चलाये गया थे जिसका नाम क्या रखा गया था operation प्रिण यानि कि दूध की इसमें क्या कर दिया है यानि कि सुषेष किरांती में क्या था उत्पादन बड़ाये जाए लेकिन यहाँ पर क्या किया जाए आपका दूध की जो है बार लादी जाए यानि की operation flood की नाम से सुरेत करांती का ही बहुत तेज रूप था अगर operation flood की बात करने तो यह सुरेत करांती का ही क्या था नया रूप था operation flood की शुरुवात करने वाले जो बैखती थे डॉक्टर वर्गी स्कूरियन थे इसी कार्ड जो डॉक्टर वर्गी स्कूरियन से इनको operation flood याता है दूद का पापा का जाता है या the milk man of India का जाता है यानि कि भारत का दूद बाला आदमी अच्छी किस्म की भारत ऑर अच्छी किस्म की गायों का क्या है एक दूसरे से मिलन कराई है मतलब गाय का गाय से और बहांस का बहांस से मतलब गाय का गाय से नहीं मतलब गाय जो है गाय का मतलब फीमेल वाला जिसको बोलते है बैल जो होता है मतलब अच्छी किसम की बहांस और अच्छी किसम की गाय का क्या करना है यहाँ पर मिलन कराकर क्य करना है संकर गाय तथा अच्छी किसम की बहुंस तयार करनी है ताकि वो ज़्यादा दूद दे सकें इस योजना को अच्छी काशी सफलता मिलती है और इसका उधार यही है कि एक जमाना यह वह करता था क्योंकि 1950 में जहां पर प्रति व्यक्ति दूद की खपत क्या थी 124 ग्र उत्पादन में क्या होता है प्रतम इस्थान में आ जाता है वहीं USA जो है दूसरे इस्थान पर आता है एक सबसे जरूरी और confusion confusion पैदा करने वाली बात यह है कि यहां पर उत्पादन की बात हो रही है दूद की दूद के बने उत्पादन जैसे पनीर है या फिर सूखा दू करते हैं इंद्रदरणुसी क्या थी इस में जाचतर प्रात्मिक चेतर में आने वाली चीजें जैसे नीली हरी पीली गुलावी स्वेत तता बूरी क्रांटी को मिलाकर इंद्रणुसी क्यांती बनाए गई दो सब्द में करते हैं तो क्रसी का समस्त विकास ही इंद्र-धनु प्याज उत्पादन से संबंदे था, लाल क्रांती मास और टमाटर से, आप पूछो कि अगर लाल क्रांती मास और टमाटर दे जाए तो क्या लगाएंगे, भया एक साथ तो पहली बात आना नहीं हो, आप दौनों में सो कोई एक लगा सकते हैं, आपका सलिवे आना जाएगा, नेक्स देखते हैं, पीली क्रांती तिलहन उत्पादन, ग्रे क्रांती खाद उत्पादन, गोल्डन या स्वर्ड फाइवर क्रांती जूट से संबंदे था, सिल्वर या रजट फाइवर क्रांती कपास उत्पादन से संबंदे था, हरित क्रांती खाद्यान से संबंदे था बूरी किरांती, कोकोत पादन, तथा चमड़ा से संबंदी था, काली किरांती, खनी स्देल में आत्म निर्वता से संबंदी था, सुनेरी किरांती, फस्रों संबंदी था, और तरंगी किरांती का इस संबंदी था, आपका तरंगी किरांती देख लेते हैं, तो इसका नारा ज के इस किरांपति को भारत के तरंगे डे시यन से लिया गया है ठीक है इसनी जानकारी का भी है और यह जुख था इंडियन एकॉनिक का पार जो बन है वह कंप्ट हो जाता है और इस तरह से यह पर जो भी आब को जानकारी के दे दिये ऑं मेरे इस उमीद करता हूँ आगको ये पसंद आये होगा, आनदा अपने लिया होगा, किसी भी तरह का कोश्च तो जाब्या आप दे सकते हैं, तब तके लिए नमस्कार, चेहिंज और पंदे मात्रम